बाल, बड़े खूबसूरत बाल प्रकट हुई। नहीं तो फिर चिंतन होगा। सबके शरीर में ऐसा होता है, कहीं सुन लिया, उदय होता है, व्यय होता है, उत्पाद होता है, व्यय होता है, और हम लगे चिंतन करने, हमारा शरीर भी इसी प्रकार उत्पाद होता है, व्यय होता है, उत्पाद होता है, कुछ नहीं मिलेगा। मिलेगा तो बहुत थोड़ा सा ऊपर ऊपर के चित्त को सुधारने वाली बात हो जाएगी। अनुभव, इस अनुभव को ही भारत की पुरानी भाषा में वेदन कहते थे। शरीर पर जो अनुभव हो रहा है वो स्वयं वेदन है, अपने द्वारा अनुभव हो रहा है। सुख भी अनुभव हो सकता है, दुख भी अनुभव हो सकता है, अदुख असुख न्यूट्रल अनुभव भी हो सकता है। तो भारत की पुरानी भाषा में जब सुख अनुभव होता था, शरीर पर कोई ऐसा अनुभव हो जो बड़ा अच्छा लगे तो सुख अनुभव हुआ, तो उसे सुखद वेदना कहते थे। शरीर पर कुछ ऐसा लगे कि जिससे दुख अनुभव हो तो उसे दुखद वेदना करते थे। और शरीर पर कुछ ऐसा लगे जो सुखद भी नहीं, जो दुखद भी नहीं, तो उसे अदुख असुख वेदना कहते थे। पच्चीस सौ वर्षों में जैसे कहा, भाषा बदल जाती है, शब्द बदल जाते हैं, शब्दों के अर्थ बदल जाते हैं। आज तो वेदना शब्द का एक ही अर्थ रह गया भारत की सारी भाषाओं में। वेदना का अर्थ केवल दुख। तो किसी को कहें अपनी सुख वेदना देखो तो वो बेचारा भोचक्का हो कि हमारी ओर देखता है कि सुख वेदना कैसे, वेदना तो दुख होती है, ये सुख वेदना क्या हुई? तो इसलिए वेदना शब्द नहीं इस्तेमाल करते, संवेदना, ताकि उलझे नहीं लोग, समझानी है ना बात। तो सुखद संवेदना भी हो सकती है, दुखद संवेदना भी हो सकती है, असुख अदुख वाली न्यूट्रल संवेदना भी हो सकती है। जो भी है बस उसे जानना है। जो प्रकट हुआ उसे जान लिया, जो प्रकट हुआ उसे जान लिया। आज ये बिल्कुल नया नया काम शुरू किया बहुत लोगों ने, तो इसके बारे में बहुत से प्रश्न मन में उठते हैं, टेक्निक के बारे में, इस प्रक्रिया के बारे में, इस साधना के बारे में लोग स्पष्टीकरण चाहते हैं। और हम देखते हैं कि बहुत से प्रश्न तो कॉमन है, सामान्य है, साधारण है, अनेक लोगों के वही प्रश्न होते हैं, तो उनका उत्तर अभी दे दें ताकि बात समझ में आ जाए सबके। एक प्रश्न जो बार बार उठता है वो ये कि ये जो आप सिर से पांव तक, सिर से पांव तक यात्रा कराते हैं, वो क्रम से क्यों करें? और क्रम से भी करें तो इसी क्रम से क्यों करें?
इसी क्रम से करो, ये कोई आवश्यक या अनिवार्य बात नहीं है। किसी क्रम से करो, लेकिन करो क्रम से, क्योंकि अगर क्रम क्रम से नहीं करोगे तो यहाँ कुछ देखते देखते फिर यहाँ देखने लगे, फिर यहाँ देखने लगे, फिर यहाँ देखने लगे, तो न जाने शरीर के कितने हिस्से छूट जाएँगे, वहाँ की कोई संवेदना ही नहीं जानोगे। और क्रम से जाओगे तो शरीर का कोई अंग छूटेगा नहीं। और ये साधना में आगे जाकर एक स्टेशन आने वाली है। किसी को बड़ी जल्दी आ जाती है, किसी को जरा देर से आती है, पर बड़ी आवश्यक स्टेशन है वो। वो ये कि सारे शरीर में कहीं मूर्छा का नामो निशान नहीं। मूर्छा माने कोई ऐसा स्थान नहीं है जहाँ संवेदना न हो। सर्वत्र संवेदना ही संवेदना इस प्रकार की है या उस प्रकार की है। सारे शरीर में संवेदनाओं की अनुभूति हो तो एक बड़ी महत्वपूर्ण स्टेशन तक पहुँचे। और अगर क्रम से नहीं चलेंगे तो इस स्टेशन पर पहुँचने में न जाने कितना समय लग जाएगा। कभी-कभी कोई साधक कहता है कि हम बैठे हैं आराम से, बस कहीं कोई संवेदना जाग गई उसको देख लिया, फिर यहाँ कुछ जाग गई इसको देख लिया, यहाँ कुछ जाग गई उसको देख लिया। कुछ लोग कुछ परंपराओं में ऐसा करते भी हैं, हम उस पर रोक लगाते हैं। क्यों रोक लगाते हैं, समझना चाहिए। क्या होगा जब चुपचाप बैठे हो, कहीं कोई संवेदना जागी तो कैसी संवेदना? स्थूल संवेदना ही जागेगी। पीड़ा अनुभव होगी, भारीपन मालूम होगा, कहीं गर्मी लगेगी, कहीं खुजलाहट होगी। यहाँ पीड़ा मालूम हुई और फिर यहाँ यकाएक खुजलाहट हुई, यहाँ से छलांग लगाई और यहाँ पहुँच गए, खुजलाहट है, फिर यहाँ भारी है, फिर यहाँ गर्मी है। तो शरीर पर जहाँ जहाँ स्थूल संवेदनाएँ प्रकट होंगी उनको तो देखने की आदत बन जाएगी, क्षमता बन जाएगी, योग्यता हो जाएगी। पर भाई शरीर में इससे अधिक सूक्ष्म संवेदनाएँ भी हो रही हैं। जिन स्थानों को तू कहता है कि मूर्छित है, मूर्छित नहीं है। जहाँ जहाँ जीवन है शरीर में, यह कुदरत का नियम है, प्रकृति का नियम है, जहाँ जहाँ जीवन है वहाँ वहाँ संवेदना है। संवेदना है तो प्रमाण है कि जीवन है यहाँ। तो जीवित है सारे अंग हमारे, शरीर का अणु अणु जीवित है, प्राण साथ हैं, तो संवेदना तो है। वो संवेदना बड़ी सूक्ष्म है और मन हमारा बड़ा स्थूल, बड़ा स्थूल। तो स्थूल स्थूल संवेदनाएँ तो बड़ी आसानी से ग्रहण कर लेगा, अनुभव कर लेगा, सूक्ष्म की ओर जाएगा ही नहीं, क्योंकि हमने उसको सूक्ष्म की ओर जाने के लिए कोई प्रक्रिया ही नहीं सिखाई। वो बेचारा स्थूल स्थूल, यहाँ गर्मी है, यहाँ भारी है, यहाँ खुजलाता है, यहाँ ये होता है, ये होता है, महीनों लगा देगा। कभी कभी हम देखते हैं बरसों लगा देगा। उसको सूक्ष्म संवेदनाओं का अनुभव नहीं होगा और उसको सारे शरीर में संवेदना है इस अवस्था पर पहुँच नहीं पाएगा। इसलिए ऐसा काम भूल के भी नहीं करना। हमको अंग प्रत्यंग में से मन गुजारना है। संवेदना महसूस हुई, बस आगे बढ़ गए, रुकना नहीं। महसूस हो गई ना, काम बन गया, आगे बढ़ गए। संवेदना महसूस हुई, आगे बढ़ गए। जहाँ संवेदना नहीं महसूस हुई वहाँ रुक गए। हम छोड़ेंगे नहीं ना किसी अंग को भी, तो नहीं महसूस हुई वहाँ रुके हम। ज़्यादा देर नहीं, ज़्यादा देर रुकेंगे तो मन भागने लगेगा, टिकेगा किस पर, उसको पकड़ने के लिए कुछ नहीं मिल रहा, ज़्यादा देर कैसे ठहरेगा। बस एक मिनट बहुत है, पर एक मिनट शांत चित्त से रुकें, एकाग्र चित्त से रुकें, और सबसे बड़ी बात समता भरे चित्त से रुकें। नहीं कुछ मालूम हुआ, आगे बढ़ गए। नहीं कुछ मालूम हुआ तो इतना तो कम से कम मालूम करें कि अगर ढका हुआ अंग है तो देख कपड़े का स्पर्श हुआ ना, उसकी भी एक अनुभूति होती है। भले ऊपरी ऊपरी छिछली छिछली अनुभूति है ये, पर अनुभूति तो है ही ना। कपड़े का स्पर्श हो रहा है, खुला अंग है तो ये बाहर के वायुमंडल का स्पर्श हो रहा है, बस इतना ही जान लिया, आगे बढ़ गए। दूसरी बार फिर मिनट भर रुके, अगली बार फिर मिनट भर रुके। यूँ शांत चित्त से, समता भरे चित्त से बड़े धीरज के साथ काम करते जाएँगे तो देखेंगे जहाँ जहाँ मूर्छा थी सब जगह की मूर्छा दूर हो गई, सब जगह महसूस होने लगा। ये कपड़े का छूना, हवा का छूना नहीं, उसके शरीर की स्वाभाविक संवेदना प्रकट होने लगी। संवेदना तो थी ही, क्योंकि हम बड़े धीरज के साथ काम करते रहे, समता के साथ काम करते रहे, हमारा मन अधिक सूक्ष्म हो गया, अधिक संवेदनशील हो गया, तो महसूस करने लगा। वही अगर हम मिनट पर रुकते हैं और रुक करके राग जगाते हैं, माने कामना जगाते हैं, अरे यहाँ मुझे संवेदना मिल जाए, यहाँ मुझे संवेदना मिल जाए, आधा मिनट हो गया नहीं मिली, पौन मिनट हो गया नहीं मिल जाए, मिल जाए, यूँ करता है, यूँ करता है तो मन की क्षमता खो देता है, मन का संतुलन खो देता है। और मन का संतुलन नहीं हो तो मन बड़ा स्थूल होता है। स्थूल मन वहाँ पर जो विद्यमान है सूक्ष्म संवेदना, उसको महसूस नहीं कर पाएगा। इसी तरह से द्वेष करेगा, रुका तो है मिनट पर, अरे ये मूर्छा अब तक नहीं गई, देखो दूसरे राउंड में भी नहीं गई, देख तीसरे राउंड में भी नहीं गई, उसके प्रति द्वेष करता है, उस मूर्छा के प्रति द्वेष करता है, फिर अपना संतुलन खोता है, फिर अपनी क्षमता खोता है, फिर बड़ा स्थूल हो गया। स्थूल हो गया तो सूक्ष्म संवेदना कैसे महसूस करेगा?
शांत है, बस दृष्टा भाव है, जो है सो है। इस समय संवेदना नहीं है, नहीं है, हम क्या करें? हम तो शांत चित्त से यहाँ रुके हैं, जो कुछ प्रकट होगा उसको स्वीकार कर लेंगे। यूँ अगर समता में रहेंगे, मन का संतुलन बनाए रखेंगे, तो मन अपने आप सूक्ष्म होता जाएगा, सूक्ष्म होता जाएगा, अनुभव करना शुरू कर देगा, तो संवेदनाएँ महसूस होने लगेगी। यूँ बड़ी जल्दी सारी जगह रुकते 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 रुकते, जहाँ नहीं है वहाँ रुकते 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 चलेंगे, तो जहाँ जहाँ नहीं है वहाँ वहाँ महसूस होने लगेगा। तो हम उस स्टेशन पर जल्दी पहुँच जाएँगे जहाँ के सारे शरीर के संवेदनाएँ अनुभव होने लगे। एक प्रश्न और आता है कि हम यात्रा बड़े क्रम से चल रहे हैं, हमने अपना क्रम बनाया, आपने दिया वो या कोई दूसरा, पर क्रम से चलते हैं बार बार, जिससे कोई अंग छूटे नहीं, आपकी बात समझ में आ गई। लेकिन हम जब क्रम से चलते हैं और चलते चलते एक स्थान पर आए, इतने में किसी दूसरी जगह बड़ी तेज संवेदना हो गई, आगे हो गई, तो छलांग लगा के पहले वहाँ पहुँच जाएँ, या जिसको छोड़ आए थे वहाँ कोई तेज संवेदना हो गई तो छलांग लगा के पीछे चले जाएँ और फिर इसको देख लेंगे। कभी नहीं करना, फिर वही आदत पड़ जाएगी। हमेशा स्थूल संवेदनाओं को महत्व देने की आदत पड़ जाएगी। कोई तेज संवेदना आगे आई है या पीछे की ओर आई है, उसे स्वीकार किया, आई है, लेकिन अभी नहीं, तेरी बारी नहीं, हम अपना पूरा राउंड करके वहाँ पहुँचेंगे तब तुझे देखेंगे, पूरा ध्यान तब लगाएँगे, थोड़ी सी जानकारी तो रहेगी ही, लेकिन हम अपनी ओर से उस पर ध्यान नहीं लगाएँगे, हम तो अपने क्रम से जाते चले जाएँगे, नहीं तो इधर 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 फिर वही छलांग लगाने की आदत होगी और सारे शरीर के संवेदनाओं को देखने का काम धीमा पड़ जाएगा, कमजोर पड़ जाएगा। एक और प्रश्न आता है बार बार कि ये जो सिर से पाँव तक चक्कर लगाते हैं तो एक बार में कितनी सी दूर, कितने बड़े स्थान को देखें, कितने बड़े स्थान की संवेदना देखें। अरे भाई, ये बार बार चक्कर लगाते लगाते तो ऐसी अवस्था पर पहुँच जाओगे कि जहाँ सुई के नोक के बराबर स्थान भी बाकी नहीं बचेगा। सुई के नोक के बराबर स्थान पर भी संवेदना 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 महसूस होती चली जाएगी, एक एक अणु के संवेदना महसूस होती चली जाएगी। पर प्रारंभ में उस सुई के नोक के बराबर जगह को देखना शुरू करेंगे तो घंटों लग जाएँगे सिर से पाँव तक जाने में, मन ऊबने लगेगा, काम नहीं करेगा। तो इस समय काम करते हुए तो दो अंगुल चार अंगुल, दो अंगुल चार अंगुल, बस इतनी सी जगह, दो अंगुल चार अंगुल, दो अंगुल चार अंगुल, इतनी सी जगह देखते हुए आगे बढ़ जाएँ। और धीरे धीरे बार बार का अभ्यास करते करते वो जगह अपने आप छोटी होते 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 सब जगह मालूम होने लगेगा। कभी कभी किसी किसी साधक का मन बड़ा स्थूल होता है, बड़ा चंचल होता है, या बड़ा आलसी होता है, तंद्रिल होता है, तो उस बेचारे को कोई संवेदना नहीं मिलती।
तो दो दो चार चार अंगुल में भी उसको संवेदना नहीं मिली तो जी उबने लगता है। तो ऐसे व्यक्ति के लिए कहते हैं, जरा बड़ी जगह ध्यान कर। जैसे सारे सिर में एक साथ और सारे सिर में कहीं भी किसी स्थान पर भी जरा सी संवेदना जागी, आगे बढ़ जा। फिर सारे चेहरे पर एक साथ, कहीं भी जरा सी संवेदना जागी, आगे बढ़ जा। फिर सारी भुजा पर, सारे हाथ पर, सारी छाती पर, सारे यूँ बड़े बड़े अंगों में चक्कर लगाता हुआ, फिर चक्कर लगा और यूँ करते करते फिर उस एरिया को, उस स्थान को और छोटा किया, और छोटा किया, और छोटा किया, यूँ करते करते सर्वत्र जाग जाएगी। काम बड़ी धीरज से करना होगा, बड़ी धीरज से। आतुरता होगी कि मुझको जल्दी जाग जाए, सब जगह क्यों नहीं जागते रहे, मुझे क्यों नहीं जागते रहे, तो फिर राग जागेगा, कामनाएँ जागेगी, तृष्णा जागेगी, भले संवेदना के लिए जाग रही हैं, और द्वेष जागेगा, दुर्भावना जागेगी, भले मूर्छा के लिए जाग रही हैं, तो हम जो काम करने आए उससे गलत रास्ते पड़ जाएँगे। जो है जैसा है, हम अपना काम कर रहे हैं, परिणाम धर्म पर छोड़ें, परिणाम प्रकृति पर छोड़ें, हमेशा परिणाम अच्छा आने वाला है। एक प्रश्न और उठता है बार बार, ये जो चक्कर लगाते हैं उसमें कितना समय लगे? सिर से पांव तक एक यात्रा करने में कितना समय लगे? कुछ नहीं कह सकते, निर्भर करता है, व्यक्ति व्यक्ति पर निर्भर करता है और एक ही व्यक्ति के समय समय की मनोस्थिति पर निर्भर करता है। मान लो किसी का मन बहुत व्याकुल है, जरा भी क्षमता नहीं है, मन स्थिर नहीं है, तो जहाँ गया वहीं संवेदना नहीं मिली, मिनट भर रुकना पड़ा, आगे बढ़ा संवेदना नहीं मिली, मिनट भर रुकना पड़ा, यूँ करते करते आध, आध घंटा भी लग जाए, एक घंटा भी लग जाए, हमें कहा है कि जल्दी है। लेकिन अगर मन बहुत सजग है और बहुत एकाग्र है और बड़ा संवेदनशील है, सूक्ष्म है, जहाँ गए वहीं संवेदना, आगे बढ़े संवेदना, आगे बढ़े संवेदना, सारी जगह संवेदना मिलती चली गई, तो ये यात्रा दस एक मिनट में ही पूरी हो जाए। दस मिनट से कम समय में अगर यात्रा पूरी करते हो तो इस समय उचित बात नहीं, आगे जाकर तो होने लगेगा, दस मिनट भी नहीं लगेगा। अब इस समय दस मिनट से जल्दी अगर पूरा कर दिया तो पता ही नहीं लगेगा कौन सा अंग छूट गया, और हमें तो अंग प्रत्यंग में से गुजरना है, तो कम से कम दस एक मिनट तो लगाएँ। एक प्रश्न उठता है, बार बार उठता है कि ये जो संवेदनाएँ महसूस कर रहे हैं शरीर की, ये ऊपर ऊपर की, शरीर के ऊपरी ऊपरी हिस्से की करें या भीतर भी करें? तो इस समय तो ऊपरी ऊपरी हिस्से से ही काम शुरू करें, पर फिर भी कोई कोई साधक ऐसा होता है, पूर्व जन्मों में बहुत काम किया होगा, तो काम शुरू करते ही भीतर भी संवेदना महसूस होने लगी, अंदर तक होने लगी। नहीं होती है तो चिंता नहीं करनी, ऊपर ही ऊपर के करते जाएँ, और हो सकता है इन्हीं दस दिनों में ये अवस्था प्राप्त हो जाएगी, जबकि बींद बींद करके भीतर तक के संवेदना जान लेंगे। इस समय तो कम से कम शरीर की ऊपरी ऊपरी त्वचा की जो संवेदनाएँ हैं वो सारी की सारी जान लें, उसमें कहीं कोई मूर्छित स्थान न रह जाए, इसके लिए प्रयत्न करते रहें। और प्रयत्न यही है कि बार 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 इसे दोहराते रहें।
और एक प्रश्न उठता है, इस संवेदना क्या हुई? हमारे यहाँ ध्यान के नाम पर न जाने लोग कितने प्रकार के लेप लगा के आते हैं। बचपन से सुनते आए, ध्यान ऐसा होता है, ध्यान ऐसा होता है, साधना ऐसी होती है। तो हर व्यक्ति अपनी अपनी परंपरा की बातों को सुन करके वही लेप हैं। और यहाँ कहते हैं शरीर की संवेदना देखो, तो संवेदना क्या देखें, तो उलझ जाता है। समझ लेना चाहिए कि शरीर पर जो कुछ अनुभव होता है और शरीर की स्वाभाविक अनुभूतियाँ, शरीर का धर्म है गरमाना, शरीर का धर्म है पसीजना, शरीर का धर्म है धड़कना, शरीर का धर्म है भारी होना, शरीर का धर्म है शीतल होना, गर्म होना शरीर का धर्म है। ये शरीर के अपने स्वभाव हैं, इसकी प्रकृति है। तो जो प्राकृतिक अनुभूतियाँ अपने आप प्रकट हो रही हैं, बस उसको तटस्थ भाव से जानना है। संवेदना ये है या वो है, उसका महत्व तो नहीं है। महत्व तो इस बात का है कि संवेदना होने पर मैंने उसे पुराने स्वभाव के मुताबिक भोक्ता भाव से भोगा। सुखदाई तो उसका सुख भोगा, दुखदाई तो उसका दुख भोगा। क्या भोक्ता भाव से भोगा अथवा दृष्टा भाव से, साक्षी भाव से, तटस्थ भाव से केवल जाना? भोक्ता भाव निकला। तो साधना का ध्येय ये है कि अपने मानस का, अपने अंतर्मन वाले मानस का वो स्वभाव जो हमेशा भोक्ता भाव का ही जीवन जीता है, उसको भोक्ता भाव से निकालकर दृष्टा भाव में कैसे पुष्ट कर दे, साक्षी भाव में कैसे पुष्ट कर दे, तटस्थ भाव में कैसे पुष्ट कर दे। क्योंकि जब जब भोगता है, सुख भोगता है तो उसके प्रति आसक्ति जगाता है और राग जगाता है और राग जगाता है। दुख भोगता है उसके प्रति द्वेष जगाता है, दौर्मनस्य जगाता है। पुराना स्वभाव भी ऐसा ही था, राग जगाने का, द्वेष जगाने का। अब उस स्वभाव को हम बढ़ाए जा रहे हैं तो अपनी गांठें बांधे जा रहे हैं, गांठें बांधे जा रहे हैं, अपना तनाव बढ़ाए जा रहे हैं, अपना मैल चढ़ाए जा रहे हैं, मुक्त कैसे होंगे? वो आदत तोड़नी है। इसलिए संवेदनाओं का दर्शन करने लगे कि चाहे जैसी संवेदना हो, किसी संवेदना को, अरे तो गर्मी तो मौसम की गर्मी है बाबा, इसको क्या देखें, ये तो होगी होगी, आज तक तो भोगा करते थे ना इसको, अब हम भोगेंगे नहीं। अब इसको भोक्ता भाव से नहीं, इसको साक्षी भाव से देखेंगे, भले मौसम की गर्मी है, मौसम की का पसीना है, क्या हुआ, हम उसको कैसे दृष्टा भाव से, साक्षी भाव से देखें। अरे भाई ये तो एक घंटे बैठा दिया, पाँव नहीं खोले इसलिए दर्द होने लगा, इसको क्या देखें, ये तो होगा ही, स्वाभाविक है। अरे जो स्वाभाविक है उसी को देखना सिखाते हैं, कोई अस्वाभाविक, असाधारण, अलौकिक अलौकिक अनुभूति के लिए नहीं आए यहाँ पर। जो स्वाभाविक अनुभूति है, बैठे हैं और दर्द हुआ, अब तक तो दर्द भोगते थे, हाय रे मरा रे, बहुत दर्द है रे, बहुत दर्द है रे। अब उसको कैसे साक्षी भाव से देखें, उसके साथ कैसे मैं मेरे का भाव तोड़ें और उसको समझें कि देखिए नित्य है, शाश्वत है, ध्रुव है, अथवा अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है। यूँ देखे जाएँगे देखे जाएँगे, पता लगे ये तो नश्वर है, ये तो भंगुर है, बदल जाता है, देख बदल गया ना। तो उसको साक्षी भाव से कैसे देखें? अरे ये तो मुझे गठिया का रोग बहुत पुराना है, इस पुराने रोग की वजह से दर्द आया, इसको क्या देखें बाबा, ये तो रहता है। अरे उसी को तो देखना है। गठिया का दर्द तुझे पहले भी था, लेकिन जब जब गठिया का दर्द आता था तू भोगता भाव से रोता था, भोगता था उसका दुख। अब वो भोगता भाव से निकल करके उसी को दृष्टा भाव से देखना सीख। तो ये जितनी संवेदनाएँ हैं वो तो केवल आलंबन बन गए कि इन्हीं आलंबनों के आधार पर हम अपने मानस का स्वभाव पलटने के लिए आए हैं। तो जो जो संवेदना हो रही है, जिस किसी कारण से हो रही है, उसको दृष्टा भाव से, साक्षी भाव से, तटस्थ भाव से कैसे जाने, बस यही साधना है। अन्यथा उलझे रह जाएँगे। कोई अलौकिक, कोई अलौकिक अनुभूति, कोई असाधारण अनुभूति, कोई असामान्य अनुभूति, उसके फेर में पड़ जाएँगे, कुछ नहीं मिलेगा। एक घटना बरसों पहले, जब मैं पहली बार ऐसे दस दिन के शिविर में गया, तो कोई पुराना पुण्य भी होगा ही। और एक बहुत बड़ी बात यह हुई कि गुरुजी ने शीघ्र ही बता दिया। एक प्रश्न उठा मन में, और गुरुजी से बात नहीं है, लेकिन जब आदमी भीतर से धर्म नहीं समझता तो रोगी ही रोगी, व्याकुल ही व्याकुल होता है। हम जानते थे बड़ा व्याकुल है, क्योंकि हम भी उसी में से गुजरे थे। अरे ये बेचारा यहाँ दस दिन सीख जाए, इसका कल्याण हो जाएगा। ये भाव मन में आया, बहुत समझाया, नहीं माना। दस दिन मेरे पास समय कहाँ से आए, मैं इतना बिजी आदमी, मैं ऐसा, मैं ऐसा, और मुझे कोई तकलीफ नहीं, मैं बड़ा सुखी हूँ, क्या दुख है मुझे, सुने ही नहीं बात। फिर हमारे मित्र जो जाकर आए शिविरों में, उन्होंने कहना शुरू किया। एक बार उसने मन बनाया कि चलो दस दिन आते हैं, चला आया। तो जैसे सबने किया वैसे तीन साढ़े तीन दिन आनापान करते रहे, फिर विपश्यना मिली। अगले दिन जैसे यहाँ पीछे शून्यागार हैं, वैसे वहाँ भी शून्यागार थे। एक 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 शून्यागार में एक एक व्यक्ति को बैठा करके गुरु जी उनको जाकर के पूछे, चेक करें क्यों भाई, क्या हुआ, कैसे हुआ। जो भारतीय हो तो मुझे साथ ले जाएँ अनुवाद करने के लिए। तो इस भाई की कोठरी में भी गए, दरवाजा खटखटाया, इसने दरवाजा खोला। पहला प्रश्न यही किया, क्यों भाई, क्या संवेदना मिली? कहता कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला। और हम देखते हैं उसने अपने कमीज उतार रखी है, अपनी बनियान उतार रखी है, अपनी धोती ऊपर तक चढ़ा रखी है। अरे पसीने से लथपथ, तुझे पसीना आया ना? हाँ पसीना तो आएगा ही, इस छोटी सी कोठरी में इतनी गर्मी, तुझे गर्मी लगी ना? तो गर्मी तो लगेगी, इतनी मौसम है गर्मी की। अरे भाई यही तो देखना है ना, तुझे गर्मी लगी, अब तक तो भोगता था, उसे देखना साक्षी भाव से, पसीना आया देखना साक्षी भाव से।
वो क्या देखे गर्मी, क्या देखे पसीना, वो तो हमारे मुँह की ओर देखता है। कभी गुरु जी के मुँह की ओर देखता है, जैसे हम लोग उसका मज़ाक कर रहे हैं। ये भी कोई बात हुई? मैं साधना करने आया यहाँ पर, ध्यान करने आया, गर्मी को देखूँ, पसीने को देखूँ। अरे कोई आत्मा का दर्शन कराओ तो कल्याण हो जाए, कोई परमात्मा का दर्शन कराओ तो कल्याण हो जाए। अरे बाबा, भगवान बुद्ध की साधना है तो भगवान बुद्ध का ही दर्शन कराओ, वो भी हमारे नवे अवतार थे, उनका दर्शन कर लेंगे तो भी कल्याण हो जाएगा। ये शरीर का दर्शन और वो भी गर्मी का, वो पसीने का, कोई बात हुई? अरे बार बार समझाएँ बाबा, तू समझ तो सही, ये ये साधना इसी प्रकार की है, इससे तेरे मन के विकार निकलेंगे, राग निकलेगा, द्वेष निकलेगा, तू समझ तो सही, कहाँ समझे? एक एक करके दसों दिन खो दिए। मन में दुख हुआ कि इस इस कठिनाई से तो इस व्यक्ति को लेकर के आया और कुछ नहीं पल्ले पड़ा उसके, क्योंकि जितनी बार पूछती हैं कहता है कोई खास अनुभव तो नहीं हुआ। अब जो आम अनुभव हो रहा उसको स्वीकार नहीं करता और कोई खास अनुभव ढूंढता है। कोई अलौकिक अनुभव होना चाहिए, वो तो हो नहीं रहा। ये गर्मी है, ये तो सर्दी है, ये तो भारीपन है, ये तो होता ही है, इसको क्या देखें, इसको क्या देखें। एक साल बीता, डेढ़ साल बीता, और बहुत से हमारे कॉमन फ्रेंड्स जो उसके मित्र भी थे, हमारे मित्र भी थे, बहुत लोग गए। जो जाकर आया वही कहता ये लाभ हुआ, ये लाभ हुआ, ये लाभ हुआ, शारीरिक भी, मानसिक भी, आध्यात्मिक भी, बड़े खुश। तो फिर उसके मन में आया कि सब लोगों को लाभ होता है तो हमने कहीं गलती की होगी। तो आया हमारे पास कि गुरु जी तो लेंगे नहीं, आप चल के सिफारिश कर दीजिए, एक बार दस दिन और करना चाहता हूँ। अब के जैसा तुम कहोगे, गर्मी को देखो तो गर्मी ही देखूँगा, पसीने को देखो तो पसीना ही देखूँगा, पर एक बार दस दिन और मौका मिल जाए। चला आया और जैसे बताया ठीक वैसे ही किया, एकदम प्रगति करते हुए आगे बढ़ गया। बात समझ में आ गई ना? सारी साधना क्या है? यथाभूत ज्ञान दर्शन। यथाभूत अपने आप जो हुआ, यथाकृत नहीं, हम इसमें कुछ नहीं करेंगे। यथा वांछित नहीं, हम चाहें वैसा हो जाए, यथा वांछित नहीं। यथा कल्पित नहीं, हम कोई कल्पना नहीं करेंगे। यथा संकल्पित नहीं, हम कोई चिंतन मनन नहीं करेंगे। यथाभूत, आपो आप, अपने आप जो हुआ हमने उसे तटस्थ भाव से जान लिया। आपो आप जो हुआ हमने तटस्थ भाव से जान लिया। जान लिया, इसी को पुरानी भाषा में कहते थे कि दर्शन हुआ, जैसा है वैसा दर्शन हुआ, माने अनुभव कर लिया। और ज्ञान से जान लिया तो काहे का ज्ञान? बुद्धि का ज्ञान नहीं है, अब अब अनुभूति का ज्ञान है कि जो अनुभव हुआ उसका स्वभाव क्या है। उत्पन्न होता है, भले कितनी ही पीड़ा क्यों ना आई, उत्पन्न हुई, देर सबेर तो समाप्त हो ही गई ना, जीवन भर तो नहीं रही। उत्पन्न हुई, नष्ट हो गई, गर्मी आई, उत्पन्न हुई, नष्ट हो गई, धड़कन आई, उत्पन्न हुई, नष्ट हो गई। अरे इसका उत्पन्न होना, नष्ट होना इसका स्वभाव है, ये इसका अनित्य स्वभाव है। ये बात अनुभूति से जानते चले जाएँगे तो इसी शरीर के प्रति जो गहरी आसक्ति पैदा कर ली, और इसकी वजह से जो राग पैदा करने लगे, जो द्वेष पैदा करने लगे, जहाँ सुखद अनुभूति हुई राग पैदा किया, दुखद अनुभूति हुई द्वेष पैदा किया, वो स्वभाव पलटने लगेगा ना। अरे वो स्वभाव पलटने का काम करने आए हैं बाबा। हमको ये गर्मी से और सर्दी से और पसीने से लेना देना क्या, हमको तो अपने स्वभाव से लेना देना, अंतर मन की गहराइयों में जो हमारे अंतर मन का स्वभाव हो गया कि जहाँ सुखद अनुभूति हुई वहीं राग पैदा कर, जहाँ दुखद अनुभूति हुई वहीं द्वेष पैदा कर, ऐसा उसका स्वभाव हो गया, अंधा स्वभाव हो गया। ऊपर वाला चित्त माने जो हमारी बुद्धि है वो तो खूब समझती है, ये शरीर नश्वर है, भंगुर है, अरे ये मैं नहीं, ये मेरा नहीं, ये मेरी आत्मा नहीं, इसके प्रति राग नहीं करना चाहिए, द्वेष नहीं करना चाहिए। और यूँ बार बार चिंतन करते करते नश्वर है, भंगुर है, अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है, अनित्य है, मैं नहीं, मेरा नहीं, मेरी आत्मा नहीं, ये सारा संसार दुख ही चिंतन चलता है। अच्छा चिंतन है, लेकिन वो चिंतन का लाभ किसको मिलता है? ये ऊपर वाले चित्त को मिल गया, जिसको पश्चिम की भाषा में आजकल कॉन्शियस माइंड कहने लगे। ऊपर ऊपर का चित्त जरा सा, बाकी का भीतर वाला चित्त वो कॉन्शियस माइंड की बात सुनता नहीं, इंटेलेक्ट की बात सुनता नहीं, बुद्धि की बात सुनता नहीं, वो तो अपने स्वभाव का गुलाम है, वो तो हमेशा शरीर के साथ जुड़ा रहता है। तो यही बात कोई महापुरुष देखता है कि इस अंतर्मन को सुधारने के लिए शरीर के साथ जो जुड़ा हुआ है वहाँ तक पहुँच होनी चाहिए। शरीर में कोई संवेदना होती है और ये अंतर्मन उसे पहचान लेता है, सुखद कहता है, दुखद कहता है, राग जगाता है, द्वेष जगाता है, वहाँ हम पहुँचे ही नहीं। राग कहाँ जगाता है वहाँ पहुँचे ही नहीं तो राग निकालेंगे कैसे? राग का स्वभाव कैसे बदलेंगे? द्वेष कहाँ जगाता है पहुँचे ही नहीं तो द्वेष को निकालेंगे कैसे? ये काम करने के लिए सारी साधना कर रहे हैं, खूब अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। तो संवेदना चाहे जैसी आए, हम उस संवेदना को साक्षी भाव से देख रहे हैं कि हम उसे भोक्ता भाव से भोग रहे हैं। इसको खूब समझते हुए भोक्ता भाव में निकल करके साक्षी भाव, तटस्थ भाव, दृष्टा भाव, उसके प्रति मैं मेरे का भाव नहीं रखते हुए जैसा है वैसा यथाभूत यथाभूत ऐसा उसको देखते हुए चलेंगे तो आगे बढ़ते ही जाएँगे। जो आदमी जितनी जल्दी इस बात को समझ जाएगा वो ठीक से काम करेगा और आगे बढ़ता चला जाएगा। नहीं तो संवेदना तो आई नहीं, संवेदना तो आई नहीं। बहुत बार ऐसे होता है क्योंकि संवेदना शब्द मानो कोई अनोखी संवेदना होनी चाहिए, अनोखी अनुभूति होनी चाहिए। कल ये सहायक आचार्य प्रश्न करेंगे बुला करके और पूछेंगे क्यों भाई तुम्हें संवेदना मिली? हम चाहते हैं कोई ऐसा उत्तर नहीं दे, पर फिर भी निकल ही आता है एक दो तो ऐसा उत्तर देने वाला, कोई संवेदना नहीं मिली कहेगा कोई। और फिर दूसरा प्रश्न किया जाएगा उससे, कोई संवेदना नहीं मिली तो तुझे घंटा भर बैठाया गया और कहा गया पांव मत बदल, हाथ मत बदल, आँख मत खोल, बैठ पाया आराम से? अरे कहाँ बैठ पाया, दसों बार बदलना पड़ा। क्या हुआ? पांव में इतनी पीड़ा हुई।
पाँव में इतनी पीड़ा हुई कि बैठ नहीं पाया घंटे भर और कहता संवेदना तो ही नहीं। अरे उस पीड़ा से बढ़कर भी कोई संवेदना होगी? इतनी बड़ी पीड़ा हुई और फिर कहता संवेदना नहीं हुई, उसका कारण क्या? कि वो संवेदना कोई अलौकिक अनुभूति को मानता है। ये तो शरीर का स्वभाव, बाबा बैठे हैं तो पीड़ा हुई, इसको क्या देखें? हमें तो संवेदना देखनी है ना, हमें तो संवेदना देखनी है ना। कोई कोई पागल आदमी जब ये तीन दिन चलता है आनापान का काम, तब भी जब उससे पूछा जाता है कि तुझे यहाँ पर कोई संवेदना मिली, जब कोई पूछता है यहाँ संवेदना मिली तो हाथ से यूँ रगड़ता है, कहता नहीं नहीं कोई संवेदना नहीं मिली। तो ये क्या किया? ये तो ऐसी खुजली आई, जरा सी खुजला लिया। खुजली उसके लिए संवेदना ही नहीं। वो कोई बहुत अलौकिक बात ढूंढ रहा है, खुजला रहा है और कहता कोई संवेदना ही नहीं। ऐसा ऐसा भी कोई आता है, क्या करे बेचारे, अबोध है ना, दया आती है उन पर। ऐसा भी कोई आता है, कहता है, कहता है गुरु जी आपने जितने नाम लिए ना वो सब मिला, पीड़ा भी आई, भारीपन भी आया, गर्मी भी आई, पसीना भी आया, धड़कन भी हुई, सब मिला, पर संवेदना तो नहीं मिली ना। अब क्या कहें ऐसे व्यक्ति को? बार बार समझाते हैं और बार बार ऐसे प्रश्न आते हैं। इतने लोग बैठे हैं, हम नहीं चाहते कोई इस तरह का प्रश्न करे, पर करेगा ही। ये देखते हैं, हर शिविर में देखते हैं कोई इक्का दुक्का इस तरह का प्रश्न करने वाला मिल ही जाता है। सुनना नहीं चाहता, समझना नहीं चाहता। ये बजा हजार प्रवचन करते रहें, वो तो अपना ही मानस बनाए बैठा है, कोई संवेदना मिलेगी, अरे कोई संवेदना मिलेगी कि अमृत मिल जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, समझे ही नहीं। अरे बाबा, शरीर पर जो स्वाभाविक अनुभूति होती है उसको संवेदना कहा जा रहा है, उसको सुनना ही नहीं चाहेगा, समझना ही नहीं चाहेगा, तो क्या करेगा, कैसे आगे बढ़ेगा? खूब अच्छी तरह समझें। इन संवेदनाओं को इसलिए देख रहे हैं कि अपने मन के स्वभाव को समझने का काम कर रहे हैं। मन ने एक स्वभाव बना लिया प्रतिक्रिया करने का, राग जगाने का, द्वेष जगाने का, उसको अनुभूति से समझने का काम कर रहे हैं ताकि उसको पलट सकें। और फिर कुदरत के कानून को समझने का काम कर रहे हैं। कुदरत किस प्रकार काम करती है? जब जब हमारा मानस प्रतिक्रिया करता है तब तब हम दुखी हो जाते हैं, और प्रतिक्रिया करनी बंद कर दें, हम दुख के बाहर आ जाएँ। ये कुदरत का बंधा बंधाया नियम है जो सब पर लागू होता है। ये व्यक्ति जो सम्यक संबुद्ध बना, कोई भी व्यक्ति सम्यक संबुद्ध बन जाएगा, अरहंत बन जाएगा, इस कानून को, कुदरत के कानून को, विश्व के विधान को अनुभूतियों के स्तर पर जानेगा तो ही बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। केवल केवल चिंतन मनन करके कोई व्यक्ति बुद्ध नहीं बन जाता, अरहंत नहीं बन जाता। कोई शास्त्र का वाचन करके कोई व्यक्ति अरहंत नहीं बन जाता, बुद्ध नहीं बन जाता, तर्क वितर्क करके नहीं बन जाता, व्रत उपवास करके नहीं बन जाता। सारे कुदरत के कानून को अनुभूतियों पर उतार लेता है ये व्यक्ति सिद्धार्थ गौतम। इसके जीवन में अजीब बातें हुई। राजकुमार है पर जन्म राजमहल में नहीं हुआ। उसका जन्म किसी पेड़ के नीचे, खुले आसमान के तले, खुली प्रकृति में उसका जन्म हुआ।
घर बाहर छोड़ करके सत्य की खोज करने गया तो भले पाँच छह वर्ष तो कंदराओं में, गुफाओं में, अंधेरे में ध्यान करता रहा, लेकिन जिस रात उसे सम्यक संबोधि प्राप्त हुई, उस रात खुले आकाश के नीचे, पेड़ के तले, खुली प्रकृति में सम्यक संबोधि प्राप्त हुई, सर्वज्ञता प्राप्त हुई, विमुक्ति प्राप्त हुई। और उससे जो करुणा जागी तो लोगों को बांटने का जो काम शुरू किया तो पहले पहल जो धर्म बांटने का काम शुरू किया, ये विद्या बांटने का काम शुरू किया, वो भी किसी पेड़ के नीचे, खुले आसमान के तले, खुली प्रकृति में किया। और 80 बरस की पकी हुई उम्र में जब अपना अंतिम सांस छोड़ा तो वो भी किसी पेड़ के नीचे, खुली प्रकृति में, खुले आसमान के तले। तो जीवन की ये चारों महत्वपूर्ण घटनाएँ खुली प्रकृति में हुई। उस व्यक्ति ने बाहर की प्रकृति का खूब अध्ययन किया, खूब अध्ययन किया। बाहर की प्रकृति का कोई आदमी कितना भी अध्ययन कर ले, उससे बुद्ध नहीं बन जाता। जब अपने भीतर की प्रकृति का अनुभव करने लगा, बाहर की प्रकृति की बातें चिंतन मनन द्वारा समझेगा, केवल बुद्धि के स्तर पर समझेगा, और इस काया के भीतर क्या सच्चाई है इसको अनुभूति से समझेगा। बहुत बड़ा अंतर है दोनों में। अपने भीतर अनुभूति से जानने लगा और उसको जानते जानते मुक्त अवस्था तक पहुँच गया। इसलिए लोगों को यही सिखाया, इस साढ़े तीन हाथ की काया के भीतर क्या अनुभूति होती है। अब तक जो भी क्रियाएँ चलती थी साधना की, वो शरीर पर होने वाली अनुभूतियों को महत्व नहीं देती थी। केवल चिंतन को, केवल चिंतन को महत्व देती थी। राग मत करो तो चिंतन द्वारा ही राग मत करो, द्वेष मत करो चिंतन द्वारा ही मत करो। ये देखो रूप अच्छा लगता है कि बुरा लगता है, इसके प्रति कोई राग द्वेष नहीं। शब्द अच्छा लगता है बुरा लगता है, कोई राग द्वेष। ये चिंतन ही चिंतन की बातें, बुद्धि की बातें अच्छी हैं, बुद्धि को निर्मल बनाएँगी, पर बाकी का सारा मानस वैसा का वैसा रह जाएगा, जड़ें नहीं सुधरेंगी। तो इस व्यक्ति ने खोज निकाला कि जब तक शरीर पर होने वाली संवेदनाओं के अनुभूति को आधार बना करके राग द्वेष नहीं निकाला गया, तब तक अंतर्मन का स्वभाव बदलने वाला नहीं है। वो जब करने लगा तो सारी प्रकृति का रहस्य खुल गया। हर साधक के लिए सारी प्रकृति का रहस्य खुल जाएगा। अंदर देखते देखते ये सारा शरीर और ये सारा चित्त केवल तरंग ही तरंग, तरंग ही तरंग, उत्पाद व्यय, उत्पन्न होना नष्ट होना, उत्पन्न होना नष्ट होना। और फिर देखेगा बाहर सारे ब्रह्मांड में, सारे विश्व में यही है, उत्पन्न होना नष्ट होना नष्ट होना। सब्बो पज्जलितो लोको, सब्बो लोको पकंपितो पकंपितो। कुछ होता है नष्ट हो जाता है, नष्ट हो जाता है फिर होता है, होता है नष्ट हो जाता है फिर होता है, नष्ट हो, अरे ऐसे ही चल रहा है, भीतर भी ऐसे ही चल रहा है, बाहर भी ऐसे ही चल रहा है, कुछ बने जा रहा है, बिगड़ता है फिर बन जाता है, बिगड़ता है फिर बन जाता है। इसीलिए भारत की पुरानी भाषा में इसको भव कहा, बनता है, बिकमिंग, बिकमिंग। कहने के लिए ये प्राणी है, ये व्यक्ति है, ये अमुक है, ऐसे व्यवहार जगत के लिए कहना पड़ता है, वस्तुतः कोई नहीं, केवल भव, बिकमिंग, बिकमिंग प्रतिक्षण बदले जा रहा है सारा विश्व।
भौतिक, चैतसिक सारा प्रतिक्षण बदले जा रहा है। बदल करके ये फाइनल प्रोडक्ट आ गया। अब इसमें कुछ नहीं बदलेगा, ऐसा कुछ है ही नहीं। बदले ही जा रहा है, बदले ही जा रहा है। इसलिए भव संसार, भव है, बने जा रहा है, उसकी धारा का संसरण हुए जा रहा है, बहाव चली रहा है, चली रहा है, चली रहा है। ये एक बात बुद्धि से नहीं, अनुभूति से समझ में आने लगेगी। और दूसरी बात समझ में आने लगेगी कि जो कुछ बनता है बाहर भीतर, उसके पीछे कोई ना कोई कारण है। बिना कारण कुछ नहीं बनता। कारण है तो उसका परिणाम है, कारण है उसका परिणाम है। एक कारण होगा, अनेक कारण जुड़ जाएँगे, पर कारण है तो परिणाम है, और जो परिणाम है वही आगे के लिए कारण बन गया। उस कारण से फिर कोई परिणाम आया, परिणाम कारण बना, फिर परिणाम आया, बीज से फल आया, फल से बीज आया, बीज से फल आया, फल से बीज आया। ओ, इस प्रकार ये संसार चक्र चलता है। खूब समझ में आने लगेगा। तीसरी बात जो समझ में आने लगेगी, उस व्यक्ति को भी आई और हर साधक को आने लगेगी, जैसा बीज है वैसा ही फल आएगा, जैसा कारण है वैसा ही परिणाम आएगा। बाहर की दुनिया में तो रोज देखते हैं, भीतर भी समझ में आने लगेगा अनुभूति से। बाहर की दुनिया में, वनस्पति जगत में एक जैसी धरती है, यहाँ एक गन्ने का बीज बोया और उसके पास ही एक नीम का बीज बो दिया। वही धरती है, वही पानी है, वही रोशनी है, वही हवा है। दोनों बीजों को वही ऊर्जा मिलती है, वही उर्वरक मिलते मिलता है, फर्टिलाइजर मिलता है, प्रकृति उसका साथ देती है और फूट करके अंकुर और एक पौधा खड़ा होता है। इस गन्ने के पौधे को क्या हो गया? इसका रेशा रेशा मीठा हो गया। और इस नीम के पौधे को क्या हो गया? इसका रेशा रेशा खारा हो गया। तो भाई इस प्रकृति को, इस कुदरत को ये क्या सूझी? या यूँ कहना चाहें तो इस परमात्मा को, इस अल्लाह मियाँ को, इस परमेश्वर को क्या सूझा कि एक पर तो बड़ी कृपा कर दी, दूसरे पर बड़ा कोप कर दिया। अरे कोई किसी पर कृपा नहीं करता, कोई किसी पर कोप नहीं करता। प्रकृति के बंधे बंधाए नियम हैं। प्रकृति करती क्या है? ये बीज कैसा है? बस उसी का गुण धर्म स्वभाव प्रकट कर देती है। गन्ने का बीज मिठास से भरा हुआ, उसका गुण धर्म स्वभाव मीठा ही मीठा, तो जो कुछ उससे प्रकट होगा उसका रेशा रेशा मीठा हो जाएगा अपने आप। इस नीम का बीज, इसका गुण धर्म स्वभाव खारापन ही खारापन, इससे जो कुछ प्रकट होगा उसके रेशे रेशे में खारापन आ जाएगा। पहली अवस्था में कितना द्वेष, कितनी दुर्भावना, और दूसरी अवस्था में कितना स्नेह, कितना वात्सल्य। अरे प्रकृति उसको देखती है, चित्त की चेतना कैसी है, ठीक उसी प्रकार बीज वो है, चित्त की जैसी चेतना है वो बीज है, उसी के मुताबिक फल आएगा। इसलिए मन प्रधान है। जो व्यक्ति सम्यक संबुद्ध बन जाएगा, अरहंत बन जाएगा, वो इस बात को खूब समझ लेगा कि मन ही प्रमुख है, मन ही प्रधान है। और इसी अनुभव को जान करके ये घोषणा करेगा, मनोपबंगम धम्मा मनो सेठा मनोमया मनोमया मनोपबंगमा धम्मा। जो कुछ उत्पन्न होता है, उसके पहले मन उत्पन्न होता है। इसलिए मन ही प्रमुख है, मनो सेठा, मन ही श्रेष्ठ है, मन ही प्रमुख है, मन ही प्रधान है, मनोमया मनोमया। सारे जीवन भर हमको जो अनुभव हो रहा है बाहर भीतर, वो सारा हमारे मन के कर्मों का परिणाम है, इसलिए मनोमय है मनोमय है। और फिर समझाते हैं, अपने अनुभव की बात कह रहे हैं। मन सच्चे पदुठेन भासति वा करोति वा। प्रदुष्ट मन से, मैले मन से कोई वाणी का काम करता है कि शरीर का काम करता है, क्योंकि आधार मैला है, मन मैला है तो क्या होता है? तत्तो दुख मन वेती चकंग तो पदंग। उसके पीछे दुख यूँ लग जाएगा जैसे बैलगाड़ी से जुते हुए बैल के पीछे उस बैलगाड़ी का चक्का लग गया। जुता है ना उस बैलगाड़ी पर, जहाँ भागे बैलगाड़ी का चक्का पीछे है, बैलगाड़ी का चक्का पीछे है। अरे मैले मन से कोई दुष्कर्म कर दे, फिर इस देश में जाए कि उस देश में जाए, यहाँ जन्म ले कि वहाँ जन्म ले, जहाँ जाएगा दुख पीछे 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 चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा। ये प्रकृति का बंधा बंधा है नियम। ऐसे ही मन सच्चे पसन्नेन भासति वा करोति वा, निर्मल चित्त से, निर्मल चित्त से, उजले चित्त से कोई काम वाणी का कर दे कि शरीर का कर दे तो क्या होगा? तत्तो नंग सुख मन वेती छाया वयन पायनी। ऐसे सुख लग जाएगा जैसे हमारे पीछे छाया लग जाती है। जहाँ जाए छाया साथ है, जहाँ जाए छाया साथ है। नियम है प्रकृति का कि हम जो जो कर्म करते हैं, अपने मन की चेतना से जैसा कर्म करते हैं, उसका बीज साथ लिए चल रहे हैं, तो उसका परिणाम भी साथ ही आ रहा है। एक और ज़्यादा इस बात को गहराई से समझाया गया। इद्धतपति पेचतपति पापकारी उभयथ तपति, इध नंदति पेच नंदति कत पुण्यो उभयथ नंदति। ये प्रकृति का सारा कानून अनुभूतियों से जाना हुआ, हर व्यक्ति ऐसी अनुभूतियों से जानने लगेगा। इध तपति पेच तपति पापकारी। पापकारी कौन? कौन पाप का काम करने वाला? जो मन को मैला करके शरीर और वाणी से कोई काम करता है, वही पापकारी।
मन को मैला करके जैसे ही कोई काम करेगा, क्रोध जगा के करे, द्वेष जगा के करे, दुर्भावना जगा के करे तो देखेगा, विपश्यना करने लगेगा तो खूब देखेगा। विपश्यना नहीं करता है, केवल चिंतन मनन करता है, उसको नहीं समझ में आएगी बात। जो संवेदनाओं के आधार पर विपश्यना करने लगा, खूब समझ में आएगा, जैसे ही मन को मैला किया, तपने लगा। बड़ा संतापित हुआ, बड़ी जलन हुई भीतर। ये जलन का बीज डाला ना, जलन का बीज आगे हमारे लिए जलन ही लाएगा, इसका फल आएगा और बड़ी जलन। ये नरक की जलन का बीज डाला, आगे नरक की ज्वाला ही आने वाली है। आगे की बात समझ में आवे ना आवे, इस जीवन की बात समझ में आएगी कि जब जब बाहर अनचाही घटना हुई, तब मैंने ये द्वेष का बीज डाला और इस अंतर्मन की गहराइयों में डाला जहाँ हमने कभी देखा भी नहीं था क्या हो रहा है। तो उसका जो स्वभाव है, अंतर्मन का जो स्वभाव है कि अनचाही होने पर इस तरह के तपन वाला बीज डाल, तो इसके स्वभाव को और पुष्ट किया मैंने। फिर अनचाही बात हुई, फिर वैसा बीज डाला और स्वभाव पुष्ट हुआ, फिर ऐसा अनचाही बात हुई, फिर बीज डाला, तो अब भी हम तपने लगे, बार बार वैसा बीज डालते हुए तपते चले जाएँगे। इस जीवन में पता लगेगा कितने संतापित होते हैं, कितने व्याकुल होते हैं। ऐसे मन को निर्मल करके जब कोई काम करता है शरीर का या वाणी का, तो देखिएगा भीतर बड़ी शांति मालूम होती है, क्योंकि मैत्री जागती है, करुणा जागती है, सद्भावना जागती है, बहुत शांति मालूम होती है। बीज डालते वक्त शांति मालूम होती है, तो इस बीज का स्वभाव शांति का स्वभाव, ये अपना फल शांति ही लाएगा। और ये स्वभाव, ऐसा बीज डालने का स्वभाव बार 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 पुष्ट हुए जा रहा है, पुष्ट हुए जा रहा है। हमारे लिए आगे भी सुख ही सुख, सुख ही सुख, इधनंदति पेच्चनंदति, हर जगह आनंद ही आनंद, आनंद ही आनंद। ये कुदरत का नियम है, इसके बीच में कोई बाधा नहीं डाल सकता। इस कुदरत के नियम को जो आदमी जितनी जल्दी समझ जाए, उसके अनुसार अपना जीवन ढालने लगे, कल्याण हो जाए। अपने मन के कर्मों पर जिसने पहरा लगा लिया, उसको शरीर के कर्मों पर पहरा लगाने की जरूरत नहीं, वाणी के कर्मों पर पहरा लगाने की जरूरत नहीं। इसका मतलब यह नहीं कहते कि शरीर से चाहे सो करो, वाणी से चाहे सो करो। मन पर पहरा लगा लिया तो अपने आप शरीर से कोई ऐसा काम नहीं होगा जो कि अपने लिए भी हानिकारक हो, औरों के लिए भी हानिकारक हो। मन पर पहरा लगा लिया तो वाणी से कोई ऐसा काम नहीं होगा जो अपने लिए हानिकारक हो, औरों के लिए हानिकारक हो, होगा ही नहीं। हमने जड़ों को सुधार लिया ना। जो व्यक्ति अपनी जड़ों को सुधार लिया उसका सारा पेट ठीक हो गया, स्वस्थ हो गया। जिसकी जड़ें अभी रोगी है उसका पेड़ रोगी ही रहेगा, कैसे नहीं रोगा होगा। इसलिए जड़ों को सुधारने के लिए हमारे मन की जड़ें शरीर की संवेदना के साथ जुड़ी हुई, रात दिन जिसको हम अंतर्मन कहते हैं, वो रात दिन शरीर के संवेदनाओं के साथ जुड़ा है। उसे प्रिय लगता है तो राग पैदा करता है, आसक्ति पैदा करता है, अप्रिय लगता है द्वेष पैदा करता है। ये राग रंजित रहना, द्वेष दूषित रहना, राग रंजित रहना, ये उसका स्वभाव हो गया। हमें वो स्वभाव तोड़ना है, इसलिए सारा काम कर रहे हैं।
मन पर कैसे पहरा लगाएँ? मन के कर्मों पर कैसे पहरा लगाएँ? यही नहीं जानते मन क्या है, किस चिड़िया का नाम है। किताबें पढ़ी होंगी, प्रवचन सुने होंगे, अनुभव से कहाँ जाना। ये साधना ये काम करवाएगी। जब सांस को देखना का शुरू किया तो ऊपर ऊपर से तो यूँ लगा शरीर की प्रक्रिया है, सांस का आना जाना, लेकिन सांस के सहारे सहारे मन के सारे प्रपंच समझ में आने लगे और आने लगेंगे आगे जाकर। ऐसे ही शरीर पर गर्मी है, सर्दी है, धड़कन है वगैरह, ये ऊपर ऊपर से यूँ लगेगा, ये तो शरीर का प्रपंच है, इसका मन से क्या संबंध। आगे बढ़ेंगे तो खूब मालूम होगा इसका मन से बहुत गहरा संबंध है और मन के विकारों से बहुत गहरा संबंध है, ऐसा खूब समझ में आने लगेगा। जो व्यक्ति सम्यक संबुद्ध होता है, इसी सच्चाई को अपनी ओर, ये शरीर और ये चित्त, अरे बाहर के आलंबनों को छोड़ो भाई, बाहर के आलंबनों से भीतर क्या होने लगा वो काम की बात, सुधारना इसको है। तो शरीर और चित्त का प्रपंच कैसे काम कर रहा है उसको देखते देखते देखते, ये जो भौतिक शरीर है उसका विभाजन विघटन विभाजन विघटन विश्लेषण करते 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 उस अवस्था पर पहुँच गया कि जहाँ नन्हे से नन्ना परमाणु उत्पन्न होता है, नष्ट होता है, उत्पन्न होता है, नष्ट होता है। ऐसे ही चित्त का, चित्तवृत्तियों का विघटन विश्लेषण विघटन विश्लेषण करते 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 उस अवस्था पर पहुँच गया जहाँ देखता है कि कोई 121 प्रकार के चित्त होते हैं, बावन प्रकार की चित्तवृत्तियाँ होती हैं। इस क्षण ये चित्त जागा, कौन सी चित्तवृत्ति के साथ जागा, ये चित्त जागा, कौन सी चित्तवृत्ति के साथ जागा, ऐसे टुकड़े कर करके देख लेगा, जैसे सारे परमाणुओं के टुकड़े कर करके देख लेगा। बहुत ऊँची अवस्था है, बहुत समय लगेगा अभी उसमें, अभी उसमें जाना भी नहीं चाहिए, उसके नाम भी गिनने नहीं चाहिए। 121 कौन है, बावन कौन है, क्या मिलेगा उसमें? कोई स्कूल की या कॉलेज की परीक्षा थोड़ी देनी है कि उसको याद कर लें और जवाब दे दे। अरे हमको अनुभव करना है। अनुभव करने के लिए पहले मानस के चार मोटे मोटे खंड, हमारी चेतना के चार मोटे मोटे खंड जो कि हमारी अनुभूति पर उतरना शुरू हो जाएँगे, उनको तो समझें और उनको अनुभूति पर उतारें। क्या मोटे मोटे खंड हैं मानस के? एक मानस का मोटा खंड जिसे उन दिनों की भाषा में विज्ञान कहते थे, आज तो विज्ञान साइंस को कहने लगे। उन दिनों की भाषा में विज्ञान माने कॉन्शियसनेस, माने मानस का वो हिस्सा जो जानने का काम करता है। ये हमारी पाँचों इंद्रियाँ हैं, आँख है, नाक है, कान है, जीभ है, त्वचा है, पाँचों के पाँचों निर्जीव हैं, कुछ काम नहीं कर सकते जब तक ये विज्ञान साथ न लग जाए। आँख का विज्ञान आँख के साथ लगेगा तो कुछ दिखेगा, कान का विज्ञान कान के साथ लगेगा तो कुछ सुनेगा, नाक का विज्ञान नाक के साथ लगेगा तो कुछ सूंघेगा, जीभ का विज्ञान जीभ के साथ लगेगा तो कुछ चखेगा, त्वचा का विज्ञान त्वचा के साथ लगेगा तो कुछ स्पर्श महसूस होगा। तो ये विज्ञान जो जानने का काम करता है, मानो कान में आवाज आई तो ये इतना ही जानेगा कुछ खटपट हुआ कान पर कोई आवाज आई। इतने में मानस का दूसरा खंड, दूसरा हिस्सा अपना सिर उठाएगा। उन दिनों की भाषा में उसे संज्ञा कहा।
इंटेलेक्ट कहें, बुद्धि कहें, उसका काम पहचानना है। अब तक के जितने अनुभव हैं, अब तक की जो याददाश्त है उसके पास, उसके बल पर पहचानता है, ये शब्द तो आया, कैसा शब्द है, गाली का है, प्रशंसा का है, यूँ पहचानता है उसे। और पहचान के नहीं रह जाता, मूल्यांकन करता है। गाली का है, बहुत बुरा है, प्रशंसा का है, बहुत अच्छा है। ऐसे ही रूप आया तो अच्छा है, बुरा है, गंध आई अच्छी है, बुरी है, रस आया अच्छा है, बुरा है, स्पर्श हुआ अच्छा है, बुरा है। और एक इंद्रिय और है, मन की भी अपनी इंद्रिय है, उसमें चिंतन चलता है। तो चिंतन आया वो अच्छा है, बुरा है, अच्छा है, बुरा है, यूँ मूल्यांकन करता है, पहचानता है, मूल्यांकन करता है। इतने में मानस का तीसरा खंड अपना सिर उठाएगा। उसे उन दिनों की भाषा में वेदना कहा, आज हम संवेदना कहते हैं। मानो शरीर के स्तर पर कोई घटना घटी, शब्द आया, कान पर लगा, तो उसी वक्त वेदना जागी, सारे शरीर में एक प्रकंप हुआ, जैसे कांसे के बर्तन को छेड़ दिया, सारा बर्तन झंझनाने लगा, सारा शरीर झंझनाने लगा उसी समय। लेकिन जैसे ही संज्ञा ने कह दिया कि ये शब्द तो गाली का है रे, बहुत बुरा है, तो देखिएगा वो जो झंझनाहट हुई सारे शरीर में, ये अवस्था आगे जाकर देरी से आएगी, लेकिन ऐसा होने वाला है। अभी इतना तो समझ में आ जाएगा कि जैसे ही कहा गाली है, तो ये जो संवेदना शरीर में जागी थी बड़ी दुखद हो जाएगी, बदल जाएगी, बड़ी दुखद। किसी ने गाली दी, लगेगा यूँ गाली देने से मेरे मन को दुख हुआ, ये सही है, पर तेरे मन को दुख तब हुआ जबकि शरीर में एक दुखद संवेदना जागी। तू इस शरीर की दुखद संवेदना को जानता ही नहीं और कहता है मेरे मन में दुख हुआ, मेरे मन में दुख हुआ, इसलिए द्वेष करता हूं, इसलिए द्वेष करता हूं। कहां सुधारेगा अपने को? ऊपर ऊपर सुधार के रह जाएगा ना, जड़ों तक कैसे सुधारेगा? तो जो शरीर में अनुभूति हुई, दुखद हुई, तो ये वेदना ने काम किया अपना, दुखद हुई। प्रशंसा की तो शरीर में अनुभूति हुई, बड़ी सुखद हुई। ये जो तरंगें सुखद चली कि दुखद चली, ये उस तीसरे हिस्से का काम वेदना का। इतने में मानस का चौथा हिस्सा अपना काम करना शुरू करता है। उसे भारत की पुरानी भाषा में कहा संस्कार। संस्कार, उसका काम प्रतिक्रिया करना। शब्द आया, जानने वाले ने जाना, शब्द आया, पहचानने वाले ने पहचाना। गाली का शब्द है और संवेदनशील होने वाले ने संवेदनशील किया, संवेदनशील हुआ, ये बहुत अप्रिय है, दुखद है। इतने में चौथा कहता नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, दुखद लगाना नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, तो द्वेष पैदा करता है। ऊपर ऊपर से यूँ लगेगा द्वेष किसके प्रति पैदा करता है, गाली के प्रति करता है, गाली नहीं अच्छी लगी। ये तो विपश्यना नहीं करने वाले की बात है। विपश्यना करने लगा गहराइयों तक, ये दस दिनों में उस अवस्था पर पहुँच जाए अच्छी बात है, समय लगता है। गहराइयों तक जाएगा तो साफ मालूम होगा कि मैंने जो द्वेष पैदा किया वो दुखद संवेदना के प्रति किया, गाली के प्रति नहीं। गाली आने के बाद शरीर में दुखद संवेदना हुई और तब मन में द्वेष जागा, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। ऐसे ही प्रशंसा हुई और उसकी वजह से जो उसका मूल्यांकन हुआ कि बहुत अच्छा है और एक सुखद संवेदना हुई, तब राग जागा, चाहिए, चाहिए, चाहिए करने लगा मन। इन संवेदनाओं को जाने बिना हम कैसे जानेंगे कि हमने कर्म संस्कार कहाँ बनाया? हमारा हर कर्म संस्कार संवेदनाओं के आधार पर होता है। इसलिए ये साधना कर रहे हैं कि हम अपने शरीर की संवेदनाओं को बराबर जानते रहें और हम क्या प्रतिक्रिया कर रहे हैं, कैसा कर्म संस्कार बना रहे हैं, राग का बना रहे हैं, द्वेष का बना रहे हैं, राग का बना रहे हैं, उसके प्रति सजग रहें। सजग रहेंगे तो स्वभाव पलटना शुरू हो जाएगा। हम जाने ही नहीं कहाँ बना। सांप ने कब बांबी में से मुँह निकाला हमें पता नहीं, बाहर निकलाया फण उठा दिया, तब हम देखते हैं सांप है तो खतरनाक हो गया। तो कहाँ राग जागा वहाँ हमको होश ही नहीं, वो हमारे सिर पर चढ़ गया, तब हम देखते हैं कि देखिए राग जागा। द्वेष कहाँ जागा पता ही नहीं, सिर पर चढ़ गया, तब होश आया कि देख द्वेष जागा। हम अपना सुधार नहीं कर सकते, जड़ों तक सुधार नहीं कर सकते। इसलिए ये जो संस्कार है, यही कर्म है, यही कर्म का बीज है। जो विज्ञान है, जानने का काम करता है, वो कोई कर्म का बीज नहीं है, उसका कोई फल नहीं आता। ये जो संज्ञा है, पहचानने का काम करती है, मूल्यांकन करने का काम करती है, ये कोई बीज नहीं है, इसका कोई फल नहीं आता। ये जो वेदना है, अनुभूति है, सुखद या दुखद, ये कोई बीज नहीं है, इसका फल नहीं आता है। ये जो संस्कार है, संवेदना आई, सुखद आई और हमने राग का संस्कार बनाया, दुखद आई हमने द्वेष का संस्कार बनाया, वो बीज है और वो फल देगा। हमारे मानस के स्वभाव को, राग वाले स्वभाव को दृढ़ करने वाला ये संस्कार है, द्वेष वाले स्वभाव को दृढ़ करने वाला ये संस्कार है, और इस स्वभाव को पलटने का काम यहाँ पहुंचकर ही हो सकता है। ये बात समझनी चाहिए। संस्कार पर संस्कार बनाए जाते हैं, बनाए जाते हैं। तीन तरह के संस्कार होते हैं। एक तो ऐसा होता है कि पानी पर लकीर खींची, एक ओर खींचते गए, दूसरी ओर बुझती चली गई, संस्कार बना और खत्म हुआ, बना और खत्म हुआ, उसका कोई असर नहीं हुआ। एक कर्म संस्कार ऐसा होता है कि जैसे बालू पर लकीर खींची, सुबह खींची, शाम तक बुझ गई। तीसरा ऐसे होता है जैसे चट्टान पर, चट्टान पर किसी छेनी से, किसी हथौड़े से मार करके लकीर खींची, खत्म तो वो भी होगी, बहुत समय लगेगा उसे। तो जो संस्कार इतना गहरा है, ऐसा कर्म संस्कार जो इतना गहरा है पत्थर की लकीर की तरह, वो हमें नया भाव देने वाला, नया जन्म देने वाला, इतना गहरा है। इतना गहरे संस्कार भी न जाने कितने बनाते रहते हैं। दिन भर में संस्कार ही संस्कार बनाए, रात को जरा चिंतन कर, करने बैठे कि आज दिन भर में कितने कर्म संस्कार बनाए, तो मुश्किल से एक या दो याद आएँगे जो बहुत गहरे गए। अरे ऐसा नहीं करना चाहिए था, हमने ऐसा कह दिया, ऐसा नहीं कहना चाहिए था, ऐसा नहीं करना चाहिए था, मन में ऐसा भाव नहीं लाना चाहिए था, वो पत्थर की लकीर वाला सामने आया। एक महीने के अंत में चिंतन करने बैठे कि इस महीने भर में हमने पत्थर के लकीर वाले कितने बनाए, फिर कोई इक्का दुक्का ही जिसका बहुत गहरा प्रभाव रहा वही आएगा ध्यान में। साल भर के अंत में चिंतन करें, फिर एक या दो ही आएगा। ऐसे ही हम चाहें या न चाहें, मृत्यु के क्षण कोई संस्कार जो बहुत गहरी पत्थर के लकीर वाला है वो उभर करके सामने आएगा, आएगा ही, प्रकृति का नियम है। और जैसा संस्कार उभर करके ऊपर आया, जो कर्म संस्कार, उसकी किस तरह की तरंगे हैं, नरक की तरंगे हैं कि स्वर्ग की तरंगे हैं कि ब्रह्मलोक की तरंगे हैं, बड़ी सुखद तरंगे हैं, बड़ी दुखद तरंगे हैं, भारी तरंगे हैं, सारे के सारे कर्म संस्कार तरंग ही तरंग है और कुछ नहीं है। कैसी तरंग है? वैसी तरंगों की ओर खिंचा हुआ चला जाएगा, अपने आप चुंबक की तरह खिंचा हुआ चला जाएगा। प्रकृति के बंधे बंधाए नियम है। मृत्यु के समय कैसा संस्कार जागा? पत्थर वाला जागा, कंकर वाला जागा, तो नीचे की ओर खींच कर चला ही जाएगा। मृत्यु के समय कैसा जागा? मक्खन जैसा जागा, हल्का फुल्का, ऊपर की ओर खिंचा हुआ चला ही जाएगा। प्रकृति के बंधे बंधाए नियम। साधना इसलिए करते हैं कि मरना आ जाए, मरने की कला आ जाए। मरते तो सभी हैं, विपश्यी भी मरेंगे ही। अब तक जितनी सूचना मिली और जितने कोई विपश्यी मरा, कोई इक्का दुक्का केस जिसके बारे में संदेह हो सकता है, बाकी सारे के सारे केस ऐसे, एक विपश्यना करने वाला एक व्यक्ति भी मूर्छित अवस्था में नहीं मरता, खूब जागरूक होकर मरेगा, भयभीत होकर नहीं मरेगा, बड़ा निर्भय होकर मरेगा, व्याकुल होकर नहीं मरेगा, बड़ा मुस्कुराता हुआ मरेगा। अरे काहे की व्याकुलता, काहे का भय? प्रमोशन हो रहा है ना, डिमोशन होवे तो रोवे, प्रमोशन हो रहा है काहे रोएगा? जागरूक रहेगा और साफ मालूम होगा, देख प्रमोशन हो रहा है, प्रमोशन हो रहा है, क्या जागा है इस समय, क्या जागा, उसको देख रहा है, जो जागा उसे देख रहा है, जो जा ये कब होगा कि जब जीने की कला आ जाएगी। मरने की कला उसी को आती है जिसको जीने की कला आती है, जिसको जीने की कला नहीं आती उसको मरने की कला नहीं आ सकती। जो ठीक से जीना नहीं जाने, प्रतिक्षण भीतर ही भीतर राग जगाए, द्वेष जगाए, संवेदना आ रही है, राग जगा रहा है, संवेदना आ रही है, द्वेष जगा रहा है। अरे मृत्यु के समय तो और तेज संवेदना ही आने वाली है, और उसमें तो राग जगाएगा, द्वेष जगाएगा, कुछ भी जगाएगा, तो नीचे की ओर खींचा चला जाएगा ना, कैसे बाहर निकलेगा? कुदरत के नियम को, प्रकृति के विधान को, निसर्ग के नियमों को खूब अच्छी तरह समझ करके अपने आप को, अपने स्वभाव को बदलते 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 ऐसी अवस्था पर ले जाएगा कि मृत्यु सुधर जाएगी। इस जीवन का अंतिम क्षण अगले जीवन के प्रथम क्षण का जनक है। अगले जन्म का प्रथम क्षण इस जन्म के अंतिम क्षण की संतान है। जैसा बाप वैसा बेटा, वही गुण धर्म स्वभाव लेके जन्मेगा। तो कैसे अपना लोक भी सुधरे, अपना परलोक भी सुधरे, इसके लिए विपश्यना कर रहे हैं। केवल परलोक सुधरेगा, लोक में कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो समझो विपश्यना नहीं है, फिर कोई धोखा है, कोई कर्मकांड में लग गए। सुधार यही होना चाहिए और होने ही लगेगा। देखते देखते सुधार होता चला जाएगा, सुधार होता चला जाएगा। दो काम करने लगे इन संवेदनाओं को देखते देखते। एक बड़ा काम तो ये करने लगे कि जिसको पश्चिम की भाषा में कहते हैं conscious mind, half conscious mind, unconscious mind. Bharat के मनीषियों ने ये शब्द नहीं इस्तेमाल किए क्योंकि अनकॉन्शियस कुछ नहीं होता, सब कॉन्शियस है। लेकिन फिर भी इतना तो कहा, ये ऊपर ऊपर का चित्त परित्त चित्त, छोटा सा चित्त है और बाकी बड़ा चित्त है, और इनके बीच में बहुत मोटी दीवार है। ये तो अपने अनुभव से जानेगा हर व्यक्ति।
ऊपर ऊपर का चित्त इस बात को नहीं जानता कि हमारे भीतर भीतर संवेदना क्या हो रही है। ऊपर ऊपर का चित्त इस बात को नहीं जानता कि उस संवेदना की वजह से हमने राग पैदा किया कि द्वेष पैदा किया। अब ये दीवार टूट जाएगी, दोनों के बीच में जो दीवार थी वो टूट जाएगी। तो पहला काम ये होगा कि ये जो ऊपर वाला चित्त है उसको सब मालूम होने लगेगा, जिसको अचेतन कहें या चेतन कहें, सब चेतन हो जाएगा, सारा कॉन्शियस हो जाएगा, सुपर कॉन्शियस हो जाएगा। इस साढ़े तीन हाथ की काया में जो हो रहा है खूब जानेगा, अनजाने कुछ नहीं रह जाएगा। एक बड़ा काम होगा, बहुत बड़ा काम होगा। दूसरा बड़ा काम यह होगा कि ये जो अचेतन चित्त जिसे कहते हैं, ये जो अंतर्मन जिसे कहते हैं, वो इन संवेदनाओं को महसूस करके राग पैदा करने का, द्वेष पैदा करने का जो स्वभाव बनाए हुए है, और इस स्वभाव में गिरफ्त हो गया, बंदी बन गया, इसके बाहर निकल नहीं सकता, अंधा है, उसका स्वभाव तोड़ने का काम कर रहे हैं। अब भी बात तो वही है, इस अंतर्मन को महसूस होता है कि देखिए अप्रिय है, दुखद है, इसे महसूस होता है ये प्रिय है, ये सुखद है, लेकिन वो राग नहीं पैदा करता, वो द्वेष नहीं पैदा करता। वो कहता देख भाई, इसको देख क्षमता के साथ, थोड़ी देर देख, देख तो सचमुच नित्य है क्या, शाश्वत है क्या, ध्रुव है क्या? देखते देखते मालूम होता अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है। अरे जो अनित्य है, भंगुर है, देर सबेर समाप्त हो जाने वाला है, वो कितना ही सुखद क्यों ना हो, क्या राग करें रे, खत्म होने वाला है ये तो। और दुखद है, देखते देखते खत्म होने वाला है, देर से हो जाए सवेर हो जाए, क्या द्वेष करें इसके साथ, देखते देखते समाप्त हो जाएगा। ऐसे होश जागेगा तो ये बुद्धि वाला होश नहीं, ये अनुभूति वाला होश, ये केवल कॉन्शियस माइंड का होश नहीं, डीप अनकॉन्शियस का होश जागेगा, स्वभाव पलटना शुरू हो जाएगा, स्वभाव पलटना शुरू हो जाएगा, बहुत बड़ा कल्याण होगा। अब तो कर्मकांड रह गए। भारत की ये साधना हर संप्रदाय में फैली हुई थी, हर समाज में फैली हुई थी, अब तो कर्मकांड रह गए। कोई आदमी बैठता है कि मैं सामायिक करता हूं अड़तालीस मिनट, क्या सामायिक करते हो? क्या सामायिक होती थी भारत की? अंतर मन की गहराइयों तक चित्त कैसे समता में स्थापित हो जाए। अरे तो अंतर मन तक गया ही नहीं, तुझे पता ही नहीं कि कहां राग जागता है, कहां द्वेष जागता है, क्या सामायिक करता रहे? केवल आंख बंद करके बैठ गया और दुनिया भर का चिंतन करता है, या कोई पाठ कर लिया, मेरी सामायिक पूरी हो गई, तो समझा ही नहीं ना। क्या सिखाया भारत के अध्यात्म ने? अंतर की गहराइयों पर जहां सुख जागता है वहां राग जाग रहा नहीं ना, द्वेष नहीं जागता ना, समता है ना। इससे अनुभूति से जानेगा तो सामायिक होगी। कोई कहता मैं कायोत्सर्ग करता हूं, अरे क्या कायोत्सर्ग करता है? क्या भारत की कायोत्सर्ग हुआ करती थी? काया को उत्सर्ग कर दिया, काया के प्रति मैं मेरे का जरा सा भाव नहीं, ये काया है, इसका स्वभाव उत्पन्न होना नष्ट होना, इस पर होने वाली संवेदनाएं देखना उत्पन्न होती है नष्ट होती है, इसमें मैं कहने को क्या, इसमें मेरा कहने को क्या। यूं काया का उत्सर्ग करता है तो कायोत्सर्ग होता है। अब तो कर्मकांडी रह गया ना। अनारंभी होता हूं, क्या अनारंभी होता है? अरे जो आरंभ ही न होने दे, चित्त धारा पर राग को आरंभ ही न होने दे, वो अनारंभी होता है। तूने जाना ही नहीं चित्त धारा पर राग कहां आरंभ हुआ, तूने जाना ही नहीं चित्त धारा पर द्वेष कहां आरंभ हुआ, और कहता अनारंभी होने की साधना करता हूं।
कहाँ उलझ गए? धर्म के नाम पर कहाँ उलझ गए? होश जागे। अंदर देखना शुरू करेंगे, होश जागेगा, सारी बात समझ में आएगी। ये दस दिनों में एकदम परफेक्ट हो जाओगे, ऐसा ऐसा विश्वास नहीं दिलाते, ऐसी आशा नहीं दिलाते, क्योंकि लम, रास्ता बहुत लंबा है। पर कितना ही लंबा क्यों ना हो, लंबे से लंबा रास्ता पहले कदम से शुरू होता है। दस हज़ार मील की यात्रा पहले कदम से शुरू होगी। जिस व्यक्ति ने पहला कदम उठा लिया, उससे आशा की जा सकती है दूसरा भी उठाएगा, तीसरा भी उठाएगा, यूँ उठाते उठाते अपने अंतिम लक्ष्य पर मुक्ति की अवस्था पर पहुँच जाएगा। जिस बेचारे ने कभी पहला कदम ही नहीं उठाया, केवल चिंतन मनन करता रह गया, अंदर की सच्चाई कभी देखी ही नहीं आज तक, कहाँ राग जागता है देखा ही नहीं, कहाँ द्वेष जागता है देखा ही नहीं, कहाँ वेदना कैसी आई देखा ही नहीं, उस व्यक्ति से कैसे आशा करें कि यह मुक्त अवस्था तक पहुँच जाएगा। इसलिए इन दस दिनों में बड़ा नन्हा सा कदम उठेगा, पर सही दिशा में सही कदम उठेगा और बड़ा कल्याणकारी होगा, बड़ा मंगलकारी होगा। काम करना पड़ेगा, किसी की कृपा से नहीं होगा, किसी की अनुकंपा से नहीं होगा, स्वयं मेहनत करनी पड़ेगी। घंटे भर बैठोगे तो देखोगे बहुत सा समय तो पुरानी आदत के मुताबिक हाय रे मरा रे बहुत पीड़ा है रे, ऐसे है रे वैसे है रे, इसी में जाएगा। बीच बीच में थोड़ा सा होश जागेगा, अरे अनित्य है ना, देख अनित्य है ना, राग द्वेष मत कर, द्वेष मत कर, ये बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, तो राग राग राग, फिर होश आएगा, अरे क्या अच्छा लगा, अनित्य है ना, देखना अनित्य है ना, यूँ उसको अनुभूति को अनित्य है अनित्य देखेगा, फिर होश आएगा। तो माने बहुत सा समय तो जैसे पानी के नीचे सिर गया और कहां बह रहे हैं पता ही नहीं। बीच बीच में हमारा सिर पानी के ऊपर उठेगा और चारों ओर देखेगा, इधर थपेड़े लगते हैं उधर थपेड़े लगते हैं, पानी के ऊपर सिर है। थोड़े से क्षण ऐसे मिलते हैं जबकि सचमुच पानी के ऊपर सिर है, बड़ा कल्याण होता है, बड़ा मंगल होता है। ये थोड़े से क्षण ही धीरे धीरे थोड़े से सेकंड बन जाएंगे, धीरे धीरे थोड़े से मिनट बन जाएंगे। अभ्यास करते करते घंटे भर बैठेंगे तो घंटे भर सिर पानी के ऊपर है, बड़ा कल्याण होगा। सही माने में सामायिक करने लगोगे, सही माने में कायोत्सर्ग करने लगोगे, सही माने में अनारंभी बनने लगोगे, सही माने में स्थित प्रज्ञ बनने लगोगे, अनासक्त बनने लगोगे, वीतराग बनने लगोगे। काम करना होगा, बिना काम किए होता नहीं। स्वयं काम करना पड़ेगा। विद्या समझ में आ जाए, न समझ में आए तो एक से अधिक बार आके पूछें, उसका स्पष्टीकरण करें, खूब अच्छी तरह समझ करके फिर ये दृढ़ निश्चय करें कि काम मुझे ही करना है। अपनी मुक्ति अपने हाथ, अपना पराक्रम अपना पुरुषार्थ, कोई दूसरा हमें मार्गदर्शन देगा, काम हमें ही करना पड़ेगा। और जैसे ही मुक्ति के रास्ते पर चलने लगे, धर्म की सारी शक्तियां अपने आप मदद करने लगेगी। वो भी अपना एक नियम है प्रकृति का, आगे जाके खूब समझ में आएगा। अब तो इतना ही समझ में आवे कि हमको हर कदम स्वयं उठाना है और लंबा रास्ता है, रास्ता मिल गया, कदम उठाने का तरीका सीख लिया, अब तो खूब काम करें, खूब काम करें। जो छह दिन बचे हैं, बचे हैं, बड़े अनमोल हैं, मानव जीवन के बड़े अनमोल दिवस।
शुद्ध धर्म मिल जाए, ऐसी साधना मिल जाए जो जड़ों तक हमारे विकारों को निकालने में सहायक हो जाए। अरे फिर अवसर मिल जाए, मौका मिल जाए, ऐसा वातावरण मिल जाए, तपोभूमि मिल जाए, और क्या चाहिए? काम ही करना है, काम ही करना है। खूब काम करें, खूब तपें और अपना मंगल साध लें, कल्याण साध लें, अपनी स्वस्थ मुक्ति साध लें। जो जो धर्म के रास्ते चलने आए, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सबकी स्वस्थ मुक्ति हो, स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं। चाहें तो पाँच मिनट विश्राम कर लें, उसके बाद फिर काम में लग जाएँगे। पाँच मिनट विश्राम कर लें। या धर्म के ही छोटे छोटे अंग हैं उनके प्रति, शील के प्रति और शील के भी किसी एक हिस्से के प्रति, और उस हिस्से को इतना खींच करके उसके प्रति आसक्त हो गया और कुछ नहीं करेगा, धर्म का अगला कदम उठाएगा नहीं, लेकिन इतना चिपक गया। कोई एक व्रत ले लिया उस व्रत के प्रति, कोई कर्मकांड रोज करता है उसके प्रति, ये तो मेरा रोज का कर्मकांड है, नित्य का कर्मकांड है, ये नहीं करूँगा तो क्या हो जाएगा? क्या बेचारा शिविर में इसलिए नहीं आता कि वहाँ तो हमारे ये कर्मकांड छूट जाते हैं, इस मारे नहीं आता, बड़ा चिपका, अच्छा आ भी गया तो मन में वो दुविधा चलती है, कर्मकांड नहीं कर रहा, ये व्रत नहीं कर रहा, इन दस दिनों में अमुक व्रत आ गया मैंने नहीं किया, ये तो नहीं किया, वो तो नहीं किया, बड़ा दुख होता है, बड़ा व्याकुल होता है भीतर से। और जैसे जैसे धर्म के आगे जाता बात समझ में आने लगती है कि ये सब निकम्मे हैं, सब निकम्मे हैं, फिर भी अभी आसक्ति नहीं टूटी तो भी व्याकुल रहता है। आसक्ति जब तक नहीं टूटती है व्याकुल ही व्याकुल, व्याकुल ही व्याकुल, खूब समझ में आने लगता है, खूब समझ में आने लगता है। जब जब आदमी व्याकुल हो और अपने भीतर जाकर देखे कि व्याकुल हूँ और इस व्याकुलता का क्या कारण है, तो इन चारों में से कोई न कोई आसक्ति, कोई न कोई उपादान अपना सिर उठाएगा। ये आसक्ति है जिसने मुझे व्याकुल बनाया, इस समय ये आसक्ति है जिसने मुझे व्याकुल बनाया, खूब समझ में आएगा। लेकिन इस व्यक्ति को तो सम्यक संबुद्ध बनना था, यहाँ भी गाड़ी नहीं रोकी और गहराइयों में जाता चला गया और गहराइयों में जाता चला गया।
तो संसार के सारे दुखों को भीतर अनुभव के स्तर पर जानता हुआ अब देखता है, जरा, मरणं, शोक, परिदेव, दुख, दो मनस्सुपायासा संभवंती। बुढ़ापा आया, मृत्यु आई, शारीरिक दुख हुए, मानसिक दुख हुए, भिन्न भिन्न प्रकार के दुखों में से गुजरता है। क्या है इसका सबसे नजदीकी कारण? क्या है? बिना कारण कुछ नहीं होता। तो बात समझ में आई, जाति पच्चया, जाति पच्चया जरा मरणं शोक परिदेव दुख दो मनस्सुपायासा संभवंती। जाति पुरानी भाषा है, आज तो जात पात को जाति कहने लगे। उन दिनों की भाषा में जाति माने जन्म, जन्म हो गया ना, जन्म हो गया तो गुजरना ही पड़ेगा बुढ़ापे में से भी, मृत्यु में से भी, किसी रोग में से भी, अनचाही बातों में से, मनचाही बातों के न होने से, इन सब में से गुजरना ही पड़ता है। जन्म जो हो गया तो भाई क्यों जन्म हो गया, इसके पीछे भी कुछ कारण होगा। तो खूब समझता है गहराइयों से भीतर, भव पच्चया जाति। ये जो भव है, ये जो प्रकृति का नियम है, भव भव बिकमिंग बिकमिंग बने ही जा रहा है, बने ही जा रहा है। मृत्यु होती तो बात खत्म नहीं होती, मृत्यु के बाद फिर बिकमिंग बिकमिंग भव चल रहा है। ऐसा भव संस्कार बनाया अपने भीतर पत्थर की लकीर वाला कि मृत्यु के समय उसने सिर झुका, सिर उठाया कि फिर एक जन्म आया, मृत्यु के समय उसने सिर उठाया कि फिर एक जन्म आया। ओ ये भव संसार, ऐसे भव कर्म बनाए कि उनमें से कोई न कोई मृत्यु के समय जागता है और नया भव चल पड़ता है, नया जन्म होता है। तो भव पच्चया जाति। भव क्यों बनाया, ये भव कर्म क्यों बना लिए, उसका क्या कारण है? बात समझ में आई। उपादान पच्चया भव। ये जो गहरे गहरे पत्थर वाले लकीर बनाते हैं वो उपादान की वजह से बनाते हैं। बड़ी आसक्ति है, ऐसा हो जाए, अपनी तृष्णा के प्रति बड़ी आसक्ति है, कामनाओं के प्रति बड़ी आसक्ति है, मैं मेरे के प्रति बड़ी आसक्ति है। जहां आसक्ति होगी वहां पत्थर के लकीर वाला भव संस्कार बनाएगा। तो उपादान पच्चया भव, बात समझ में आए। तो उपादान क्यों, आसक्ति क्यों होती है? तो तणहा पच्चया उपादान, ये जो तृष्णा है। पहले बात तो ऐसी शुरू होती है, कुछ अच्छा लगा तो चाहने लगा, बुरा लगा नहीं चाहने लगा, और वो राग में पलटा, वो द्वेष में पलटा, और बढ़ते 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 तृष्णा, तृष्णा में दोनों आ गए, राग भी आ गया, द्वेष भी आ गया, और बढ़ते बढ़ते उपादान हो गया। तो तणहा पच्चया तृष्णा जागी तो वो उपादान बन गई, आसक्ति बन गई। तृष्णा क्यों जागी भाई, ये राग और द्वेष क्यों जागा? तो बात समझ में आई, बुद्धि विलास नहीं कर रहा है ना, अनुभूति से जान रहा है। अनुभूति से नहीं जानेगा, कोरा बुद्धि विलास करेगा तो बुद्ध नहीं बन सकता। ज्ञानी भले बन जाए, बहुत बुद्धिमान भले बन जाए, बोधि नहीं आई, प्रज्ञा नहीं आई। प्रज्ञा तो प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, अनुभूति वाला होता है तो उसको प्रज्ञा कहती हैं, वो आना चाहिए। तो क्या देखता है? वेदना पच्चया तन्हा। अरे वेदना जागती है, शरीर पर कोई वेदना जागती है, दुखद जागती है तो उसको दूर करने की तृष्णा पैदा हुई। सुखद जागती है तो उसको रोके रखने की तृष्णा पैदा हुई। शरीर पर संवेदना जागती है, तब तृष्णा जागती है। ऊपर ऊपर से यूँ लगता है कि यह तृष्णा बाहर के आलंबनों पर है, बाहर के आलंबनों पर नहीं है। शरीर पर जो संवेदना है, उसके प्रति तृष्णा है, राग की हो या द्वेष की हो। तो ये वेदना क्यों जागी? अनुभव कर रहा है ना, क्यों जागी? तो देखता है, फस पच्चया वेदना, स्पर्श हुआ कि वेदना जागी, स्पर्श हुआ कि वेदना जागी। किससे स्पर्श हुआ? किसका स्पर्श हुआ? कि जो हमारी छह इंद्रियाँ हैं, आँख है, नाक है, कान है, जीभ है, त्वचा है और मन है। और इन छहों के अपने अपने विषय हैं, रूप है, रस है, गंध है इत्यादि। जो इंद्रिय है वो अपने विषय के साथ स्पर्श हुआ उसका कि वेदना जागी। आँख का रूप के साथ स्पर्श हुआ कि संवेदना जागी। कान का शब्द के साथ स्पर्श हुआ कि संवेदना जागी। वो स्पर्श होता है। स्पर्श क्यों होता है? तो सड़ायतन पच्चया फस, बड़ी सीधी सी बात। ये छह इंद्रियाँ जो हैं, ये छह इंद्रियाँ हैं, इन छह इंद्रियों के अपने अपने विषय हैं तो बार बार कभी इस इंद्रिय पर अपना विषय, कभी इस इंद्रिय पर अपना विषय, इसका स्पर्श होते ही रहता है। इनका स्पर्श होता है, संवेदना जागती है, संवेदना जागती है, अच्छी लगती है, राग पैदा करते हैं, बुरी लगती है, द्वेष पैदा करते हैं। ये छह इंद्रियाँ, ये छह इंद्रियाँ कैसी आ गई, इनका क्या कारण है? तो बात समझ में आई, नाम रूप पच्चया सड़ायतनंग। जैसे ही नाम और रूप की जीवन धारा शुरू हुई, जन्म के बाद जो जीवन धारा शुरू हुई हमारी, उन दिनों रूप कहते थे इस शरीर को, रूपपति रूपंग, प्रतिक्षण नष्ट हो रहा है। ये परमाणुओं का पुंज जो प्रतिक्षण नष्ट हो रहा है उसको रूप कहते थे। और नाम नमन करोति इति नाम, ये हमारी चित्त है, जो चित्त है वो रूप के सहारे ही, उसके सहारे सारे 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 चलता है, इसलिए उसको नाम कहा। तो ये जो चार खंड नाम के हैं और ये रूप है, ये दोनों साथ मिलकर के जीवन धारा चली। तो जीवन धारा चली तो छह इंद्रियों के साथ चली। तो ये नाम रूप कैसे हो गए साथ? तो कहा विज्ञान पच्चया नाम रूपंग, बात समझ में आई। एक जीवन समाप्त हुआ और चित्त का वो हिस्सा जिसे विज्ञान कहते हैं यहाँ समाप्त हुआ कि तुरंत किसी दूसरे शरीर के साथ जा जुड़ेगा। यहाँ समाप्त हुआ कि वहाँ जुड़ा। तो ये जो विज्ञान यहाँ समाप्त हुआ और दूसरा जाकर के जुड़ा कहीं, वो विज्ञान, च्युति विज्ञान, प्रतिसंधि विज्ञान जुड़ गया, आगे जाके जुड़ गया कहीं। अरे ये कहाँ से आया, ये कैसे हुआ, इसका क्या कारण है? बात समझ में आ गई। संखार पच्चया विज्ञान, ये जो संस्कार बनाए जा रहे हैं, संस्कार बनाए जा रहे हैं, माने कर्म संस्कार बनाए जा रहे हैं। प्रतिक्षण हम कर्म संस्कार बनाते हैं, हमारे कर्म संस्कार की वजह से अगले क्षण का विज्ञान उत्पन्न होता है, फिर कर्म संस्कार बनाती है, अगले क्षण का विज्ञान उत्पन्न होता है। यूँ हमारी जीवन धारा चलती है। मृत्यु के समय ऐसा कर्म संस्कार सिर उठाता है जो बड़ा बलवान होता है, बहुत पत्थर की लकीर वाला होता है, इतना बलवान होता है कि इतना बड़ा उससे धक्का लगता है, एक नया जीवन ही आरंभ हो गया।
अब तक तो जो संस्कार था वो इसी जीवन का विज्ञान बनाया जा रहा है, बनाया जा रहा है। और वो मृत्यु के समय जो जागा संस्कार, उसने नया बनाया, नया जीवन दे दिया। वो संखार पच्चया विज्ञान। ये संखार कैसे बनता है? बात समझ में आ गई। अविद्या पच्चया संखार। अरे अविद्या की वजह से। क्या अविद्या है? किसी स्कूल में पढ़ाई नहीं की इसलिए अविद्या है। किसी कॉलेज में पढ़ाई नहीं की, कि शास्त्रों का पठन नहीं किया, कि बुद्धि के स्तर पर धर्म को नहीं समझा, उसको अविद्या नहीं कहा। अविद्या फिर वेदना से ही संबंधित। वेदन है तो विद्या है, अनुभव है तो विद्या है, अनुभव नहीं है तो अविद्या ही अविद्या है। जो ज्ञान अपनी वेदना से नहीं प्राप्त हुआ वो अविद्या ही अविद्या है। अपने स्वयं वेदन से जो ज्ञान जागा वो विद्या हुई। तो स्वयं वेदन से समझने लगा ये दुख है। देखिए जो संवेदनाएँ जाग रही हैं, जिनको सुखद कहता हूँ वो भी दुख है, क्योंकि अनुभूति से जानता है हर सुखद संवेदना अनंत काल तक नहीं रहती, देर सवेर समाप्त हो जाती है तो बड़ा दुख आता है, क्योंकि हर सुखद संवेदना जब बदलती है तो दुखद में ही बदलती है। ऐसा अपने अनुभव से देख गया, ये दुख है और ये दुख का कारण है, क्योंकि उसके प्रति बड़ी आसक्ति है, बड़ी तृष्णा है, इस मारे ये दुख है, दुख का कारण है। और यूँ देखते देखते इस स्वभाव को तोड़ लें तो ये निवारण है। और ऐसी अवस्था तक पहुँच जाएँ कि जहाँ पर दुख जागे ही नहीं, तृष्णा जागे ही नहीं, तो ये उसका बिल्कुल नितांत निरोध है, अब वो जागेगा ही नहीं। तो ये चारों के चारों बातें जो हैं उसको अपनी अनुभूति से नहीं जाना तब तक अविद्या ही अविद्या है। हजार बुद्धि के स्तर पर कहता रहे मैं चारों आर्य सत्यों को समझ गया, ये दुख है, ये दुख का कारण है, ये उसका निवारण है, ये निवारण का उपाय है। अरे क्या समझ गया तू? बुद्धि विलास करता है ना। कोई कहे ये आत्मा है, ये परमात्मा है, उसका ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है। अरे क्या समझ गया? बुद्धि समझाना, अनुभव कहाँ हुआ तुझे? अनुभव जब तक नहीं हुआ तब तक विद्या नहीं, अविद्या ही अविद्या, अविद्या ही अविद्या। बात सारी समझ में आ गई, जड़ों तक समझ में आ गई। अविद्या पच्चया संखार, संखार पच्चया विज्ञानं, विज्ञान पच्चया नाम रूपं, नाम रूप पच्चया सलायतनं, सलायतन पच्चया फस्स, फस्स पच्चया वेदना, वेदना पच्चया तणहा, तणहा पच्चया उपादानं, उपादान पच्चया भव, भव पच्चया जाति, जाति पच्चया जरा, मरणं, शोक, परिदेव, दुख, दोमनस्सुपायासा संभवन्ति। एवमेतस्य केवलस्य दुख खंडस्य समुदयो होती इति। इस प्रकार दुखों का पहाड़ खड़ा कर लेता है एक अविद्या की वजह से। क्योंकि अविद्या है, क्योंकि होश नहीं है, क्योंकि अंतर्मुखी होकर के शरीर और चित्त का जो परस्पर संघर्ष चल रहा है, उनकी वजह से जो संवेदनाएँ जाग रही हैं, उनको देखने का काम किया ही नहीं कभी, उसका अनुभव कभी किया ही नहीं, तो होश नहीं है, केवल ऊपर ऊपर की बातें करता है, उसकी वजह से दुख ही दुख, दुख ही दुख, दुख ही दुख। बात समझ में आ गई? जड़ों तक दुख का कारण समझ में आ गया।
तो क्या रास्ता है? ये अविद्या दूर हो जाए, जड़ों से दूर हो जाए, बिल्कुल अविद्या रहे ही नहीं, प्रति क्षण हम विद्यावान रहें, वेदना से को जानते रहें तो तो रास्ता मिल गया। तो कहा अविद्यायत्वेव अशेष विराग निरोधा, ये अविद्या बिल्कुल समाप्त हो गई। संखार निरोधो, संखार निरोध विज्ञान निरोधो, विज्ञान निरोध नाम रूप निरोधो, नाम रूप निरोध सलायतन निरोधो, सलायतन निरोध फस्स निरोधो, फस्स निरोध वेदना निरोधो, वेदना निरोध तणहा निरोधो, तणहा निरोध उपादान निरोधो, उपादान निरोध भव निरोधो, भव निरोध जाति निरोधो, जाति निरोध जरा मरणं शोक परिदेव दुख दोमनस्सुपायासा निरुध्यन्ति। एवमेतस्य केवलस्य दुखखंदस्य निरोधो होती थी। कितना ही बड़ा दुखों का पहाड़ इकट्ठा कर रखा हो, सारा समाप्त हो जाएगा। एक अविद्या समाप्त हो तो देखता है ये अविद्या का तार तो इस सारे सिलसिले में पिरोया हुआ, इस सारी श्रृंखला में जहां देखो वहां अविद्या, जहां देखो वहां अविद्या, अविद्या ही अविद्या है। तो कहां काटें इस अविद्या को, इस श्रृंखला को कहां तोड़ें? जीवन धारा चल पड़ी, नाम है रूप है, चल पड़ी जीवन धारा, यहां तोड़ दें, आत्महत्या कर लें, कुछ नहीं बनता आत्महत्या करने से, दुख का छुटकारा नहीं हुआ। आत्महत्या करते वक्त हमारे चित्त की स्थिति क्या, बड़े दुख से भरी हुई। तो ये दुख से भरा हुआ चित्त इस समय यहां समाप्त हुआ, अगला चित्त जो नए जन्म का होगा दुख से भरा हुआ ही होगा, छुटकारा नहीं हुआ। तब क्या करें? तो ये छह इंद्रियां हैं, इनको नष्ट कर दें। आंख, कान, नाक, जीभ नष्ट कर दिए, त्वचा, शरीर को नष्ट करो, मन को नष्ट करो, फिर आत्महत्या हो गई ना बाबा ना। तो ये बाहर के जो आलंबन है इनको नष्ट कर दें, सारा संसार भरा पड़ा आलंबनों से, कहां नष्ट कर दें? हमारी छह इंद्रियां भी कायम रहेंगी, बाहर के छह विषय भी कायम रहेंगे, तो हम चाहें या न चाहें उनका स्पर्श होता ही रहेगा, कहीं ना कहीं स्पर्श होता ही रहेगा। क्या करें? और स्पर्श होगा तो वेदना भी होगी ही, क्या करें? ये सारा का सारा प्रपंच हमारे वश की बात नहीं कि इससे हम बाहर निकल आए। जहां वेदना हुई, अब होश आया कि जहां वेदना हुई और हमने तृष्णा जगाई, ये हमारे वश की बात है। यहां जब तक हम अंधेरे में रहेंगे तब तक हर वेदना के साथ हम तृष्णा जगाएंगे। सुखद वेदना होगी राग की तृष्णा जगाएंगे, दुखद वेदना होगी द्वेष की तृष्णा जगाएंगे। यहां होश आ गया, इस श्रृंखला को तोड़ देंगे। ये सारी की सारी श्रृंखला यहीं कटनी चाहिए। जब तक वेदना पच्चया तन्हा, वेदना पच्चया तन्हा चल रहा है, तब तक दुख ही दुख, दुख ही दुख। और जिस दिन ये होश आ जाए, वेदना पच्चया पन्या, प्रज्ञा हो गई। अब वेदना प्रज्ञा हो गई।
जो संज्ञा ये कहा करती थी कि ये तो अच्छा है, ये तो बुरा है, और उसकी वजह से राग जगाते थे, द्वेष जगाते थे, अब वो अनिच्च संज्ञा हो गई, पन्या बन गई। अरे जो अनुभव हुआ, सुखद हुआ कि दुखद हुआ, अनित्य है रे, अनित्य है रे, देख उत्पन्न होता है, नष्ट होता है, उत्पन्न होता है, नष्ट होता है, तो अपना स्वभाव तोड़ने लगे। हर संवेदना को लेकर के या तो राग जगाते थे या द्वेष जगाते थे, अब चाहे जैसी संवेदना जगे, राग भी नहीं जगने देंगे, द्वेष भी नहीं जगने देंगे, बस रास्ता मिल गया। यही किसी बुद्ध की बोधि होती है। किसी ने कृपा की और उसके सिर पर हाथ रख दिया, आज से तो बुद्ध हो गया, जा मुक्त हो गया, ऐसा नहीं होता। अपने भीतर सच्चाई को देखते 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 ये बात पकड़ में आ जाती है कि अरे जब दुनियादारी में अध्यात्म के नाम पर जो कुछ मैं करता था, उस समय भी ये तो करता ही था कि रूप दिखे अच्छा लगे तो राग मत करना, रूप दिखे बुरा लगे द्वेष मत करना, शब्द सुने अच्छा लगे राग मत करना, द्वेष। ऐसे छऊ इंद्रियों पर जो विषय लगते हैं और उनसे जो राग जो अच्छा लगता है बुरा लगता है तो राग मत करना, द्वेष। अरे ये तो करता आया, करता आया, फिर भी छुटकारा नहीं हुआ ना, क्योंकि बीच की कड़ी छूट गई। यही समझता था कि ये छह इंद्रियाँ हैं और इनके विषय हैं, इन विषयों पर ही मेरा राग जागता है, द्वेष जागता है, तो इन विषयों से अपने को दूर रखूँगा तो राग नहीं जागेगा, द्वेष नहीं जागेगा। इसलिए कैसे राग नहीं जगाऊं, द्वेष नहीं जगाऊं, तो बुद्धि के स्तर पर बात चली, अनुभूति वाली बात छूट गई। बुद्ध होगा तो अनुभूति की बात पकड़ेगा कि भाई बाहर का जो भी विषय है वो जब मेरी इंद्रियों से लगा और लगने पर संवेदना क्या हुई, राग तब जागा, द्वेष तब जागा। अरे ये लिंक बीच वाली कड़ी छूट गई ना, ये कड़ी जब तक नहीं पकड़ में आया छुटकारा कैसे होगा। अब समझ में आ गया ये बिंदु है जिससे एक ओर हमारे दुख का रोड चलता है, दूसरी ओर हमारे दुख में मुक्ति का रोड चलता है। ऐसा जंक्शन है ये जिसमें दो लाइनें जाती हैं। एक लाइन दुख समुदय गामिनी पटिपदा, इस रास्ते चल पड़ेंगे, यहीं से वेदना से ही चलना है। वेदना अनुभव हुई और चल पड़े, चल पड़े तो दुख बढ़ाते हुए, दुख बढ़ाते हुए, दुख समुदय, दुख समुदय, दुख बनाई जा रहे हैं, बनाई जा रहे हैं, ये एक रास्ता है। और होश आ जाए तो इसी बिंदु से, इसी स्थान से, ये संवेदना के स्थान से दुख निरोध गामिनी पटिपदा, ऐसा रास्ता पकड़ लें कि उससे दुख का निरोध हुए जा रहा है, निरोध हुए जा रहा है, क्योंकि हम संस्कार नहीं बना रहे, हम प्रतिक्रिया नहीं कर रहे, हम तृष्णा नहीं कर रहे। वेदना तो वैसी की वैसी, दोनों ही अवस्थाओं में वेदना का अनुभव तो होता ही है। वेदना का अनुभव न हो और कहे कि मैं मुक्त हुए जा रहा हूँ, मेरा राग निकल रहा है, मेरा द्वेष निकल रहा है, धोखा ही धोखा, इससे बड़ा धोखा दुनिया में होता नहीं। और बेचारे अध्यात्म के नाम पर, साधना के नाम पर, ध्यान के नाम पर सारा जीवन खो देते हैं ऐसे धोखे में, और एक जीवन नहीं, न जाने कितने जीवन खो देते हैं। ये बात पकड़ में आ जाए कि मेरा राग, मेरा द्वेष जागता है तो वेदना पर जागता है, और वेदना को इसलिए मुझे जानना है कि वेदना को जानूं भी और उसको अच्छा मान के राग नहीं पैदा होने दूँ, उसको बुरा मान के द्वेष नहीं पैदा होने दूँ, बस मुक्ति का रास्ता मिल गया।
बहुत बड़े कल्याण की बात हुई। ये करने के लिए आए हैं, बुद्धि विलास करने नहीं आए। ये जो बात समझनी थी, ये तो प्रवचनों में समझ जाते, पर बुद्धि समझ जाती। अब अनुभूति कर रहे हैं, अनुभव हो रहा है तो विद्या जाग रही है। देख ये संवेदना जागी, और होश नहीं है तो देख मैंने राग जगाना शुरू कर दिया ना। होश नहीं है मैंने द्वेष जगाना शुरू कर दिया ना। होश जागा, मैंने राग जगाता, मैंने द्वेष जगाता, अनित्य बोध ही जगाता हूं, अनित्य है, अनित्य है। ये सारा प्रपंच, शरीर और चित्त का सारा प्रपंच अनित्य है, अनित्य है। देख उत्पाद होता है, व्यय हो जाता है, उत्पाद होता है, व्यय हो... बात समझ में आ गई, अनुभूतियों से समझ में आ गई, रास्ता मिल गया मुक्ति का। जब तक ये रास्ता नहीं पकड़ में आए तब तक उलझा ही रहेगा, उलझा ही रहेगा। अपने को बौद्ध कहता फिरे, जैन कहता फिरे, आत्मवादी कहता फिरे, अनात्मवादी कहता फिरे, कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं। जब तक ये होश नहीं आया कि राग कहां जागता है वहां उस पर रोक लगाऊं, द्वेष कहां जागता है वहां उस पर रोक लगाऊं, तब तक राग जागता ही जाएगा, द्वेष जागता ही जाएगा, अंतर्मन की गहराइयों में जागता जाएगा, ऊपर ऊपर से हम संवर कर लेंगे, नहीं जगने देंगे, भीतर भीतर जागता जाएगा, जड़ों में जागता जाएगा, छुटकारा नहीं हुआ। ये छुटकारा हो, अंतर मन से इन संवेदनाओं को देखते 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 स्वभाव पलटे। घंटे भर बैठते हैं, मुश्किल से कुछ क्षण ऐसे होंगे जबकि सचमुच सामायिक होती है, सचमुच कायोत्सर्ग होता है, संवेदना मालूम भी हुई और हमने काया का उत्सर्ग कर रखा है, हम समता में हैं, हम राग नहीं जगने देते, द्वेष नहीं जगते, हमारे भीतर अनित्य बोध की प्रज्ञा ही जागती है। जरा जरा से क्षण ऐसे मिलते हैं, बाकी समय तो पुरानी आदत है, वैसे ही गांठें बांधे जा रही हैं, पीड़ा आती है, हाय रे मरा रे, पीड़ा खत्म हो गई, बड़ा खुश हुआ, देख पीड़ा खत्म हो गई मेरी, बहुत अच्छा हुआ। तो यही राग यही द्वेष चलता ही है। लेकिन जरा जरा सा भी कोई कोई क्षण ऐसे आने लगे, बड़े कल्याण की बात हुई। ये कोई कोई क्षण धीरे धीरे बढ़ेंगे, कुछ सेकंड हो जाएंगे, कुछ मिनट हो जाएंगे, ऐसा होते होते आगे बढ़ते चले जाएंगे। अनेक जन्मों का स्वभाव है ना, समय लगता है, रास्ता मिलना कठिन, तरीका मिलना कठिन, और मिल जाए तो उस पर काम करना कठिन। तरीका मिल गया है, उस पर काम करना है, खूब आगे बढ़ते चले जाओगे, खूब आगे बढ़ते चले जाओगे। वो व्यक्ति भी इसी प्रकार यही काम करते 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 मुक्त अवस्था पर पहुंचा, शुद्ध हुआ, बुद्ध हुआ। बुद्ध होने पर पहले उद्गार, बुद्ध की पहले वचन, इसके पहले तो बुद्ध नहीं था, बुद्ध होने का प्रयत्न कर रहा था, कोशिश कर रहा था। बुद्ध हुआ तो पहली वाणी जो निकली बड़े कल्याण की वाणी, साधकों के लिए बहुत प्रेरणा देने वाली। वह तो जो व्यक्ति बुद्ध हो जाएगा, अरहंत हो जाएगा, उसकी सारी वाणी कल्याणकारी, लेकिन ये पहली वाणी, क्या पहली वाणी निकली? कहता है, अनेक जाति संसारं संधावे संयनिं गह कर कंगवे संतु दुख जाते पुन पुनः। गह कारक दिठोसी पुनगे अंगन काहसी। सबते फासुक भग्ग गह कूटंग बेसंखितं। विसंखार गतं चेत्तं तणहानं खयमज्जग। क्या कह गए? अनेक जाति संसारं। ये वो अवस्था थी जबकि सारे विकार निकल गए, मुक्त हो गया, अरंत हो गया, शुद्ध हो गया, बुद्ध हो गया। तो ऐसी समय एक शक्ति जागती है, इसके पहले ही जाग जाती है, लेकिन ऐसे समय बड़ी तीव्र होकर के जागती है कि अपने पूर्व समय की सारी स्मृतियाँ जाग जाती हैं। ऐसा व्यक्ति सर्वज्ञ हो जाता है, त्रिकालज्ञ हो जाता है, भूतकाल की सारी बातें जान लेगा, वर्तमान की जान लेगा, भविष्य की जान लेगा। तो पुब्बे निवासानुसति, पूर्व जन्म में क्या हुआ उसका देखता है। सामान्य व्यक्ति को भी ये ज्ञान जागता है, ये जागती है, मैंने कोई किसी तरह की साधना करने से तो एक जन्म की, दस जन्म की, सौ जन्म की, हज़ार जन्म की, इस अवस्था पर पहुँचे हुए को अनंत जन्मों की गिनती नहीं, इतने जन्मों की, तो कहता अनेक जाति, गिनती नहीं, अनेक जाति संसार। इस संसार में कैसा संसरण करता रहा, अनेक जन्मों में बार बार जन्म लेता रहा, जन्म लेता रहा, संधा विसंग अनिविसंग, संधावन करते रहा, दौड़ लगाते रहा। जब जब कोई आदमी, कोई व्यक्ति जन, कोई प्राणी जन्मता है, दौड़ लगाता है। किस बात की जोड़ लगाता है? मृत्यु की ओर भागे जा रहा है, उसे फुर्सत नहीं, एक मिनट एक क्षण नहीं रुक सकता, भागता ही है, भागता ही है, रुकने का फुर्सत नहीं, कुछ प्राप्त नहीं हुआ, <coughs> भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। तो संधा विसंग, इतने जन्मों में संधावनी किया, भागता गया, भागता गया मृत्यु की ओर। क्या हुआ, क्यों भागता गया? अनेक जाति संसारंग संधा विसंग निविसंग, बिना रुके हुए गह कारकंग गवे संतो। ये घर बनाने वाला कौन है? अनेक जन्मों में सुनता आया, जैसे आज भी हम सुनते हैं कि मरने के बाद नया जन्म होता है, तो कोई ऐसा संसार को बनाने वाला है जो मरने के बाद हमारे लिए एक घर तैयार रखता है, एक शरीर तैयार रखता है। इस शरीर से छुटकारा मिला, उस शरीर, नया शरीर मिल गया, उससे छुटकारा मिला, नया शरीर मिल गया। ऐसे घर बनाने वाला, हमारा शरीर बनाने वाला कौन है? तो गह कारकंगवे संतो, उस घर बनाने वाले की खोज में हुआ क्या? अनेक जन्मों में यह प्रयत्न करता रहा, उसकी खोज करता रहा। दुख जाति पुनः पुनः, बार बार दुख में, बार बार दुख में पड़ता रहा। इस लोक में जन्मा कि उस लोक में जन्मा, कि स्वर्ग में जन्मा, कि ब्रह्मलोक में जन्मा, कि स्वरूप ब्रह्मलोक, कि अरूप ब्रह्मलोक, जहाँ जन्मा फिर दुख ही आया, फिर दुख ही आया, बार बार दुख में पड़ता चला गया।
अब कहता है, गह कारक दिठो सी अरे घर बनाने वाले तू देख लिया गया। अब तू देख लिया गया। गह कारक दिठो सी पुन गे हंग नए काहसी। अब तू फिर मेरा घर बना नहीं सकता। <coughs> कदापि नहीं बना सकता। कौन घर बनाने वाला है? <coughs> किसको देख लिया? और कैसे वो घर नहीं बना सकेगा? जब तक <clears throat> सुनी सुनाई बातों पर काम करता रहा, कोई घर बनाने वाला है, कोई घर बनाने वाला है तो कल्पना ही करता था। कौन घर बनाने वाला है? ऐसे दो हाथ वाला होगा, चार हाथ वाला होगा या बिना हाथ वाला होगा, साकार होगा, निराकार होगा, ऐसा कोई है जो घर बनाता है। अब तो देख रहा है ना, देखते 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 बात समझ में आ गई, अरे कौन घर बनाने वाला है? मेरी अपनी अविद्या ही घर बनाने वाली है, मेरे अपनी विकार ही घर बनाने वाले हैं। जब जब राग द्वेष पैदा करता हूं, अपने लिए नया घर तैयार करता हूं। देख लिया उसे, उस धर्म को देख लिया, उस कुदरत के कानून को देख लिया, उस सत्य को देख लिया। अरे समझ में आ गया, सत्य ही तो ईश्वर है, परम सत्य ही तो परमेश्वर है। धर्म का दर्शन हो गया। वो कुदरत का कानून, वो रित, वो धर्म जो अणु अणु में व्याप्त है, घट घट वासी है। संसार के सारे सजीव निर्जीव सब पर जिसकी हुकूमत चलती है, जो सब जिसे धारण करते हैं, जो सबको धारण, ऐसा धर्म, ऐसा नियम, ऐसा रित, उसका दर्शन हो गया। अब गह कारक दिठोसी, क्योंकि दर्शन हो गया, अनुभूति हो गई, बुद्धि विलास नहीं किया। पुण्य हंग नए काहसी। अब ये जो प्रपंच है भव का, मेरा पुनर्जन्म नहीं दे सकता मुझे। क्यों नहीं दे सकता? <clears throat> कि मैंने घर बनाने के जितने भी सामान थे घर बनाने के लिए, सीमेंट चाहिए, लोहा चाहिए, लक्कड़ चाहिए, ये सारे तोड़ फोड़ के फेंक दिए, कुछ छोड़ा ही नहीं। अरे क्या लोहा लक्कड़, कौन सा घर घर बनाने का क्या सामान है? तो कहता है विसंखार गतं चित्तं, अपने चित्त को संस्कारों से मुक्त कर दिया। एक भी भव संस्कार चित्त में नहीं रह गया, सारा निकाल दिया। विसंखार गतं चित्तं तणहानं क्षय मज्जगा, तृष्णा को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया। पुराने भव संस्कार जो लिए चल रहा था वो एक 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 करके इस साधना द्वारा सब निकाल दिए। तो पुराना कोई भव संस्कार नया जन्म दे नहीं सकता, क्योंकि वो सब निकाल दिए। और नई तृष्णा जगाऊंगा तो उस तृष्णा से फिर भव संस्कार बनेगा। नई तृष्णा बजाने बनाने का सारा स्वभाव ही नष्ट कर दिया, तो नया बनेगा नहीं, पुराना रहा नहीं। क्षीणंग पुराणंग नवंग नत्थि संभवंग, पुराना सारा क्षीण कर दिया, क्षय कर दिया और नया बने नहीं, तो मुक्त अवस्था प्राप्त हो गई। ऐसी मुक्त अवस्था हर एक को प्राप्त हो सकती है। बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़ा परिश्रम करना पड़ता है। केवल बुद्धि किलोल द्वारा कोई समझे मुक्त हो जाऊंगा, बुद्धि विलास द्वारा मुक्त हो जाऊंगा या अंधश्रद्धा द्वारा मुक्त हो जाऊंगा, भाई होने वाली बात नहीं। उन कड़ियों तक पहुंचना पड़ेगा जहां बंधन बंधते हैं। वेदना की कड़ियां हैं जहां बंधन बंधते हैं, और वहां बंधन बांधने का स्वभाव तोड़ना पड़ेगा।
वो कोई करे नहीं और समझे कि मैं मुक्त हो जाऊँगा तो भाई धोखा ही धोखा। बहुत जन्म खोए इस धोखे में। न जाने हमने भी कितने जन्म खोए हैं कि कोई तार देगा, कोई कुछ कर देगा, कोई कुछ कर देगा। नहीं तार पाया ना, नहीं निकल पाए ना इससे। चल रही है ना इसी तरह श्रृंखला राग की, द्वेष की। क्यों चल रही है कि हमने अपनी विद्या नहीं जगाई? स्वयं वेदन से सच्चाई को देखा नहीं कभी। बड़े भाग्य से विद्या प्राप्त हुई है। मनुष्य का जीवन मिलना बड़े भाग्य की बात होती है। और मनुष्य का जीवन मिल जाए तो शुद्ध धर्म सुनने को मिले, बड़े भाग्य की बात होती है। सुने ही नहीं बेचारा क्या शुद्ध धर्म होता है। यह हमारी परंपरा की बात, यह हमारी परंपरा की बात, यह हमारा कर्मकांड, यह हमारा कर्मकांड, बस यही धर्म है। यही सुन के रह जाएगा सारे जीवन भर। क्या शुद्ध धर्म है, कुदरत का क्या कानून है, क्या नियम है, क्या विधान है, सुन ही नहीं पाएगा। अच्छा सुन भी लिया, श्रद्धा नहीं जागेगी। ये तो हमारी परंपरा के विरुद्ध है, ये तो हमारी मान्यता के विरुद्ध है। अच्छा श्रद्धा जाग भी गई तो काम नहीं करेगा। ये चारों बात होगी तब मुक्ति आएगी। मानुसत्तंग सुई श्रद्धा संयमम वीर्यं, मनुष्य का जीवन पाए, श्रुत ज्ञान हो, सुने तो, और श्रद्धा जागे, तब काम करने लग जाए। संयम वीर्यं, संयम के साथ, संवर के साथ, वीर्य के साथ, प्रयत्न के साथ लग जाए काम में, तो मुक्ति प्राप्त कर ही लेगा। तो भाई मनुष्य का जीवन तो मिल गया, बड़े पुण्य से मिल गया, श्रुत ज्ञान भी हो गया, सुन ली धर्म की बात, उस पर श्रद्धा भी जाग गई। अब तो काम ही करना शेष है ना। ये जो पाँच दिन बाकी हैं, इतना भर तो सीख लें कि काम कैसे करना है। काम तो जीवन भर का है, कौन जाने कुछ जीवन और भी लग जाए, लेकिन इतना भर तो सीख के जाएँ कि कैसे काम करना होता है, मुक्ति का काम कैसे करना होता है, गांठ बांधने की आदत कैसे पलटनी होती है। खूब लाभ उठाएँ, बाकी बचे हुए पाँच दिनों का खूब लाभ उठाएँ, बड़ी मेहनत करें, परिश्रम करें, पुरुषार्थ करें, पराक्रम करें। किसी पर एहसान नहीं कर रहे, अपने भले के लिए, अपने मंगल के लिए, अपने कल्याण के लिए, अपनी स्वस्थ मुक्ति के लिए। शुद्ध धर्म के शिविर में जो जो आए, विद्या जागे, हर एक में विद्या जागे, प्रज्ञा जागे, अनित्य बोध जागे। अंतर मन से अपने स्वभाव को पलटते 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 मुक्त अवस्था प्राप्त कर ले। सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सबकी स्वस्थ मुक्ति हो, सबकी स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु।
सर्व मङ्गलं भवतु। सर्व मङ्गलं भवतु। सर्व मङ्गलं। भला हो, भला हो, भला हो। चाहे तो पाँच मिनट विश्राम कर लें, <clears throat> उसके बाद फिर काम में लगेंगे। पाँच मिनट विश्राम कर लें। ने अपने बोधि चित्त से उसके चित्त को देखा, उसके चित्त की क्या अवस्था है। उस समय उसके चित्त में बड़ा क्रोध जागा हुआ, बड़ा द्वेष जागा हुआ, क्योंकि तपते तपते उसने देखा कि उसके सामने से एक सेना जा रही है और वो उसके दुश्मन की सेना है और वो उसके राज्य पर हमला करने जा रही है। तो उस दुश्मन के प्रति मन में बड़ा क्रोध, बड़ा द्वेष, ऐसा क्रोध जागा हुआ, ऐसा द्वेष जागा हुआ, चित्त का जीवन के अंतिम चित्त की ये अवस्था कि क्रोध जागा है, द्वेष जागा है और उस समय मृत्यु हो जाए तो नारकी अवस्था है ना, नरक में ही जाएगा और कहां जाएगा। थोड़ी देर के बाद उसे होश आ गया, अरे मैं करने क्या लगा, मुझको तो अपने चित्त को समता में स्थापित करना है, बाहर की बातों से क्या लेना देना, भीतर क्या हो रहा है, क्रोध जागा ना, इस क्रोध को देख करके अपने मन को क्रोध से विहीन करना है। लग गया अपने काम में, और यूं लग गया काम में, चित्त समता में आया और मृत्यु हो गई। तो कहता है जब मेरे पास ये सूचना आई कि मृत्यु हो गई, तब मैंने जाना अरे इस समय तो इसका चित्त क्रोध विहीन था, द्वेष विहीन था, तो सदगति अपने आप हो गई। तप तो दोनों अवस्थाओं में शरीर से तो वैसे ही तप रहा था, जिस वक्त मन में क्रोध जगा रहा था तब भी खड़ा यूं ही तप रहा था, शरीर को बड़ा कष्ट। और जिस समय चित्त समता में आया और मृत्यु प्राप्त हुई, उस समय भी ऐसे तप रहा है। शरीर को तपाने से, शरीर को दंड देने से कोई व्यक्ति ये समझे कि मेरे विकारों की, मेरे कर्मों, कर्मों की निर्जरा हो जाएगी, तो भटक गया। धर्म का सही स्वरूप जब समाप्त होने लगता है तो इस तरह की बातें चल पड़ती हैं। असली साधना की विधि लोग भूल जाते हैं, क्या करें, तो भटक जाते हैं। मूल बात अपने मन को कैसे सुधारें।
मन को केवल ऊपर ऊपर स्तर पर सुधारना होता तो हम केवल चिंतन मनन से सुधार लेते। हमको मन को अपनी गहराइयों तक सुधारना है, जड़ों तक सुधारना है, और मन की जड़ें शरीर के साथ जुड़ी हुई। जो व्यक्ति केवल शरीर को ही कष्ट दे करके मुक्त होने की बात मानता है, एक अति में पड़ गया, उसे होश मुक्त नहीं हो सकता। ऐसे ही केवल चिंतन मनन द्वारा मैं अपने चित्त को रागविहीन कर लूँगा, द्वेषविहीन कर लूँगा, शरीर से क्या लेना देना है, वो दूसरी दूसरी अति में पड़ गया, नहीं मुक्त हुआ। दोनों को साथ लेके चलना पड़ता है। इसलिए चलना पड़ता है कि हमारा अंतर मन शरीर के साथ प्रतिक्षण जुड़ा रहता है, प्रतिक्षण जुड़ा रहता है, जिसको हम कहते हैं कि सच्चाई को अनुभूति से जानो। तो किसको अनुभव कहें? भारत की पुरानी भाषा में जो वेदन होता है, शरीर पर जो अनुभूति होती है, वेदना होती है, सुखद हो दुखद हो, उसी को स्वयं वेदन कहा जाता था। चिंतन के द्वारा किसी बात को कहें मुझे अच्छी लगी, मुझे बुरी लगी, तो केवल सरफेस की बात हो गई, अनुभूति की बात नहीं हुई। इसलिए ये सारा काम कर रहे हैं, सिर से पांव तक, और अब आज रात से पांव से सिर तक भी, सिर से पांव तक, पांव से सिर तक, ये जो चक्कर लगाते हैं, ये शरीर का दर्शन नहीं कर रहे, शरीर के रूप का दर्शन नहीं कर रहे, शरीर की आकृति का दर्शन नहीं कर रहे, शरीर का अनुभव कर रहे हैं। सच्चाई को अनुभव से जानना है तो शरीर अनुभव हो रहा है कि नहीं, सिर पर मन गया तो अनुभव हो रहा है कि नहीं, चेहरे पर गया तो अनुभव हो रहा है कि नहीं, वेदन हो रही है कि नहीं, मानो कोई वेदना हो रही है कि नहीं, वेदना हो रही है, सुखद हो दुखद हो, उसको आज हम संवेदना कहते हैं, क्योंकि वेदना कहने से केवल दुखद ही समझेंगे। तो संवेदना हो रही है कि नहीं, तो अनुभव हो रहा है। जहां कुछ नहीं संवेदना हो रही तो उस स्थान का हमें अनुभव नहीं हो रहा, मूर्छा है, हम नहीं कह सकते कि हमको अनुभव हो गया इस स्थान का। वहां कोई संवेदना जागी कि कहा कि ठीक है, इसका भी अनुभव हो गया, इसका भी अनुभव हो गया। यूं शरीर के अणु अणु का अनुभव करने के लिए सिर से पांव तक चक्कर लगाते हैं। लेकिन केवल अनुभव कर लेना मात्र हमारा लक्ष्य नहीं है, वो तो एक पक्ष है इसका। अब दूसरा पक्ष ये कि अनुभव हो रहा है और हम प्रतिक्रिया नहीं कर रहे, हमें दुखद अनुभूति हो रही है संवेदनाओं के स्तर पर, शरीर के स्तर पर, हम द्वेष नहीं जगा रहे। ऐसे ही किसी को सुखद संवेदना आज होने लगी, आगे जाके होने लगेगी, सुखद संवेदना हो रही है और हम राग नहीं जगाते। चाहे सुखद हो चाहे दुखद हो, हम तो समझते हैं कि देख भाई इसका उत्पाद हुआ, इसका व्यय हुआ, उत्पत्ति हुई, नष्ट हुआ, उदय हुआ, व्यय हुआ, ये अनित्य है, ये नश्वर है, ये भंगुर है, ये परिवर्तनशील है, ये इसका स्वभाव है बदलते रहना, बदलते रहना। इसके प्रति क्या राग करें, क्या द्वेष करें। तो राग करने का, द्वेष करने का स्वभाव पलटने का काम कर रहे हैं। ये कोई कर्मकांड नहीं है, सिर से पांव तक, पांव से सिर तक चक्कर लगाया।
कोई बादलों के ऊपर कोई भगवान बुद्ध नहीं बैठे, सबका बही खाता लिए हुए और सबके खाते में नोट करते हैं, इसने कितने चक्कर लगाए, सौ चक्कर लगाए, इसने हज़ार चक्कर लगाए, इसने दो हज़ार चक्कर लगाए, वहाँ सारा अकाउंट है और मरेगा तो फिर सौ चक्कर वाले के लिए दरवाज़ा खोलेगा, हज़ार वाले के वो दरवाज़ा खोलेंगे बुद्ध भगवान। अरे कोई दरवाज़ा खोलने वाला नहीं, हम ही अपना दरवाज़ा खोलने वाले हैं। ना समझ हैं तो नरक का दरवाज़ा खोलते हैं, पशु योनि का दरवाज़ा खोलते हैं, समझदार हैं तो मनुष्य योनि का दरवाज़ा खुलेगा, देव योनि का दरवाज़ा खुलेगा, और ज़्यादा समझदार हैं ब्रह्म योनि का दरवाज़ा खोलेंगे, ब्राह्मिक आनंद भोगेंगे, और समझदार हैं मुक्ति का दरवाज़ा खोल लेंगे। दरवाजे की चाबी हमारे हाथ में है, हम उसका इस्तेमाल ही नहीं करना चाहें तो कौन जिम्मेदार है, दूसरा कोई खोलता खोलता नहीं। ये सारा काम इसलिए कर रहे हैं कि एक ओर तो हमको सच्चाई की अनुभूति हो, अनुभूति शरीर पर ही होगी तो अनुभूति है, अन्यथा चिंतन है। एक ओर तो ये संवेदनाओं के स्तर पर अनुभूति हो और दूसरी ओर उस अनुभूति को जानकर हम तटस्थ रह जाएं, दष्टभा में रह जाएं, साक्षी भाव में रह जाएं। घटना घट रही है और बस उसे केवल जाना जा रहा है और कुछ नहीं करना। घटना घटी हमने जाना, घटना घटी हमने जाना, बस जाना, केवल जाना और कुछ नहीं किया। न राग जगाया, न द्वेष जगाया, न उसको अच्छा माना, न उसको बुरा माना। अरे जो अनित्य उसको क्या अच्छा माने, क्या बुरा माने। इस तरह से हमने सच्चाई को देखने का काम शुरू किया। ये अपने भीतर सच्चाई को देखने का काम जो व्यक्ति शुरू कर देता है, सच्चाई को देखने का काम करता है, माने कोई कल्पना को नजदीक नहीं आने देता। कोई सुनी सुनाई बात कितनी ही सही क्यों न हो, कोई पढ़ी पढ़ाई बात कितनी ही सही क्यों न हो, जब तक मेरी अनुभूति पर नहीं उतरेगी तब तक वो मेरी साधना का आलंबन नहीं बन सकती। उसको आधार बना करके अगर मैं साधना करने लगा, ध्यान करने लगा, तो कल्पना का ही करूंगा ना, क्योंकि मुझे तो अनुभूति हुई नहीं। किसी ने कह दिया ऐसा है, ऐसा है, कोई नित्य है, शाश्वत है, ध्रुव है, वो ऐसा है, बाकी अनित्य है, सब कुछ ये नित्य है, हमने उस नित्य का अनुभव ही नहीं किया, तो हम क्या करेंगे, उसका ध्यान कैसे करें? कल्पना से ही करेंगे ना। किसी ने कह दिया, हम मान रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, अनित्य का हमें अनुभव हो रहा है तो कल्पना की बात नहीं, इस अनित्य का अनुभव हो रहा है, उसको जानते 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 इस अनित्य के साथ जो हमने तादात्म्य स्थापित कर लिया, मैं मेरे का भाव स्थापित कर लिया, उससे छुटकारा पाते चले जाएंगे। इस अनित्य के प्रति जो तादात्म्य स्थापित करके, मैं मेरे का भाव स्थापित करके इसको अच्छा मान के राग पैदा करने लगे, बुरा मान के द्वेष पैदा करने लगे, इस स्वभाव से मुक्त होते चले जाएंगे, मुक्त होते चले जाएंगे। और यूं ऊपर के सरफेस से लेकर के चित्त की गहराइयों तक हमने अपने मानस को सुधार लिया। इस तरह के राग और द्वेष के नए गांठ हम बांधते नहीं, नए कर्म हम बनाते नहीं, और पुराने जितने हैं उनको निकालते जा रहे हैं, निकालते जा, इस साधना से ही होगा, पुराने निकलते जाएंगे, नए बनाएंगे नहीं, पुराने निकलते जाएंगे, एक अवस्था आएगी कि पुराने निकल गए, नए बनाते नहीं। तब शरीर और चित्त के परे की जो अवस्था है, जो सचमुच नित्य है, शाश्वत है, ध्रुव है, एक रस है, कूटस्थ है, जिन जिन लोगों ने ये अनुभव किया और उन्होंने ये कहा तो झूठ नहीं कहा। लेकिन हम केवल उसको मान के रह जाएँगे तो हमें क्या मिलेगा? एक दार्शनिक मान्यता मान ली, हुआ क्या? हम जिस दिन उसे जान लेंगे उस दिन हमारा कल्याण हो जाएगा, क्योंकि जानेंगे तब जबकि अपने मन के विकार निकाल लेंगे। बिना विकार निकाले उसका अनुभव होता नहीं उस स्थिति का। तो विकार निकालना हमारे लिए प्रमुख काम है और विकार निकालने के लिए अपने अंतर मन के स्वभाव को पलटना यह प्रमुख काम है। जो सच्चाई जैसी है, हम कुछ निर्माण नहीं करते अपनी ओर से, हम कोई आरोपित नहीं करते अपनी ओर से, यथाभूत जैसा है जैसा है। तो भाई जैसा है जैसा है, तो पहली सच्चाई तो यही प्रकट होती है कि दुख है। अरे जीवन जगत में बाहर की दुनिया में भी आदमी आँख खोल के देखे, दुख ही दुख, दुख ही दुख। किसी को किसी बात का दुख, किसी को किसी बात का दुख। अब इस बात का दुख तो आगे जाके किसी दूसरी बात का दुख, आगे जाके और किसी दूसरी बात का दुख। संसार के सारे प्राणी किसी न किसी बात को लेकर दुखी हैं, दुखी हैं, दुखी हैं। ये बुद्धि से जाना। अब हम अनुभूति से जान रहे हैं दुख है, दुख है, ये सत्य है, ये जीवन जगत की सच्चाई है, इससे नकारा नहीं जा सकता। कोई कारण होगा? दुख है तो कोई कारण होगा। अगर बिना कारण के ही दुख आता है, अकस्मात आता है, किसी प्रभु की लीला है इसलिए आ जाता है, तो भाई प्रभु की लीला होगी वही बचाएगा तो बचाएगा नहीं, कैसे बचेंगे? अंदर जाके सच्चाई देखने लगेगा तो कुछ अकस्मात होता नहीं। जो होता है उसके पीछे कोई कारण है, एक कारण है या अनेक कारण है। कारणों से ही दुख की उत्पत्ति होती है। जो बात कारणों से उत्पन्न होती है वो कारण दूर कर दो, उसकी उत्पत्ति नहीं होगी। ये रोग है और रोग का ये कारण है। कोई चिकित्सक का पहला काम ये होता है कि रोगी को ये रोग है ये तो जाने, जो यही नहीं जाना कि ये रोग है वो इलाज क्या करेगा। तो पहली सच्चाई ये जाने कि ये रोग है। दूसरी सच्चाई की गहराई से उसका कारण क्या है, ऊपर ऊपर का कारण तो हजार नजर आएगा, गहराइयों से उसका कारण क्या है, ये दो बात जान ली, अब इलाज करना आसान हो गया। वो जो गहराइयों वाला कारण है उसका निवारण करो, उसको दूर करो। वो दूर हुआ कि रोग अपने आप दूर हो जाएगा। रोग को दूर करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा। ऐसे ही जीवन जगत की ये सच्चाई की दुख है, इस दुख है कि सच्चाई को अगर हम साक्षी भाव से देखते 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 गहराइयों तक चले जाएँगे अपने ही साढ़े तीन हाथ की काया के भीतर, तो दुख का सही कारण पकड़ में आ जाएगा। अब तो ऊपरी ऊपरी कारण, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ये अनचाही हो गई इसलिए दुखी हो गया, वो मनचाही नहीं हो इसलिए दुखी हो गया, इन कारणों में उलझे रहेंगे, उनको सुधारने में लगे रहेंगे तो सही कारण पकड़ में नहीं आएगा। उन कारणों को भी दूर करने का सांसारिक काम करेंगे अपनी जगह, लेकिन जड़ों से दुख का कारण निकालना है तो दुख को स्वयं साक्षी भाव से देखते जाएँगे देखते जाएँगे देखते जाएँगे। उसके प्रति भोक्ता भाव है, वो तोड़ते जाएँगे तोड़ते जाएँगे। केवल दृष्टा भाव से दुख है तो दुख है, बस इतना ही जान रहे हैं। यूँ जानने लगे तो जो दुख की सच्चाई थी सच्चाई थी वो केवल सत्य था। ये दुख है, ये सत्य था। और जैसे ही उसको हम भोक्ता भाव तोड़ करके साक्षी भाव से देखने लगे तो वही सत्य आर्य सत्य बनने लगा। आर्य सत्य बन गया। सत्य तो सत्य था। दुख जो भोगता है, दुख को रोता है, हाय रे मरा रे, मुझको ऐसा हो गया, अरे वैसा हो गया, अरे उसके लिए भी वो सच्चाई है। और एक आदमी रोता नहीं, उसको भोगता नहीं, दृष्टा भाव से देखता है, दुख है अच्छा देखते हैं कितनी देर रहता है ये, अच्छा देखते हैं इसका मूल कारण क्या है। वो व्यक्ति भी दुख का अनुभव तो कर ही रहा है, लेकिन वो भोक्ता भाव से नहीं, दृष्टा भाव से उसे देख रहा है, तो वही दुख की सच्चाई इस व्यक्ति के लिए आर्य सत्य बन गई। तो ये प्रथम आर्य सत्य हुआ, दुख है उसे साक्षी भाव से देखना शुरू किया, दृष्टा भाव दूर किया। और जैसे ही साक्षी भाव से देखना शुरू किया, बड़ी जल्दी गहराई में चले जाएँगे और उसका सही कारण समझ में आएगा, ये कारण है। ऊपर ऊपर से जो कारण जाना, उसको दूर करने के लिए केवल बुद्धि का उपयोग करेंगे और वो कारण की जड़ें दूर नहीं होंगी। अनुभूति से जिस कारण को जाना तो जड़ों तक जान लिया, अब उस कारण को दूर करेंगे तो जड़ों से दूर करेंगे, कल्याण की बात हो जाएगी। तो यही कारण जो कि एक सत्य था, जीवन जगत का सत्य था, ऐसा होने से दुख हो जाता है। अब साक्षी भाव से दुख को देखते देखते हमने उस कारण को भी साक्षी भाव से देखा, भोक्ता भाव नहीं, तो देखा साक्षी भाव से तो वो भी आर्य हो गया। और यूँ होते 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 उसको देखते देखते उसको निकलने का रास्ता मिल गया, तो ये रास्ता भी आर्य सत्य हो गया। और निकालते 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 सारा दुख निकाल दिया, जहाँ दुख का नामो निशान नहीं, उस नित्य शाश्वत ध्रुव एक रस निर्वाण का साक्षात्कार कर लिया, जहाँ दुख है ही नहीं, तो वो आर्य सत्य बन गया। अन्यथा केवल हम फिलॉसफी के पड़े, साथ पड़े रहते कि ये सब तो अनित्य है और वो नित्य है, ये नित्य और अनित्य का फर्क समझते रहो, नित्य और अनित्य का फर्क की चिंतन करते रहो, क्या मिलेगा भाई? क्या मिला उससे? हमको नित्य का दर्शन तो हुआ नहीं ना, क्योंकि हमने अनित्य का ही दर्शन करनी चाहिए, वैसे नहीं करेगा तो इस विद्या के जो परिणाम आने वाले हैं, अच्छे परिणाम आने वाले हैं, उनसे वंचित रह जाएगा। तो मेहनत भी करें और खूब समझदारी के साथ करें। क्या मेहनत करनी है, क्या परिश्रम करना है, कैसे करना है, <clears throat> बार-बार इस विद्या को बहुत अच्छी तरह समझते रहें।
दो पक्ष हैं इस विद्या के। पहला पक्ष तो ये कि बाहर जो कुछ हो रहा हो, वो हमारा आलंबन नहीं। इस साढ़े तीन हाथ की काया के भीतर जो हो रहा है और जो हमें अनुभव हो रहा है, पुरानी भाषा में वेदन को अनुभव कहते थे। माने जो संवेदनाएँ हमें महसूस हो रही हैं, वो हमारा आलंबन है। तो उसको जाने, सारे शरीर में जहाँ जहाँ नहीं मालूम हो रहा है वहाँ वहाँ धीरे से काम करते करते मालूम होने लगेगा। पर ऐसी अवस्था पर पहुँचना ही है जहाँ सारे शरीर में, शरीर के अंग अंग में, अंग अंग के अणु अणु में हमें किसी न किसी प्रकार की संवेदना की अनुभूति हो रही है। ये एक पक्ष है। अनुभूति हुई और हम क्या करने लगे? किसी अनुभूति को अच्छा मानकर, उसे सुखद मानकर उसका सुख भोगने लगे। किसी अनुभूति को बुरा मानकर, <clears throat> दुखद मानकर उसका दुख भोगने लगे। तो विपश्यना नहीं कर रहे। फिर तो वही पुराना भोक्तापन का काम, सुख आया सुख भोग लिया, दुख आया दुख भोग लिया, सारे जीवन भर यही करते रहे। उस स्वभाव को ही तो पलटना है ना। तो चाहे सुखद अनुभूति हुई, चाहे दुखद अनुभूति हुई, इसका स्वभाव क्या है? साक्षी भाव से देखते चले जाएँगे, तटस्थ भाव से देखते चले जाएँगे, भोक्ता भाव को दूर रखेंगे तो उसका स्वभाव समझ में आने लगेगा। और यही स्वभाव समझ में आएगा कि इसमें देख उत्पाद होता है, व्यय हो जाता है, उदय होता है, व्यय होता है, संवेदना चाहे जैसी हो, हर संवेदना का यही स्वभाव है, यही प्रकृति है। ये बात अनुभूति से समझ में आने लगे तो अनुभूति वाली प्रज्ञा, प्रज्ञा शब्द का अर्थ यही, प्रत्यक्ष ज्ञान है तो प्रज्ञा है, बौद्धिक ज्ञान है तो प्रज्ञा नहीं है। प्रत्यक्ष ज्ञान है, उत्पन्न होना और नष्ट हो जाना, ये प्रत्यक्ष अनुभूति पर उतर रहा है। बड़ी स्थूल संवेदना आई, <clears throat> घनीभूत संवेदना आई, पीड़ा आई, भारीपन आया, तनाव आया, खिंचाव आया, बहुत अप्रिय है, बहुत दुखद है, बहुत घनीभूत है।
तो आखिर आरंभ हुई ना वो? तो जाना आरंभ हुई। अब लगता है कि चल रही है, अभी वैसी ही पीड़ा चल रही है, चल रही है, पर कितनी देर? हम तटस्थ भाव से देखते जाएँ तो कोई ऐसी स्थूल संवेदना जरा ज़्यादा देर तक चलेगी, कोई जरा कम देर तक चलेगी, आखिर समाप्त हो ही जाएगी। ऐसा अनुभव से जानेंगे कि एक भी ऐसी स्थूल संवेदना नहीं होती, एक भी ऐसी दुखद संवेदना नहीं होती जो अनंत काल तक वैसी ही बनी रहे। ये शास्त्रों की बात नहीं, किसी बुद्ध ने कहा है, किसी महावीर ने कहा है, किसी गीता ने कहा है, इसलिए नहीं, कोई गुरु महाराज कहता है इसलिए नहीं, अपने अनुभव से जानेंगे। <clears throat> देख पीड़ा आरंभ हुई, उसका एक आरंभ है, और देखते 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 देर सबेर समाप्त हो गई, उसका एक अंत है। उदय होना, व्यय हो जाना, उत्पाद होना, व्यय हो जाना, ये इसका स्वभाव है। और यूँ दृष्टा भाव से देखता चला गया, उसमें भोक्ता भाव नहीं आने दिया, जितना जितना नहीं आने दिया उतना उतना कुदरत अपना काम करने लगी, धर्म अपना काम करने लगा। कितनी ही घनीभूत संवेदना क्यों न हो, कितनी ही स्थूल संवेदना क्यों न हो, अपने आप उसके टुकड़े होने लगते हैं, उसका विभाजन होने लगता है, विघटन होने लगता है, विश्लेषण होने लगता है, और यूँ होते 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 जैसे पिघल गई। कितनी ही पीड़ा क्यों ना हो, समय पाकर के पिघल गई। साक्षी भाव से देखते तो ऐसा होगा ही, पिघल गई तो क्या हुआ? अब सघनता नहीं है, तो सघनता नहीं है तो क्या है? देखता है तरंगे ही तरंगे हैं, तरंगे ही तरंगे हैं। वो भी संवेदना है, अनुभव हो रही है। सब्बो लोको पकंपितो, प्रकंपन है, प्रकंपन है, तरंग है, तरंग है। तरंग कहते किसे हैं? उत्पन्न होना, नष्ट हो जाना, वही तरंग है। हर लहर उत्पन्न होती है, नष्ट होती है, उत्पन्न होती है, नष्ट होती है, इसी माने में तरंग कहलाती है। तो सारा शरीर केवल तरंग ही तरंग, तरंग ही तरंग। अब ऐसी अनुभूति होने लगी। अब वो अनुभूति बड़ी सुखद लगती है। पहली जो घनीभूत थी पीड़ाजनक लगती थी, दुखद लगती थी, अब ये पिघल गई, टुकड़े टुकड़े हो गए, तरंगे ही तरंगे रह गई, बड़ी सूक्ष्म हो गई, बड़ी सुखद हो गई। इसको भी ध्यान से देखता है तो हुआ क्या? क्या उसका स्वभाव पलट गया? स्वभाव तो वही रहा, वो भी तो तरंग ही है ना, उत्पन्न होती है, नष्ट होती है, उत्पन्न होती है, नष्ट होती है। अब शीघ्र गति से उत्पाद व्यय, उत्पाद व्यय होने लगा। पहले तो यूँ उत्पाद हुआ और देर सबेर जाकर के उसका व्यय हुआ, उत्पाद हुआ, फिर देर सबेर में व्यय हुआ। और ये तो जैसे उत्पन्न हुआ वैसे नष्ट हुई, उत्पन्न हुआ वैसे नष्ट हुई, स्वभाव वही रहा। अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है, बदलते रहना इसका स्वभाव है। ये बात प्रवचनों के आधार पर नहीं, पुस्तकों के आधार पर नहीं, तर्कों के आधार पर नहीं, अंधश्रद्धा के आधार पर नहीं, अनुभूतियों के आधार पर साधक समझता जाए तो उसका दृष्टा भाव पुष्ट होता जाए। जब ये जानेगा कि ये सारा अनित्य प्रपंच है, बदलते रहने वाला है, दुखद है तो भी खत्म होने वाला है, सुखद है तो भी खत्म होने वाला है, खत्म हुए ही जा रहा है, हुए ही जा रहा है, ऐसा अनुभव पर उतरेगा तो उसके प्रति क्या द्वेष करेगा? कितना ही दुखद हो, उसके प्रति क्या राग करेगा? कितना ही सुखद क्यों ना हो? यूँ अपने मानस के, और मानस भी ऊपर ऊपर का मानस नहीं, अंतर मन के गहराइयों वाले मानस को पलटने का काम करने लगेगा, उसका स्वभाव पलटने का काम करने लगेगा। अब वो धीरे धीरे राग रंजित रहने के बजाय वीत राग रहने का अभ्यास करने लगा, द्वेष दूषित रहने के बजाय वीत दोष द्वेष होने का काम करने लगा, मोह विमूढ़ित होने के बजाय वीत मोह, माने जो विकार हैं विकारों से अब छुटकारा मिलने लगा, छुटकारा मिलने लगा, ऐसा अपना स्वभाव पलटने लगा। बस ये विपश्यना ये नहीं होती है तब विपश्यना के नाम पर भी कोई धोखा है। अक्सर यही होता है। <clears throat> कोई व्यक्ति सम्यक संबुद्ध हुआ, अरहंत हुआ, सर्वज्ञ हुआ, तो क्या सर्वज्ञ हुआ? उसको सारा कुदरत का कानून अनुभूतियों से जान लिया। ये ये होगा तो ये परिणाम आएगा ही। शरीर पर अनुभूतियाँ होने वाली हैं, सुखद लगेगी और राग जगाएगा, दुखद लगेगी द्वेष जगाएगा, तो दुख आने ही वाला है, कोई दुनिया की शक्ति में बचा नहीं सकती। और इसी प्रकार सुखद लगे तो भी राग नहीं जगाएँ, दुखद लगे तो भी द्वेष नहीं जगाएँ, केवल अनित्य बोध, केवल अनित्य बोध जगा के समता में स्थित रहें तो दुख समाप्त होने ही वाले हैं। बंधे बंधाए नियम है। अपने को हिंदू कहे, बौद्ध कहे, जैन कहे, ईसाई कहे, कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं। अपने को आत्मवादी कहे, निरात्मवादी कहे, ईश्वरवादी कहे, निरीश्वरवादी कहे, द्वैतवादी कहे, अद्वैतवादी कहे, कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं। ऐसी वेशभूषा वाला हो, वैसी वेशभूषा वाला, कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं। अपनी अनुभूतियों से, शरीर पर होने वाली संवेदनाओं की अनुभूतियों से अगर भोक्ता भाव रख करके राग जगाता है, भोक्ता भाव रख करके द्वेष जगाता है, वो व्यक्ति दुखियारा ही दुखियारा, वो व्यक्ति बंधन में है, मुक्ति से बहुत दूर है। और जो राग नहीं जगाता, द्वेष नहीं जगाता, प्रज्ञा जगाता है। ये अनित्य है, इस अनित्य बोध की प्रज्ञा जगाता है। बुद्धि द्वारा नहीं, चिंतन द्वारा नहीं, अनुभूति द्वारा जगाता है। वो बंधन के बाहर निकलने लगा। कोई हो बंधन के बाहर निकल जाएगा। बस धर्म की ये सीधी सीधी बात जिस आदमी के जितनी जल्दी समझ में आ जाएगी वो इस जंजाल से निकल जाएगा। ये बौद्धों की बात, ये जैनियों की बात, ये हिंदुओं की बात। अरे धर्म कहाँ बौद्धों का, जैनियों का, हिंदुओं का अलग अलग होता है। धर्म तो धर्म है। जो कुदरत का कानून है वो सब पर एक जैसा लागू पड़ता है।
अगर कोई बौद्ध अपने को बौद्ध कहने वाला व्यक्ति इन शरीर की संवेदनाओं पर राग जगाए, द्वेष जगाए और फिर भी मुक्त हो जाए, तब तो कोई विशेष बात हुई भाई। बौद्ध कहने से देखो मुक्त हो गया। ऐसे ही अपने को जैन कहने वाला व्यक्ति इन संवेदनाओं पर राग भी जगाए, द्वेष भी जगाए, फिर भी मुक्त हो जाए। अपने को हिंदू कहने वाला व्यक्ति, मुस्लिम कहने वाला व्यक्ति, ईसाई कहने वाला व्यक्ति, ब्राह्मण कहने वाला व्यक्ति, शूद्र कहने वाला व्यक्ति राग भी जगाए, द्वेष भी जगाए, फिर भी मुक्त हो जाए, तब तो कोई अनोखी बात हुई। तब तो इनका धर्म अलग, उनका धर्म अलग। अरे कोई हो ना भाई, जो जो राग जगाएगा, अपनी अनुभूतियों पर राग जगाएगा, वो वो व्याकुल हो जाएगा। जो नहीं जगाएगा वो व्याकुलता के बाहर निकल जाएगा। इतनी सरल बात है धर्म की, इतनी सीधी बात है धर्म की, उलझा दिया। इन संप्रदायवादों, वादियों ने कैसा उलझाया, इन दार्शनिक मान्यता वालों ने कैसा उलझाया, इन कर्मकांड वालों ने कैसा उलझाया, ये तर्क वितर्क में सारा जीवन बिताने वाले लोगों ने कैसा उलझाया। जो बात जैसी है बस उसे देखते जाएँ, ये करते चले जाएँगे तो बाकी चार दिन का बहुत बड़ा लाभ होगा, बहुत बड़ा लाभ होगा। कोई व्यक्ति सम्यक संबोधि प्राप्त करता है, सर्वज्ञ होता है, तो इस सच्चाई को जान करके पहले अपने विकारों से मुक्त हो लेता है और फिर बड़े करुण चित्त से यही विद्या लोगों को बांटता है। कोई सिद्धार्थ गौतम की मोनोपोली नहीं। अरे सिद्धार्थ गौतम के पहले भी कितने लोग अरहंत हुए, कितने लोग बुद्ध हुए, कितने लोग सर्वज्ञ हुए। कोई हो, जो भी होगा इस सच्चाई को जानकर होगा। लेकिन एक समय एक व्यक्ति बुद्ध हुआ, अरहंत हुआ, मुक्त हुआ, सर्वज्ञ हुआ, चाहे सो नाम दो उसको, और उसने अपने अनुभव लोगों के सामने रखे, ये विद्या लोगों को सिखाई। दो चार सौ पाँच सौ बरस तक तो लोग इस विद्या का लाभ उठाते हैं, जैसे बताया गया वैसे काम करते हैं। फिर धीरे धीरे काम तो करते नहीं, अब उसकी चर्चा शुरू कर देते हैं, उसको बुद्धि का विषय बना लेते हैं, उसके साथ कोई दर्शन जोड़ देते हैं, कोई फिलोसफी जोड़ देते हैं, उसके साथ कोई कर्मकांड जोड़ देते हैं, उसे किसी संप्रदाय के बाड़े में बाँध देते हैं, ऐसा कोई ना कोई निकम्मा काम उसके साथ लगा देते हैं। तो आपको इसका अनुभव ही नहीं करता, उसका अभ्यास ही नहीं करता, तो लाभ कैसे होगा? तो धीरे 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 लुप्त हो जाती है। जैसे कोई एक रास्ता हो, ये रास्ता हमको वहाँ तक पहुंचाएगा, बहुत साफ है, लोग चलते हैं वहाँ तक पहुँचते हैं, चलते हैं वहाँ तक पहुँचते हैं। धीरे धीरे लोग उस पर चलना तो बंद कर दें और केवल घर बैठ के उसकी चर्चा करें, सभाओं में खूब चर्चा करें, तर्क करें, वितर्क करें, नहीं ये रास्ता ठीक है, नहीं ठीक नहीं है, कोई कहे ठीक है, कोई कहे ठीक नहीं है, कोई कहे ऐसा है, कोई कहे चले कोई नहीं, एक आदमी नहीं चले उस पर। उस रास्ते की क्या दशा होगी? उसी रास्ता पर कोई झाड़ उगेंगे, कोई पेड़ उगेगा, कोई घास उगेगा और धीरे धीरे वो लुप्त हो जाएगा, पता ही नहीं लगेगा कहाँ रास्ता था।
और कोई उसे ढूँढने जाएगा तो उसमें सांप दिखेंगे, बिच्छू दिखेंगे और कोई जंगली जानवर दिखेंगे, ढूंढ ही नहीं पाएगा। कठिनाई हो गई ना, क्योंकि कोई चला नहीं, बरसों चला ही नहीं। यही होता है, जब तक लोग चलते हैं तब तक विपश्यना विपश्यना कल्याणकारिणी होती है, और जब चलना बंद कर देते हैं तो उलझ जाते हैं। फिर केवल बातें तो रह जाती हैं, शब्द रह जाते हैं, शब्दों का अर्थ ही भूल जाते हैं, करना तो बहुत दूर रहा। ऐसे ही हर परंपरा में, भारत के अध्यात्म की जितनी भी परंपराएँ हैं, सब में विपश्यना की बड़ी प्रशंसा, बड़ी प्रशंसा। करे नहीं तो कोरी प्रशंसा करने से क्या होगा? रसगुल्ला बहुत मीठा है, बहुत मीठा है, हजारों शास्त्र लिख के रख दो, बहुत मीठा है, तो कुछ चखे नहीं, जबान पर रखे नहीं तो मीठा क्या कहा? प्यासा आदमी पानी पिए नहीं और पानी की चर्चा करे, बड़ी प्रशंसा करे, प्यास कैसे बुझेगी? भूखा आदमी भोजन खाए नहीं, भोजन की बड़ी प्रशंसा करे, भूख कैसे मिटेगी? रोगी आदमी औषधि ले नहीं और औषधि की प्रशंसा बहुत करे, उसकी चर्चा बहुत करे, कैसे रोग मिटेगा? यही दशा होती है, काम करना बंद कर देते हैं। आज के भारत में जो सबसे पुराना साहित्य उपलब्ध है वो वेद है, और वेदों में भी ऋग्वेद सबसे पुराना। आप प्रशंसा भरी पड़ी विपश्यना की। ऋग्वेद का एक ऋषि, उसकी एक ऋचा, उसके एक बोल क्या कहता है? यो विश्वाभिविपश्यति भुवन संच पश्यति स न पार्षदति द्विषः। यो विश्वाभिविपश्यति, ऋग्वेद का ऋषि कह रहा है। शब्द छने हुए चले आ रहे हैं, अनुभव हो या ना हो, वाणी तो है ना। विपश्यति, विपश्यना करता है, कैसे करता है? विश्वाभि, विश्व कहते हैं प्रपंच को, जो फैल रहा है, जिसका विशदीकरण हो रहा है। हमारे भीतर कैसा प्रपंच फैल रहा है, इस प्रपंच के अभिमुख होकर के जो विपश्यना करता है, माने उसको यथाभूत जानता हुआ करता है। संच पश्यति, सम्यक रूप से करता है, सम्यक रूप से देखता है, वो सम्यक दर्शन है। अपनी अनुभूति से जो दर्शन हो रहा है वो सम्यक दर्शन है। किसी अन्य को अनुभूति हुई और हम कल्पना कर रहे हैं, हम चिंतन कर रहे हैं, वो सम्यक दर्शन नहीं है। स्वयं को अनुभव हो, स्वयं वेदन से अनुभव हो, सम्यक दर्शन हुआ तो संच पश्यति, ऐसा व्यक्ति विपश्यना करने वाला, सम्यक रूप से करने वाला, सैन पारषदति द्वेष है, द्वेष के पार हो जाएगा। उस आदमी के भीतर द्वेष का नामो निशान नहीं रहेगा, क्योंकि उस आदमी के भीतर राग का नामो निशान नहीं रहेगा। जहाँ राग है वहाँ द्वेष होगा ही। एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक और राग, दूसरी ओर द्वेष। जहाँ एक बात प्रिय लगती है उसके विपरीत बात हमेशा बुरी लगेगी। तो राग और द्वेष साथ साथ चलते हैं। राग समाप्त हो जाएगा, ऐसे व्यक्ति का वीत राग बन जाएगा, द्वेष का नामो निशान नहीं रह सकता। लेकिन केवल बात ही बात रह गई ना, वाणी वाणी रह गई, करता तो कोई नहीं, बल्कि उसे एक कर्मकांड बना दिया। ये इस मंत्र का उच्चारण करो और फिर ऐसा कर दो, इस मंत्र का उच्चारण करो और ऐसा कर दो, तुम्हारे सारे पाप कट जाएँगे। क्या हालत हो गई। ये व्यक्ति जो सम्यक संबुद्ध बना, राजकुमार था और पिता ने 29 वर्ष की अवस्था में घर छोड़ा, तो जीवन के बहुत से अनुभव ले लिए। पिता ने उस समय के जितने जितने विद्वान थे, विभिन्न संप्रदायों के, विभिन्न दार्शनिक मान्यताओं के, उन विद्वानों को बुला करके उस समय का जितना भी अध्यात्म का साहित्य था सारा पढ़ाया, सब पढ़ा इस आदमी ने। और फिर जब बोधि जागी, सर्वज्ञता जागी, बुद्ध हुआ, तो कहता है पुब्बे अननुसुत्ते सुधम्मे सुचक्षुं उदपादि। पहले कभी सुना ही नहीं, ऐसे धर्म में, ऐसे सच्चाई में मेरे चक्षु खुले, ज्ञान के चक्षु खुले, प्रज्ञा के चक्षु खुले, पहले सुना ही नहीं। अरे विपश्यना से ही तो हुआ बुद्ध, और विपश्यना की बात सुनी ही नहीं। तो वेद तो पढ़े होंगे, ऋग्वेद भी पढ़ा होगा, और उसमें जगह जगह विपश्यना की प्रशंसा है, ये आई होगी सामने, पर सचमुच नहीं सुना। जिस अर्थ में इस शब्द का को समझा जाना चाहिए वो अर्थ समाप्त हो गया, वो अर्थ ही नहीं रहा, तो वो सुनना सुनना नहीं रहा। अब जाना, अरे अनुभव होना चाहिए, शरीर पर ये संवेदनाएँ अनुभव होनी चाहिए, और उस अनुभव के साथ साथ ये जानकारी होनी चाहिए कि ये अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है, इसके प्रति राग नहीं हो, द्वेष नहीं हो। यूँ करे तो विपश्यना है, यूँ करे तो संपश्यना है, यूँ करे तो सम्यक ज्ञान है, अन्यथा नहीं। तो पहले जो कुछ सुना वो तो भ्रामक था, भ्रांति पैदा करने वाला था, तो वो जो नहीं सुना ही। फिर इसके बाद वो अवस्था प्राप्त होने पर अपने पूर्व जन्मों को देखता है तो कहता है अरे पुराणो मग्गो, पुराणो मग्गो, ए समग्गो सनंतनो, मेरे पहले न जाने कितने बुद्ध हुए, मेरे पहले न जाने कितने ज्ञानी हुए, मेरे पहले न जाने कितने अरंत हुए, जो हुआ इसी सच्चाई को जानते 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 हुआ। बड़ा पुराना मार्ग है रे, मार्ग तो बहुत पुराना है, लोग चलना बंद कर दें तो मार्ग क्या करे बेचारा, लाभ नहीं मिले लोगों को। पुराणो मग्गो ए समग्गो सनंतनो, धर्म के जो नियम है वो सनातन है, हमेशा एक जैसे रहते हैं। आज के हजारों वर्ष पहले भी कोई आदमी राग द्वेष जगाता था, दुखी हो ही जाता था, राग द्वेष निकाल देता था, दुख से मुक्त हो जाता था। आज भी कोई व्यक्ति राग द्वेष जगाता है, दुखी हो जाता है, राग द्वेष से छुटकारा पाले, दूर है, परम सत्य ही परमेश्वर है, यही कहना चाहता है। अपने आप जो प्रकट होता है ये प्रश्न कबीर से भी किया गया कि आप बार बार ईश्वर कहते हैं, कभी अल्लाह कहते हैं, कभी हरि कहते हैं, कभी राम कहते हैं, कौन है ये, क्या है? तो क्या समझाए? विद्या लुप्त हो गई ना तो सिखा नहीं सकते थे। ये संत स्वयं करते थे, लेकिन टेक्निक किस तरह से कैसे सिखा करके लोगों को थोड़े समय में इस विद्या में पारंगत कर दे, ये भारत से लुप्त हो गई थी। स्वयं केवल करते थे, क्या करें? तो कहता है, क्या कहता है, क्या ईश्वर है, क्या हरि है? तो कहे कबीर, हरि ऐसा रे, जहाँ जैसा तहां तैसा रे, जब जैसा तब तैसा रे। अरे साढ़े तीन हाथ की काया में जहाँ जैसा कुछ प्रकट हुआ वही ईश्वर है, जहाँ जब प्रकट हुआ वही ईश्वर है, जब जो प्रकट हुआ वही ईश्वर है, वही आपो आप निरंजन सोई। और वही भगवान बुद्ध ने कहा, यथाभूत ज्ञान दर्शन, यथाकृत नहीं, यथा संकल्पित नहीं, यथा वांछित नहीं, यथा आरोपित नहीं, यथाभूत, अपने आप जो हुआ, आपो आप, आपो आप। अरे भारत से विपश्यना बिल्कुल लुप्त नहीं हुई, विधि लुप्त हो गई। संत तो करते रहे। पच्चीस सौ वर्ष के बाद आई है, बल्कि यूँ कहें दो हज़ार वर्ष के बाद आई है, पाँच सौ वर्ष तो काम करती रही बहुत अच्छा जनता में। दूषित नहीं होने दें, खूब अच्छी तरह समझ के जाएँगे और वैसा ही काम करेंगे, वही परिणाम आएगा जो उन दिनों आता था, बिल्कुल वही परिणाम आएगा। काम करने से आएगा। काम करने में अच्छी तरह समझते हुए करेंगे क्या करना है। अपने भीतर संवेदनाओं को देख रहे हैं, फिर समझेंगे क्या संवेदना है, कैसे उत्पन्न होती है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे सारी बात समझ में आएगी। ये परमाणुओं के पुंज उत्पन्न होते हैं, नष्ट होते हैं, उत्पन्न होते हैं, नष्ट होते हैं। और इन परमाणुओं के बारे में बताया गया चार तरह की चार भूत हैं, अग्नि, पृथ्वी, जल, वायु। वो नाम गिनाने के लिए नहीं, उनका गुण धर्म स्वभाव वो भी नाम गिनाने के लिए आठ नाम गिन लिए, क्या मिला उससे? वो अनुभूति पर उतरता है। पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु। परमाणुओं के ढेर के ढेर इकट्ठे होते हैं। कभी पृथ्वी धातु के प्रधानता लिए उत्पन्न हुए, कभी अग्नि धातु के प्रधानता लिए हुए, कभी वायु धातु के प्रधानता लिए हुए, कभी जल धातु के प्रधानता लिए हुए, और उनका जो स्वभाव है, उनकी जो प्रकृति है, वो हमारी अनुभूति पर उतरने लगी। इसको देखने के लिए विपश्यना कर रहे हैं। मोटे मोटे तौर पर तो क्या पृथ्वी, क्या जल, क्या वायु, क्या अग्नि, ये हमारे शरीर के भीतर जो ठोस है, हड्डी है, मांस है, ये सब, इसको कहें पृथ्वी धातु है। और जो बहाव है उसे कहें जल धातु है, खून है, पेशाब है, जो कुछ भी उसमें बहाव है, पानी की तरह तरल है, वो जल धातु है। और इसमें जो उष्मा है, ठंडापन है, वो सारा का सारा अग्नि धातु है। और जो कुछ भीतर हलन चलन हो रही है, वो सारी की सारी जैसे गैसेज हैं, वायु धातु है। ये मोटे मोटे तौर पर समझने की बात, ये सारा शरीर आखिर इसी से बना और क्या है। बाहर की दुनिया में भी देखती है, है जल है, बहुत ठंड लगी, भारी हो गया, पत्थर जैसा हो गया, बर्फ हो गया, पृथ्वी जैसा हो गया, जल था पृथ्वी जैसा हो गया, फिर गर्मी हुई फिर जल हो गया, और गर्मी हुई भाप हो गया, हवा हो गया, तो वायु जैसा हो गया। और ये तीनों अवस्थाओं में जल था तो भी, बर्फ थी तो भी, भाप हुई तो भी, उसमें तापमान है, ठंडा है, गर्म है। अरे तो चारों चारों महाभूत समाये हुए हैं उसमें। ये बुद्धि से समझने की बातें हैं सारी। विपश्यना करेंगे तो अनुभूति से समझेंगे। ढेर के ढेर परमाणु उत्पन्न हुए। इस समय मान लो पृथ्वी धातु के परमाणु उत्पन्न हुए तो हमें क्या अनुभव हो रहा है? पृथ्वी का क्या स्वभाव? पथराती है, आकाश को घेर लेती है, आकाश से घिर जाती है तो उसका कुछ वजन हो जाता है। तो भारीपन से लेकर के हल्केपन तक का सारा का सारा क्षेत्र पृथ्वी धातु का क्षेत्र। कहीं भारीपन मालूम हुआ, कभी हल्कापन, पृथ्वी धातु प्रकट हुई। बहुत भारी हुआ तो कहीं कांटे से चुभने लगे, कहीं खुरदड़ा हुआ, बड़ा बेचैनी हुई, पृथ्वी धातु की बात सारी। और जब कभी कुछ हलन चलन हुई, भीतर ही भीतर संवेदना होती है तो भीतर ही भीतर हलन चलन हो रहा है, धड़कन हो रही है, कन हो रही है, दूजन हो रहा है, ये वायु धातु, ये वायु क्षेत्र, छोटी से छोटी हलन, बड़ी से बड़ी हलन चलन। अग्नि धातु, ये सारा तापमान जो अनुभव हुआ, बहुत गर्मी लग रही है या बहुत सर्दी लग रही है, सर्दी से सर्दी, गर्मी से गर्मी, इसका सारा का सारा क्षेत्र अग्नि धातु का क्षेत्र। और जल धातु, और जल धातु, धातु में बांधना उसकी, उसका स्वभाव, उस, इस सारे को जोड़ी हुई है, एकत्र किए हुए, संगठित किए हुए जल धातु उसकी। अरे को छोड़ करके पांच, पांचवी तरह की अनुभूति नहीं होती। जितनी संवेदनाएं संवेदनाएं इन चारों में से इस प्रकार की या उस प्रकार की, लेकिन इन चारों को छोड़ के पांचवी नहीं होती। पांचवी तो इसके परे की जब होगी, निर्वाण की अवस्था होगी, तब कहेंगे ये, तब कहेंगे ये हुई। बाकी चारों के चारों तो इसी की देह की अनुभूति है, काया की अनुभूति है, भौतिक अनुभूति है, तो यही होगी, इसके अतिरिक्त नहीं होगा। अब भी यही हो रहे हैं, आगे भी यही होते चली जाएंगी। और फिर समझेंगे कि ये भी क्यों होता है भाई, ये पृथ्वी प्रधान परमाणु क्यों इकट्ठे होते हैं, कभी जल प्रधान क्यों होते हैं, कभी अग्नि प्रधान क्यों, बिना कारणों के कुछ नहीं होता। तो बात समझ में आएगी। अभी तो नया नया काम है, जितने गहराई में जाएंगे उतनी बात समझ में आती चली जाएगी क्यों होता है। कभी कभी ये पृथ्वी परमाणुओं की अनुभूति क्यों होती है, कभी अग्नि परमाणुओं की अनुभूति क्यों होती है, कभी जल परमाणुओं की, कभी वायु पर क्यों होती है, क्यों ऐसा हुआ? तो बात समझ में आएगी, जैसा आहार दे रहे हैं वैसे परमाणु उत्पन्न हो रहे हैं। ये भौतिक परमाणु चार प्रकार के आहार मिलने से उत्पन्न होते हैं।
दो परमाणु, दो आहार तो उसको शरीर है ना, भौतिक है ना, तो भौतिक आहार देने से भौतिक परमाणुओं की उत्पत्ति, और दो चैतसिक, क्योंकि नाम और रूप शरीर और चित्त साथ जुड़े हुए हैं, तो चैतसिक आहार दो होते हैं। चित्त के दो प्रकार के आहार देने से वो परमाणु में बदल जाते हैं, माइंड मैटर में परिवर्तित हो जाता है। दो तरह के चैतसिक आहार और दो तरह के भौतिक आहार क्या होते हैं, समझेंगे, अनुभव से समझेंगे। वो थ्योरी की बात नहीं, प्रैक्टिस की बात है। क्या भौतिक आहार? ये जो रोज दिन में दो बार चार बार जो खाना खाते हो, ये भौतिक, ये भौतिक आहार इस भौतिक शरीर को दे रहे हो। किस प्रकार का भौतिक आहार दिया, उस प्रकार के परमाणु उत्पन्न होंगे, उस प्रकार की संवेदना होगी। किसी दिन मान लो बहुत मिर्च मसाले का भोजन कर लिया, अब उसके बाद साधना करने बैठेंगे तो देखेंगे यहाँ जलन हुई, वहाँ जलन हुई, सारे शरीर में जलन ही जलन। अग्नि प्रधान परमाणु उत्पन्न हुए क्योंकि आहार ऐसा दिया। किसी दिन बहुत गरिष्ठ तला हुआ या बासी भोजन कर लिया, उसके बाद ध्यान करने बैठे तो पृथ्वी प्रधान बड़ा भारीपन मालूम हो रहा है, बड़ी सुस्ती आ रही है, बड़ा भारीपन मालूम हो रहा है। वो किस लिए कि ऐसा आहार दिया हमने। इस तरह से कैसा आहार दे रहे हैं, ठीक उसी प्रकार के परमाणु उत्पन्न होने शुरू हो जाएँगे, ऐसा अपने अनुभव से जानोगे। तो ये आहारज, वो परमाणु जो आहार से उत्पन्न होते हैं, ये जो भौतिक आहार से उत्पन्न होते हैं, दूसरे ऋतु से उत्पन्न होते हैं। हमारे चारों ओर का भौतिक वातावरण कैसा है, पोर पोर से हम वो आहार लिए जा रहे हैं। भोजन करते हैं तो बहुत स्थूल आहार लेते हैं, पोर पोर से आहार लिए जा रहे हैं। गर्म देश में रहने वाले व्यक्ति का शरीर एक प्रकार का होगा, ठंडे देश में रहने वाले का एक प्रकार का होगा, स्वस्थ वातावरण में रहने वाले का शरीर स्वस्थ होगा, अस्वस्थ वातावरण में रहने वाले का स्वस्थ होगा, अपने अनुभव से जानते हैं। तो वो आहार जो ऋतु की वजह से, मौसम की वजह से, बाहर के वातावरण की वजह से उस प्रकार के परमाणु हमारे भीतर उत्पन्न होते जाएँगे, उत्पन्न होते जाएँगे। ये दो भौतिक आहार हुए, चित्त के आहार। चित्त ने इस समय, हमने इस समय अपने चित्त पर कैसा कर्म बीज डाला, कैसा कर्म संस्कार बनाया। कल जो कहा था संस्कार का, क्या प्रतिक्रिया की, प्रतिक्रिया की वही कर्म का बीज है, वो कर्म संस्कार है। कैसा डाला, वो तुरंत परमाणु में बदल जाएगा, उसी क्षण बदल जाएगा। मानो क्रोध किया, इस चित्त धारा पर हमने क्रोध का आहार दिया, देते ही देखेंगे सारे शरीर में ऐसे परमाणु उत्पन्न हुए जो अग्नि धातु लिए हुए, अग्नि धातु, बड़ा जलन मालूम होगी, बहुत जलन मालूम होगी, ऐसा आहार दिया ना, आहार चित्त का दिया, पर उसका प्रभाव शरीर पर पड़ रहा है। मान लो भय का आहार दिया, इस क्षण अपनी चित्त धारा पर भय का आहार दिया तो वायु धातु, वायु धातु सारे शरीर में कोई धूजन है, कोई कंपन है, इस तरह का आहार दिया, इस तरह के परमाणु बनने लगे। ये इस समय के चित्त के कर्म ने इस तरह का प्रभाव, और यही पुराने कर्मों का जब फल आता है तो उसका प्रभाव, उसकी वजह से जो परमाणु बने वैसे ही बनेंगे। जिस तरह का कर्म का बीज हमने बोया उसका फल बिल्कुल उसी प्रकार का आएगा।
हमने क्रोध का बीज डाला और क्रोध का बीज डालते हुए अग्नि धातु अग्नि धातु उत्पन्न हुई, उसका जो फल आएगा वो हमें अग्नि धातु के साथ ही आएगा। सारा शरीर जलने लगेगा जब पुराने कर्म के बीज, अग्नि के बीज, क्रोध के बीज जागेंगे, फल देंगे, सारा शरीर जलने लगेगा। तो वो उस समय जो जलने लगा वो हमारे पुराने कर्मों के विपाक की वजह से, उसका फल पकने की वजह से इस प्रकार के परमाणु ये खूब समझने लगेंगे। <clears throat> शास्त्रों की बात नहीं, अपनी अनुभूतियों से समझने लगेंगे। और ये इसलिए समझने लगेंगे, कौतूहल पूरा करने के लिए नहीं, कौतूहल पूरा करने के लिए धर्म नहीं हुआ करता, इसलिए समझने लगेंगे कि अच्छा अभी पृथ्वी प्रधान आया है, अरे आया होगा भोजन की वजह से आया होगा, इस समय के कर्म, पुराने कर्म की वजह से आया होगा, मौसम की वजह से आया होगा, आया है, नया कर्म नहीं बनाऊँगा ऐसा, ये तो सारा का सारा जिस वजह से भी आया, मैं नया कर्म संस्कार नहीं बनाऊँगा। चाहे किसी तरह का भी परमाणु आया, अग्नि प्रधान आया कि पृथ्वी प्रधान आया कि जल प्रधान आया कि वायु प्रधान आया, अरे है तो अनित्य ना, उत्पन्न होना नष्ट होना इसका स्वभाव है, मैं नया कर्म संस्कार नहीं बनाता। तो केवल देखता है, समझता है उसके स्वभाव को और नया कर्म नहीं बनाता, प्रतिक्रिया नहीं करता, दृष्टा भाव में, साक्षी भाव में, उपेक्षा भाव में, तटस्थ भाव में पुष्ट हुए जा रहा है, पुष्ट, ये सारा कुछ इसलिए जानना है, बुद्धि विलास के लिए नहीं। ये चार परमाणुओं की बात कर दी, चार भूत, पांचवा कहाँ गया, आकाश कहाँ गया, ये झगड़े की बातें। अरे आकाश से कोई संवेदना नहीं होती, आकाश है तो नहीं है कहाँ कहते हैं, पाँच तत्व वो भी एक है, लेकिन इन चारों से संवेदना होती है, उससे संवेदना नहीं होती, तो उसके क्या, क्या करें उसकी बात करके, जिससे संवेदना होती है और संवेदना होकर के हम प्रतिक्रिया करके कर्म संस्कार बनाते हैं, हमको छुटकारा उससे लेना है ना। इसलिए सारी बात समझते चले जाएँगे, खूब समझ समझ के काम करेंगे, आगे बढ़ते चले जाएँगे। बाधाएँ आएँगी, इस बात को खूब समझ के रखना चाहिए। कौन बाधक है हमारा? पाँच बड़े बड़े दुश्मन हैं हमारे, रास्ता रोक देंगे, हमको आगे बढ़ने नहीं देंगे। कोई बाहर का दुश्मन नहीं है, हमारे भीतर के ही दुश्मन हैं, हमारे ही अपने विकार हमको आगे बढ़ने नहीं देंगे। पाँच बड़े बड़े विकार हैं, उनसे बच के रहना चाहिए। दो विकार, काम छंद और व्यापाद, पुरानी भाषा है। जब नया नया आदमी आता है, अगर उसके मन में बहुत वासनाओं के विकार होंगे, काम वासनाओं के, तो ध्यान में बैठते ही काम वासना, काम वासना बहुत जागेगी। ऐसे किसी के साथ झगड़ा हुआ, <clears throat> वही बात बार बार आएगी मन में, उसके प्रति बड़ा क्रोध जागेगा, उसे वो <clears throat> काम छंद व्यापाद कहा। पर उसको देखते जाएँगे, देखते जाएँगे, कम हो जाएगा। उसी को और गहराई में जाएँगे तो राग कहें, द्वेष कहें, जो प्रिय है उसके प्रति राग जागना, जो अप्रिय है उसके प्रति द्वेष जागना। साधना इसलिए कर रहे हैं कि अपने राग के स्वभाव को तोड़ें, अपने द्वेष के स्वभाव को तोड़ें। सब आ गए, मेहमान सब आ गए, मेजबान नहीं है।
आठ बज गए नहीं है, सवा आठ बज गए तो प्राइम मिनिस्टर घबराया, पार्टी कैसे चलेगी उसके बिना? तो ऊपर तल्ले में वो रहता था तो किसी को भेजा जा देख के अब तक तैयार नहीं हुआ। कोई गया ऊपर आके कान में कहता, महाराज वो आने लायक नहीं है, क्या हुआ? अरे आज उसने इतनी पीली इतनी पीली एकदम बेहोश होकर धरती पे पड़ा है, कैसे आएगा? अब उसके बिना पार्टी कैसे करेंगे? अरे बेहोश है कि बे बेहोश है, दो आदमी पकड़े कंधे का सहारा देकर ले आओ उसको, यहाँ बैठा देंगे टॉप टेबल की कुर्सी पर, किसी तरह काम शुरू करेंगे। ले आए, आधा सा होश आधा सा बेहोश, हिचकियाँ भरते भरते हिचकियाँ भरते भरते आया, बैठा दिया गया। एक कोर्स सर्व हुआ, दूसरा हुआ, तीसरा सर्व हो रहा था कि उल्टियाँ करनी शुरू की, सारी उल्टियों से भर दी टॉप टेबल। बेचारा प्राइम मिनिस्टर सिर पे हाथ रख के रोता है कि ये कैसा प्रेसिडेंट हमने बनाया, ऐसे अपने देश को हम धर्म देश कहते हैं और हमारे देश का प्रेसिडेंट इस तरह का। दूसरे दिन उसे होश आया तो टेलीफोन करता है, आप कहो तो मैं रिजाइन कर दूं, मुझसे शराब नहीं छूट सकती, छूट ही नहीं सकती। हमारे राजाओं में, राजघरानों में एक नियम है, एक परंपरा है, जो युवराज होता है, पहला पुत्र उत्पन्न होता है तो उसको सोने की चम्मच में बढ़िया से बढ़िया शराब ये पहली घूंट दी जाती है, जन्म घूंट। तो हमको जन्म घूंट शराब की मिली और तब से पीते आ रहे हैं, हमारा तो आधा खून ही अल्कोहल हो गया, हम इससे नहीं निकल सकते, क्या किया जाए? ऐसा व्यक्ति अपने किसी पुराने पुण्य की वजह से गुरु जी के आश्रम के सामने से जाता है, भीतर चला जाता है, और वो दसवां दिन है, नौवां दिन है, मैत्री का दिन है। जब ऑपरेशन चलता है तो हर आदमी बेचैन है। ऑपरेशन पूरा होता है, नौवें दिन मैत्री सिखाते हैं और मलहम लगती है, देखते हैं चेहरा खिल उठता है एकदम, हर आदमी बड़ा प्रसन्न है। तो उस दिन पहुंचा, देखता हर आदमी प्रसन्न है, क्या है, क्या हो रहा है यहाँ पर, क्या सिखाया जा रहा है? तो कहा आनापान सिखाते हैं, विपश्यना सिखाते हैं। अरे आज के ज़माने में भी कोई आनापान विपश्यना सिखाता है और ये परिणाम आते हैं उसके, इतनी शांति मिलती है। लोगों से बात की होगी, बहुत शांति, शांति तो मुझे भी चाहिए, बिल्कुल अशांत, बड़ा बेचैन, मुझे भी चाहिए, तो तुम भी करो, धर्म तो सबके लिए है, राजा हो चाहे रंक हो, सबके लिए है। तो क्या करना होगा? दस दिन यहीं रहना पड़ेगा, अच्छा रहूंगा। क्या करना होगा? पांच शील पालन करने पड़ेंगे। ना बाबा ना, चार शील पालन कर लूंगा, पांचवा मैं नहीं कर सकता। जाओ, गुरुजी ने कहा हम नहीं सिखाते, यहां रहोगे तो पांचों शील पालन करने पड़ेंगे, नहीं तो नहीं सिखाते, जाओ, मिलेगा नहीं तुम्हें कुछ, बेकार समय जाएगा। अब उसे चाहिए तो बार्गेनिंग करता है कि महाराज छोटी सी पैग रोज की ले लूं, छोटी सी, थोड़ी सी, जाओ नहीं देंगे, दो दिन के बाद ले लूं, चार दिन के बाद, जाओ नहीं देंगे, दसों दिन नहीं लेना पड़ेगा। अच्छा तो महाराज एक बात तो बताओ, दस दिन के बाद अपने घर जाऊं तब तो ले सकता हूं ना? अरे तो घर जाके घड़ों पीना, हम कहां तुमको रोकने आएंगे, यहां नहीं ले सकता। अच्छी बात, अपने मन को मजबूत करके किसी तरह दस दिन सीखा, यही काम किया जो सबने किया, और दस दिन के बाद अपने घर जाता है। अपने घर जाता है और सौ गज की दूरी पर उसके लॉन में कहीं बाहर गार्डन में भी कोई आदमी शराब पिया हुआ आए तो नाक पकड़ता है, सड़ता है, अरे कौन पी कर आया?
अपने आप पीना तो दूर रहा, दूसरे का पीना भी उसे सहन नहीं हो सकता। क्या हो गया? किसी ने उपदेश में उसको धमकी नहीं दी, तू शराब पिएगा तो तुझको ये नरक मिलेगा, वो नहीं नहीं, कुछ नहीं। धर्म में ऐसे धमकियाँ नहीं दी जाती। अपने आप देखते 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 विकार निकलते हैं। वो सारे संस्कार, उसका ऐसा संयोग हुआ, वो सारे संस्कार जो शराब के नशे के संस्कार थे, एक पर एक एक पर एक, घूंघट के पट खोल रहे, खुलता गया खुलता गया, पड़ते उतरती गई। जो पहले पहल पड़ा था संस्कार, वो भी निकल गया, छुटकारा हो गया। ऐसा किसी बर्मा के एक प्रेसिडेंट का हो जाता तो हम समझते कोई चमत्कार की बात हुई। अरे हजारों लोग शिविरों में से गुजरते हैं, किसी को क्या नशा, किसी को क्या नशा, किसी को जुए का नशा, किसी को शराब का नशा, किसी को ड्रग का नशा, किसी को क्रोध का नशा, किसी को वासना का नशा, किसी को भय का नशा। कैसे बाहर निकलते चले आते हैं, कैसे बाहर निकलते चले जाते हैं। धर्म अपना काम करता है, चाहे वो व्यक्ति हिंदू है कि बौद्ध है कि जैन है कि ईसाई है कि ब्राह्मण है कि शूद्र है, भारतीय है कि अमेरिकन है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। धर्म अगर शुद्ध धर्म है, कुदरत के कानून को समझ करके अपना जीवन कैसे इस कानून के अनुसार ढाल लें। हुक्म रजाई चलना, हुक्म रजाई चलना, ये बात समझ में आ जाए तो बाकी चार दिन का बहुत अच्छा उपयोग करना है। अरे मनुष्य का जीवन मिला, बहुत दुर्लभ होता है, बड़ा कल्याणकारी होता है। किस माने में दुर्लभ, किस माने में कल्याणकारी? मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जिसको कुदरत ने ये शक्ति दी है कि वो अंतर्मुखी होकर के इस प्रकार सच्चाई को देख करके अपने विकारों को निकाल के मुक्त हो सकता है। ये काम कोई पशु नहीं कर सकता, कोई पक्षी नहीं कर सकता, कोई सरीसृप नहीं कर सकता, कोई कीट पतंग नहीं कर सकता, कोई प्रेत प्राणी नहीं कर सकता। मनुष्य के पास इतनी बड़ी शक्ति है और इस शक्ति का उपयोग न करें तो सारा जीवन खराब गया ना। मनुष्य के जीवन की इतनी बड़ी शक्ति हमने जगाई नहीं, उसका उपयोग नहीं किया तो कोरे रह गए। तो भाई ये बचे हुए चार दिनों का खूब लाभ उठाना है, मनुष्य जीवन को सार्थक करना है, किसी पर एहसान करने के लिए नहीं, अपने मंगल के लिए, अपने कल्याण के लिए, अपनी स्वस्थ मुक्ति के लिए। जो जो आए इस तपोवन में तपने के लिए, जो जो आए, खूब मंगल हो, खूब कल्याण हो, खूब स्वस्थ मुक्ति हो, स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं।
चाहे तो पाँच मिनट विश्राम कर ले, फिर थोड़ी सी देर और ध्यान करेंगे, पाँच मिनट विश्राम कर आएगा तो साधना नहीं हुआ करती। बातों में लग जाएँगे, तब गंभीरता से काम असंभव हो जाएगा। लेकिन वो दसवां दिन भी बहुत महत्वपूर्ण है। नौ दिनों तक मन का ऑपरेशन करते करते करते, अपने मन के विकार निकालते निकालते, फोड़े में से पीप निकालते निकालते, दसवें दिन उस पर मरहम पट्टी होती है। ये जो नई साधना सीखेंगे मंगल मैत्री की, वो यही काम करेगी। और वो दिन इसलिए भी ज़रूरी है कि इतनी गंभीरता से नौ दिन काम करने के बाद यकायक बाहरी दुनिया में चला जाए, कोलाहल की दुनिया में तो कभी कभी हानि हो सकती है। तो किसी तरह का खतरा नहीं मोल लिया चाहते। एक दिन यहीं बहिर्मुखी होकर के साधकों से परस्पर बात करे, औरों से बात करे, बहिर्मुखी हो। यहाँ के वातावरण में अपना मौन खोल करके बहिर्मुखी हो और ऐसी अवस्था में एक दिन रह करके फिर ग्यारहवें दिन जाए तो किसी तरह का कोई खतरा नहीं। <clears throat> तो गंभीरता से काम करने के लिए दो ही दिन रह गए। इनका पूरा पूरा लाभ उठाना है। लाभ उठाने का मतलब यही है कि खूब परिश्रम करना है और परिश्रम बड़ी समझदारी के साथ करना है। साधना की विधि को बहुत अच्छी तरह समझते हुए। और ये जो अभ्यास करेंगे, अब इसमें निरंतरता आनी चाहिए। माने लगातार लगातार करते ही जाएँ, करते ही जाएँ। तो पहले तो समझ लें बार बार दोहराते हैं, बात तो वही है। बार बार दोहराते हैं ताकि कोई गलतफहमी न रह जाए, कोई भ्रांति न रह जाए। धर्म की बात बहुत स्पष्ट होगी, साधना की विधि बहुत स्पष्ट होगी तो काम अच्छी तरह होगा। दो पक्ष हैं इस साधना के। जैसे एक पक्षी के दो पक्ष होते हैं, दो पंख होते हैं। दोनों पंख बलवान होने चाहिए और एक जैसे होने चाहिए, एक छोटा हो, एक बड़ा हो, एक दुर्बल हो, एक सबल हो तो पक्षी उड़ नहीं पाएगा। जैसे किसी गाड़ी के दो चक्के होती हैं तो दोनों एक समान होने चाहिए, एक छोटा हो, एक बड़ा हो तो गाड़ी चल नहीं पाएगी। तो दो पक्ष इसके। एक तो ये कि अपने मन की वो शक्ति बढ़ानी है जो कि अंतर मन की गहराइयों में निरंतर हमारे शरीर पर होने वाली कोई न कोई संवेदना जो भी हो रही है, उसको जानने का जो काम अंतर्मन कर रहा है, अब उसको ऊपर का मन भी करने लगेगा। माने सारा का सारा मानस शरीर पर क्या हो रहा है इसको जानेगा। इस साधना की सफलता इस बात में है कि यह शरीर और चित्त दोनों को साथ लेके चलती है, क्योंकि जो प्रपंच चलता है, जिसकी वजह से हमें भ्रांतियाँ होती है या यूँ कहें माया पैदा होती है, भ्रम पैदा होता है और हम उलझे रहते हैं भवचक्र में, वो इन दोनों के वजह से, इन दोनों के स्पर्श से क्या हो रहा है भीतर, इसकी जानकारी नहीं होती। तो केवल बुद्धि के स्तर पर किसी बात को समझ के रह जाएँगे तो मानस का ऊपरी ऊपरी हिस्सा ज़रूर सुधर जाएगा, गहराइयों तक कोई परिवर्तन उसमें नहीं आएगा। और गहराइयों तक काम करना है तो शरीर को साथ लेना पड़ेगा। माने शरीर पर हमें क्या अनुभव हो रहा है तो किसे अनुभव हो रहा है? हमारे अंतर्मन को अनुभव हो रहा है और वो चौबीसों घंटे अनुभव होते रहता है उसे। चौबीसों घंटों, रात दिन सोए हैं कि जाग रहे हैं, हर अवस्था में हमारे अंतर्मन का शरीर के साथ संबंध बना रहता है और प्रतिक्षण शरीर पर क्या हो रहा है इसे वो अनुभव करता रहता है और अंधा है इसलिए प्रतिक्रिया करते रहता है, उसके पास ज्ञान नहीं है, प्रज्ञा नहीं है, तो उसे जो प्रिय लगा राग जगाता है, अप्रिय लगा द्वेष जगाता है, ऐसा उसका स्वभाव। वो स्वभाव अगर नहीं तोड़ा हमने तो बुद्धि के स्तर पर हम हजार धर्म को समझ गए, बुद्धि के स्तर पर हम हजार निर्मलता भी ले आए, भीतर मानस वैसा का वैसा अपने स्वभाव का गुलाम बना रहा और कोई फर्क नहीं पड़ा। इसलिए इस विद्या को को आजमा कर देखने के लिए, अच्छी तरह इस विद्या को समझने के लिए और उसके अनुसार काम करने के लिए बहुत जरूरी है कि सारे शरीर में एक हिस्सा नहीं छूट जाए, सारे शरीर में कहां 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 क्या क्या संवेदना हो रही है, सब स्थूल हो, सूक्ष्म हो, सुखद हो, दुखद हो, उसकी चिंता नहीं। जो हो रही है तो पहला पक्ष तो ये साधना का कि वो हमारी अनुभूति पर उतर रही है। हमें पता ही ना हो, हमें पता ही नहीं कि भीतर भीतर संवेदना कैसे चल रही है, तो हमें कैसे पता लगे कि हमारा भीतर वाला मन कैसी प्रतिक्रिया कर रहा है। उसको तो महसूस होती है, ये ऊपर वाले मन को नहीं महसूस होती। तो भीतर वाला मन तो प्रतिक्रिया किए जा रहा है, उसको अच्छी लगती है राग की, बुरी लगती है द्वेष की, प्रतिक्रिया किए जा रहा है। और ऊपर वाला मन कहता है मैं बड़ी क्षमता में हूं, क्योंकि मैं खूब समझता हूं ये अनित्य है, ये नश्वर है, ये भंगुर है, ये मैं नहीं, ये मेरा नहीं।
बुद्धि समझती है ना, भीतर वाला मन तो समझता नहीं, वो तो अपने स्वभाव का गुलाम है। तो एक बात बड़ी अच्छी तरह यह समझनी चाहिए कि इन संवेदनाओं के, शरीर पर होने वाली संवेदनाओं के बल पर हमें अपना अनित्य बोध जगा के समता स्थापित करनी है। केवल ऊपर ऊपर की समता मुक्ति नहीं दे सकती, चित्त को नितांत निर्मल नहीं कर सकती, आंशिक निर्मल करेगी। एक बात ये कि उसे जाने, और दूसरा पक्ष ये कि जान करके जो प्रतिक्रिया किया करते थे वो प्रतिक्रिया रोके। राग की प्रतिक्रिया नहीं करें, द्वेष की प्रतिक्रिया नहीं करें, अनित्य बोध जगाए। देख उत्पन्न हुई, नष्ट हुई, उत्पन्न हुई, नष्ट हुई, कितनी स्थूल हो तो उसका उदय हुआ, कुछ देर के बाद व्यय हो गया, उदय हुआ, कुछ देर के बाद व्यय हो गया, और स्थूल नहीं है, सूक्ष्म होते होते इतनी सूक्ष्म हो गई कि तरंगे ही तरंगे, तो हर तरंग उत्पन्न होती है, नष्ट होती है, उत्पन्न होती है, नष्ट होती है। अब ये उदय व्यय शीघ्र गति से होने लगा, इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। तो बात तो वही, स्वभाव तो वो कब हो रहा, उदय व्यय उदय व्यय, ये सच्चाई अनुभव पर उतरती जाए। बिना अनुभव के कहें उदय व्यय उदय व्यय, हम मानते हैं सारा शरीर अनित्य है, अनित्य, कुछ नहीं मिलेगा उसे। अनुभव हो रहा है, स्वयं वेदन हो रहा है, तो अपना ज्ञान है, अपनी प्रज्ञा है, वही मुक्त, मुक्ति देगी। किसी दूसरे का जागा हुआ ज्ञान हमें प्रेरणा दे सकता है, हमें मार्गदर्शन दे सकता है, मुक्ति नहीं दे सकता। मुक्ति तो हमारे भीतर का जागा हुआ ज्ञान देगा। तो ये जानकारी बनी रहे, अनित्य है, इसकी जानकारी अनुभूति पर बनी रहे, और अनुभूति शरीर पर होने वाली संवेदना को ही अनुभूति कहते हैं, अन्यथा चिंतन मनन, केवल चिंतन मनन से मुक्ति नहीं मिला करती। थोड़े में समझाई गई यही बात। सब्बे संखर अनिच्चति यदा पञ्ञाय पस्सति अथ निबिन्दति दुखे एस मग्गो विशुद्धिया। ए समग्गो विशुद्धिया, ये विशुद्धि का मार्ग है। चित्त को नितांत विशुद्ध कर देगा, विकारों से विमुक्त कर देगा। क्या मार्ग है? सब्बे संखारा अनिच्च, ये सारे संस्कार अनित्य हैं। संस्कार का अर्थ बड़ा बड़ा व्यापक अर्थ है। जैसे धर्म शब्द का अर्थ बड़ा व्यापक है, ऐसे संस्कार शब्द का अर्थ बड़ा व्यापक है। एक तो संस्कार का ये अर्थ जाना उस दिन कि हम जो कर्म संस्कार बनाते हैं, मानस का वो हिस्सा जो प्रतिक्रिया करके कर्म संस्कार बनाता है, उसको संस्कार कहते हैं। वैसे संस्कार शब्द का अर्थ हुआ कुछ निर्माण होना, कुछ बनना। हम बना रहे हैं, हम अपना कर्म संस्कार बना रहे हैं, अपना कर्म बांध रहे हैं, कर्म के गांठे बांध रहे हैं, मैल चढ़ा रहे हैं, तो ये कर्म संस्कार हुआ। संस्कार का मतलब ये बना, हमने नया कर्म किया और इस कर्म का जो फल आया, वो फल भी निर्माण हो रहा है, प्रकृति निर्माण कर रही है। जैसा बीज डाला, उसका फल प्रकृति निर्माण कर रही है तो वो जो बने जा रहा है, जो कुछ बने जा रहा है इस सारे विश्व में, वो सब अनित्य है अनित्य है अनित्य है। सारे विश्व में जो कुछ बने जा रहा है, वो अनित्य है, उसकी अनुभूति तो बहुत ऊँची अवस्था में जाकर के होगी। आज तो अपने साढ़े तीन हाथ की काया में अनुभूति हो रही है, जो कुछ निर्माण हो रहा है, नष्ट हो रहा है, निर्माण हो रहा है, नष्ट हो रहा है। ये अनुभूति संवेदनाओं के बल पर हमें मालूम हो रही है, ये सारा शरीर प्रपंच, ये सारा चित्त प्रपंच, और इन दोनों के संयोग से जो ये संवेदना हो रही है, अनित्य हैं अनित्य हैं अनित्य हैं, सब्बे संखारा अनिच्चाति, यदा पञ्ञाय पश्यति। इस सच्चाई को कि ये अनित्य है, ये अनित्य है, इस सच्चाई को प्रज्ञा से देखता है, चिंतनमय प्रज्ञा नहीं। यदा पञ्ञाय पश्यति, विपश्यना वाली प्रज्ञा, माने अनुभूति वाली प्रज्ञा, स्वयं अनुभव करके देख रहा है विपश्यना के द्वारा अनित्य है अनित्य है अनित्य है, अथ निब्यंदते दुखे। तो ये जो दुख में लोट पलोट लगाने की आदत हो गई थी, सुखद संवेदना आई, सुख में लोट पलोट लगाया, दुखद संवेदना आई, दुख में लोट पलोट लगाया, तो उसका भोक्ता भाव कायम रहा। जब तक भोक्ता भाव कायम है तब तक दुख ही दुख है। अब उस दुख के बाहर निकलने लगा, उसका निर्वेदन होने लगा। अरे क्या राग करें इससे, अरे क्या द्वेष करें इससे, ये तो अनित्य है, ये तो अनित्य। यूँ अपने दुखों के बाहर निकलने लगा, अपने विकारों के बाहर निकलने लगा। बस यही मुक्ति का मार्ग है, यही विशुद्धि का मार्ग है। खूब अच्छी तरह समझना है। काम करते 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 आरंभ में बड़ी स्थूल स्थूल संवेदनाएँ होती हैं, और फिर काम करते जाएँ, जैसे बताया जाए वैसे करते जाएँ, तो किसी को सातवें दिन, किसी को आठवें दिन, किसी को नौवें दिन, किसी किसी को दसवें दिन ऐसी अवस्था होती है कि सारी सघनता पिघल जाती है, कहीं सघनता नहीं है। <clears throat> अब सघनता कहीं नहीं है तो सारा का सारा शरीर जैसे ठोसपना नहीं रह गया, तरंगे ही तरंगे तरंगे ही तरंगे, बाहर भीतर सर्वत्र तरंगे ही तरंगे तरंगे ही तरंगे, शीघ्र गति से उत्पाद व्यय उत्पाद व्यय उत्पाद व्यय, ये अनुभूति सारे शरीर में होने लगी। ऐसा जब होने लगता है तो सिर से पांव तक, पांव से सिर तक जब मन फेंटा लगाता है, चक्कर लगाता है, तब जहाँ जाए, जब जाए, जहाँ जाए, वहीं उसको उदय व्यय उदय व्यय उदय व्यय महसूस होने लगता है। कोई स्थान ऐसा नहीं कि जो मूर्छित हो, कोई स्थान ऐसा नहीं कि जहाँ रुक करके उदय व्यय की अनुभूति की जाए। गया की अनुभूति हुई उदय व्यय की, गया की, क्योंकि तरंग ही तरंग रह गया। सब लोको पकंपितो पकंपितो, केवल प्रकंपन ही प्रकंपन, केवल तरंगे ही तरंगे, लहरें ही लहरें और कुछ नहीं। इस अवस्था पर पहुँचता है, मानो सब कुछ भंग, जितना भी स्थूलपना था सारा भंग हो गया। ऐसी अवस्था पर पहुँचे तो उसकी एक, उसका एक विवरण, अनुभूति की बातें हैं सारी। यत्तु यत्तु सम्मसति खंदानंग युद्धयव्ययं उदयव्ययं लभते पीतिपामोजं अमतं तंग पजानतं अमतं तंग विजानतं। यतो यतो, जहाँ जहाँ, जब जब ये फेंटा लगाता है ना सिर से पाँव पाँव से सिर सिर से पाँव तो जहाँ जहाँ, जब जब सम्मस्तो सम सर, सम्मर्शन होता है, स्पर्श होता है, मन जहाँ गया और स्पर्श किया तो कैसे स्पर्श होता है? जागृति के साथ, होश के साथ, स्मृति के साथ, सम्यक स्मृति के साथ, जहाँ स्पर्श होगा, जहाँ स्पर्श होगा तो वहाँ सारे खंडों में उदय व्यय उदय व्यय उदय व्यय, ये अनुभूति होगी। पाँच स्कंद होते हैं, एक तो शरीर का स्कंद तो शरीर में तो ये वेदना है इसलिए मालूम होता है उदय व्यय उदय व्यय। ये किसको मालूम होता है? शरीर को नहीं मालूम होता है। शरीर और चित्त दोनों जुड़ते हैं तब मालूम होता है, अन्यथा नहीं मालूम होगा। जहाँ चित्त नहीं है वहाँ संवेदना नहीं मालूम होती। स्पर्श हुई तो वेदना हुई, फस पच्चया वेदना, जहाँ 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 मन गया वहाँ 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 संवेदना मालूम हो रही है। ये चारों स्कंद मानस के विज्ञान जान लिया, संज्ञा उसने बावलेपन से भी व्याख्या की, उसका मूल्यांकन किया, अच्छी है बुरी है, सुखद है दुखद है। और जैसे जैसे इस विद्या में पकते चले जाएँगे, यही मूल्यांकन करने वाली संज्ञा अब ठीक से मूल्यांकन करने लगेगी। पहले तो कहती थी बहुत अच्छा है, बहुत बुरा है, अब कहेगी अनित्य है, तो वो अनित्य संज्ञा बन जाएगी। अरे अनित्य है, अनित्य है, जो है सो अनित्य है। सचमुच उसे अनुभव होने लगा ना और बात समझ में आने लगी तो प्रज्ञा बन गई वो, वही संज्ञा प्रज्ञा बन गई। वेदना है, उत्पाद होता है, व्यय होता है, और ये संस्कार हैं, उत्पाद होते हैं, व्यय होते हैं। प्रतिक्रिया हुई समाप्त हुई, फिर होश आ गया, प्रतिक्रिया हुई समाप्ति, फिर होश आ गया। ये पाँचों के पाँचों स्कंद, इनमें उदय व्यय उदय व्यय, उत्पाद व्यय उत्पाद व्यय, सारी जगह जहाँ जाए तो सारे शरीर में फेंटा लगाते हुए जहाँ जाए वहीं उदय व्यय, जहाँ जाए वहीं उदय व्यय, ऐसी अवस्था आ गई तो लभते पीति पामोज्जं। तो शरीर में जो भारीपन है, आरंभ करते ही काम कितनी पीड़ा मालूम हुई, कितना भारीपन मालूम हुआ, कितना दुखाव, कितना तनाव, कितना खिंचाव, ये जब ऐसी अवस्था आने लगती है सारा भारीपन दूर होते चले जाता है। भारीपन शरीर का नहीं होता, लगता है शरीर का भारीपन है, भारीपन हमारे विकारों का है। जैसे जैसे विकार निकलते चले गए वैसे वैसे हल्कापन आना शुरू हो गया, तनाव दूर होता चला गया, तो भीतर ही भीतर बड़ा पुलक रोमांच। तो उसी को उन दिनों की भाषा में कहा प्रीति प्रमोद। आज की भाषा में कहें तो बड़ा आनंद, बड़ा आनंद। भाषा बदल जाती है 2500 वर्ष में। उन दिनों आनंद शब्द जरा हल्का शब्द माना जाता था अध्यात्म के क्षेत्र में, और प्रीति प्रमोद ऊँचा शब्द माना जाता था, सुख ऊँचा शब्द माना जाता था। आज की भाषा में आनंद को ऊँचा मानने लगे, सुख को नीचा मानने लगे। ये तो शब्दों की माया, हमें उससे लेन देन नहीं, ऐसी अनुभूति होती है। उसे ये कहें कि आनंद, बहुत आनंद, बहुत आनंद हुआ।
लेकिन ये जो बहुत आनंद हुआ, बहुत आनंद हुआ, साधक समझदार नहीं होगा तो वहीं अटक जाएगा। बस मिल गया, इसी के लिए तो सारा काम कर रहे थे। हमें तो मिल गया आत्मानंद मिल गया, परमानंद मिल गया, ब्रह्मानंद मिल गया, मोक्षानंद मिल गया, मुखानंद मिल गया, मुखानंद मिल गया, एकदम रुक जाएगा। अरे बीच की धर्मशाला है, अभी तो अंतिम क्षेत्र, अंतिम अवस्था पर पहुँचने में बहुत लंबा बाकी है रास्ता, और यहीं अटक गए। <clears throat> उसको ये समझता रहेगा कि ये भी अनित्य है, कितना ही आनंद अनुभूत हो रहा है, पर शरीर और चित्त से संबंधित ही है। हमारी छऊ इंद्रियाँ काम कर रही है, इंद्रियों से संबंधित ही है, इंद्रियों के परे नहीं है। इंद्रियातीत अनुभूति जब होगी तब ये सारी इंद्रियाँ काम करनी बंद कर देगी। आँख नहीं काम करेगी, नाक नहीं करेगी, जीभ नहीं करेगी, त्वचा नहीं करेगी, कान नहीं करेगा और मन भी नहीं करेगा। उसके परे की अवस्था है मुक्त अवस्था, जो नित्य है, शाश्वत है, ध्रुव है, जहाँ उत्पाद ही नहीं होता तो व्यय नहीं होता, न कुछ उत्पाद होता है न कोई व्यय होता है। वो अवस्था इंद्रियों के परे की अवस्था है और उसका आरोपण इंद्रिय अवस्था की किसी अनुभूति पर लगा दें तो गाड़ी रुकी जाएगी ना, आगे कैसे बढ़ेंगे। तो ये प्रीति प्रमोद जो आया इसको भी अनित्य है, अनित्य समझता जाएगा तो अमतंग तंग बीजान तंग, तो ऐसी अवस्था का साक्षात्कार कर लेगा जो अमृत की अवस्था है। अमृत है, कुछ मरता नहीं, क्योंकि अजन्मा है, कुछ जन्मता नहीं, उत्पाद होता नहीं, व्यय होता नहीं, तरंग नहीं है। ये सारा क्षेत्र तरंगों का क्षेत्र, शरीर और चित्त का क्षेत्र, तरंगों का क्षेत्र, उदय व्यय, उदय व्यय, उदय व्यय। वहाँ उदय व्यय नहीं, वो तरंगातीत अवस्था है। कैसी है, क्या है, वर्णन नहीं किया जा सकता, शब्दों में नहीं समझाया जा सकता, क्योंकि इंद्रियों के परे की अनुभूति है। उसको फिर इंद्रिय जगत में आकर के उसकी अनुभूति कुछ क्षणों के लिए हो सकती है, कुछ सेकंड्स के लिए हो सकती है, कुछ मिनटों के लिए हो सकती है, कुछ घंटों के लिए हो सकती है, लेकिन फिर इंद्रिय जगत में आना पड़ेगा, जीना है। तो इंद्रिय जगत में आया तो उसे समझेगा क्या था वो, बोल नहीं पाएगा। गूंगे का गुड़ है, कैसे बोलेगा, क्या बोले, कैसे समझाए, लोग समझेंगे कैसे? इंद्रियों के परे की अनुभूति इंद्रियों द्वारा कोई कैसे समझाए और उसे कोई इंद्रियों द्वारा कैसे समझे? जैसे थ्री डायमेंशन का जीवन जीने वाले लोग, हम लोग थ्री डायमेंशन में जीते हैं, तीन आयाम हमारे सामने है, किसी को चौथे आयाम की फोर्थ डायमेंशन की अनुभूति हो जाए, कैसे समझाए, समझने वाले कैसे समझें? वही बात है, उसका वर्णन नहीं हो सकता, उसे शब्दों में नहीं उतारा जा सकता। जिस जिस व्यक्ति ने उसको शब्दों में उतारने की का प्रयास किया तो समझ लेना चाहिए कि उसको अनुभव नहीं हुआ। अनुभव होता तो गूँगा, गूँगे का गुड़ बोल नहीं पाता। तो जितनी भी ये फिलोसफीज बनी वो ऐसे ही लोगों की वजह से बनी कि बीच की धर्मशाला में रुक गए और यूँ मान लिया कि हमको अंतिम अवस्था की अनुभूति हो गई और उसका वर्णन करने लगे, उसको लेकर एक फिलोसफी खड़ी कर दी, इसने एक फिलोसफी खड़ी कर दी, इस संप्रदाय की एक फिलोसफी, उस संप्रदाय की एक फिलोसफी। अंतिम अवस्था पर पहुँच जाएगा, सारी बात समझ में आ जाएगी। इन दार्शनिक मान्यताओं के जंजाल में नहीं पड़ेगा। सच्चाई को अपनी अनुभूति से जान लिया तो दर्शन सही दर्शन हो गया, सम्यक दर्शन हो गया। वो कल्पनाओं की बात नहीं रह गई, मान्यताओं की बात नहीं रह गई। ये अवस्था तक पहुँचना है, कितना समय लगे नहीं कह सकते। अपना अपना संग्रह, कितना संग्रह किसी ने कर रखा है, और अपना अपना संग्रह और अपना अपना काम। संग्रह ज्यादा होगा ज्यादा देर लगेगी, कम संग्रह होगा विकारों का कम देर लगेगी। लेकिन कम संग्रह है फिर भी काम नहीं कर रहे और ठीक से काम नहीं कर रहे तो और ज्यादा समय लग जाएगा। तो काम कैसे कर रहे हैं, ठीक से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और उसमें निरंतरता कितनी, बहुत आवश्यक है। जहाँ तक इस साधना का सवाल है, निरंतरता नितांत आवश्यक है। यह हमारी सफलता की कुंजी है, यही कुंजी है जिससे साधक सफल होता है। नया नया साधक उसे कहेंगे काम शुरू करते ही निरंतरता पे आ जा, कैसे आवे बेचारा, अभी तो बात ही नहीं पूरी से समझ में आई। लेकिन अब दो दिन रह गए हैं केवल, अब निरंतरता का अभ्यास, रात दिन इसमें लगे रहना है। अब छुट्टी वुट्टी कोई नहीं, इसी में लगे रहना है। इसका मतलब ये नहीं कि जो छुट्टी का समय होता है उसमें आँख बंद करके यहाँ बैठे रहेंगे या अपने निवास स्थान पर बैठे रहेंगे, नहीं। छुट्टी के समय जो जो काम करना है, उठना है, जाना है, खाना है, पीना है, नहाना है, धोना, जो काम करना है सब करेंगे, लेकिन जागरूक रह के करेंगे। भीतर से आँख खुली है लेकिन भीतर ये काम चल रहा है। उठे हैं तो इन संवेदनाओं को जानते जानते उठे हैं, ये भी जानते हैं कि मैं उठा हूँ, अब चल रहा हूँ तो चल रहा हूँ, पाँव उठा है, पाँव आगे गया है, दूसरा पाँव उठा है, आगे गया है, स्वाभाविक गति से चलेंगे, अपनी गति को धीमा नहीं कर देंगे। नहीं तो फिर स्वभाव से क्या हो रहा है उसको जान नहीं पाएँगे, आदत पड़ जाएगी। हर बार जब जानना होगा तो बहुत धीमे चलो, बहुत धीमे चलो, ऐसा नहीं। अपने स्वभाव से चल रहे हैं, अपने स्वभाव से खा रहे हैं, अपने स्वभाव से नहा रहे हैं, सब काम करते हैं, करते हुए उस काम के प्रति भी सजग हैं और भीतर संवेदना क्या हो रही है। अगर केवल काम के प्रति सजग हो गए तो लाभ तो हुआ, एकाग्रता का लाभ हुआ, निर्मलता का लाभ नहीं हुआ। निर्मलता का लाभ लेने के लिए हमें शरीर की संवेदनाओं की जानकारी नितांत आवश्यक है और शरीर की संवेदनाओं को अनित्य है ऐसा समझना नितांत आवश्यक है और ऐसा समझ करके समता में रहना नितांत आवश्यक है। यही प्रज्ञा में स्थापित होना है। इसी को पुरानी भाषा में स्थित प्रज्ञ कहा। प्रज्ञा में स्थिर हो गया, खाते पीते चलते फिरते हर अवस्था में, हर अवस्था में वो संवेदना को जानता है, चल रहा है। मानो सारे शरीर में सिर से पाँव तक चक्कर लगाए उस समय ये जरूरी नहीं होता। चल रहे हैं तो आगे जाकर तो ऐसी अवस्था आ जाएगी सारा का सारा शरीर केवल परमाणुओं का पुंज है जिसमें इस इस कदर उत्पाद व्यय, उत्पाद व्यय, उत्पाद व्यय हो रहा है। वो अवस्था भी देर लगे तो कम से कम जो अंग हिल हिलन डुलन हो रही, जिस अंग में हिलन डुलन हो रही है उसकी संवेदना तो जाने।
चल रहे हैं तो पाँव में हलन चलन हो रही है तो पाँव की संवेदना तो जाने। खाने को बैठे हैं तो हाथ से कोर उठाया है तो हाथ की अंगुलियों में, जैसे कोर को छुआ, हाथ की अंगुलियों में संवेदना है। और जैसे ही मुँह को लगा तो होठ पर संवेदना है, मसूड़ों पर संवेदना है। अब दांत से चिगल रहे हैं तो चिगल रहे हैं और संवेदना मालूम हो रही है। जीभ पर संवेदना है। अब गले में निगलने लगे तो निगल रहे हैं और संवेदना है, अनित्य है, अनित्य भीतर जा रहा है, भीतर महसूस हो रहा है, अनित्य है अनित्य है अनित्य है। जो जो काम करेंगे, नहाएँगे, धोएँगे, यहाँ तक कि आराम करना है, लेटे हैं तो लेटे हैं तो ये जान रहे हैं कि इस प्रकार लेटा हूँ, बस हो क्या रहा है, केवल इस प्रकार लेटा हूँ, इस प्रकार लेटा हूँ, ऐसे करते चले जाएँगे तो बड़ी ऊपर ऊपर की बात हुई, छिछली छिछली बात हुई। लेटे हैं, रात हो गई, रात सोने के लिए है, बिस्तर पर जाके लेट गए, आँख बंद कर ले। अब क्या हो रहा है? सिर से पाँव तक विधिवत चक्कर लगाने की जरूरत नहीं उस समय। उस समय जहाँ जो मालूम हुआ, जो संवेदना हुई, अनित्य है, अनित्य है। हो सकता है सारे शरीर में मालूम होने लगे, अन्यथा जहाँ मालूम हुई अनित्य है, अनित्य है, अनित्य है। यूँ करते करते नींद आ गई, बड़ी अच्छी बात, रात सोने के लिए थी, नींद आ गई। जैसे ही सुबह आँख खुलेगी तो देखेंगे इस संवेदनाओं के साथ ही जाग रहे हैं, अनित्य है, अनित्य है, अनित्य है, इसी में जाग आ रही है। कभी कभी ये भी होगा, अनेकों को होने लगता है कि आधी सी नींद है, आधी सी जाग है, आधी सी नींद है, आधी सी जाग है, लेटे हैं और अंदर मालूम भी हो रहा है, लेटे हैं मालूम भी हो रहा है। कभी कभी ये भी होगा कि सारी रात नींद आई नहीं, बड़े कल्याण की बात हो गई, बहुत बड़े कल्याण की बात हो गई। इसी को कहते हैं सारी दुनिया सोती है, विपश्यना योगी जागता है, इसी में जागता है। यही तुरीय अवस्था है कि भीतर जो हो रहा है उसे जान रहा है, उसे जान रहा है, उसे जान रहा है, उस अनित्य बोध में चिंता शुरू कर दे। एक बात ख्याल रखनी चाहिए कि कहीं यह नशा न चढ़ जाए कि हम तो विपश्यना योगी हैं, हमको सारी रात जागना है तो हम तो बैठ के सारी रात साधना करेंगे, हम नहीं सोने वाले। तो जोर जबरदस्ती नहीं होता, अपने सहज भाव से नींद नहीं आई तो नहीं आई, आई तो आई, और अगर नहीं आई तो हम चिंता नहीं करते, नहीं तो जबरदस्ती जागेंगे, अपने आप नींद आ गई आ जाए, और नींद नहीं नींद आए इसलिए जबरन जागेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। अगर नींद नहीं आ रही, अपने आप नहीं आ रही है तो हम जान रहे हैं, जान रहे हैं तो चिंता नहीं करेंगे। अगर चिंता शुरू कर दी, देख मुझे नींद नहीं आ रही, अरे ग्यारह बज गए नींद नहीं आ रही, बारह बज गए, एक बज गए, दो बज गए नींद, तो दूसरे दिन विपश्यना योगी नहीं रोगी होके उठेंगे, बहुत बड़ा रोग लेके उठेंगे, बहुत आलस आएगा, तंद्रा आएगी, जी घबराएगा, सारी रात नींद नहीं आए। और अगर उसे समता भाव से देखते चले गए, अरे अनित्य है अनित्य, तो सुबह मुस्कुराते हुए उठेंगे, बड़ा हल्का फुल्का, बड़ा फ्रेश होकर के, तरोताजा होकर आदमी उठेगा। आखिर नींद प्रकृति ने क्यों बनाई? हमारा शरीर दिन भर काम करता है, उसको विश्राम मिलना ही चाहिए एनर्जी वापस गेन करने के लिए। हमारा मन दिन भर ये काम करे वो काम करे, उसको जरा विश्राम मिलना ही चाहिए। विश्राम मिलने के लिए, नई ऊर्जा अर्जित करने के लिए शरीर और चित्त दोनों के लिए नींद बनाई गई।
हमने शरीर को लेटाए रखा, इसीलिए कहती हैं कि रात को ज़बरदस्ती बैठना या फिरना कतई मना है, बिस्तर पर लेटे रहें तो शरीर को पूरा आराम मिल गया। और मन को इससे ज़्यादा आराम कभी नहीं मिलता कि वो इस क्षण की सच्चाई को जानता रहे और प्रतिक्रिया नहीं करे, जानता रहे और प्रतिक्रिया नहीं करे। अरे बेचारा थकता इसी मारे है कि इस क्षण पर जो कुछ हुआ उसको किसी पूर्व की अनुभूति से जोड़ेगा, कोई भविष्य की कल्पना से जोड़ेगा, और ये अच्छा लगा ये बुरा लगा तो राग पैदा करेगा, द्वेष पैदा करेगा, बड़ा व्याकुल हो जाएगा। व्याकुल होगा तो थकेगा, बेचैन होगा, अशांत होगा। अब व्याकुल होता नहीं। वर्तमान में जो हो रहा है, जो संवेदना हो रही है वो अनित्य है, अनित्य है, तो जरा सी व्याकुलता नहीं, जरा सी अशांति नहीं, तो अपने आप आराम मिल गया। इससे बड़ा आराम मन को मिलता नहीं, बहुत आराम मिल गया दोनों को, और सुबह फिर उसी तरह से काम में लग जाएँगे। यूँ निरंतरता, ये अभ्यास की निरंतरता बड़ी कल्याणकारिणी, बड़ी कल्याणकारिणी है। बड़ी समझदारी के साथ काम करें और बाकी बचे हुए दो दिनों का इस प्रकार उपयोग करें कि चलते फिरते खाते पीते हर अवस्था में, जब ध्यान में बैठे हैं तो बैठे बैठे, और जब उठना पड़ा किसी भी कारण से तो उठे तो भी देखने लगे भीतर, आंख खुले खुले देख रहे हैं, चल रहे हैं, आंख खुले खुले भीतर देख रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, नहा रहे हैं, धो रहे हैं, लेट रहे हैं, हर अवस्था में सजग हैं, सजग हैं, सजग हैं। किस बात के लिए सजग हैं? भीतर की संवेदनाओं के लिए सजग हैं। काम करेंगे तो प्रगति होती जाएगी। दो दिनों में भी बहुत कुछ प्राप्त कर लेगा। खूब लगन से, निष्ठा से काम करे और निरंतरता से काम करे और फल नहीं आए, ऐसा नहीं होता। जितना काम करेंगे उतना फल आएगा ही। ये जो कल कह दिया कि हमारे पांच दुश्मन हमारे पीछे लगे हुए हैं, लगे हैं, लेकिन घबराना नहीं उससे, मन में उदासी निराशा नहीं आ जाए उसकी वजह से। हमारे साथ पांच मित्र भी हैं, इन पांच मित्रों को साथ रखेंगे, बड़े बलवान है ये मित्र, ये पांचों मित्र हमारे साथ रहेंगे, निर्मल रहेंगे। निर्मल रहेंगे तो बलवान रहेंगे, इनको मैला कर दिया तो यही दुश्मन बन जाएंगे। पांच हमारे मित्र निर्मल रहें, कोई दुश्मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, खूब प्रगति होगी। तो जैसे अपने दुश्मनों को पहचाना और उनके प्रति सजगता सजगता सीखी कि वो दुश्मन सिर पर न सवार हो जाएं, ऐसे ही अपने मित्रों को पहचाने कि इनको हम कैसे निर्मल रखें और कैसे इनकी वजह से अपना बल बढ़ाएं। कौन पांच मित्र हैं? पहले को कहा श्रद्धा। श्रद्धा है, भक्ति है, विश्वास है, धर्म के स्मरण हो जाएगा और करने लगे हैं किसी का सुमरण तो एकदम भटक गए, कहीं किस रास्ते चले गए। स्मृति माने सजगता और अपने बारे में पच्चतंग प्रत्यात्म, अपने प्रति क्या घटना घट रही है उसके प्रति सजग रहना तो सती हुई। चौथा मित्र हमारा समाधि, यही सजगता क्षण प्रतिक्षण क्षण प्रतिक्षण इसी तरह चालू हो रही है, चालू रही है, इसमें बाधा नहीं आती। तो लंबे अरसे तक स्मृतिवान रहे, समाधि हो गई। सजगता है तो समाधि ठीक है, और सजगता नहीं है किसी कल्पना में डूब गया तो समाधि नहीं है। किसी कल्पना में डूब करके चित्त को एकाग्र कर सकता है, किसी कामना के सहारे चित्त को एकाग्र कर सकता है, किसी पर द्वेष जगाते हुए चित्त को एकाग्र कर सकता है, कोई काम की बात नहीं हुई। सजग है, अपने बारे में सजग है, और उस सजगता को आलंबन बना करके चित्त को एकाग्र कर रहा है, राग नहीं जगा रहा, द्वेष नहीं जगा रहा, वो समाधि सम्यक समाधि हुई, बड़े कल्याण की हुई। पांचवा मित्र हमारा प्रज्ञा, अरे महाकल्याणकारी मित्र हमारा प्रज्ञा, वो भी कहीं गड़बड़ ना हो जाए कि कहीं श्रुत प्रज्ञा को ही प्रज्ञा मान के अटक न जाए। शास्त्र पढ़ लिए ना, सारे शास्त्र पढ़ लिए, अब तो बड़ा ज्ञाता हो गया मैं, अथवा चिंतन प्रज्ञा को प्रज्ञा मान करके अटक न जाए। बड़ा चिंतन मनन करता है, तर्क वितर्क करता है, खूब समझ गया धर्म, कुछ नहीं मिलेगा। ये जो भावनामयी प्रज्ञा है, अनुभूतियों से जो सत्य उजागर होगा और उस सत्य के सहारे जो ज्ञान जागेगा, वो सही माने में प्रज्ञा है, वो प्रत्यक्ष ज्ञान है, इस माने में प्रज्ञा है। प्रज्ञा सचमुच प्रत्यक्ष हुई कि नहीं, भावनामयी हुई कि नहीं, उसको मापने का एक मापदंड है। अगर सचमुच भावनामयी प्रज्ञा है तो इसका मतलब हमको संवेदनाओं के सहारे सच्चाई को जानते जानते, उसके अनित्य स्वभाव को जानते जानते हम समता में स्थापित हुए। राग नहीं जगाते, द्वेष नहीं जगाते, मन को अशांत नहीं होने देते, बेचैन नहीं होने देते, समता रहती है। सही माने में अंतर की गहराइयों तक समता रहती है। हम बड़े शांत रहते हैं, बड़े सुखी रहते हैं। ये समता जीवन में भी आने लगी कि नहीं, ऐसे जांचते रहेंगे। और एक कहानी अपने यहाँ चलती है। एक बहुत धनवान व्यक्ति बुढ़ापे में मर गया। मर गया, दो लड़के उसके, बहुत धन संपदा। तो जैसे अपने यहाँ होता है कुछ वर्षों तक तो संयुक्त परिवार में दोनों साथ साथ चले। फिर किसी बात को लेकर के मनमुटाव हुआ, झगड़ा बढ़ा, तो तय हुआ कि सारी संपत्ति आधी आधी बांट ले, जमीन जायदाद रुपए पैसे सब बांट लिए। सारा कुछ आधा आधा बंटवारा होने के बाद किसी ने देखा कि बाप ने कहीं गुप्त जगह एक पुड़िया छिपा के रखी, उसे भी निकाल लाए, इसको भी बांटे, भाई क्या है इसमें। तो देखा उसमें दो मुद्राएं, दो अंगूठियां, एक अंगूठी पर बड़ा कीमती हीरा जड़ा हुआ और दूसरी मामूली चांदी की अंगूठी। तो बड़ा भाई को लोभ आया, वो छोटे भाई को समझाता है कि मुझे यह लगता है कि ये बाप की कमाई नहीं है, इसलिए अलग रखा है इसको, ये पुरखों की कमाई है, और पुरखों की कमाई है तो पीढ़ी दर पीढ़ी चलनी चाहिए, बेच करके इसका हम धन बांट लेंगे तो चलेगी कैसे ये, मैं बड़ा हूं, मैं संभाल के रखूंगा, तो ये हीरे वाली मेरे पास रहने दे और चांदी वाली तू ले। छोटा भाई मुस्कराता, अच्छी बात, खुश रहो आप, हीरे वाली से खुश रहो, हमको चांदी वाली ठीक है, बंटवारा हो गया।
दोनों के जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं। बसंत आता है, पतझड़ आता है, बसंत आता है, पतझड़ आता है। जिसने हीरे की अंगूठी पहन रखी है, बसंत आता है तो बांसों उछलता है और पतझड़ आ जाता है, मनचाही नहीं हो रही, अनचाही हुई जा रही है, तो इतना उदासी में डूब जाता है, इतना उदासी में डूब जाता है, जब देखो तब टेंशन ही टेंशन, टेंशन ही टेंशन, डिप्रेशन ही डिप्रेशन, हाइपरटेंशन। तो ट्रैंक्विलाइजर्स लेता है, स्लीपिंग पिल्स लेता है, और बात बढ़ते बढ़ते इलेक्ट्रिक शॉक लगते हैं। ये बड़े भाई की हालत जिसने हीरे की अंगूठी ली। छोटा भाई चांदी वाली अंगूठी को देखता है, बाप ने इतनी कीमती हीरे की अंगूठी संभाल के रखी, ये बात तो समझ में आई, ये मामूली चांदी की अंगूठी इसी क्यों संभाल के रखा, इसमें भी कोई ना कोई रहस्य है। बड़े ध्यान से देखता है तो उस पर कुछ लिखा हुआ है, कुछ खुदा हुआ है। क्या लिखा है, पढ़ता है उसे, तो उस पर लिखा है यह भी बदल जाएगा। ओ, ये मेरे बाप की सीख है, यह भी बदल जाएगा। बड़ा खुश है, अंगूठी पहन रखी है। बसंत आता है तो नाचता नहीं, उछलता नहीं, अरे ये भी बदल जाएगा, जब तक है तब तक ठीक है, इसका भोग भी भोगें, पर कैसे भोगे? तेन त्यक्तेन भुंजिता, त्याग करके भोगे, अनासक्त होकर के भोगे। और देखते देखते बसंत चला गया, पतझड़ आया, फिर अंगूठी को देखता है, यह भी बदल जाएगा, रोता नहीं, ये पतझड़ भी हमेशा रहने वाला नहीं है, ये बसंत भी हमेशा रहने वाला नहीं है, चित्त समता में रहता है। ये उदाहरण की बात है। ऐसी प्रज्ञा भीतर जागने लगेगी तो बाहर के जीवन में प्रकट होने लगेगी, उसका प्रकटीकरण बाहर होने लगेगा। बाहर के जीवन में चाही अनचाही घटनाएं होते हुए हम अपने चित्त को समता में रख पाते हैं कि नहीं, ऐसा अपने को जांचेंगे तो ये पांचों के पांचों मित्र समझदारी के साथ, इनकी निर्मलता रखते हुए, विवेक के साथ इनको अपने साथ रखेंगे तो पांच बड़े बल हैं, ये बहुत बड़े बल हैं, और इन बल के सहारे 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 मानव जीवन को सफल बना लेंगे। बहुत कल्याणकारी मित्र हैं हमारे। इन पांचों मित्रों को साथ रखें और बाकी जो तीन दिन बचे हैं उसका खूब उपयोग करें, खूब अच्छा उपयोग करें, समझदारी के साथ उपयोग करें और अपना मंगल साध लें, कल्याण साध लें। इस तपोभूमि पर जो जो तपने आए, समझदारी के साथ तपे और उनका खूब मंगल हो, खूब कल्याण हो, खूब स्वस्थ मुक्ति हो, स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं भवतु।
भला हो भला हो भला हो। चाहे तो पाँच मिनट विश्राम कर ले, फिर थोड़ी देर ध्यान करेंगे, पाँच मिनट विश्राम कर लें। क्या प्रकाश दुनियादारी की भाषा में उसके पास धन है, दौलत है, प्रतिष्ठा है, मान है, मर्यादा है इत्यादि, लोग बड़ी प्रशंसा करते हैं, लेकिन प्रज्ञा नहीं है भीतर। तो ये तो पुराने कर्म की वजह से, किसी सत्कर्म की वजह से प्राप्त हुआ, लेकिन भीतर क्या कर रहा है? वो सारे धन दौलत वैभव की वजह से अहंकार जगा रहा है। इतना अहंकारी, हर व्यक्ति के प्रति घृणा। मैं देख कितना समझदार इसलिए इतना धन कमा लिया, ये देख कैसा गया गुजरा इसलिए दरिद्र है अभी तक, मैं ऐसा, ये ऐसा, मैं ऐसा, ये ऐसा, तनाव ही तनाव। जो बीज बोलता है अहंकार के बीज बोता है, घृणा के बीज बोता है, द्वेष के बीज बोता है। आज तो बड़ा चारों ओर प्रकाश है, माने चारों ओर बड़ी सुख संपदा है। आज जो बीज बो रहा है इसका फल क्या आएगा? ये जो बीज बो रहा है अंधकार ही लाएगा, दुख ही लाएगा। ये जो इस समय सुखद स्थिति आई है इसकी अपनी सीमा है, समाप्त हो जाएगी। उसके बाद यही फल आएँगे। तो प्रकाश से अंधकार की ओर भागे जा रहा है, सुखद स्थितियों से दुखद स्थितियों की ओर भागे जा रहा है। तीसरे तरह का व्यक्ति बिल्कुल ऐसा ही जैसे पहले तरह का व्यक्ति, अंधकार ही अंधकार जीवन में, लेकिन प्रज्ञा है भीतर, तो खूब समझता है ये सारा अंधकार जो आया है इस व्यक्ति की वजह से नहीं, इस स्थिति की वजह से नहीं, इस घटना की वजह से नहीं, ये तो माध्यम बन गए, आना ही था, मेरे अपने दुष्कर्मों की वजह से ऐसा फल आना ही था। नया दुष्कर्म नहीं करूँगा, नया बीज दुख का नहीं डालूँगा, नया द्वेष नहीं जगाऊँगा, मैत्री ही जागेगी। ये बेचारा, ये व्यक्ति माध्यम बन गया रे, मेरे दुख का माध्यम बन गया रे, इसको अपने किए का फल न भोगना पड़े रे, इसका कैसे मंगल हो, इसका कैसे कल्याण हो। बीज बोता है मंगल मैत्री का बोता है, आगे सुख ही लाएगा। तो इस समय अंधकार है, आगे के लिए प्रकाश ही प्रकाश, प्रकाश ही प्रकाश। अब दुख है, आगे के लिए सुख ही सुख। ये तीसरे तरह का व्यक्ति अंधकार से प्रकाश की ओर जाने वाला। चौथे तरह का व्यक्ति प्रकाश ही प्रकाश है, सुख है, सुविधा है, धन है, दौलत है, प्रतिष्ठा है, लेकिन साथ साथ प्रज्ञा है, खूब समझता है मेरे किसी सत्कर्मों की वजह से यह प्राप्त हुआ, कैसा ही सत्कर्म क्यों न हो, अनंत काल तक ये रहने वाला नहीं है, इसकी अपनी सीमा है, ये समाप्त हो जाएगा। जब है, जितने दिनों है, उसका लाभ लेना है। गृहस्थ हूँ, अपना भरण पोषण करना, परिवार का भरण पोषण करना, अपने पर आश्रित जितने लोग हैं सबका भरण पोषण करना, और बाकी फिर लोगों के कल्याण में लगे, लोक कल्याण में लगे। अधिक से अधिक लोगों को कैसे शुद्ध धर्म मिल जाए, अधिक से अधिक लोग कैसे अपने भीतर प्रज्ञा जगा लें, अधिक से अधिक लोग कैसे दुख से मुक्त हो जाएँ, यही भाव जगाता है।
तो अब भी प्रकाश है, आगे के लिए भी प्रकाश के ही बीज बोता है ना। ऐसा व्यक्ति प्रकाश से प्रकाश की ओर जा रहा है, सुख से सुख की ओर जा रहा है। हम पहले और दूसरे तरह के व्यक्ति कदापि नहीं बने। तीसरे या चौथे तरह के बने, तीसरे बने या चौथे बने, ये अपने वश की बात नहीं, क्योंकि जीवन में बहुत बार अंधकार आ जाएगा, दुख आ जाएँगे, बहुत बार सुख आ जाएगा। पुराने जीवन में, पुराने जन्मों में बहुत तरह के काम किए, अच्छे भी किए, बुरे भी किए, उनका प्रभाव सुख और दुख के रूप में आने वाला है। चाहे सुख आवे चाहे दुख आवे, चाहे प्रकाश आवे चाहे अंधकार आवे, भीतर तो हमेशा प्रकाश रखेंगे ही। नया संस्कार ऐसा कदापि नहीं बनाएँगे जो आगे के लिए हमारे लिए दुख पैदा करे, अंधकार पैदा करे। बस विपश्यना से यही सीखेंगे, अत्ता ही अत्तनो नाथो, अत्ता ही अत्तनो गति। हर व्यक्ति अपना मालिक खुद है, अपनी गति खुद बनाता है। ये मलकियत हासिल हो जाए, भीतर तक अपना मालिक बन जाए, इस क्षण का मैं मालिक, पहले जो किया सो किया, बीत गई अब। इस क्षण का मैं मालिक तो भविष्य का मालिक मैं हो गया। भविष्य क्या है? वर्तमान के ही संतान है। वर्तमान क्या है? भूत के ही संतान है। भूत में जो कुछ किया सो किया, अब मैं मालिक हो गया, आगे धारा को बिगड़ने नहीं दूँगा। अत्ता ही अत्तनो गति। अपनी दुर्गति अपनी बेवकूफी से करता है, अपने अज्ञान से करता है, उस दुर्गति से बच जाएगा, सदगति करेगा, मालिक हो गया अपना। सदगति ही नहीं, सारी गतियों के परे मुक्त अवस्था तक पहुँच जाएगा, मालिक हो गया अपना। ऐसे अत्ता ही अत्तनो नाथो, ऐसे बने। केवल प्रवचनों से नहीं बन सकते, केवल वाणी विलास बुद्धि विलास से नहीं बन सकते, उसी के लिए ये सारा काम करना है। अंतर्मुखी होकर के हम अपने मालिक हो गए। इस क्षण का मैं मालिक, अंधकार का बीज बोने नहीं, बो, बो, बोऊँगा नहीं, बो नहीं पाएगा। ऐसा सजग, क्षण प्रतिक्षण ऐसा सजग, अरे बड़ा मंगल हो जाएगा, बड़ा कल्याण हो जाएगा। हिंदू अपने को हिंदू कहता फिरे ना, जैन जैन कहता फिरे, बौद्ध बौद्ध कहता फिरे, ईसाई ईसाई, क्या फर्क पड़ गया? अपना मालिक तो बने, इस क्षण का मालिक बने, भविष्य सुधर जाएगा, कल्याण हो जाएगा, मंगल हो जाएगा। धर्म के रास्ते आए हैं, संप्रदाय के रास्ते नहीं आए, दार्शनिक जंजाल में बनने के लिए नहीं आए। शुद्ध धर्म को समझें, कुदरत के कानून को समझें, ऐसा ऐसा होगा तो ये परिणाम आएगा ही, ऐसा ऐसा नहीं होगा ये परिणाम नहीं आएगा। ये बात समझ में आ जाए, बड़ा मंगल, बड़ा कल्याण। काम करें, कल कल का दिन बड़ी गंभीरता के साथ काम करने का है। काम करें, जितना जितना मानस को सुधार सकें सुधारें, अपनी गति सुगति बनाएँ, अच्छी गति बनाएँ। खूब मंगल धर्म में सारा जीवन धर्म का जीवन जीना है। जितना सीख के चले जाओगे जीवन में बहुत काम आएगा। खूब मंगल हो, खूब कल्याण हो, खूब स्वस्थ मुक्ति हो, सभी तापसों की खूब स्वस्थ मुक्ति हो।
भवतु सर्व मङ्गलं भवतु सर्व मङ्गलं भवतु सर्व फल हो फल हो फल हो। चाहे तो पाँच मिनट विश्राम कर ले, फिर थोड़ी सी देर अभ्यास करेंगे, पाँच मिनट विश्राम कर ले। तो मेहमान आते होंगे ना कभी? तो कह गए हाँ आते हैं, तुमसे क्या मतलब? एक बात और बता दो, ये जो मेहमान आते हैं कभी कभी तुम्हारे लिए उपहार लेकर आते होंगे। हाँ लेकर आते हैं, तुमसे क्या मतलब? एक बात और बता दो, कोई व्यक्ति तुम्हारे घर में मेहमान बन करके आए और कोई उपहार लेकर के आए, भेंट लेकर के आए और तुम वो भेंट नहीं स्वीकार करो, तब उस भेंट का क्या हो? अरे क्या हो? जो लेकर आया उसके पास रह गई और क्या हो? इतनी मामूली बात क्या पूछते हो? बूढ़े बाबा यही कहना चाहता हूँ, तुम हमारे घर में मेहमान बन करके आए और ये गालियों का उपहार लेकर के आए, भेंट लेकर के आए, हम तो नहीं स्वीकार करते, तुम्हारी भेंट तुम्हारे पास। अरे बूढ़े के बात समझ में आई, बड़ा समझदार आदमी था। ये तो अपनी मान्यताओं का चिपकाव होता है, झीना सा पर्दा, कर्मकांडों का चिपकाव होता है, वो सही बात समझने नहीं देता। जरा दूर हुआ, बात समझ में आ गई, ये कैसा व्यक्ति और हम कैसे व्यक्ति। सारे जीवन भर कोई व्यक्ति एक उपहार लेकर आता, हम दस देते हैं, वो दस लाता है, हम सौ देते हैं, तू भी दुखी मैं भी दुखी। इसके पास गालियों का कोई उपहार लेकर आया, ये उसे स्वीकार ही नहीं करता, बदले में देता ही नहीं, बड़ा सुखी आदमी है। अरे श्रमण गौतम, ये तो बता कि तूने ये उपहार नहीं लेने वाली विद्या सीखी कैसे? बैठ बूढ़े बाबा बैठ, आँख बंद कर, देख सांस को, देख सांस को, सांस को देखते देखते देखते, देख शरीर को, देख चित्त को, ये संवेदनाओं को देख, इन संवेदनाओं के आधार पर ही क्रोध जागता है ना, देख, नहीं जगाए छुटकारा हो गया ना। देखते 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 वो व्यक्ति अरहंत हो गया। ये भारद्वाज ब्राह्मण सारा जीवन बदल गया, सारे जीवन लोगों को बांटता है, इतने कल्याणकारी बात, इतने कल्याणकारी बात। ये समता आनी चाहिए, अनुभव पर उतरनी चाहिए जिससे विकार निकले। ये भी केवल फिलॉसफी बन के रह गई, केवल एक सिद्धांत बन के रह गया, एक थ्योरी बन के रह गई, किसी काम की नहीं। फिर लड़ते फिरेंगे।
कि हमारे बुद्ध भगवान ने देखो क्या सिखाया और तुम्हारे ने क्या सिखाया और हमारा देखो ऐसा है, तुम्हारा ऐसा है, तुम निकम्मे हो, हम ऐसे हैं। सब निकम्मे ही निकम्मे हैं। जो प्रैक्टिस नहीं करते सब निकम्मे ही निकम्मे हैं, चाहे इस दर्शन को मानने वाले, चाहे उसको मानने वाले, इस कर्मकांड को करने वाले कि उसको करने वाले, इस संप्रदाय के बारे में बंद है कि उस संप्रदाय के बारे में बंद है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आदमी आदमी है, बावलेपन में अपनी हानि करता है, होश आ जाए, अपनी हानि के बाहर निकल जाए। बस ये होश जगाना है। अंतर्मुखी इसलिए हो रहे हैं, ये संवेदनाओं को देख रहे हैं, शरीर का क्या दर्शन करोगे, क्या पड़ा है इसमें, ये तो हम जानते ही हैं, शरीर तो अनित्य है, वहां जाके दस दिन क्या नया जाना, ये तो हम जानते ही हैं। अरे जानते नहीं हो, मानते हो तुम, जाना कहां? वहां जाकर के जानना सीखा, देख कितना अनित्य है, अनुभव से जाना, देख कितना अनित्य है। और ये भी जाना कि इसी अनित्य के प्रति ऊपर ऊपर से कहता हूं कि ये अनित्य है, नश्वर है, भंगुर है, इसके प्रति राग मत करो, द्वेष मत करो। भीतर वाला मन तो राग किए जा रहा है, द्वेष किए जा रहा है। सुखद अनुभूति होती है राग करता है, दुखद होती है द्वेष करता है। ये देखा ना, और ये देख करके अपने स्वभाव को पलटने का काम किया ना, तो काम की बात हो गई ना। केवल सिद्धांतों की बात नहीं है, कोई फिलोसफी की बात नहीं है, किसी संप्रदाय की बात नहीं है, नियम है कुदरत का। जब तक हम शरीर के साथ आसक्त हैं और उसके साथ तादात्म्य भाव है, चित्त के साथ आसक्त हैं और उसके साथ तादात्म्य भाव है, मैं मेरे का भाव है, तब तक राग जगाए ही जाएंगे। हर संवेदना अगर प्रिय होगी तो क्योंकि मैं का भाव है, मेरे का भाव है, मुझे प्रिय लग रही है, बड़ी अच्छी लगती है मुझे, तो राग जगाएगा ही। अप्रिय संवेदना मुझे बुरी लगती है, मुझे नहीं चाहिए, द्वेष जगाएगा ही। ये मैं मेरा कैसे टूटे, उपदेशों से नहीं टूटता। ये सुखद दुखद सुखद दुखद आती रहती हैं, कैसे निकले इसके बाहर? ये समता भीतर तक आ जाए, जीवन में उतरनी शुरू हो जाए, जीवन में उतरनी शुरू हो जाए। इसका मतलब ये भी नहीं समझना चाहिए, कभी-कभी साधकों को ये भ्रांति हो जाती है कि हम वहां जाके विपश्यना सीख के आए तो अब कोई आदमी अनुचित भी व्यवहार हमारे साथ करता है तो करे भाई, हम कोई प्रतिक्रिया नहीं करते, तो जैसे हम तो साग भाजी की तरह हैं, कोई आए हमको काट जाए, हम विपश्यना वाले हैं। नहीं, बात समझ में आई, गृहस्थ हैं, जिम्मेदारियों का जीवन जीना है। बहुत बार ऐसी अवस्था पैदा होगी कि जहां पर हम किसी को बहुत मृदुल कोमल भाषा में समझाएंगे, ये भाई ठीक नहीं है, तेरा ये कहना ठीक नहीं, तेरा ये करना ठीक नहीं, फिर भी उसके समझ में नहीं आएगा। तो बहुत कठोर भाषा का, बहुत कठोर शारीरिक कर्म करेंगे। शरीर और वाणी से कठोरता का कर्म करना दोष नहीं है, पर कटुता नहीं आएगी। कठोरता और कटुता में जमीन आसमान का अंतर है। एक उदाहरण से समझें, एक बच्चा सांप की ओर भाग रहा है उसे पकड़ने के लिए, आग की ओर भाग रहा है। अब उसे क्या समझाएँ कि वो तेरा काल है, उस ओर मत जा, समझेगा नहीं। सारा बल लगा के उसे दूर करते हैं, उसके भले के लिए दूर करते हैं। जब उसको दूर करते हैं उसको बहुत बुरा लगता है, वो रोता है। और हम दूर करते हैं तो उस पर क्रोध नहीं है, करुणा है। अरे अपनी हानि कर लेगा, इसलिए बलपूर्वक उसे दूर करते हैं। भीतर करुणा है, क्रोध नहीं है। तो समझो धर्म है, बल का प्रयोग करना पड़ा, करना पड़ा, क्या किया जाए। ऐसे ही कोई बड़ा बलवान आक्रमण आक्रमण करने वाला किसी दुर्बल व्यक्ति को कष्ट दे रहा, आक्रमण कर रहा है, अन्याय कर रहा है, हम कहेंगे हम तो विपश्यना वाले हैं, अपने अपने कर्म भुगते हैं, हमसे क्या मतलब। समझे नहीं धर्म को, हमसे बहुत मतलब है। जो आक्रमण करने वाला है उसको सारा बल के साथ दूर करेंगे आक्रमण से। पहले भी करते थे, विपश्यना किए बिना भी कोई आदमी करता था, लेकिन बहुत बड़ा फर्क पड़ जाएगा। फर्क यह पड़ जाएगा कि पहले तो आक्रमण करने वाले बलवान व्यक्ति को, जालिम व्यक्ति को हम बल के साथ दूर करते थे, उसके प्रति बड़ा द्वेष होता था, बड़ी घृणा होती थी। और जिस पर आक्रमण हो रहा है, दुर्बल है, उसके प्रति बड़ी करुणा होती थी, बड़ी मैत्री होती थी। विपश्यना के बाद यह हो जाएगा कि जिस पर आक्रमण हो रहा है उस पर तो मैत्री करुणा रहेगी ही, जो आक्रमण कर रहा है उस पर भी बड़ी मैत्री जागेगी, बड़ी करुणा जागेगी। अरे अबोध है, उसे होश नहीं क्या कर रहा है। औरों का अमंगल तो करता ही है, अपना भी अमंगल कर रहा है, क्योंकि वो इस तरह का दुष्कर्म बिना विकार जगाए कर नहीं सकता, और विकार जगाता है, अपना अमंगल करता है, विकार जगाता है। वो किसी तरह की भाषा समझता नहीं, प्यार को समझता नहीं। तो हमें कठोर व्यवहार करना ही पड़े, पर कठोर व्यवहार करते हुए उसके प्रति बहुत मैत्री है, बहुत करुणा है। तो समझो विपश्यना में पकने लगे। सारे समाजों में, सारे संप्रदायों में यही हो गया, सच्चाई भीतर की लुप्त हो गई, ऊपर ऊपर की बातों में सारा जीवन खो दिया, पल्ले कुछ नहीं पड़ा, लाभ कुछ नहीं हुआ। भीतर से सच्चाई देखना शुरू कर दे तो देखे कैसे आर्त ध्यान ही आर्त ध्यान चल रहा है, ये चाहिए रे, ये चाहिए रे, ये चाहिए रे, व्याकुल होता है। इसी को आर्त ध्यान कहते हैं। ध्यान तो है, उसी पर लगाया सारा ध्यान, आर्त ध्यान, आर्त ध्यान। यह रौद्र ध्यान चलता है, ये नहीं चाहिए रे, ये नहीं चाहिए रे, तो व्याकुल हो जा रहा है। आर्त ध्यान है या रौद्र ध्यान है, ध्यान तो ध्यान है। अरे यही धर्म ध्यान हो जाए। अब धर्म समझ में आने लगे कि देख उत्पाद होता है, व्यय होता है, और इसके प्रति राग जगा रहा हूं, व्याकुल हो रहा हूं ना। उत्पाद होता है, व्यय होता है, इसके प्रति द्वेष जगा रहा हूं, व्याकुल हो रहा हूं ना। यो धर्म समझ में आने लग जाए तो ध्यान धर्म ध्यान हो गया। धर्म ध्यान हो गया तो शुक्ल ध्यान हो गया, चित्त शुक्ल होने लगा, निर्मल होने लगा, उजला होने लगा, मैल दूर होने लगा।
लोगों ने करना तो ये सिखाया, और हम कहाँ उलझ गए, कहाँ उलझ गए। खूब समझ में आएगा, इन प्रवचनों से नहीं आएगा। प्रवचन से तो यहाँ बैठे बैठे एक बात बड़ी तर्क संगत लगी, और बाहर गए तो और दस बात सुनी तो वो तर्क संगत लगी, सब धरा रह गया। अनुभव पर उतरेगा तब हज़ार तर्क कोई करता रहे, अनुभव पर उतरा है ना, खूब समझ में आएगा। सच्चाई अनुभव पर उतरे। यही साधना है, यही विपश्यना है। अनुभूति से सच्चाई को जानो तो कुदरत का कानून बड़ा स्पष्ट बड़ा स्पष्ट। क्या कुदरत का कानून थोड़े में समझाया गया? अनिच्चवत संखार उपादवय धम्मिनो उपादवय धम्मिनो उपज्जित्वा निरुध्यन्ति ते संग भूप समो सुखो। अनिच्चावत संखार, सचमुच सारे संस्कार अनित्य हैं, अनित्य हैं। उत्पाद वय, उत्पाद होना, व्यय हो जाना, उत्पाद होना, व्यय हो जाना, ये इनका धर्म है। जो कुछ संसार में हो रहा है, जो कुछ संस्कार संस्कृत हो रहा है, बन रहा है, उसका ही स्वभाव है उत्पन्न होना, नष्ट हो जाना। ये जो संस्कार हम भीतर बना रहे हैं, उत्पन्न होना, नष्ट हो जाना, उत्पन्न होना, नष्ट हो जाना, ये उसका स्वभाव है, ये धर्म है उसका, ये नहीं बदलता। संस्कार अनित्य उत्पन्न होते हैं, नष्ट होते हैं, पर ये अनित्यता का जो स्वभाव है ये नित्य है, ये बना रहता है। उत्पन्न होता है, नष्ट होता है, लेकिन नष्ट होकर समाप्त नहीं हो जाता, फिर उत्पन्न होता है, नष्ट होता है, फिर उत्पन्न होता है, और जब फिर उत्पन्न होता है, प्रतिक्षण मरता है फिर जन्म ले लेता है, मरता है फिर जन्म ले लेता है। ये जो प्रतिक्षण पुनर्जन्म हो रहा है, प्रतिक्षण पुनर्जन्म हो रहा है, किसका हो रहा है? इसी चित्त का हो रहा है, प्रतिक्षण पुनर्जन्म हो रहा है। इस समय उत्पाद होके व्यय हुआ और फिर दोबारा उत्पाद हुआ, पुनर्जन्म हुआ, तो जितने मैल पहले इकट्ठे किए थे उसमें और क्या जोड़ दिया, और संवर्धित होकर के हुआ, फिर व्यय हुआ और संवर्धित होकर के हुआ। यूँ प्रतिक्षण प्रतिक्षण मैल बढ़ाई जा रहा है, गांठें बढ़ाई जा रहा है, अपना दुख बढ़ाई जा रहा है। इस क्षण क्रोध जगाया तो जो चित्त क्रोध का उत्पन्न हुआ अगले क्षण समाप्त हुआ, लेकिन अगले क्षण जो नया चित्त उत्पन्न हुआ वो पुराने की ही संतान है ना, तो जो कुछ संग्रह कर रखा था उसके साथ और नया क्रोध और जोड़ दिया और बढ़ा, अगले क्षण फिर क्रोध और बढ़ा, अगले क्षण फिर क्रोध, यूँ क्षण प्रतिक्षण क्षण प्रतिक्षण अपना क्रोध बढ़ाते ही गया, घंटों बढ़ाता चला गया। भय आया तो घंटों बढ़ाता ही चला गया, वासना जागी तो घंटों बढ़ाता ही चला गया। भीतर ही भीतर संवेदना मालूम हो रही है, सुखद है तो घंटों जब तक सुखद है राग ही राग जगाते चला गया, बढ़ाता चला गया। भीतर दुखद है तो घंटों द्वेष ही द्वेष। अरे ये संवर्धन, ये एक प्रोसेस है, इस प्रोसेस को समझें। उप्पा दवय, उप्पा दवय, फिर उत्पाद, फिर व्यय, फिर उत्पाद, ये संवर्धन संवर्धन संवर्धन, ये प्रोसेस ऑफ मल्टीप्लिकेशन बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। ये समझ में आ जाए, अनुभूति से समझ में आ जाए तो उत्पाद हुआ और हमने संवर कर लिया। उत्पाद हुआ, एक प्रकार की संवेदनाओं की अनुभूति हुई, दुखद हुई या सुखद हुई। क्या हुआ? हमारे किसी पूर्व कर्म का फल इस संवेदना के रूप में प्रकट हुआ, प्रकट हुआ, पर हमने नया कर्म नहीं बनाया, हमने उसको अनित्य ऐसा समझ करके संवर कर लिया। हम समता में रहे, समता में रहे तो वो प्रोसेस जो मल्टीप्लिकेशन का था, हमने रोक लगा दी, रोक लगा दी तो जो जागा था उसका निरुद्ध हो गया। क्या निरुद्ध हो गया? समय बीत जाता है, भाषा बदल जाती है, शब्दों के अर्थ बदल जाते हैं, और जब साधना नहीं रहती तो साधना संबंधी शब्दों के अर्थ बदलते हैं, बहुत हानि करते हैं। निरोध शब्द आज की हिंदी में और शायद अन्य भाषाओं में भी निरोध शब्द का अर्थ हो गया दबा दिया, दबा दिया किसी को, निरोध कर दिया, निरुद्ध हो गया वो। पुरानी भाषा में ऐसा नहीं था। निरोध माने उखड़ गया, जड़ें उखड़ गई, अब दोबारा नहीं आने का, उसको निरोध कहते थे। जड़ें उखड़ गई। ये जो संस्कार उभर करके आया था, हमने संवाद समता से देखा, संवर किया तो निरुद्ध हो गया, मानो उसकी निर्जरा हो गई, उसका क्षय हो गया, अब दोबारा नहीं जाग सकता। अगले क्षण फिर कोई संस्कार सिर उठा करके आया, हम समता में रहे, हम संवर में रहे, वो जो उखड़ करके आया निरुद्ध हो गया, निरुद्ध हो गया। उपज्जत्व उत्पन्न होता है, निरुद्धंते, निरुद्ध, जो जो उत्पन्न होता है निरुद्ध हुए जा रहा है, क्योंकि हम समता में हैं और इन गहराइयों में समता में हैं, जहां की प्रतिक्रिया किया करते थे, अब नहीं करते प्रतिक्रिया। जो उत्पन्न होता है नष्ट हुआ, जो उत्पन्न होता है कैसा नष्ट हुआ कि फिर आने वाला नहीं। उपज्जित्वा निरुद्धंते, उसका उपशमन हो गया, दमन नहीं हुआ, शमन हो गया, समाप्त हो गया। ते संभूपसमो सुखो, जिसका जिसका समाप, समापन हो गया, उपशमन हो गया, अरे उतना उतना सुख प्राप्त हो गया। ये जितने विकारों का संग्रह लिए चल रहे हैं, दुख ही दुख का संग्रह लिए चल रहे हैं, जितना जितना निकाल लिया उतने तो सुखी हुए। सारा निकाल लें, यही काम करते करते सारा निकाल लेंगे, सारा निकाल लेंगे तो विसंखार गतं चित्तं, चित्त संस्कारों से विहीन हो जाएगा, विकारों से विहीन हो जाएगा, तो निब्बाणं परमं सुखं, ऐसे परम सुख का अनुभव होगा जो कभी इस सांसारिक जीवन में मिल ही नहीं सकता। ऐसा परम सुख होना चाहिए ना। इसको भी खाली मान्यता मान के रह जाएं कि हमारे बुद्ध भगवान ने ऐसा कहा, सारे संस्कार निकाल लोगे तो तुम्हें निर्वाण का साक्षात्कार होगा, तुम मुक्त हो जाओगे। कहा बुद्ध भगवान ने, तुम्हें क्या मिला?
क्या मिला तुम्हें? निकम्मी बात हुई ना। वो कहा तो उसको जीवन में अपनाएँ, अभ्यास करें और सचमुच विकार निकालें। निकालते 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 छुटकारा हो जाएगा। ये बात बुद्धि से भी समझनी तो है, लेकिन केवल बुद्धि से समझ के रह जाएँगे तो बात नहीं बनेगी, अनुभूति से जानेंगे। कैसे संवर्धन हुए जा रहा है और कैसे संवर्धन पर रोक लगाते हैं तो कैसे विघटन हुए जा रहा है, कैसे निरुद्ध हुए जा रहा है, कैसे छुटकारा हुए जा रहा है। नए नए साधक को ये जो संवर्धन पर रोक लगाई, ये तो समझ में आने लगती है। भाई संवेदना जागी, पुरानी आदत थी, सुखद जागती थी, राग जगाते थे, दुखद जागती थी, द्वेष जगाते थे। अब ही में सीख रहे हैं, सुखद है तो राग मत जगाओ, दुखद है तो द्वेष मत जगाओ। तो जितने जितने क्षण हमने राग नहीं जगाया, द्वेष नहीं जगाया, उतने क्षण हमने संवर्धन को रोका। बात समझ में आई? पुराने कैसे निकल जाएँ? ये कैसी बात? पुराने कैसे निकल जाएँ? ये प्रश्न आता है, स्वाभाविक है, आना भी चाहिए। किसी बात को अंधविश्वास से नहीं मान लेना। काम करते करते अपने अनुभवों से जानोगे तो मानोगे, खूब समझ में आने लगेगा। जैसे गहराइयों में जाते जाते ये बात समझ में आने लग जाएगी कि देख संवर्धन हो रहा है और देखिए संवर्धन रुका, तो हमारे दुख का संवर्धन इस प्रकार होता है, हमारे दुख का संवर्धन इस प्रकार रुकता है। ये अनुभव से गहराइयों तक समझ में आने लग जाएगा तो दुख है और दुख का कारण है, जड़ों तक ये आया कि दुख का निवारण हो रहा है, ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगी। कारण ही नहीं होता तो कारण का निवारण हो रहा, दुख का निवारण हो रहा, खूब समझ में आएगी, पर अनुभूति जितनी जितनी बढ़ेगी उतनी उतनी समझ में आएगी। फिर भी फिर भी जरा समझ के देखें क्या होता है, कैसे होता है। जैसे संवर्धन वाली बात समझें पहले, कैसे संवर्धन होता है, उसी में समाई बात है कि कैसे रोक लग जाती है, संवर्धन रुक जाता है, जड़ें निकल जाती हैं। ये सारे प्रकृति में वही कानून चल रहा है, जो बाहर है वो भीतर है। हमने एक बीज, वट का एक बीज उपजाऊ धरती में बोया, उस नन्हे से बीज से इतना विशाल वृक्ष खड़ा हो गया, इतना विशाल वृक्ष, और देने लगा फल। बीज तो एक था, कैसे संवर्धन हो रहा है? हर मौसम में हजारों बीज, हजारों फल आ रहे हैं, हजारों फल आ रहे हैं। और वो वट का वृक्ष है, बड़ा दीर्घायु होता है, बड़ा चिरायु होता है, कभी-कभी हजारों वर्ष जीता है। तो कितने फल आए? बीज तो एक डाला था, आए ही जा रहे हैं, आए ही जा रहे हैं, आए ही जा रहे हैं। पर कितना ही चिरायु हो, कितना ही दीर्घायु हो, एक समय आएगा कि वो जर्जरित हो जाएगा, बूढ़ा हो जाएगा, गिर पड़ेगा, मर जाएगा। पेड़ मर गया, अब फल नहीं आते। तो ऊपरी ऊपरी बुद्धि से समझेंगे तो हाँ भाई एक बीज डाला था, उसके इतने फल आए, पर आखिर बात तो खत्म हो गई। नहीं खत्म होती बात, बड़े ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा बिल्कुल नहीं खत्म होती बात।
वो जो एक बीज डाला था उसकी वजह से इतने फल आए थे, एक भी फल ऐसा नहीं आता जिसमें उसी क्वालिटी का एक बीज न हो या एक से अधिक बीज न हो। हर फल में उसी का एक या अधिक बीज होगा ही। वट के नन्हे से फल में कितने बीज समाये हुए और एक एक बीज में एक एक वट वृक्ष समाया हुआ। वो फल में जो इतने बीज हैं उनमें से एक बीज धरती में गया, उपजाऊ धरती है, एक बड़ा वट वृक्ष खड़ा हो गया। अब वो दिए जा रहा है फल पर फल। हर बीज का, हर फल का एक एक बीज एक एक वट वृक्ष लिए हुए है। अरे कहाँ अंत आया भाई, तो बढ़ती जा रहा है ना, बढ़ती जा रहा है ना, क्या करे? फल जो होगा वो बीज लाएगा अपने साथ, लेकिन उस बीज को अगर हमने उपजाऊ धरती नहीं दी, हमने उसको उर्वरक नहीं दिया, फर्टिलाइजर नहीं दिया, चट्टान पर डाल दिया, तो नए फल आएंगे नहीं। ठीक इसी प्रकार हमारे पुराने कर्म फल लेकर के आते हैं तो किसी न किसी संवेदना के रूप में लेकर के आते हैं, और हम अपने पागलपन में ये जो फल आया है उसके साथ बीज भी है, उस बीज को हम उपजाऊ से उपजाऊ धरती देते हैं, उसको खूब उर्वरक देते हैं, फर्टिलाइजर देते हैं। ऐ मेरे दुख के बीज, तू खूब फल, तू खूब फल, और उसको फलाए जा रहे हैं, फलाए जा रहे हैं, फलाए जा, उसको धरती नहीं देना, उपजाऊ धरती नहीं दे, उसको उर्वरक नहीं दे, खत्म हो जाएगा अपने आप। हमने बढ़ावा नहीं दिया, उसको खत्म हो जाएगा। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे समझ में आना शुरू हो जाएगा। यही बात कथा कहानियों में समझाई गई। जैसे कहा कि एक समय भारत का ऐसा बीता, लगभग 500 से 1000 बरस तक, बल्कि उससे भी कुछ ज्यादा बरस तक, देश में ऐसे साहित्य तैयार हुए, साहित्यकारों ने ऐसा साहित्य लिखे, भिन्न भिन्न धर्म के नाम पर लिखे, कि जिनमें ऊपर ऊपर से एक तरह से बात समझ में आएगी और गहराई में जाएंगे तो बिल्कुल दूसरी ही बात। तो सांकेतिक भाषा में एक परंपरा चल पड़ी, चल पड़ती है कभी कभी, एक साहित्यिक धारा इस प्रकार चल पड़ी। तो ऐसे साहित्यिक धारा की एक कहानी, नाम सुना होगा काली माई का, चंडी माई का, उसका चित्र भी देखा होगा, कैसी काली, कैसी भयावनी, कैसी बड़ी बड़ी लाल लाल आंखें। क्या काली माई, क्या चंडी माई, कहानी है। जब आदमी में चंड स्वभाव जागता है, माने क्रोध जागता है, तो मानस पर काली माँ ही काली माँ, काली माँ ही काली माँ, सारा उजला पक्ष दूर हो जाता है, कृष्ण पक्ष दूर हो जाता है, शुक्ल पक्ष की अपनी हानि ही की। एक सांप्रदायिक बाड़े से निकल करके दूसरे सांप्रदायिक बाड़े में बंधने के लिए आए तो पागलपन हुआ ना। धर्म कहां समझ में आया? धर्म, धर्म के रास्ते चलने आए, कुदरत के कानून को समझ के उसके अनुसार अपना जीवन ढालने के लिए आए। ये बात बहुत अच्छी तरह समझ में आए, बहुत अच्छी तरह उलझन निकल जाएगी।
अन्यथा उलझे रहेंगे। यहाँ भी बाहर जाएँगे, लोगों से बात करेंगे, वहाँ भी क्या ध्यान करते हो? इस अनित्य का ध्यान करते हो, शरीर का ध्यान करते हो? अरे नित्य का ध्यान करो तो कोई बात हुई। नित्य शाश्वत ध्रुव का ध्यान करो, तुमको तो चाहिए वो ना, पहुँचना तो नित्य तक है ना। नित्य शाश्वत ध्रुव अविनाशी तक पहुँचना है और ध्यान कर रहे हो अनित्य का, क्या कर रहे हो? उलझ जाओगे, बात ही नहीं समझ में आएगी तो हाँ गलत हो गई भाई, ये अनित्य का क्या ध्यान कर रहे हैं? हमको अनित्य से क्या, हमको तो नित्य तक जाना है, तो जहाँ तक जाना उसका ध्यान करें ना। बात नहीं समझ में आई इसलिए ऐसा कहेंगे, बात समझ में आएगी तो कहेंगे। ये अनित्य ही है जो बाँध रहा है, ये अनित्य ही है जो नित्य तक नहीं जाने देता, ये अनित्य ही है जिसके प्रति राग जगाते हैं, द्वेष जगाते हैं। ये अनित्य के प्रति राग जगाना कैसे टूटे, अनित्य के प्रति द्वेष जगाना कैसे टूटे, ये काम करने के लिए कर रहे हैं, न कि अनित्य के साथ चिपकाव पैदा करने के लिए कर रहे हैं, अनित्य से छुटकारा पाने के लिए काम कर रहे हैं। नित्य तो अपनी जगह है ही, अरे उसको चाहे जिस नाम से कोई पुकारे, नित्य तो है ही। जहाँ अंधेरा है वहाँ प्रकाश का भी अस्तित्व है, जहाँ दुख है वहाँ परम सुख का भी अस्तित्व है, जहाँ अनित्य है वहाँ नित्य का भी अस्तित्व है। पर वो नित्य का साक्षात्कार होना चाहिए ना, अनुभव होना चाहिए ना। ध्यान करो, ध्यान करो, नित्य का ध्यान करो, और किसका ध्यान करो तुम्हें अनुभव ही नहीं हुआ, तुम जानते नहीं वो नित्य कैसा है, और तुम कल्पना की जा रहे हो ना। उस कल्पना से क्या मिल जाएगा? वो तुम्हारी बनी बनाई कल्पना है, तुम्हारे मानसिक कल्पना है, तुमने ऐसा सोच लिया ऐसा नित्य है, तुम्हें अनुभव कहाँ हुआ? धोखे में पड़ गए। अनित्य का ध्यान इसलिए नहीं कर रहे कि अनित्य के प्रति हमारी आसक्ति बढ़े, अनित्य का ध्यान इसलिए कर रहे हैं कि वो बंधन है, बांधता है, उसका बंधन उसके साथ आसक्ति कैसे तोड़ें, ये काम कर रहे हैं। आसक्तियाँ टूटते टूटते, बंधन टूटते टूटते, सारे टूट गए, मुक्त हो गए। मुक्त हुए कि नित्य अपने आप आया सामने। अरे बादल में, बादल बाहर बाहर से घिरे हुए हैं, भीतर प्रकाश तो उसके पीछे सूर्य का प्रकाश तो है ही। सूर्य का प्रकाश पैदा करने के लिए हमें कुछ नहीं करना पड़ता, वो तो है ही। इन बादलों को दूर करें, घने घने बादल दूर हुए, फिर झीने झीने बादल भी दूर हो गए, सूर्य का प्रकाश सामने है, वो तो है ही। नित्य तो है ही, अविनाशी तो है ही। ये अनित्य इसके सामने दीवार की तरह खड़ा है, हमको नित्य के दर्शन नहीं करने देता, इस अनित्य को दूर करने के लिए काम कर रहे हैं। ऐसा समझ में आने लगेगा तो ये दार्शनिक लोग जो उलझाने वाले हैं, संप्रदाय वाले जो उलझाने वाले हैं, उनके उलझन में पड़ेगा नहीं, अपने काम में लगा रहेगा। हमारे काम की बात यह है, हमको यही करना है। अपने को भले जैन जैन कहे, बौद्ध बौद्ध कहे, हिंदू हिंदू कहे, मुसलमान मुसलमान कहे, चाहे जिस नाम से पुकारे, ये काम तो हमें करना ही है, हमारे अपने मंगल के लिए, हमारे अपने कल्याण के लिए, औरों के मंगल के लिए, औरों के कल्याण के लिए। इस तरह से लग जाएगा, इसके पीछे बहुत मंगल होगा, बहुत मंगल होगा।
उस व्यक्ति के पास जो सम्यक संबुद्ध बना, अनेक लोग भिक्षु बन करके, अनेक लोग भिक्षुणी बन करके ये विद्या सीखते रहे, पर उनसे बड़ी संख्या तो गृहस्थों की थी, और वो गृहस्थ पुरुष भी नारी भी यही सीखते थे। कठिनाइयां जरूर होती हैं गृहस्थ के जीवन पर, रास्ता तो वही है सबके लिए। तो कभी-कभी कोई गृहस्थ आता था, उनके समूह के समूह आते थे कि महाराज हम सन्यासी तो नहीं हो सकते, हम भिक्षुणी अभी नहीं हो सकते, गृहस्थ जीवन में रहते हुए अपना कैसे मंगल साध लें। तो एक बार उनको उपदेश दिया, तुम्हारा मंगल किस बात में है, किस बात में मंगल है? गृहस्थ को अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए कैसे धर्म का जीवन जिए, या तो गृहस्थ की जिम्मेदारी से मुक्त होकर के सन्यासी बन जाए, भिक्षु बन जाए, भिक्षुणी बन जाए और सारा समय अपना इसी में लगा दे। अन्यथा गृहस्थ भी है और गृहस्थ की जिम्मेदारी को भी नहीं निभाता और काम भी कुछ नहीं करता तो निठल्ला व्यक्ति हानि करने लगा। गृहस्थ की जिम्मेदारी निभा रहा है फिर भी धर्म का पालन कैसे करता है? तो अड़तीस मंगल धर्म सिखाए। गृहस्थ का ये काम उसके लिए बड़ा मंगलकारी, ये धर्म बड़ा मंगलकारी। यूं सिखाते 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 जब अंत में आए तो कहते हैं, फुट्टस्स लोक धम्मे चेतंग यसन कंपति, चेतंग यसन कंपति, अशोकं बिरजं खेमं एतंग मंगलमुत्तमं। ये उत्तम मंगल है, बड़ा उत्तम मंगल है। क्या उत्तम मंगल है? फुट्टस्स लोक धम्मे ही। ये आठ तरह की बातें हमारे जीवन में हमारा स्पर्श करती रहती हैं। उन दिनों की भाषा में उसे लोक धर्म कहा। संसार का स्वभाव है, ऐसा होता है, इसलिए लोक धर्म कहा। क्या आठ तरह की बातें? सुख भी आता है, दुख भी आता है, लाभ भी होता है, हानि भी होती है, यश भी होता है, निंदा भी होती है, जीत भी होती है, हार भी होती है। ये इस तरह की द्वंद्वमयी बातें जीवन में आती रहती हैं। ये द्वंद्वमयी बातें जीवन में स्पर्श होती हैं। चित्तंग यसन कंपति, जिसका चित्त कंपित नहीं होता, उससे अपनी क्षमता नहीं खोता, संतुलन बनाए रखता है, चाहे जो कुछ आए, चाहे जैसा आए। ऐसा समता में रहने वाला व्यक्ति अशोकं, रोता पीटता नहीं, अब उसको शोक नहीं होगा। बिरजंग, नया मैल नहीं चढ़ाएगा, बिल्कुल नहीं चढ़ाएगा। अशोकं विरजं खेमं, योग क्षेम से परिपूर्ण हो गया। धर्म का आश्रय मिल गया, धर्म की शरण चला गया, अब योगक्षेम ही योगक्षेम। एतंग मंगलम उत्तमं, ऐसा उत्तम मंगल हर गृहस्थ प्राप्त कर सकता है। काम करना पड़े, किसी के भरोसे छोड़ दे, कोई बुद्ध कर देगा, कोई महावीर कर देगा, कोई राम कर देगा, कोई ईश्वर कर देगा, कोई अल्लाह मियाँ कर देगा, हमसे तो नहीं होता, हम तो गृहस्थ, हम कैसे करें? तो भाई सारा जीवन खो देगा अपना। गृहस्थ हैं, कठिनाइयाँ हैं, बहुत सी जिम्मेदारियाँ हैं, इसलिए हम उतने उन्मुक्त होकर के उतना समय नहीं दे सकते जितना कि एक भिक्षु दे सकता है, एक भिक्षुणी दे सकती है। तो जितना दे सकते हैं उतना समय देकर के अपने जीवन को सुधारें, अपने मुक्ति के मार्ग पर चलें, कदम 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 चलते हुए देर सबेर पहुंच ही जाएंगे। बात समझ में आनी चाहिए। तो स्वयं भी सारे जीवन भर खुद भी तो यही किया, समता में कैसे स्थापित रहें, चाहे जैसी अवस्था हो, समता में स्थापित हुए कि नया दुष्कर्म बनाएंगे नहीं, नया संस्कार बनाएंगे नहीं, पुराने उखड़ते जाएंगे, उखड़ते जाएंगे, उखड़ते जाएंगे। आगे चलोगे इसी रास्ते पर बढ़ते बढ़ते खूब समझ में आएगा, खूब समझ में आएगा। आग लगी है, ईंधन पड़ा है और आग लगी है उसमें, हम उसमें नया नया ईंधन डालते चले जाएंगे तो जो नया ईंधन डाला वो जलेगा, पुराना ईंधन का ढेर तो ऐसे ही पड़ा है, नया जला जा रहा है और डाले जा रहे हैं, वो अंत कैसे आएगा उसका? हम नया ईंधन डालना बंद कर दें तो आग तो जला देगी, जितना ईंधन पड़ा है उसे जला देगी, सारा जलावन जल गया, छुटकारा हो गया, आग अपने आप बुझ जाएगी। हम नया नया दिए जाएंगे तो कैसे छुटकारा होगा? इतनी सरल सी बात है, लेकिन नहीं समझेंगे बुद्धि से, अनुभव से खूब समझ में आने लगेगा, खूब समझ में आने लगा इस रास्ते चलते चलते। जीवन धारा क्या है? शरीर की धारा, ये परमाणुओं की धारा, एक नष्ट होता है दूसरा पैदा होता है, एक न, उसकी एक संतति है, एक संतान है, एक धारा है, चले जा रही है। ऐसे चित्त की धारा, एक नष्ट होती है दूसरी आती है, एक नष्ट, ये चित्त की धारा, ये शरीर और चित्त की मिली जुली धारा, ये जीवन धारा। कैसे चलती है जीवन धारा? इसे कोई आहार मिलना चाहिए, आहार मिलती है तो चलती है। शरीर की भौतिक धारा को भौतिक आहार मिलना चाहिए तो चलेगी, नहीं तो बंद हो जाएगी। ऐसे चित्त की धारा को चैतसिक आहार मिलना चाहिए, नहीं तो बंद हो जाएगी। एक उदाहरण से समझें, ये शरीर की धारा, इसको शरीर का आहार, भौतिक आहार मिलना ही चाहिए। दो वक्त भोजन करते हैं, मन में आया कि नहीं करेंगे आज उपवास करेंगे, नहीं किया, उसको आहार नहीं दिया, नहीं दिया तो मर नहीं गई, अभी अभी चल रही है। दो दिन नहीं दिया, एक महीने नहीं दिया, दो महीने नहीं दिया, उपवास करते ही गए, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, फिर आगे जाकर तो मरी गई, शरीर मरी गया। तो क्या हुआ भाई? जब आहार नहीं दिया तो ये शरीर धारा कैसे चली इतने दिनों तक? कैसे चली? पुराना आहार भीतर पड़ा है ना, पहले जो भौतिक आहार दे रखा था वो चर्बी वर्बी के रूप में भीतर है, अब उसे खाया जा रहा है और उसी के सहारे सहारे ये शरीर की धारा चल रही है, वो भी समाप्त हो गया, बात ही खत्म हो गई, धारा समाप्त हो गई। ठीक इसी प्रकार चित्त की धारा, चित्त की धारा हमारे संस्कारों से चलती है। संस्कार डाला कि नया विज्ञान पैदा हुआ, संस्कार डाला कि नया विज्ञान पैदा हुआ, प्रतिक्षण संस्कार डालते हैं, नया विज्ञान पैदा होता है, संखार पच्चया विज्ञान, संखार पच्चया विज्ञान। हमने हाथ खींच लिया, हमने नया संस्कार बनाते, अब कैसे चलेगी ये धारा? फिर भी चलती है, कैसे चलेगी? तो हमने जब हाथ खींच लिया, नया संस्कार नहीं बनाया, तो कोई ना कोई पुराने संस्कार को अपना सिर उठाना पड़ा। जो संग्रह पुराना है उसने सिर उठाया, फिर एक फिर एक नया चित्त बना, फिर हमने कोई नया संस्कार नहीं बनाया, पुराने संस्कार ने सिर उठाया। इस प्रकार उपज्जित्वा निरुज्झन्ति, उपज्जित्वा निरुज्झन्ति, एक पर एक संस्कार सिर उठाते हैं, नष्ट होता है, नष्ट होता है। अरे ये समता आए ना और इन गहराइयों में आए ना, इसी को सामायिक कहा हमारे यहाँ, भूल भाल गए क्या सामायिक होती है। इसी को कायोत्सर्ग कहा हमारे यहाँ, उत्सर्ग कर दिया काया का। काया के प्रति जरा सा ही मैं मेरे का भाव होगा तो संस्कार बनाएगा ही। तो बुद्धि के स्तर पर हजार समझता रहे मैं नहीं मेरा नहीं, वस्तुतः तो मैं मेरा मैं मेरा मैं मेरा चल रहा है, इसी मारे तो राग जगाता है, द्वेष जगाता है, नहीं क्यों जगाता है? ये सही माने में कायोत्सर्ग हो, विपश्यना यही है और क्या है। करते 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 उन गहराइयों तक चला जाए, नया जलावन देवे ही नहीं, नया संस्कार बनाए नहीं, पुराने अपने आप निकलते जाएंगे निकलते जाएंगे। चित्त समता में रहे हर अवस्था में, भीतर और बाहर समता में रहे, समता। इस व्यक्ति ने यही किया, मुक्त हो गया और सारे जीवन भर एक उदाहरण पेश किया किस तरह से आदमी हर अवस्था में समता में रह सकता है। जैसी ही विद्या प्राप्त हुई, बड़े करुण चित्त से लोगों को बांटा, पांच लोगों को बांटा, काम करते करते वो अरहंत हो गए, मुक्त हो गए। पांच से पचास को बांटा, काम करते करते मुक्त हो गए। पचास से पांच सौ, पांच सौ से पांच हजार, बस अब तो बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, बढ़ने लगी। तो समाज का जो प्रबुद्ध वर्ग था, बुद्धिवादी वर्ग था, पढ़े लिखे लोग थे, ब्राह्मण समाज था, खींचा हुआ चला आया। ब्राह्मणों का एक बड़ा नेता सारिपुत्र नाम का खींचा हुआ चला आया। अरे ये आदमी तो बड़े काम की बात करता है, ये सारे सिद्धांतों की बातें तो हमारे यहां भी है, वीतराग बनो, वीद्वेष बनो, स्थित प्रज्ञ बनो, अनासक्त बनो, इत्यादि इत्यादि, पर कैसे बनो, कैसे बनो, कोई सिखाता नहीं, कोई जानता भी नहीं। ये व्यक्ति करना सिखाता है, कोरा उपदेश नहीं देता। अरे बड़े काम की बात लग गया। और अंदर आंख बंद करके बैठेगा भी और कल्पना का ध्यान करेगा तो नहीं समझ में आएगी बात। आंख बंद करके अंदर यथार्थ का दर्शन करता है, जो सचमुच अनुभव हो रहा है, तो धर्म समझ में आने लगा कि मैंने विकार जगाया और कुदरत ने दंड दिया, तुरंत दंड दिया, मुझे बेचैन बना दिया, अशांत बना दिया। इसी प्रकार मैं विकार से मुक्त हुआ, चित्त निर्मल हुआ, तो मुझे पुरस्कार मिला, तुरंत पुरस्कार मिला। इतनी शांति अनुभव होती है, ऐसा सुख अनुभव होता है जो बाहर के सांसारिक बातों में कहीं ऐसा सुख नहीं, ऐसा सुख, ऐसी शांति, तो पुरस्कार मिला।
कुदरत के नियमों को तोड़ने पर दंड मिला और तत्काल मिला। कुदरत के नियमों के अनुसार जीवन को ढालने से पुरस्कार मिला और तुरंत मिला। भारत की पुरानी भाषा में इसी को धर्म कहते थे। इसमें हिंदू पने से कोई लेन देन नहीं, मुस्लिम पने से कि जैन पने से कि बौद्ध पने से कि ईसाई पने से कि सिख पने से कि पार, कोई लेन देन नहीं। अपने आप को इस संप्रदाय का व्यक्ति कहता हो, उस संप्रदाय का कहता हो, इस जाति का, उस जाति का, इस वर्ण का, उस वर्ण का, इस तरह के कर्मकांड करने वाला हो, उस तरह के कर्मकांड करने वाला हो, इस तरह की वेशभूषा वाला हो, उस तरह की वेशभूषा वाला हो, इस तरह की बोली बोलने वाला हो, उस तरह की बोली बोलने वाला हो, इस तरह की दार्शनिक मान्यता मानने वाला हो, उस तरह की दार्शनिक मान्यता मानने वाला हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मन में विकार जगाया कि दंड मिला। जब विकार जागता है तब प्रकृति ये नहीं देखती कि जिसमें विकार जागा ही अपने को क्या कहता है, हिंदू कहता है कि बौद्ध कहता है कि जैन कहता है कि ब्राह्मण कहता है कि शूद्र कहता है कि भारतीय कहता है कि अमेरिका क्या कहता है ये अपने आप को, नहीं देखती। ये कैसे भेष धारण किए हुए नहीं देखती। ये किस तरह के कर्मकांड करता है नहीं देखती कुदरत इस बात को। ये आदमी कैसी मान्यता मानता है, कैसा दर्शन मानता है, आत्मा है नहीं है, परमात्मा है नहीं है, आत्मा और परमात्मा दो है नहीं एक है, क्या मानता है? अरे कुछ भी माने ना, विकार जगाया है ना, विकार जगाया है तो दंड मिलेगा ही, निर्विकार हो गया पुरस्कार मिलेगा ही। तो काम की बात समझ में आने लगती है। धर्म के नाम पर किन उलझनों में पड़ गए, क्या लेना देना उनका धर्म से। हमारी वो सारी प्रैक्टिस, वो सारा अभ्यास जो हमको विकारों से मुक्त करता है वो धर्म है। और विकारों से मुक्त केवल ऊपर ऊपर नहीं, मन के ऊपरी ऊपरी हिस्से पर विकारों से मुक्त होना आसान है, क्योंकि ऊपरी ऊपरी हिस्से को हम कहीं भुलावे में ले जाएँ, किसी अन्य बात में लगा दिया तो उसी में उलझा रहा, अब विकार नहीं जगा रहा है। अच्छी बात तो है, कोई ऐसा चिंतन करने लगा, अच्छा ही चिंतन करता है, उस चिंतन में लग गया, विकार नहीं जगा रहा। कोई ऐसे भजन कीर्तन में लग गया कि एकदम मन उसमें समाहित हुआ, विकार नहीं जगा रहा, अच्छी बात है। पर ये कौन कौन लगा? ये मन का ऊपरी ऊपरी हिस्सा लगा, भीतरी हिस्सा वैसा का वैसा, उस पर कोई असर नहीं होता। विपश्यना करने वाला इस बात को बहुत अच्छी तरह समझने लगेगा। ये हमारे ऊपर ऊपर के चित्त और भीतर के चित्त के बीच में बहुत मोटी मोटी दीवारें हैं।
भीतर का चित्त क्या कर रहा है, ऊपर वाले को कुछ पता ही नहीं। ऊपर का चित्त खूब समझता है धर्म की बात। बड़े प्रवचन सुने हैं, पुस्तकें पढ़ी हैं तो धर्म की बात ऊपर ऊपर खूब समझता है, राग नहीं करना चाहिए, द्वेष नहीं करना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए, अहंकार नहीं करना चाहिए, नहीं तो बड़ा बड़ा कष्ट आएगा, बड़ा दुख आएगा। फिर भी जो गहराई वाला मन है, अंतर्मन है, वो राग किए ही जा रहा है, द्वेष किए ही जा रहा है, क्रोध किए ही जा रहा है, ईर्ष्या किए ही जा रहा है, अहंकार जगाए जा रहा है, वो सुनता ही नहीं। सुने कैसे, उस तक आवाज़ ही नहीं पहुँचती, इतनी मोटी दीवार है। विपश्यना इसलिए कर रहे हैं कि दीवार टूटे। जो कुछ हमारे अंतर मन को महसूस हो रहा है, ऊपर वाले मन को भी महसूस होना शुरू हो जाए, सारा का सारा चेतन हो जाए, कॉन्शियस हो जाए, सुपर कॉन्शियस हो जाए, जो भीतर प्रपंच चल रहा है उसे खूब जाने और जान करके ये समझे कि विकार जगाया कि देख दंड मिला, विकार जगाया कि दंड मिला, विकार नहीं जगाया तो दंड से वंचित ही नहीं हो गए, सुख मिला, शांति मिली। यूँ अनुभूति से जानने लगा तो केवल ऊपर वाला चित्त नहीं जानने लगा, ये भीतर वाला चित्त जो अनुशय विकारों से भरा हुआ है, पुरानी भाषा है, अनुशय, शयन कर रहा, सोया है, जिसे आज कहें स्लीपिंग वॉल्केनोज। हमारे इतने गहरे गहरे संस्कार, विकार अंतर्मन की गहराइयों में दबे पड़े हैं और इस चित्त धारा के साथ, जीवन धारा के साथ अनुकरण करते चल रहे हैं, अनुसरण करते चल रहे हैं, साथ साथ चल रहे हैं। कभी कोई सिर उठाता है, हमें बहुत व्याकुल बना देता है, फिर बाकी अनुसरण किए जा रहे हैं, अनुसरण किए जा रहे हैं और हम संस्कार बनाते हैं, विकार बनाते हैं, वो दबते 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 अंदर चले जाते हैं, अनुशय हो जाते हैं। फिर इसके बाद साथ साथ छुटकारा नहीं, इनको कैसे निकालें? ये जो अंतर मन की कंडीशनिंग हो गई, ये संस्कार है, उसका एक स्वभाव हो गया, बिहेवियर पैटर्न हो गया। राग जगाएगा तो जगाते ही जाएगा, जहाँ सुखद अनुभूति हुई राग जगाते ही जाएगा, जगाते ही जाएगा। कोई उपदेश सुनने के लिए तैयार नहीं, कोई उपदेश समझने के लिए तैयार नहीं, कोई उपदेश उस तक पहुँचता ही नहीं। अप्रिय अनुभूति होगी, द्वेष जगाया ही जाएगा, जगाया ही जाएगा, किसी की बात सुनने को तैयार नहीं। बस इसको धर्म कहें। कैसे अपने अंतर मन को सुधारे। संवर करना बहुत अच्छा है। आँखों का संवर, कान का संवर, नाक का संवर, जीभ का संवर बहुत अच्छा, शरीर का संवर, वाणी का संवर बहुत अच्छा, पर मन सा संवरो साधु।
मन का संवर करे, अरे बड़ा कल्याण हो जाए। सबत्थ संवरो साधु। और मन का संवर भी केवल ऊपर ऊपर नहीं, सर्वत्र करे। बहुत साधु, बहुत मंगल, बहुत कल्याण। सबत्थ संबुतो भिक्षु, सब दुख पमुच्यति। सारे मानस पर संवर कर लेने वाला भिक्षु भिक्षु माने साधक। साधक सारे दुखों से मुक्त हो जाता है। दुख क्या है? ये विकार ही दुख हैं। विकार जागा कि दुख जागा? विकार जागने के बाद दुख जागा ऐसा नहीं। विकार जागा कि दुख जागा समुदय है, दुख समुदय है। ये समझ में आने लगेगा। जब विकार ही नहीं रहे तो समुदय क्या होगा? दुख जागेगा ही कैसे? दुख ही नहीं रह गया। विकारों से मुक्त हुआ तो दुखों से मुक्त हो गया। ये कानून है कुदरत का जो सब पर लागू होता है, एक जैसा सब पर लागू होता है। एक पुरानी घटना है, किसी एक भाई के समझ में आ गया कि धर्म तो ये है और हम कहाँ उलझे हैं और हमारे समाज के सारे लोग कहाँ उलझे हैं। पर समझाता है लोगों के नहीं समझ में आता, हजार समझाता है उनके नहीं पल्ले पड़ता। अरे ये कुदरत का कानून है। विश्लेषण करते करते एकदम उस अवस्था पर पहुंच गए कि जहां सारा शरीर केवल परमाणु ही परमाणु, उनकी तरंगे ही तरंगे। ऐसे ये चित्त क्या है, इसको टुकड़े करते करते तरंगे ही तरंगे। ये चित्त वृत्तियां क्या है, इसको देखते देखते तरंगे ही तरंगे। सारा अनुसंधान किया और सारा इसका चित्त और चित्त वृत्तियों का और शरीर का, इनका सारा अनुसंधान करके इसके परे की अवस्था देख ली। तो इसीलिए उनको सर्वज्ञ कहा कि ये जो नित्य अनित्य क्षेत्र है इसको भी पूरा जान लिया, कुछ अनजाना नहीं रह गया, और इसके परे जो नित्य है उसको भी जान लिया, तो सर्वज्ञ हो गया। ये छह इंद्रियां कैसे काम करती है, इनके विषय कैसे काम करते हैं, इस क्षेत्र को भी जान लिया, ये अनित्य का क्षेत्र है। छहों इंद्रियां, उनके अपने अपने विषय, ये सारा अनित्य का क्षेत्र है। खूब विवरण के साथ जान लिया, अनुभव से जान लिया, उसके परे चले गए, इंद्रियातीत अवस्था को जान लिया, तो सर्वज्ञ हो गए, सब जान गए। ऐसे जो भी जो भी व्यक्ति हुई हमारे देश में, उन्हें बुद्ध कहो, अरहंत कहो, स्थित प्रज्ञ कहो, अनासक्त कहो, सर्वज्ञ कहो, चाहे जिस नाम से पुकारो, वो जो सब कुछ जान गए, उनके बाद समझ में आ गई कि भाई जब जब हम कोई नाम जप करके अपने मन को और कहीं लगाते हैं भजन कीर्तन करके अपने मन को और कहीं लगाते हैं, अच्छा कोई अच्छा ही चिंतन करके अपने मन को और कहीं लगाते हैं, तो मन का एक हिस्सा उस ओर जाता है। ये जो संज्ञा है, ये जो इंटेलेक्ट है, ये जो बुद्धि है, आज की भाषा में कहें तो ये जो कॉन्शियस माइंड है, ये और किसी काम में लग गया, और किसी काम में लग गया, लेकिन बाकी का जो हिस्सा है भीतर का वो नहीं सुनता कुछ। क्रोध जागा था और हमने अपने ऊपर वाले मन को और कहीं लगा दिया, हमें लगा क्रोध चला गया, क्रोध चला नहीं गया, क्रोध का दमन हो गया। ऊपर हमने और लेप लगाने शुरू किए, और लेप लगाने शुरू किए तो वो क्रोध दबता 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 और नीचे चला गया। ऐसी वासना दबती दबती नीचे चली गई, ईर्ष्या दबती, जो विकार जागा था हमने ऊपर लेप लगा लगा करके उसके बोझ से उसको दबा दिया। अंतर्मन की गहराइयों में चला गया। वो देखता है अंतर्मन की गहराइयों में विकार बढ़ते चले गए, छुटकारा नहीं हुआ। और ये विकार जो अंतर्मन की गहराइयों में चले गए, ये स्लीपिंग वॉल्केनोज हैं, अनुशय सोए हुए हैं। कब जाग पड़ेंगे, ये ज्वालामुखी कब फूट पड़ेगा, नहीं कह सकते। हम दुखों से सचमुच मुक्त नहीं हुए। तो बात समझ में आई कि पलायन करने से, सच्चाई से दूर भागने से छुटकारा नहीं होता। सच्चाई का सामना करो। एक तरीका मिल गया उनको, सच्चाई का सामना करो। क्रोध आया है, क्रोध का सामना करो। बस क्रोध है ऐसा जानते रहो, क्रोध है, इस समय मेरे चित्त में क्रोध है। वासना जागी है तो वासना है, किसके प्रति है क्रोध, किस, किसके प्रति है भय, किसके, उससे आलंबन से नहीं। भय भय है, अब्स्ट्रैक्ट फियर, अब्स्ट्रैक्ट एंगर, अमूर्त भय, अमूर्त वासना, अमूर्त क्रोध, बस उसी को, उसी को साक्षी भाव से देखो। ऐसा देखने वाला व्यक्ति देखता है कि जो विकार जागा था उसका बल कमजोर होने लगा। विकार क्यों बढ़ता है कि हम अंदर ही अंदर अनजाने में उसका संवर्धन करने का काम शुरू कर देते हैं, समझते नहीं कर क्या रहे हैं। अब संवर्धन का काम रोका, केवल देख रहे हैं, तो उसका बल कम होते होते जो विकार आया था वो हट गया। वो हटा सो तो हटा, मानो बाहर की घटना से हमें क्रोध जागा, तो क्रोध जब जागता है तो वर्तमान क्रोध जो जागा है उसके साथ हमारे पहले क्रोध के जो संस्कार भीतर इकट्ठे हैं वो उभरने शुरू हो जाएंगे, उसके साथ आ जुड़ेंगे, हमारा क्रोध और बढ़ेगा, क्योंकि हमारा क्रोध का स्वभाव है, हमारा ईर्ष्या का स्वभाव है, हमारा द्वेष का स्वभाव है, हमारा राग का स्वभाव है, उभरेंगे और इसके साथ जुड़ जाएंगे तो क्रोध और बढ़ेगा। अब हमने देखना शुरू कर दिया, तो भले वो भीतर वाले भी उभरे, तो नया आया था वो तो दूर हुआ ही, जो उभर करके ऊपर आए जिनकी उदीरणा हुई वो भी थोड़े बहुत निर्जरा हो गई उनकी। अरे काम की बात मिल गई ना।
नया क्रोध जागा था, उसको भी दूर कर लिया। पुराने थे, वो थोड़े से ऊपर आए, उनकी उदीर्णा हुई, उनकी भी निर्जरा हुई, उनका क्षय हुआ। जितना जितना हुआ, उतना उतना छुटकारा हुआ। तो अनुशय भी थोड़ा सा निकाल लिया और नया जागा था, उसको भी दूर कर लिया। अरे, बड़े काम की बात मिल गई। और यूँ करते करते जितना भीतर का संग्रह था, जितना अनुशय था, सारा ऊपर आ आकर के निकलता चला गया, सारा निकल गया, मुक्त हो गया। जब विकार का नाम ही नहीं रह गया तो दुख का नाम नहीं रह गया। बात खूब समझ में आई क्योंकि उन्होंने करके देखा। तो अब हर व्यक्ति को यही करना चाहिए कि जब कोई विकार जागे तो विकार के आलंबन से अपने मन को हटा करके केवल विकार को साक्षी भाव से देखे और कोई आलंबन में लगा करके पलायन नहीं करे, एस्केप नहीं करे, उसी का सामना करे। कहना तो बड़ा आसान है, करना बड़ा कठिन है। जब क्रोध जागता है तो बड़ी कठिनाई, बहुत बड़ी कठिनाई होती है। ऐसी क्रोध सिर पर सवार हो जाता है। उस समय क्या क्रोध को देखे, अभिभूत हो गया, वो क्रोध भूत की तरह सिर पर सवार हो गया, अब क्या करे? तो कोई प्राइवेट सेक्रेटरी साथ रखे जो हमें याद दिलाए, देख मालिक तुझ पर क्रोध आया है, तू क्रोध को देख। जैसे भगवान बुद्ध ने कहा, अब तू क्रोध को देख, क्रोध आया है ना। तो प्राइवेट सेक्रेटरी कोई रख ही कैसे सके? अच्छा रख भी लिया तो वो तो एक ही शिफ्ट काम करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आठ घंटे काम करेगा। और क्रोध के साथ हमारी लिखा पड़ी नहीं कि जब मेरा प्राइवेट सेक्रेटरी ड्यूटी पर हो तभी आना, पहले पीछे मत आ जाना। अरे वो चौबीस घंटे में कभी आ जाएगा। तो तीन शिफ्ट के तीन प्राइवेट सेक्रेटरी रखें, और लेबर लॉज हैं, उनको छुट्टियाँ देनी पड़े तो चार रखे, तो पाँच रखे। अरे कौन रख पाएगा? अच्छा समझ लो किसी ने रख लिया। प्रतिक्षण कोई ना कोई प्राइवेट सेक्रेटरी खड़ा है हमको जगाने के लिए, हमको होश दिलाने के लिए। क्रोध आया और प्राइवेट सेक्रेटरी कहता है कि मालिक क्रोध आया, आपको क्रोध आया तो पहला काम यही करूँगा, चांटा मारूँगा उसे, मूर्ख कहेगा मुझको सिखाता है, मैं जानता हूँ ना क्रोध क्यों आया, तू कौन आया बताने वाला। क्रोध है ना भाई, उस वक्त होश नहीं रहता, बुद्धि काम नहीं करती, कुछ नहीं सुनती। अच्छा मान लो नहीं चांटा मारा उसे और कहा बड़ा अच्छा, तूने बड़ा कल्याण किया, तूने मुझे याद दिला दिया, जैसे भगवान बुद्ध ने कहा था, अब मैं क्रोध का ही दर्शन करूँगा, उसको साक्षी भाव से देखूँगा। अच्छा क्या देखेगा? क्रोध का कोई रंग नहीं होता, कोई रूप नहीं होता, कोई आकृति नहीं होती। आँख बंद करके क्रोध को कैसे देखे कोई आदमी? जब आँख बंद करके क्रोध देखने का जरा सा भी प्रयास करेगा तो जिस बात को लेकर के क्रोध आया है, जिस व्यक्ति को लेकर के, जिस घटना को लेकर, बार बार वही मन में आएगी, उसने ऐसा कह दिया, उसने ऐसा कर दिया, ये बात ऐसी हो गई। अरे तो तू क्रोध को कहाँ देख रहा है? तू क्रोध के आलंबन को देख रहा है ना, और क्रोध का आलंबन तो क्रोध जगाने वाला और उद्दीपन करेगा, तो इस आग में और पेट्रोल डाले जा रहा है, तेरा क्रोध कैसे दूर होगा रे?
आलंबन से काट करके केवल क्रोध को देखो, आसान नहीं होता। तो भाई जो आसान नहीं होता, वो दुनिया के लिए दुख से मुक्त होने का उपाय कैसे हुआ? कोई एक व्यक्ति हो गया होगा इस तरह से मुक्त, आम साधारण आदमी कैसे होगा? तो रास्ता निकाला, उसके लिए रास्ता सिखाया। क्योंकि जो व्यक्ति इन गहराइयों में जाके सच्चाई को देख गया, उसको यह समझ में आ गया कि मन में जब विकार जागता है, कोई विकार जागे, मन में जब विकार जागता है तो शरीर के स्तर पर दो घटनाएँ घटने लगती हैं, एक साथ घटने लगेंगी। क्रोध जागे, ईर्ष्या जागे, भय जागे, वासना जागे, जो जागे, दो घटना शरीर में घटने लगी, एक जरा स्थूल, एक जरा सूक्ष्म। क्या दो घटनाएँ? एक तो ये जो सांस है, जैसे ही विकार जागा, भय जागे, वासना जागे, ईर्ष्या जागे, क्रोध जागे, जैसे ही जागा, सांस अपने स्वाभाविकता खो देगा, जरा सा तेज हो जाएगा, जरा सा भारी हो जाएगा, कुदरत का नियम है। और जैसे ही विकार दूर हुआ फिर स्वाभाविक हो जाएगा। ये हमारे विकार के साथ जुड़ा हुआ है। ये बात उन लोगों ने देखी जो कि शरीर और चित्त के सारे क्षेत्र को देख गए। और एक बात, शरीर के स्तर पर कोई ना कोई संवेदना शुरू होती है, कोई बायोकेमिकल रिएक्शन होता है, जीव रासायनिक प्रतिक्रिया शुरू हो जाती है, कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिएक्शन होता है, विद्युत चुंबकीय, तो कोई ना कोई संवेदना होती है शरीर पर, ये स्वभाव उसका। क्रोध जागे, ईर्ष्या जागे, भय जागे, यहाँ तक कि कोई एक चिंतन भी जागे, कुछ भी मन पर जागेगा, शरीर पर उसकी संवेदना होगी। ये जो व्यक्ति सर्वज्ञ हो गया उसको ये बात बहुत अच्छी तरह पता लग गई। तो कहता है सब्बे धम्मा वेदना समोसरणा, चित्त पर जो कुछ धारण किया वो संवेदना के साथ ही बहाव शुरू हुआ उसका। बस बात पकड़ में आ गई, आसान हो गया ना। अमूर्त क्रोध को, अमूर्त वासना को, अमूर्त ईर्ष्या को साक्षी भाव से देखना आसान नहीं है, सामान्य व्यक्ति के लिए लगभग असंभव है। लेकिन अगर वो प्रयत्न करे, थोड़ा सा भी प्रयत्न करे, जैसे हम कहते हैं दस दिन के शिविर में आकर के ही प्रयत्न कर ले, जरा सा सीख जाए, तो सांस को देखना सीख जाएगा और शरीर पर होने वाली संवेदना को देखना सीख जाएगा। इनको देखना आसान और मन के विकारों को, अमूर्त विकारों को देखना कठिन। तो अगर हम सांस को देख रहे हैं, विकार जागा है और हमने ये स्वीकार कर लिया इस समय विकार जागा है, इतना तो स्वीकार कर लिया पर उसको देख नहीं पा रहे हैं, सांस को देखने लगे, शरीर पर होने वाली संवेदना को देखने लगे, तो हमने पलायन नहीं किया। हमने अपने मन को और किसी बात में लगाया था तब तो पलायन किया था, अब पलायन नहीं किया, क्योंकि ये सांस और ये शरीर की संवेदना ये उस विकार का ही भाग है। जैसे एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक तरफ मन में जागा हुआ विकार, उसी सिक्के के दूसरी तरफ ये सांस और ये संवेदना। तो अगर सांस और संवेदना को देख रहे हैं तो हम उस विकार के आमुख होकर के काम कर रहे हैं, उसे दूर नहीं भाग रहे। और सांस और संवेदना को देखते देखते हम देखते हैं, जो विकार जागा था उसका उन्मूलन होना शुरू हो गया, उसकी जड़ें निकलनी शुरू हो गई। ये जब रास्ता मिला तो सरल हो गया सबके लिए। सांस को देखो, संवेदना को देखो, साथ साथ ये स्वीकार करो कि इस समय मेरे मन में विकार जागा है, बस इतना ही। और विकार को देखने का प्रयत्न नहीं, केवल इतना है कि विकार जागा है। सांस कैसा है, इस समय संवेदना कैसी है, बस ये देखना आया आया कि रास्ता मिल गया मुक्ति का। यही काम सीखा यहाँ आकर के। तो बहुत अच्छी तरह समझना चाहिए कि ये काम हम सीख रहे हैं तो घर जाकर के भी सुबह शाम जो इसका अभ्यास करेंगे, इसका जीवन में प्रभाव आना चाहिए ना। क्योंकि ये तो होगा नहीं कि दस दिन के शिविर के बाद घर में जाकर के कभी क्रोध आएगा ही नहीं, कभी द्वेष आएगा ही नहीं, ईर्ष्या आएगी नहीं, राग आएगा नहीं, वाह, अरे सब आएँगे, उनकी जड़ें नहीं निकली अभी। और ये भी नहीं कि क्रोध आया और तुरंत सांस देखने लगे, तुरंत संवेदना देखने लगे और वो खत्म हो गया, ऐसा भी नहीं होगा। इस आशा से काम नहीं करना। लेकिन मानो जैसे पहले क्रोध आ जाता था अनचाही बात होने पर, अब विपश्यना दस दिन करने के बाद घर जाओगे तो वैसी अनचाही बात होने पर क्रोध आएगा, पुरानी आदत है, क्रोध आएगा, और होश भी नहीं रहेगा कि सांस देखें कि संवेदना देखें। नौ बार ऐसा होगा तो एक बार ऐसा जरूर हो जाएगा कि जैसे ही क्रोध जागा, होश आया, सांस देखें, संवेदना देखें, सांस देखें, संवेदना देखें, उससे छुटकारा पा लिया। दस बार क्रोध जागने पर एक बार अगर हमको सांस और संवेदना देखनी आ गई, अरे बहुत बड़ी जीत हो गई। पहले तो उसी में रोल करते थे, कभी देखना सीखा ही नहीं, अब जीत हो गई। दस बार में एक बार तो हम सांस और संवेदना को देखने लगे, विकार जागते ही। यही बढ़ते बढ़ते दो बार देखने लगेंगे, दस में से चार बार देखने लगेंगे, दस में से दस बार देखने लगेंगे। अभ्यास की बात है, अपने मानस के स्वभाव को पलटना है और वो बार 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 भावित होते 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 हम उस स्वभाव को पलट देंगे। ये हमारा स्वभाव कैसे बिगड़ा? ये विकारों का स्वभाव भावित होता चला गया। अनचाही हुई कि द्वेष जगाया, मनचाही हुई कि राग जगाया, और अंतर मन की गहराई में तो अनचाही मनचाही अनचाही मनचाही इन संवेदनाओं पर होती है और वो होती रहती है, होती रहती है, वो घटना भवित होती रहती है। घटना घटती है, हम राग जगाते हैं, हम द्वेष जगाते हैं, राग की घटना द्वेष की घटना भवित हो रही है, भवित हो रही है, बार बार वो घटना हो रही है, और इसी को कहते हैं भावित हो गई, बहुलीकृत हो गई, बढ़ने लगी, बढ़ने लगी। अब पलट रहे हैं हम उसको। संवेदना जागी है, सुखद है कि दुखद है, हम हम नहीं राग जगाते, हम नहीं द्वेष जगाते, तो राग विहीनता के जो क्षण हमें प्राप्त हुए उन्होंने उसको भवित किया। अब राग विहीन की अवस्था भवित हो रही है, संवेदना तो है राग विहीन, संवेदना तो है द्वेष विहीन, वो घटना भवित होती है, एक बार हुई, दो बार हुई, दस बार हुई, बार बार होते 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 वो भावित होने लगी। तो अभ्यास करने पर होगा ना।
होने ही लगेगा। ऐसा नहीं होता है तो कहीं कोई गलती है। क्रोध भी आया, अनचाही घटना हुई, क्रोध आया, उसमें भी सुधार होना चाहिए। होश नहीं आया और क्रोध चल रहा है तो उसमें भी कुछ सुधार है। क्या सुधार है? पहले क्रोध आने पर कितनी देर तक क्रोध में सुलगते रहता था, अब देखिएगा जितनी देर पहले सुलगता था उससे कम देर में ही क्रोध के बाहर निकल आया। सांस नहीं देखा, संवेदना नहीं देखी, फिर भी कम देर में निकल आया। मानो आठ घंटे तक पहले एक घटना घटने पर क्रोध आया और आठ घंटे तक उस क्रोध में सुलगता रहा, व्याकुल रहा। अब देखिएगा छह घंटे में ही समाप्त हो गई बात। फिर देखिएगा चार घंटे में, दो घंटे में, एक घंटे में, पंद्रह मिनट में, बिना ही सांस देखे, बिना ही संवेदना देखे, ये क्या हुआ, इसमें क्या चमत्कार की बात हुई? चमत्कार कुछ नहीं, नियम है कुदरत के बंधे बंधाए। सुबह शाम जब ध्यान करता है तो यही तो ध्यान करेगा ना, सांस को देखता है, संवेदना को देखता है, सांस को। अब क्रोध जागा है तो क्रोध जागते ही सांस तेज हुआ, क्रोध जागते ही धड़कन बढ़ी, क्रोध जागते ही गर्मी बढ़ी, क्रोध जागते ही तनाव आया, बेचैनी आई। ये जो शरीर में जो कुछ हुआ वो बिना प्रयत्न किए ही बीच बीच में क्रोध में बही जा रहा है। बीच बीच में कोई एक क्षण आ जाएगा, सांस को देख लेगा, क्योंकि अभ्यास कर रहा है ना, सुबह शाम सुबह शाम रोज अभ्यास करता है, सांस को देख लेगा, संवेदना को देख लेगा, फिर उसी में बही जा रहा है। फिर कोई एक क्षण ऐसा आएगा, सांस को देख लेगा, संवेदना को, फिर बही जा रहा है। ये जो एक एक क्षण बीच में आता चला गया और बिना प्रयास के आता चला गया, अब वो स्वभाव इस स्वभाव में पलटने का काम शुरू कर दिया। इसलिए बीच बीच में अपने आप बिना प्रयास के ही सांस देख लिया, संवेदना देख ली, फिर बही जा रहा है, सांस देख लिया, तो ब्रेक लगा। वो गाड़ी जो इतनी तेजी के साथ चल रही थी उसको बीच बीच में ब्रेक लगे, ब्रेक लगे। अरे तो इतनी तेज रफ्तार की जो चल रही थी, ब्रेक लगाना ही उसकी रफ्तार को कम करने लगा। वो गाड़ी जो आठ घंटे चलती अब छह घंटे में रुक गई, चार में रुक गई, दो में रुक गई। ये जांच के देखेंगे कि पहले उसी घटना के घटने पर जितनी देर में क्रोध में व्याकुल रहता था उससे कम समय तक क्रोध में रह करके बाहर निकल जाता हूं कि नहीं। अच्छा जांच के देखिएगा। अगर ऐसा नहीं होता है, कहीं कोई सुधार नहीं हुआ, तो भाई कहीं गड़बड़ है, या तो ये औषधि ठीक नहीं है, तुम्हारा रोग वैसे के वैसे रहा। औषधि ठीक हो तो तुमको लेनी नहीं आई, दोनों में से एक बात हुई। तो भाई औषधि तो ठीक है, हजारों नहीं लाखों लोग, लाखों नहीं करोड़ों लोग पिछले 2500 वर्षों में इसका उपयोग करके लाभ उठा चुके, आज हजारों लाखों लोग इसका उपयोग करके लाभ उठाते हैं, तो औषधि में कोई दोष नहीं, मेरे लेने में कहीं दोष है। तो अपने मार्गदर्शक को पत्र लिख करके या मिल करके समझो कहां गलती हुई, कहां गलती हुई। अक्सर गलती क्या होती है, बार बार दोहराते हैं, फिर समझ लेना चाहिए कि साधक को विपश्यना कैसे करनी चाहिए, इसे तो भूल जाता है और संवेदनाओं का खेल खेलने लगता है। सुखद आई तो बड़े बड़े खुशी के मारे नाचने लगा, अरे देखो कैसा प्रवाह मिल गया, कैसा प्रवाह मिल गया सारे शरीर में। गुरुजी कहते हैं धारा प्रवाह मिली, हमको मिल गई, देखो धारा प्रवाह मिल गई, धारा प्रवाह मिल गई, और वो बंद हो गई। फिर स्थूल संवेदना आई तो रोता है बड़ा, अरे इतनी बढ़िया धारा प्रवाह मिलती थी, ऐसा आनंद आता था, फिर खराब हो गई साधना। तो मानो वो अपनी साधना को अच्छी है कि बुरी है, इसको मापने का मापदंड यही माने बैठा है, सुखद आए तो अच्छी है, दुखद आए तो बुरी है। विपश्यना बिल्कुल नहीं समझा। पचास पचास शिविर बैठ करके भी कोई आदमी हमारे पास रोता हुआ आता है, गुरुजी क्या करें, अब तक तो ऐसी संवेदना चलती थी कि आनंद ही आनंद, कुछ दिनों से क्या हो गया, वो सारी बंद हो गई, अब तो केवल स्थूल ही स्थूल है, क्या हो गया गुरुजी, कुछ आप कीजिए। अरे बावला आदमी, न वो अच्छी थी न ये बुरी है, तुझे समता के साथ देखना सिखाया कि तू ये खेल खेलने लगा संवेदना का। अरे ये तो दिन रात करता था, आंख में कोई रूप देखा अच्छा लगा तो खुशी से नाचने लगा, बुरा लगा तो व्याकुल हो गया। ऐसे ही शब्द, ऐसे ही गंध, ऐसे ही रस, ऐसे ही स्पर्श। अब इसी प्रकार शरीर की संवेदना, सुखद लगी खुशियों से नाचने लगा, दुखद लगी रोने लगा, फर्क क्या पड़ा? ये विपश्यना करने का क्या लाभ हुआ तुझे? ये बात साधक नहीं समझता है तो जीवन में कोई लाभ आने वाला नहीं है। सुबह शाम घंटे भर बैठेगा, वो भी संवेदनाओं का रसास्वादन करेगा, सुखद आए तो सुख भोग लिया, दुखद आए तो दुख भोग लिया, भोक्ता भाव से घंटे भर बैठा रहा, कुछ लाभ नहीं होगा। ये बात समझ में आ जाएगी। भोक्ता भाव से निकल करके हमको दृष्टा भाव में, में प्रतिष्ठित होना है। हम घंटे भर दृष्टा भाव में नहीं रह सके, ये अलग बात है, लेकिन लक्ष्य हमारे सामने स्पष्ट है कि जब जब भोक्ता भाव आवे उसे पलट कर फिर कैसे दृष्टा बना ले, भोक्ता भाव आया कैसे दृष्टा बना ले, तो ऐसा व्यक्ति आगे बढ़ता चला जाएगा। क्रोध आया है और बेचैनी आई, धड़कन आई, तनाव आया, गर्मी आई तो बेचैनी है। अगर वो उस बेचैनी को देख करके और द्वेष जगाता है तो क्रोध के बाहर कैसे निकलेगा? तो क्रोध को क्रोध बढ़ता चला जाएगा ना। और ये सीख गया कि क्रोध आया है और भीतरी तनाव, खिंचाव, धड़कन आई है, इसको समता से देख भाई, ये अनित्य है, अनित्य, तो क्रोध निकलेगा और क्रोध की जड़ें निकलेंगी, तो साधना ही ठीक से नहीं करेगा तो उसका परिणाम अच्छा कैसे आएगा? तो बार बार दोहराते हैं कि कहीं ये संवेदना का खेल न खेलने लगना, कहीं उसका रसास्वादन नहीं करने लगना, उसको यही जानना कि जो जागा है वो अनित्य है, देखता हूं कितनी देर रहती ये धड़कन बढ़ी है ना, ये बढ़ी हुई धड़कन कितनी देर रहती है, ये तनाव आया है ना, कितनी देर रहता है, ये गर्मी आई है ना, कितनी देर रहती है, देखूं। बस जहां उसको देखते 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 वो बदलनी शुरू होगी तो ओ अनित्य है, अनित्य है, और क्रोध भी ऐसे ही अनित्य है, अनित्य है, वासना भी ऐसी अनित्य है, अनित्य निकलती चली जाएगी। काम ठीक से करेंगे तो उसका परिणाम आएगा ही, निश्चित रूप से आएगा।
बहुत महत्वपूर्ण काम शुरू किया। जब से जन्मे आँख खुली, बहिर्मुखी रहे, बाहर ही बाहर देखा, बाहर ही बाहर देखा, तो एकांगी दर्शन किया। भारत की पुरानी भाषा में कहते थे एकांतिक दर्शन है, एकांतिक दर्शन है, माने एक ही एंगल से सच्चाई को देख रहे हैं। जब आदमी एक एंगल से, एक आयाम से किसी सच्चाई को देखता है, एक डायमेंशन से देखता है, तो आंशिक सत्य प्रकट होता है उसके सामने, और वो भिन्न भिन्न एंगल से देखता है, भिन्न भिन्न आयामों से देखता है, भिन्न भिन्न दृष्टिकोणों से देखता है, तो उसका संपूर्ण सत्य सामने आने लगता है। आंशिक सत्य जब तक सामने आता है तो भ्रम पैदा करता है, भ्रांति पैदा करता है, आदमी उलझा ही रहता है, वो ठीक समझ ही नहीं पाएगा कि क्या हो रहा है। और जैसे जैसे संपूर्ण सत्य सामने आना शुरू हो जाएगा, भ्रांति दूर होनी शुरू हो जाएगी। तो इसे उदाहरण से समझाया गया कि पाँच जन्म के अंधे लोगों को, जन्म के अंधे हैं, इन पाँच जन्म के अंधे लोगों को एक हाथी के पास खड़ा किया कि तू बता भाई ये हाथी कैसा है। आँख से तो अंधे हैं बेचारे, कैसे बताएँ? तो अंगुलियों से टटोल टटोल के समझना चाहते हैं हाथी कैसा है। एक के हाथ में हाथी की टांग आ गई, उसको टटोल टटोल के देखता है और अपना फैसला करता है हाथी कैसा है, खंबे जैसा है, उसके लिए हाथी खंबे जैसा है। दूसरे के हाथ में उसकी पूंछ आ गई, उसको टटोल टटोल के देखता है, कहता है नहीं नहीं हाथी तो ब्रश जैसा है, झाड़न जै, झाड़ू जैसा है, उसके लिए झाड़ू जैसा है। तीसरे के हाथ में हाथी का दांत आ गया, उसे टटोल के, अरे खूंटे जैसा है। ऐसे पाँचों के हाथ में शरीर का कोई ना कोई अंग हाथी का आया और उसने अपना फैसला दे दिया। अपनी जान सच है, वो झूठ नहीं बोल रहा, लेकिन सच्चाई से कितना दूर है, क्योंकि आंशिक सत्य है, संपूर्ण सत्य उसके सामने नहीं आया। ऐसी हमारा सारा जीवन आंशिक सत्य में बीतता है तो भ्रांति में बीतता, हम सच्चाई नहीं समझ पाते, जरा से भी नहीं समझ पाते। भिन्न भिन्न दृष्टिकोण से देखे तो उसी को भारत की पुरानी भाषा में कहा अनेकांत, अनेकांतदर्शी हो गया। <clears throat> एकांतदर्शी भ्रम में पड़ा रहेगा, अपनी हानि करेगा, औरों की हानि करेगा। अनेकांतदर्शी भ्रम के बाहर निकल जाएगा, अपना कल्याण करेगा, औरों का कल्याण करेगा। धीरे धीरे ये एकांत शब्द भी ऐसे बावले लोगों के हाथ में गया जिनके लिए दर्शन ही प्रमुख है, दार्शनिक मान्यता प्रमुख है। ऐसे बावले लोगों के हाथ में गया जिनको संप्रदाय ही प्रमुख है। तो ये कैसे एक अनेकांत हो, ये तो भूल गए और न जाने इसका क्या क्या अर्थ करने लगे। क्या अनेकांत? घटना बाहर घटी है, उसको हम देख के समझने की कोशिश करते हैं, ऐसा हुआ बाहर। ये जो ऐसा हुआ बाहर, तो भीतर क्या हुआ भाई?
एक दृष्टि अपनी ओर भी डालें, एक दृष्टि बाहर डाली, एक दृष्टि अपनी ओर डाली तो एक एकांत नहीं है, अब दूसरा भी एक पहलू हमारे सामने आया। ऐसे ही फिर इस दृष्टि से भी देखेंगे, जैसे किसी आदमी ने गाली दी गाली दी तो मेरे भीतर क्या होने लगा, इसको देखा। आगे बढ़ते बढ़ते इस अवस्था पर पहुँच जाएँगे कि उस आदमी के अंदर समा गए जैसे वो कैसे देख रहा है। इस सारी बात को वो कैसे देख रहा है, कैसे अनुभव कर रहा है, यूँ भिन्न भिन्न आयाम से देखना शुरू कर देंगे, अरे सच्चाई सामने आ जाएगी तो भ्रांति नहीं रहेगी तो विकारों के बाहर निकलना आसान हो जाएगा। ये काम जो शुरू किया, पहले अपने भीतर की सच्चाई तो देख, बाहर की घटना को तो रोज ही देखता था, बाहर के वस्तु, व्यक्ति, घटना को, अब अपनी सच्चाई की ओर तो देख। जिस दिन अपनी ओर देखने की आदत पुष्ट होने लगेगी तो पहली बात तो यह होगी कि जब जब व्याकुल होगा, तब तब यह स्वीकार करेगा, इस व्याकुलता का आधा कारण तो बाहर की घटना है और आधा कारण मेरे भीतर है क्योंकि मैंने प्रतिक्रिया की। ये समझ में आने लगेगा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आधी आधी बांट ली फिफ्टी फिफ्टी। चलो फिफ्टी परसेंट तो अपनी गलती स्वीकार की, कुछ सुधरेगा। और आगे बढ़ेगा इस रास्ते पर तो इस अवस्था पर पहुँचना ही होगा जहाँ कहेगा कि मेरी व्याकुलता का शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट कारण मेरे भीतर है, बाहर नहीं, जरा भी नहीं। जैसे मेरे सुख का कोई कारण बाहर नहीं, सारा कारण मेरे भीतर है, वैसे मेरे दुख का कोई कारण बाहर नहीं, सारा मेरे भीतर है। ये खूब समझ में आने लगेगी, बुद्धि से नहीं, अनुभूति से समझ में आने लगेगी। वैसे बुद्धि के स्तर पर भी समझेगा ही, किसी ने बहुत हानि कर दी मेरी, बहुत हानि कर दी, मैं मामला ले गया कोर्ट में, और कोर्ट तो कोर्ट, सभी देशों में ऐसा होता है, भारत में भी है ही, एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट, दूसरे कोर्ट से तीसरे कोर्ट, यूँ सुप्रीम कोर्ट तक जाते जाते सात बरस लग गए। सात बरस के बाद सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस फैसला देता है कि इसमें तेरा कोई दोष नहीं, सारा दोष उस व्यक्ति का है, उसको यह दंड दिया जाना चाहिए। ठीक फैसला दिया उसने, अपना ठीक फैसला दिया। लेकिन मैं अगर समझदार हूँ तो जरा सोच के देखूँ, जब मेरा कोई कसूर ही नहीं और देश का सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस कहता है मेरा कसूर नहीं, तो सचमुच मेरा कसूर नहीं। मेरा जब कसूर ही नहीं तो आखिर कुदरत का भी तो कोई कानून होगा, या परमात्मा का हो तो परमात्मा का भी तो कोई कानून होगा। जब मेरा कसूर ही नहीं तो ये सात बरस तक मुझको व्याकुल क्यों बनाया? सात बरस तक मेरी नींद हराम हो गई, मेरा खाना हराम हो गया, मेरा चैन हराम हो गई, क्या हालत हुई मेरी? मेरा कुछ कसूर ही नहीं और मैं सात बरस तक तड़पता रहा। विपश्यी होगा तो खूब समझ में आएगा, ये जो सात बरस तड़पता रहा उसकी ज़िम्मेदारी मेरी है, बाहर की घटना की नहीं। किस बावलेपने में प्रतिक्रिया किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, व्याकुलता उस वजह से है। ये बात खूब समझ में आने लगेगी, खूब समझ में आने लगेगी। अब तो अपनी व्याकुलता बाहर देखता है ना, तो बाहर देखता है तो भीतर की बात नहीं समझ में आती। जैसे जैसे अंतर्मुखी होकर के भीतर की सच्चाई देखना शुरू करेगा, सारी बात बिल्कुल समझ में आनी शुरू हो जाएगी।
किस तरह से यह सारा शरीर परमाणुओं का पुंज कैसे काम करता है, किस तरह से यह मानस और उसके चार खंड ये विज्ञान जानने वाला जानने का काम करता है, ये संज्ञा पहचानने वाली और मूल्यांकन करने वाली मूल्यांकन करने का काम करती है, ये वेदना संवेदनशील होने का काम करती है, और ये संस्कार कैसे प्रतिक्रिया करने का काम करते हैं, और इन दोनों का परस्पर क्या संबंध है, कैसे इंटरेक्शन चलता है, कैसे क्रॉस करंट चलते हैं, खूब देखना शुरू कर देगा तो बात खूब समझ में आएगी। जितना जितना उसको गहराई के साथ अनुभूतियों के स्तर पर देखेगा उतना उतना समझ में आएगा। मैं जिम्मेदार हूं भाई, मैं जिम्मेदार हूं, खूब समझ में आएगा। किसी आदमी ने मुझे गाली दी, मैं व्याकुल हुआ, गाली दी, व्याकुल हुआ, वो भी हमारी गलती, पर यहां गलती समाप्त नहीं की। उसने गाली दी मुझको व्याकुल बनाने के लिए गाली दी, वो मेरा दुश्मन है, मुझको सुखी नहीं देखना चाहता, मुझको दुखी करना चाहता है, इसलिए गाली दी, उसने अपमान किया और मैं व्याकुल हुआ। उसने एक बार गाली दी मुझे एक बार व्याकुल बनाने के लिए, मैंने क्या हालत बना ली अपनी, वो तो चला भी गया, वो भूल भी गया होगा। मैं बार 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 उस घटना को अपने मानस के रंगमंच पर फिर बार बार दोहराता हूं, उसने गाली दी, उसने मुझे ऐसी गाली दी, उसने मेरा ऐसा अपमान किया, हजार बार, लाख बार, करोड़ बार, बार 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 उसे दोहराता हूं। जितनी बार दोहराता हूं उतनी बार क्रुद्ध होता हूं, जितनी बार क्रुद्ध होता हूं उतनी बार व्याकुल होता हूं, बढ़ा ही जा रहा हूं। कभी कभी तो ऐसा बावलापन कि कोई आदमी कहता मेरा ऐसा अपमान किया जन्म भर नहीं भूलूंगा। अरे मत भूल, किस पर एहसान करेगा? जन्म भर तड़पेगा, भीतर ही भीतर तड़पेगा, करेगा क्या? कोई कहता सात जन्म तक नहीं भूलूंगा, सात जन्म तड़पेगा भाई, समझता नहीं ना, अपने भीतर कभी देखा नहीं कि क्या कर रहा हूं, अपने आप को तड़पा रहा हूं, अपने आप को व्याकुल बना रहा हूं ना, बात नहीं समझ में आएगी। खूब गहराई से देखेगा सारी बात समझ में आएगी क्या हो रहा है ये सारा। मैं किसके, मुझको बुरा लगा, क्या बुरा लगा, मैंने क्रोध पैदा किया, किसके प्रति क्रोध पैदा किया, खूब समझ में आएगा। एक उदाहरण से समझाते हैं कि कोई बहुत अच्छा कारीगर हो, कलाकार हो, आर्टिस्ट हो, एक कैनवस पर अपने ब्रश से और रेखाओं से एक चित्र खींचता है, बड़ा अच्छा कारीगर है, का, कलाकार है, बड़ा सुंदर चित्र उभर करके आया, बड़े खूबसूरत व्यक्ति का। वो देखते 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 पागल हो गया, मुझको ये व्यक्ति चाहिए, एकदम मजनू की तरह पागल हो गया, इसके बिना तो मैं रह ही नहीं सकता रे, इसके बिना तो ये तो सारा रहस्य खुलता चला जाएगा। और ये भीतर इसलिए देख रहे हैं कि सारा रहस्य खुलता चला जाए, कहीं कोई पागलपन रह न जाए। जैसे एक ही व्यक्ति को पांच लोग देखते हैं, पांच तरह की प्रतिक्रिया कर होती है, ऐसे ही एक ही व्यक्ति एक ही घटना को पांच बार देखता है और उसकी पांच प्रकार की प्रतिक्रिया होती है। एक ही प्रकार के शब्द मेरे कान में आए और पांच बार आए, पांच समय आए, और वही शब्द हैं, लेकिन मैं प्रतिक्रिया पांच तरह की कर रहा हूं। एक उदाहरण, उदाहरण से समझें।
कभी कभी बात उदाहरणों से स्पष्ट हो जाती है, उदाहरण उदाहरण है केवल। कोई शाम का समय है, मैं अपने दो चार पाँच साधकों के साथ फुटपाथ पर चल रहा हूँ। और यूँ चलते हुए अंधेरा सा है, फुटपाथ पर कोई आदमी लेटा था और किसी एक साधक ने उसको ठोकर लगा दी। ठोकर लगते ही वो चीखा, चिल्लाया, अंधे हो, तुम्हें सूझता नहीं। ये शब्द मेरे कान में पड़े, गाली के शब्द हैं, अंधे हो, सूझता नहीं। लेकिन अच्छा विपश्ची हूँ तो अंदर देखूँगा कि जैसे ही वो कान में शब्द पड़े, भीतर एक गुदगुदी होने लगी। सारे शरीर में बड़ा पुलक रोमांच हुआ, बड़ा अच्छा लगा। वो कहता है, गाली दे रहा है और हमको यहाँ गुदगुदी हो रही है, बड़ा अच्छा लग रहा है। एक घटना घटी। दूसरी घटना, अब दूसरे दिन दूसरी बार मैं अकेला जा रहा हूँ उसी फुटपाथ पर और मुझसे ठोकर लग गई। ठोकर लगी और वो चीखा, अंधे हो, सूझता नहीं, वही शब्द आए कान में। अब देखता हूँ कोई गुदगुदी नहीं। अब तो बड़ी अप्रिय संवेदना है, शरीर में बड़ी दुखद संवेदना है। क्यों भाई, शब्द तो वही आए कान में, अब क्या हो गया? दूसरी घटना, तीसरी घटना, फिर अपने वही चार पाँच साधकों के साथ जा रहा हूँ, फिर मुझसे ही ठोकर लगी, फिर वो उसी तरह चीखा, अंधे हो, सूझता नहीं। अब देखता हूँ बड़ी दुखद संवेदना। वो जो इसके पहले दुखद संवेदना आई थी जब अकेले में ठोकर लगी और अकेले में वो चिल्लाया, इससे इस बार की संवेदना और ज्यादा दुखद और ज्यादा व्याकुलता है। अच्छा, तीसरी घटना घटी। चौथी घटना, फिर अकेला जा रहा हूँ, उदाहरण के लिए बातें बताते हैं, अकेला जा रहा हूँ, फिर मुझसे ठोकर लगी, फिर वो चीखा उसी तरह, अंधे हो, सूझता नहीं। और मैंने पहचाना, या मेरी संज्ञा ने पहचाना, ये तो मेरे पुत्र की आवाज है, मेरा पुत्र है, और मुझे कहता अंधे हो, सूझता नहीं। अब देखिएगा कि जो संवेदना बड़ी दुखद थी अब और कई गुना अधिक हो गई, बड़ी दुखद हो गई। फिर उदाहरण उदाहरण है पांचवी बार, फिर उन्हीं चार पाँच साधकों के साथ जा रहा हूँ, वैसे ठोकर लगी, वैसे ही वो चीखा, अंधे हो, सूझता नहीं, वैसे ही संज्ञा ने पहचान लिया ये तो मेरा पुत्र है। अरे अभी तो दुख का कोई ठिकाना नहीं, ऐसा अनंत हो गया दुख। क्यों भाई? पाँच बार एक की तरह की घटना घटी, पाँच बार वही शब्द कान में पड़े और ये पाँच बार पाँच तरह की संवेदना हुई, पाँच तरह की प्रतिक्रिया हुई। क्यों हुआ? अच्छा विपश्यी साधक होगा, खूब समझेगा विश्लेषण कर करके, इसलिए कर रहे हैं सारी साधना, <clears throat> खूब समझेगा। पहली बार क्या हुआ? हर आदमी एक पागलपन करता है, जब से जन्मता है और आगे बढ़ता है, होश संभालता है। ये दुनियादारी की भाषा में कहते हैं होश संभालता है। होश संभालता है कि होश खोता है कौन जाने। जरा बड़ा हुआ कहता है होश संभाल लिया हमने, तो क्या करता है? पहला काम ये करता है कि अपनी एक मूर्त गढ़ता है। मैं मैं गोइनका, अरे गोइनका, ऐसा अपनी मूर्त आप गढ़े तो बढ़िया से बढ़िया गढ़ेगा, खूब बढ़िया, ऐसा गोइनका, ऐसा गोइनका, ऐसा गोइनका, और अपने मन मंदिर में उस मूर्त को स्थापित करता है और उस मूर्त के प्रति इतनी गहरी आसक्ति पैदा कर लेता है। अपनी गढ़ी हुई मूर्त है, उसमें सच्चाई का नामो निशान नहीं, अपने भीतर मूर्त गढ़ करके स्थापित कर ली और गहरी आसक्ति पैदा कर ली। ये गोइनका, ऐसा गोइनका, ऐसा गोइनका। पहली बार क्या हुआ? जब किसी ने कहा अंधे हो सूझता नहीं, तो हमारी संज्ञा ने पहचान के कहा ये शब्द तो गाली के हैं, बिल्कुल ठीक, लेकिन गाली तुम्हें नहीं दे रहा है, ये गाली तेरे साधक को दे रहा है। तो भीतर एक गुदगुदी होती है, अरे मैं विपश्यना का महान आचार्य, मुझसे ऐसी गलती हो जाए मैं किसी को ठोकर मार दूं, ये तो बच्चे हैं, अभी सीखा नहीं इन्होंने, हम बार बार कहते हैं सजग रहो सजग रहो, फिर भी ठोकर मार दी, ठोकर मारी तो गाली सुननी पड़ी ना, मुझसे थोड़ी ऐसा हो सकता है। अब जो मूर्त बनाई थी उस पर थोड़ा सा रंग रोगन और आ गया, उस पर पॉलिश आ गई, अरे गोइनका क्या कहना, गोइनका का क्या कहना, तो गुदगुदी हुई सारे शरीर में, बड़ी सुखद संवेदना हुई। दूसरी बार वही गाली उसी आदमी ने उसी तरह से दी, तो संज्ञा कहती है गाली है, और अब के तेरे शिष्यों को नहीं है, तुझको गाली है, मुझको गाली, अरे कोई मुझे गाली निकाले। आप देखो गुदगुदी कहां, सारे शरीर में दुखद ही दुखद संवेदना, और चीखता हूं बदले में, क्या हो गया, मर गया, तुम्हें खून आ गया, हो क्या गया, काहे चीख, अरे पहले गुदगुदी आई बड़ा खुश हुआ, और अब तो ऐसी प्रतिक्रिया कर रहा है। खूब देखेगा, अंदर से विपश्ची होगा तो अपने आप को खूब समझेगा। तीसरी बार क्या हुआ, दो चार पांच साधक साथ है ना, तो एक और पागलपन हर आदमी करता है, अपनी बढ़िया मूर्त गढ़ करके अपने मन मंदिर में स्थापित करके उसके प्रति आसक्त होता है। यही बहुत बड़ी मूढ़ता है, पागलपन है। एक इससे बड़ी मूढ़ता करता है कि बहुत बढ़िया अपनी मूर्त गढ़ करके दूसरों के मन में भी स्थापित करता है। गोइनका, अरे ऐसा गोइनका, ऐसा गोइनका, अरे गोइनका का क्या कहना, गोइनका का क्या कहना, जिससे मिले उसके मन में अपनी इमेज बहुत बढ़िया होनी चाहिए। तो अपनी इमेज क्रिएट करके उसके मन में अरे इसके लिए कितने नाटक करता है, कितने तमाशे करता है, किसी तरह से लोगों के मन में स्थापित हो जाए, गोइनका तो बड़ा संत, गोइनका तो ऐसा विपश्यना का आचार्य, ऐसा ऐसा ऐसा। अरे तो क्या हुआ तीसरी बार? तीसरी बार जब उस आदमी ने कहा अंधे हो सूझता नहीं, तो हमारे जो चार पांच साधक थे उनके मन में जो हमने इमेज स्थापित की और उस इमेज के प्रति एक एक व्यक्ति में जो इमेज स्थापित की उसके प्रति आसक्ति पैदा कर ली। तो पहले तो एक ही मूर्त जो अंदर स्थापित की थी उसका भंजन हुआ, बड़ा दुख हुआ। अब ये पांच मूर्त, पांच मूर्त भंजन हुई एक साथ। हमारे साधकों ने देखा, अरे अच्छा गुरु है, हमको कहता है सजग रहो सजग रहो, और खुद देखो ठोकर लगा दी और गालियां पड़ी ना। तो जो मूर्त उनमें स्थापित की थी वो टूटी, बड़ा दुख हुआ, पांच गुना दुख हो गया। अरे पांच आदमियों के मन में जो मूर्त स्थापित की थी, आदमी कहता है मुझको कोई अकेले में गाली दे दे, कोई हर्जा नहीं, सह लूंगा किसी तरह। अरे भरी सभा में सौ आदमियों के सामने गाली दे दी, क्या फर्क पड़ा भाई, गाली तो गाली है ना, तुझको अकेले में दे कि सौ आदमियों के सामने दे, फर्क क्या पड़ गया। समझेगा, अच्छा विपश्यी होगा, क्या फर्क पड़ गया। इन सौ आदमियों के मन में मैंने जो इमेज क्रिएट की थी वो टूटी ना। सौ आदमियों ने जान लिया कि इस आदमी में दोष है, इसलिए इसको गाली सुननी पड़ती है।
तो बड़ा दुख हुआ, बड़ा दुख हुआ। ये बावलापन तीसरी बार में। अब चौथी बार में क्या होता है? हर आदमी मैं मैं कह करके अपनी मूर्त स्थापित करता है, सो तो करता ही है। एक और मूर्त स्थापित करने लगता है, मैं का दायरा जरा सा बढ़ाता है, अब मेरा मेरा, ये मेरा पुत्र, ये मेरी पुत्री, ये मेरा पत्नी, ये मेरा पति, ये मेरा भाई, ये मेरा अमुक, ये मेरा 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 करके जिसको मेरा कहता है, अब उसकी मूर्त करता है। बहुत खूबसूरत मूर्त करता है। अरे मेरा पुत्र, ऐसा पुत्र विपश्यना के आचार्य का पुत्र तो बड़ा विपश्यनावादी होगा, बड़ा धर्मवादी होगा। और जब मैं बूढ़ा हो जाऊँगा तो मेरी ऐसी सेवा करेगा, कहेगा, पिताजी आप तो रिटायर हो, हम सब सेवा करेंगे, हम देखेंगे आपको। मेरा पुत्र ऐसा, मेरा पुत्र ऐसा। बड़े उस पुत्र के प्रति बड़ी आसक्ति पैदा कर ली उसकी इमेज क्रिएट करके, और अब वो गाली देता है, अंधे हो। चौथी बार संज्ञा ने कहा, ये जो गाली आई ना, ये तेरे बेटे की ओर से है। मेरा बेटा मुझे कहे अंधे हो, सोचता नहीं। अरे कोई अनजान आदमी गाली भी निकाल दे, दुख तो होता है, इतना दुख नहीं होता। बेटा गाली निकाले, जिसको लेकर के इतने स्वप्न सजोए। खूब समझ में आने लगेगा, जैसे जैसे विपश्यना के रास्ते पर आगे बढ़ोगे, एक बात यह समझ में आने लगेगी कि जिसको मेरा मेरा कह करके मैं बहुत प्यार करता हूं, अंदर देखना शुरू करेगा तो ये बात समझ में आएगी मैं किसी को प्यार नहीं करता, धोखा है। ये मेरा पुत्र है, मेरी पुत्री है, मेरी पत्नी है, मेरा पति है, ये अमुक है, ये अमुक है, मैं खूब प्यार करता हूं, खूब प्यार, सब झूठ। मैं प्यार अपने आप से करता हूं, मैं प्यार अपने स्वप्नों से करता हूं, अपनी इच्छाओं से करता हूं, अपनी अभिप्साओं से करता हूं। कोई व्यक्ति पुत्र हो कि पत्नी हो कि पति हो कि भाई हो, वो मेरी इच्छाओं की पूर्ति में सहायक बन गया, मेरे स्वप्नों को पूरा करने में सहायक हो रहा है, इसलिए मुझे प्रिय लगता है। वही व्यक्ति जिसको मेरा मेरा कह के बहुत प्यार किया, वही व्यक्ति मेरे स्वप्नों को तोड़ने वाला हो जाए, सारा प्यार खत्म। भगवान के जीवन काल की एक घटना, देश का राजा प्रसेनजित भगवान के संपर्क में आया तो धर्म के संपर्क में आया, विपश्यना के संपर्क में आया, खूब विपश्यना करने लगा। और जहां परिवार के किसी एक व्यक्ति में विपश्यना चली जाए, धीरे धीरे सारे परिवार के सदस्यों में जाने ही लगती है, ऐसा नियम है धर्म का। तो उसके परिवार के लोग भी विपश्यी हो गए। उसकी पत्नी पटरानी मल्लिका, वो भी अच्छी विपश्यना साधिका हो गई। दोनों एक साथ बैठ करके महल के एक कमरे में ध्यान का कक्ष बनाया, उसमें दोनों ध्यान करें रोज, और काफी आगे बढ़े ध्यान में। तो एक दिन प्रसेनजित जब ध्यान से उठे तो पूछता है मल्लिका को कि आज मेरे मन में ध्यान करते करते एक प्रश्न उठा कि मुझे सबसे प्रिय कौन है, तो यह भी उठा कि तुझे सबसे प्रिय कौन है, तो बता तुझे सबसे प्रिय कौन है संसार में। वो कहती है अजीब बात है, ध्यान करते करते मेरे मन में भी यही प्रश्न उठा कि मुझे सबसे प्रिय कौन है, तो मैं समझ गई सबसे प्रिय मैं ही हूं, मुझे सबसे प्रिय मैं ही लगती हूं और कोई नहीं लगता। सच्चाई ये है।
अगर वो विपक्षी साधक नहीं होता तो कहता इसका सिर उतार लो, ये रानी कैसी है, इतनी स्वार्थी है। कहती है, मैं मैं ही प्रिय लगती हूँ मुझको और कोई नहीं प्रिय लगता, मैं भी प्रिय नहीं लगता इसको। लेकिन वो विपक्षी साधक है ना, खूब समझता है। तो कहता है, भाई यही उत्तर मुझे मिला, मैंने भी अपने अंदर झांक के देखा तो मुझे यही लगा कि मुझको मैं ही प्रिय हूं, बाकी सारे लोग मेरे स्वप्नों में मेरे सहायक हैं इसलिए प्रिय लगते हैं, अन्यथा प्रिय नहीं है। दोनों के दोनों भगवान बुद्ध के पास गए और कहा, महाराज आज तो ऐसा हुआ ध्यान में और ऐसी वार्तालाप हुई। भगवान ने कहा, साधु साधु साधु, तुम्हारा कल्याण हो गया। जिस दिन आदमी अंतर्मुखी होकर के इस सच्चाई को स्वीकार करता है कि मैं कितना आत्म केंद्रित, स्वयं केंद्रित जीवन जी रहा हूं, मुझको मेरे सिवाय और कोई प्यारा नहीं लगता, मुझको मेरे स्वप्नों के सिवाय, मेरी तृष्णाओं के सिवाय, मेरी कामनाओं के सिवाय कोई प्यारा नहीं लगता, उस दिन उसका होश जागा। अब उसमें स्वार्थ बुद्धि निकलनी शुरू हो जाएगी, आत्म केंद्रित जीवन टूटना शुरू हो जाएगा, आत्मभाव अनात्म भाव में बदलना शुरू हो जाएगा, अहंकार निकल के निरहंकार की अवस्था में आना शुरू हो जाएगा। पहले इस सच्चाई को स्वीकार तो करे, अनुभव से जाने तो, खाली बुद्धि से स्वीकार करने से नहीं, अंदर देखते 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 तो यही हुआ। उस पुत्र के प्रति इतनी गहरी आसक्ति, क्या आसक्ति किस बात की कि ये मेरे स्वप्नों को पूरा करने में सहायक होगा। कोई मां पुत्र जन्मा है और अभी से स्वप्न लेना शुरू कर दिया, मेरा पुत्र, मेरा पुत्र, और जब बड़ा होगा, पच्चीस एक बरस का हो जाएगा, तो कोई बहू ले आएगा घर में। अभी बहू जन्मी भी नहीं, कल्पना करती है एक बहू ले आएगा और मेरा पुत्र तो बड़ा आज्ञाकारी होगा, बड़ा विनीत भाव होगा, बड़ा धर्मवान होगा। तो खोज करके जो बहू लाएगा वही बड़ी धर्मवती लेकर आएगा, बड़ी अच्छी बहू लेकर आएगा, ऐसी बहू आएगी, ऐसी बहू आएगी। खेलता चला गया, सुखदाई और खुशियों से नाचने लगा, दुखदाई रोने लगा, तो सारे जीवन भर साधना करता जाए उसका कोई लाभ होने वाला नहीं है। जो आदमी ये समझ गया कि सुखद आई कि दुखद आई, मुझको साक्षी भाव से देखना है, तो सारा रहस्य खुलना शुरू हो जाएगा। ये देख परमाणुओं का पुंज है, ये देख चित्त के चार हिस्से हैं, ये विज्ञान है, जानने का काम करता है, ये संज्ञा है, पहचानने का काम करती है और मूल्यांकन करती है, वेदना संवेदनशील होने का काम करती है, ये संस्कार प्रतिक्रिया करने का काम करता है। वो देख इसका कैसे प्रभाव शरीर पर पड़ रहा है, कैसे संवेदना आ रही है, कैसे संवेदना हमें प्रभावित करती है, उस संवेदना की वजह से विकार और जागता है, संवेदना बढ़ती है, संवेदना बढ़ती है, विकार बढ़ता है, विकार बढ़ता है, संवेदना बढ़ती है, सारा प्रपंच समझ में आने लगेगा। अब संवेदना आएगी तो विकार नहीं बढ़ाएगा, साक्षी भाव से देखेगा तो संवेदना अपने आप हमको सिर पर चढ़ने वाली नहीं होगी, तो विकार अपने आप सिर पर चढ़ने वाले नहीं होंगे, दोनों दुर्बल होते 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 समाप्त हो जाएंगे। ये सारा काम सफलता में, सफलता के लक्ष्य में तब पूरा होगा जबकि हम विपश्यना ठीक से कर पाएँगे। और ठीक से करने का ये कि हम भोक्ता भाव से बाहर निकल करके दृष्टा भाव में स्थापित हों और उसके अनित्य स्वभाव को समझते रहें। अनित्य है, ऐसी संवेदना आई तो अनित्य है, ऐसा विकार जागा तो अनित्य है, देखें तो कितनी देर रहता है, देखें तो कितनी देर रहता है, यूँ उसमें पुष्ट होते होते अपने स्वभाव को पलटना शुरू कर देंगे। तो विपश्यना बड़ी कल्याणकारिणी हो गई, बड़ी कल्याणकारिणी हो गई। जितने हमारे भीतर दुर्गुण हैं, जितने हमारे भीतर खोट है, जितने हमारे भीतर मैल हैं, वो सारे के सारे हमारे मुक्ति के लिए बाधक हैं। मुक्ति जब तक ये खोट नहीं निकलेंगे तो मुक्ति काहे की? हमको किसने रस्सी से बाँध रखा है, कि हथकड़ियों से बाँध रखा है, कि बेड़ियों से बाँध रखा है? हम विकारों से बंधे हुए हैं। जब तक विकारों से बंधे हुए हैं तब तक हम बंदी हैं। भव भव इसी तरह बंदी रहेंगे, एक जन्म के बाद दूसरा, एक जन्म के बाद दूसरा, और हर जन्म में व्याकुलता ही व्याकुलता, व्याकुलता ही व्याकुलता। ये सारे के सारे जो दुर्गुण है वो निकलते चले जाए, चित्त निर्मल होता चला जाए और सद्गुणों से बढ़ता चला जाए, तो यही सद्गुण हमारे सहायक हो गए। हमको भव सागर पार करने में बहुत बड़े सहायक हो गए। इसीलिए दस तरह के ऐसे सद्गुण हैं जिनको पुरानी भाषा में पारमी पारमी कहा, पुण्य पारमी। ऐसे पुण्य माने वो जो हमारे चित्त को पुनीत करें, उसको पुण्य कहा जाता था। चित्त को पुनीत करने वाली दस बातें जो कि हमको भव सागर से पार उतरने में सहायक बनती है, उनको पारमिताएँ कहा, पारमी कहा। समझें उसे, काम आएँगी आगे जाकर के कैसे एक एक पारमी हमें बढ़ानी है, इसको खूब समझेंगे। एक पारमी है निखमा पारमी, माने निष्क्रमण करता है। जिस किसी को अंतिम अवस्था तक पहुँचना है उसे निष्क्रमण करना ही पड़ेगा। घर बार छोड़ करके, संन्यासी हो करके, सन्यासिनी हो करके, और वो अरहंत की अवस्था पर पहुंचेगा। लेकिन हम गृहस्थ हैं, हम घर बार छोड़ने लायक नहीं, माने इस लायक नहीं, यही हमारा मानस अभी नहीं बना। तब ये पारमी हमारी कैसे पूरी हो? तो पुराने लोगों ने इसके लिए एक रास्ता निकाला। उन दिनों तो बड़े शिविर होते थे, सात सप्ताह के शिविर होते थे। अब आजकल भाग दौड़ की बात आ गई तो सात सप्ताह को घटा घटा करके एक महीना किया, कुछ काम बना और कम किया, बीस दिन किए, पंद्रह दिन किए, दस दिन किए, दस से और कम किया, सात दिन किया, देखा कुछ पल्ले ही नहीं पड़ता। तो एक नियम बना दिया कि दस दिन का तो शिविर कम से कम, लंबा हो तो और अच्छी बात। तो कम से कम दस दिन के लिए तो घर छोड़ करके निष्क्रमण पारमी पूरा कर रहे हैं ना, भले सिर नहीं मुड़ाया, कपड़े नहीं बदले, फिर भी भिक्षु का सा जीवन जीने आए हैं ना। और भिक्षु का क्या जीवन होता है? मैं मेरा कहने के लिए कुछ नहीं, सब छोड़ आया।
तो यहाँ आता है तो न ये मकान मेरा, न ये भोजन मेरा, ये न मेरा, ये मेरा, कुछ नहीं। तो जैसे अपने अहंकार को पिघलाता है, मुक्त अवस्था का मतलब यही हुआ कि अहम भाव बिल्कुल समाप्त, आत्मभाव बिल्कुल समाप्त, अनात्म भाव में स्थापित हो जाता है, मैं मेरा समाप्त होता है। तो घर बार छोड़ के जब संन्यासी बनता है, खाना भी किसी दूसरे का दिया हुआ खाता है, हाथ में पात्र लेकर के भिक्षाम देही, तो अहम पिघलेगा ना, अहम कैसे रहेगा? वो अहम पिघलाने के लिए, ये निष्क्रमण पारमी जरा जरा से बढ़ाने के लिए दस दिन शिविरों में लोग आते हैं। यहाँ मुझे भिक्षु की तरह रहना है। यही कारण है कि जब आदमी ये समझता है कि मैं दूसरों के दिए हुए दान पर जी रहा हूँ, भिक्षु दूसरों के दिए हुए दान पर जीता है, उसका अपना कुछ नहीं। तो यहाँ दस दिन रहते हुए किसी ने दान दिया, इसकी वजह से मुझे भोजन मिलता है, सुबह का भी दोपहर का भी। किसी ने दान दिया, उसके भोजन पर पल रहा हूँ। अगर यहाँ रहने के, खाने के, पीने के, अरे ये धर्म सिखाने के चार्जेस तो कोई क्या देगा और कोई क्या लेगा, उसे न भी ले फिर भी रहने का तो लगता है इतना पैसा देना ही पड़ेगा भाई, खाने का तो लगता है इतना देना ही पड़ेगा, बिजली का, पानी का, इसका उसका लगता है, तुमको दस दिन के लिए इतना पैसा तो देना ही पड़ेगा, तो तो होटल हो जाती ना, फिर होटल का चार्ज दिया ना, तो उसके निष्क्रमण पारमी कैसे बनती? इसलिए इस परंपरा में खाने रहने, माने धर्म सिखाया उसकी तो बात ही क्या, खाने रहने खर्च उसका भी कोई खर्चा नहीं। वो इसीलिए कि उसके मन में ये भाव आए, मैं पराये दान पर जी रहा हूँ, पराये दान पर जी रहा हूँ। अगर पैसा दिया तो अहंकार जागेगा ही कि भाई दस दिन है, आप लोगों ने इतना पैसा लिया है, कैसा खाना देते हो, देखो नमक कितना कम है, वो मसाला कितना कम है, ऐसा क्यों बनाया, वैसा क्यों नहीं दिया। अरे भाई अब तो भिक्षा पात्र में जो पड़ गया सो पड़ गया, हम तो भिक्षु हैं, हम तो भिक्षुणी हैं, जो मिला है वही खाना है, स्वाद के लिए नहीं खा रहे हैं, हमें तो ये दस दिन जीवित रहना है, शरीर को आहार चाहिए इसलिए ले रहे हैं। तो ये भिक्षु का भाव मन में आया, भिक्षुणी का भाव मन में आया, तो बात बन गई ना। निष्क्रमण पार में बिना घर, एक संन्यासी का भेष किए बिना ही, सन्यासिनी का भेष किए बिना ही दस दिनों तक भिक्षु भिक्षुणी का जीवन जी करके निष्क्रमण पारमी के घड़े में कुछ बूंदे तो डाली। ये दस घड़े हैं पारमियों के, और आदमी उसमें एक एक बूंद एक एक बूंद डाल के उनको पूरा करता है। पूरा हुआ दसों के दसें तो मुक्त हो जाएगा। तो निष्क्रमण पारमी पूरा होने में सहायता मिली यहाँ आकर के। दूसरी पारमी शील की पारमी, शील पालन घर में भी कर सकता है, लेकिन कठिनाई होती है ना, परिस्थितियाँ ऐसी है, किसी न किसी बात को लेकर कोई ना कोई शील भंग हो जाएगा। और यहाँ तो सारा वातावरण ऐसा तपोभूमि का, और तपोभूमि का वातावरण सो तो कार्यक्रम ऐसा, सुबह चार साढ़े चार बजे से रात को नौ साढ़े नौ बजे तक कहाँ चोरी करने जाएगा, कहाँ हत्या करने जाएगा, कहाँ व्यभिचार करने जाएगा, कहाँ नशा पता करने जाएगा, भूल अगर होगी भी तो कहीं झूठ बोल जाएगा।
बोलेगा तो किसी बात को बढ़ा के बोल देगा, किसी को घटा के बोल देगा, मार्गदर्शक पूछेगा तो उसको उल्टा सीधा जवाब दे देगा तो शील भंग हुआ। तो उसी के लिए कम से कम आपस में तो बात नहीं करे, नौ दिनों तक पूर्ण मौन। अरे तो नौ दिनों का तो हमारा बड़ा अच्छा शील हुआ ना, निष्कलंक शील हुआ, हमने कोई गलती नहीं की नौ दिनों तक, पारमी बढ़ी ना। ये पारमी बढ़ने का मौका मिल गया। ऐसे दस दिन के शिविर में आए तो ये हमारे शील की पारमी बढ़ाने का एक मौका मिल गया। और तीसरी पारमी वीर्य की पारमी, पुरानी भाषा है, माने प्रयत्न करेंगे, परिश्रम करेंगे, पुरुषार्थ करेंगे। ये पारमी घर में रहते हुए भी आदमी पुरुषार्थ करता है, मेहनत करता है, किस बात के लिए करता है? अपने जीवन यापन के लिए करता है। गृहस्थ है, करना भी चाहिए, कोई दोष की बात नहीं, लेकिन वो पारमी नहीं बनती। जो प्रयत्न, जो परिश्रम, जो पुरुषार्थ हमारे चित्त को निर्मल करता है, वो पारमी का काम। यहाँ दसों दिन यही काम करते हैं, सांस को देखते हैं तो वर्तमान में जीते हैं, भूतकाल से छुटकारा, भविष्य से छुटकारा, जो हुआ उसको वैसे यथाभूत देखा, संवेदना को तो भूतकाल से छुटकारा, भविष्य से छुटकारा, इस समय की यथाभूत जैसा है वैसा देखा, तो राग नहीं जगाया, द्वेष नहीं जगाया। तो ये जो प्रयास प्रयास रहे हैं, ऐसे चित्त को वर्तमान में स्थापित करके उसके अनित्य स्वभाव को देख करके दृष्टा भाव में स्थापित करना, इसका प्रयत्न कर रहे हैं, तो सही प्रयत्न कर रहे हैं, तो वीर्य की पारमी अपने आप अपने आप बढ़नी शुरू हो गई। शील की पारमी, वीर्य की पारमी, प्रज्ञा की पारमी। ये जो श्रुतमयी प्रज्ञा है ये तो कहीं प्राप्त हो जाती, यहां आने की जरूरत नहीं थी। चिंतनमयी प्रज्ञा है, सुन करके घर में उसका चिंतन करते कहीं हो जाती। ये भावनामयी प्रज्ञा है, वही प्रज्ञा है जो प्रत्यक्ष ज्ञान होता है उसको प्रज्ञा कहते हैं। अपनी अनुभूति से ही साढ़े तीन हाथ की काया में प्रत्यक्ष ज्ञान, दस दिन तो यही किया ना, तो ये प्रत्यक्ष ज्ञान जगा रहे हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान जगा रहे हैं, अनुभूति वाला ज्ञान जगा रहे हैं, अपनी प्रज्ञा भावनामयी प्रज्ञा जगा रहे हैं, ये पारमी पूर्ण हो रही है। एक और पारमी होती है शांति की पारमी, सहनशीलता, सहिष्णुता। एक एक आदमी अलग अलग बैठ के ध्यान करे, फिर भी सौ आदमी भी एक साथ बैठ के ध्यान करते हैं, दो सौ भी बैठ के ध्यान करते हैं, कभी हॉल में ध्यान कर रहा है, समझदार आदमी है तो इस बात का ख्याल रखेगा कि मेरी वजह से किसी व्यक्ति के ध्यान में कोई विक्षेप नहीं आ जाए, मैं कोई ऐसा काम न कर दूं जिससे और लोगों का ध्यान भंग हो जाए। बड़ा सजग रहता है, लेकिन हर आदमी नहीं सजग रहते। किसी व्यक्ति ने ऐसी कोई हरकत कर दी और उससे मेरा ध्यान भंग हुआ, नहीं होश होगा तो चिड़चिड़ाएगा, कैसे लोग हैं, किस तरह से खांसता है, देखो किस तरह से डकार लेता है, देखो किस तरह से क्या करता है, तो बड़ा गुस्सा आएगा भीतर, फिर होश आएगा, अरे यहां गुस्सा जगाने थोड़ी आया, बेचारा रोगी होगा इस मारे ऐसे करता है, या अज्ञानी है उसे होश नहीं है कि वो औरों का तप भंग कर रहा है इसलिए करता है, तो उस पर दया जागे, करुणा जागे, क्या क्रोध क्यों जगाएं। तो क्षमा के पार में, शांति के पार में, सहनशीलता के पार में इसको पूरी करने का मौका मिलता है।
और एक पारमी सत्य की पारमी, सच्चाई की पारमी। और किसी से तो बोलेगा नहीं, बोलेगा तो अपने मार्गदर्शक से बोलेगा, बड़ा सजग होकर बोलेगा, जो पूछे उसको सही सही जवाब दूँगा, सत्य की पारमी है। लेकिन ये सत्य की पारमी उससे भी गहरी सत्य की पारमी है कि सारा मार्ग सत्य ही सत्य का, हर कदम सत्य के सहारे, सत्य के सहारे, किम सचियारा हो भी आदि सच जुगादि सच है भी सच, नानक हो सी भी सच। कहीं कल्पना का नामो निशान नहीं। इस क्षण क्या सच्चाई प्रकट हुई, इस क्षण मैंने क्या कल्पना आरोपित की, वो नहीं। इस क्षण क्या सच्चाई अपने आप प्रकट हुई, आपो आप निरंजन सोई। उस सच्चाई के साथ कदम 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 बढ़ता है तो परम सत्य तक पहुँच जाएगा। इस तरह अपने सत्य की पारमी को बढ़ाया जा रहा है, सत्य की पारमी को बढ़ाया जा रहा है। एक और पारमी होती है अधिष्ठान की पारमी। दृढ़ निश्चय करता है, खूब दृढ़ निश्चय करता है अपना मनोबल बढ़ाने के लिए, बहुत आवश्यक है। तो आते ही पाँच शील दिए तो दृढ़ निश्चय करता है, चाहे जो कुछ हो जाए, यहाँ रहते हुए पाँचों शीलों का बड़ी कड़ाई से पालन करूँगा, और पालन कर जाता है। यहाँ आने पर उसको कहा जाता है कि नौ दिन तक मौन रहना है, दृढ़ निश्चय करता है, मौन ही रहूँगा नौ दिनों तक, नहीं अपने किसी साथी से बात करूँगा। ये पारमी बढ़ती है, अधिष्ठान की पारमी बढ़ती है। और जितने नियम है उन सब का पालन करूँगा, पालन करता है, अधिष्ठान की पारमी बढ़ती है। और फिर तो बैठा देते हैं घंटे घंटे पर अधिष्ठान में, हाथ नहीं खोलना, पाँव नहीं खोलना, आँख नहीं खोलना, हजार रोता है लेकिन फिर भी नहीं खोलता, तो नहीं खोलता तो उतनी उतनी अधिष्ठान की पारमी पुष्ट होती जाती है। बड़ी कल्याणकारिणी पारमी है। कोई व्यक्ति जब कभी बुद्ध बनेगा, अरहंत बनेगा, मुक्त बनेगा, ये पारमी बहुत आवश्यक है, बहुत कल्याणकारिणी होगी। जैसे ये व्यक्ति सिद्धार्थ गौतम जब ये बुद्ध बना, जिस रात को बुद्धत्व प्राप्त हुआ उसे, तो पेड़ के नीचे बैठा है और पालथी मार के बैठ के उसने दृढ़ संकल्प किया, अधिष्ठान लिया कि मैं अपना हाथ नहीं खोलूं, पांव नहीं खोलूं, आँख नहीं खोलूं, शरीर को बिल्कुल नहीं हिलाऊं। ये दृढ़ निश्चय है, घंटे भर का नहीं, दो घंटे का नहीं, जब तक मुझे बुद्धत्व ना प्राप्त हो जाए, और न जाने कितना समय लगेगा, तो जब तक बुद्धत्व नहीं प्राप्त हुआ तब तक उस अधिष्ठान को लेकर बैठा रहा। और ये पकी हुई पारमी नहीं हो और आदमी निर्णय करे कि मैं भी बैठता हूँ ऐसे, जब तक बुद्ध न बन जाऊँ तब तक पाँव नहीं खोलूँगा, हाथ नहीं खोलूँगा, आँख नहीं खोलूँगा, और दस मिनट में पीड़ा जागी, हाय रे, अरे छोड़ो छोड़ो, फिर बैठेंगे, फिर बैठेंगे, अभी नहीं, समय ठीक नहीं है, ये करता रह जाएगा ना। ये पार में जितनी जितनी पुष्ट कर लोगे, देखोगे बहुत काम आई, बहुत काम आई, और काम आएगी, निश्चित रूप से काम आएगी। अगली पार में उपेक्षा पारमी। उपेक्षा माने समता का भाव। तो इससे ज़्यादा समता का भाव और कहाँ सीखेंगे? ये ऊपरी ऊपरी बुद्धि के स्तर पर समता का भाव तो चिंतन करके आदमी करता ही है, उसे क्या मिलेगा? अनुभूति के स्तर पर समता का भाव सीख रहे हैं। सुखद संवेदना आती है, अनित्य है भाई, हम नहीं प्रतिक्रिया करते, समता का भाव आया। दुखद संवेदना आती है, हम नहीं प्रतिक्रिया करते, समता का भाव आया। जो कुछ अनुभव हो रहा है उसके प्रति हम प्रतिक्रिया नहीं कर रहे, समता का भाव आया। ये उपेक्षा की पार में पुष्ट हुए जाए, पुष्ट हुए जाए, बहुत कल्याणकारिणी, यही तो निर्मल करती है चित्त को। एक और पारमी, मैत्री की पारमी, कल सीखेंगे। माने मन में मंगल भाव जागे औरों के प्रति, तेरा मंगल हो, तेरा कल्याण हो, तेरा भला हो। किसी के प्रति द्वेष नहीं जगाएँ, द्वेष की जगह मैत्री जगाएँ, करुणा जगाएँ, वो मैत्री की पारमी। यहाँ बिना आए भी आदमी कर सकता है। अपने घर में रोज चिंतन करे, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। अरे अपने पड़ोसी के साथ भी मैत्री भाव रखना चाहिए। तो ए पड़ोसी, तेरा भला हो, तेरा मंगल हो, यूँ करता जाएगा। लेकिन मन के भीतर, अंदर के हिस्से में तो उस पड़ोसी से झगड़ा है ना तो अंदर ही अंदर कहेगा तू जन्म में जा, तेरा बुरा हो जाए, ऊपर से कहेगा तेरा मंगल हो, तेरा कल्याण हो, तेरा मंगल हो। अरे जो भीतर वाला मन है ज़्यादा बलवान है और वही बनाता है संस्कार। वो संस्कार तो तुम्हारे मैत्री का नामो निशान नहीं, और ये ऊपर ऊपर के लेप लगाते हो मैत्री के, बात नहीं बनती। यहाँ दस दिन किस लिए आते हैं कि चित्त को निर्मल करते करते नौ दिन तक चित्त को निर्मल करने का काम किया, दसवें दिन जितना भी चित्त निर्मल हुआ, अब मैत्री करना सीखेंगे। मंगल मैत्री, तेरा मंगल हो, तेरा भला हो, और संवेदनाओं के आधार पर करेंगे। तो अंतर मन से कर रहे हैं, बिना संवेदना को जाने हुए हम अपने चित्त को सुधारने का काम जब जब करेंगे, तब तब केवल बुद्धि सुधरेगी, कॉन्शियस माइंड सुधरेगा, हमारा अंतर्मन नहीं सुधर सकता। और जब भी इस संवेदना के साथ अपने मन को सुधारने का काम करेंगे तो अंतर्मन सुधरना शुरू हो गया, क्योंकि हमारा अंतर्मन इन संवेदनाओं के साथ जुड़ा रहता है, प्रतिक्षण जुड़ा रहता है, जब तक हम, जब तक प्राण है तब तक जुड़ा ही रहेगा। तो इसके साथ करना कल सीखोगे। ये नौ दिन तक चित्त को निर्मल करने का काम, नौ दिन तक शरीर पर होने वाली संवेदनाओं को जान लेने का काम नहीं करते तो मैत्री ठीक से नहीं कर पाते। तो कल ये मैत्री सीख करके इस पारमी को भी पुष्ट करने में अपना बल लगाएँगे। और एक पारमी दान की पारमी, बड़े महत्व की पारमी है। गृहस्थ के लिए बहुत आवश्यक है। गृहस्थ है तो किसी के सामने हाथ नहीं पसारे वो, उसको मेहनत करके, परिश्रम करके, ईमानदारी के साथ धन कमाना ही चाहिए, अपने भरण पोषण के लिए, अपने परिवार के भरण पोषण के लिए, जो जो लोग आश्रित हैं उन सब के भरण पोषण के लिए उसे कमाना ही चाहिए।
भिक्षु को कमाने की ज़रूरत नहीं, उसको धन संग्रह करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन गृहस्थ को कमाना ही चाहिए। लेकिन बड़ी कठिनाई हो गई। जहाँ कमाना शुरू किया, जहाँ घर में धन आना शुरू किया, वहीं अहंकार बढ़ेगा। मैं कमा रहा हूँ, मैं इतना होशियार, मैं इतना चतुर, मेरी वजह से कमाई होती है, बाकी लोग सब निठल्ले हैं, बाकी लोग सब मूर्ख हैं। ये अहंकार जागता है। अहंकार जागता है तो मुक्ति की दूसरी दिशा में जाने लगा। मुक्ति कहाँ से आएगी? मुक्ति तो अहंकार शून्य अवस्था को कहते हैं। आत्मभाव बिल्कुल समाप्त हो जाए, अनात्म भाव में स्थापित हो जाए, उसको मुक्त अवस्था कहते हैं। और यहाँ तो अहंकार जगाया जा रहा है, ये बेचारा कैसे मुक्त होगा? तो देश के समझदार लोगों ने एक रास्ता निकाला कि गृहस्थ को अपना अहंकार पिघलाने के लिए जो कमाए उसका एक हिस्सा औरों को बांटे, बांटे ही, तो चिंतन बदल जाए। ये जो मैं मेहनत कर रहा हूँ, परिश्रम कर रहा हूँ धन कमाने के लिए, वो केवल मेरे लिए नहीं कमा रहा। मेरे लिए तो ठीक, मुझको अपना भरण पोषण करना है, अपने परिवार का करना है, लेकिन केवल मेरे लिए नहीं। आखिर ये जो पैसा आता है समाज से आता है, बदले में मैं समाज को क्या देता हूँ? ये भाव जागना शुरू हो तो अहंकार पिघले, जागे तो भी कम जागे, <clears throat> अहंकार कम होता जाए, कम होता जाए, देता है, बांटता है। पुरानी भाषा में दान भी नहीं कहा उसे, समविभाग कहा, विभाग करता है और लोगों के साथ। तो जो कुछ मैं कमाता हूँ उससे अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक कल्याण कैसे हो जाए। यहाँ दस दिन आएगा तो अब समझने लगेगा कि अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक कल्याण कैसे हो जाता है। किसी भूखे को रोटी देते हैं तो कल्याण हो उसका, एक दिन की भूख मिट गई उसकी, कल फिर भूखा हो गया, फिर फिर उसको रोटी की जरूरत पड़ गई। प्यासे को पानी दिया, कुछ घंटों के बाद फिर पानी चाहिए, प्यास उसके हमेशा के लिए नहीं बुझी। नंगे को कपड़ा दिया, कुछ महीने के बाद फिर नंगा हो गया, कपड़े फिर चाहिए। रोगी को औषधि दी, वो रोग निकल गया, कोई और रोग आ गया। ये सारे अच्छे हैं, नहीं करना ऐसा नहीं कहा जाता धर्म में कि ये सब काम मत करो। लेकिन विपश्यना करते करते ये होश आने लगेगा कि सब दानं धम्म दानं जिनाति, जितना दान किसी को दिया जाए वो सारे दान अच्छे हैं, पर इन सारे दानों में धर्म का दान सबसे ऊँचा दान। एक व्यक्ति को भी शुद्ध धर्म मिल गया, शुद्ध धर्म का रास्ता मिल गया, अरे सारे दुखों से मुक्त होने का रास्ता मिल गया ना बेचारे को। ये छोटे मोटे दुख दूर हुए फिर आए, दुख दूर हुए फिर आए, ये तो सारे दुखों से दूर हो जाएगा, भव चक्र से दुख से छुटकारा पा लेगा। इतना बड़ा दान, इसमें मैं कैसे सहायक हो जाऊँ? तो दस दिनों तक अपने यहाँ रहने का दान नहीं दे रहा। जो व्यक्ति ये सोच के दान देता है, शिविर में आकर के दस दिन रहा तो इनका खाने का कितना लगा होगा, अरे सौ एक लगे होंगे, ये पानी वानी का क्या लगा होगा, इतने लगे होंगे, अच्छा क्या है आज का महँगाई है तो दो सौ लगे होंगे, ढाई सौ लगे होंगे, और क्या, दो ना ढाई सौ, छुड़ाओ पिंड अपना। अरे क्या दान दिया रे तूने, होटल का बिल चुकाया ना फिर, नहीं, मैं तो रहा भिक्षु की तरह किसी और के दान पर। अब मेरे मन में यह चेतना जागे कि भाई इसी तरह अन्य लोगों को भी मिले ना, तो मेरे पास जो धन है वो औरों के लिए, आगे भविष्य में जो साधक आने वाले हैं वो किस तरह से इसका लाभ उठा ले, इस मारे दान देता है शुद्ध चित्त से। लोगों का कल्याण कैसे हो, लोगों का कल्याण कैसे हो, मैं उसमें कैसे सहायक हो जाऊं। अरे मेरे पास कम धन है तो कम दूं, कोई हर्जा नहीं, लेकिन चेतना ये है, अच्छा मैं सेवा ही करूं, दस दिन तक लोग मेरी सेवा करते रहे, मैं श्रम का दान देता हूं, ये दान पारमी बनती है, नहीं तो पारमी नहीं। ये दसों पारमियों को याद रखेंगे और जब कभी भविष्य में दस दिन के शिविर में आएंगे, खूब याद रख करके एक एक पारमी को पुष्ट करने के लिए आया हूं। ये दसों घड़े हैं, भले एक एक बूंद, दो दो बूंद सब घड़े में डालनी है और सारे घड़े जब पूर्ण हो जाएंगे तो मुक्त हो जाऊंगा। ये समझदारी के साथ काम करना है। बड़ा कल्याणकारी है धर्म। न समझे तो उसका लाभ नहीं उठा सकता, समझ ले और उसके अनुसार चलना शुरू कर दे, अरे इससे बढ़कर और कुछ मंगलकारी है ही नहीं, इससे बढ़कर और कुछ कल्याणकारी है ही नहीं। आए हो, नौ दिन काम किया है, कल का दिन और यहां रहोगे, खूब लाभ उठाओ, खूब लाभ उठाओ, खूब समझो धर्म को, संप्रदाय से अलग करो इसे, दार्शनिक मान्यताओं से अलग करो इसे, कर्मकांडों से अलग करो इसे। ऐसा कुदरत का कानून है, ऐसा नियम है, ऐसा मान करके काम करोगे खूब मंगल होगा, खूब कल्याण होगा, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सबकी स्वस्थ मुक्ति हो, स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं। भला हो, भला हो, भला हो। चाहे तो पांच मिनट विश्राम कर लें, फिर थोड़ी देर और ध्यान करेंगे। पांच मिनट विश्राम कर लें।
लोगों का कैसे कल्याण हो जाए, लोगों का कैसे भला हो जाए। रंच मात्र भी उसके मन में यह भाव नहीं होगा कि मुझे क्या मिल रहा है। अरे वाले रुपया पैसा नहीं मिले, अरे कम से कम सम्मान तो मिले। ये लोग सिर तो झुकाए मेरे सामने, और मुझे ये तो कहिए बहुत संत है, बहुत महान है। अरे ये भी नहीं कहते। इतनी सेवा करता है लोगों की, अप्रिशिएट ही नहीं करते। हमारी सेवा का कोई अप्रिशिएशन ही नहीं, कोई मूल्यांकन नहीं, कैसे लोग हैं ये? तो समझना चाहिए, अभी धर्म नहीं आया इस आदमी में, बहुत कच्चा है। जहाँ जहाँ बदले में कुछ चाह है, वहाँ वहाँ ये एक दूषण है। जैसे दान देता है और दान देने में बदले में कुछ चाह है, चाहे प्रसिद्धि की ही चाह है, दूषित हो गया दान। किसी से प्यार करता है और बदले में कुछ चाह है, दूषित हो गया। ऐसी सेवा करता है और बदले में कुछ चाह है, दूषित हो गई सेवा। शुद्ध नहीं है, धर्म की बात नहीं है। तो ये गुण जिस व्यक्ति में आने लगा, ये एक प्रतीक है इस बात का कि ये व्यक्ति धर्म में पकने लगा। दूसरा एक गुण कि स्वयं तो किसी की सेवा करे, किसी की सहायता करे, तो बदले में कुछ नहीं चाहे, लेकिन अन्य कोई व्यक्ति मेरी सेवा करे तो कृतज्ञता से भर जाए मन। अरे प्राप्त हुआ मुझे इससे, ये प्राप्त हुआ। किसी से मुट्ठी भर अनाज भी मिल जाए खाने के लिए, मन कृतज्ञता से भर जाए, मुझे इससे ये प्राप्त हुआ। जैसे जैसे धर्म में पकता चला जाएगा, ये दूसरा गुण कृतज्ञता का गुण जागेगा ही। पुरानी भाषा में कहते थे कतन्यता, कृतज्ञता। ये मापदंड है जिससे मापा जाता है कि आदमी धर्मवान हो रहा है कि नहीं। तो शरण गौतम, सिद्धार्थ गौतम नामक व्यक्ति की कदापि नहीं, लेकिन जैसे जैसे धर्म में पकता जाएगा, सिद्धार्थ गौतम नाम के बुद्ध के प्रति, व्यक्ति के प्रति मन में कृतज्ञता का भाव तो जागेगा ही, जागेगा ही। अरे ये इतनी कल्याणकारी विद्या, चित्त को गहराइयों तक वैज्ञानिक ढंग से निर्मल कर देने वाली विद्या भारत से नहीं सारे विश्व से लुप्त हो गई थी ना। कितनी मेहनत करके इस व्यक्ति ने उसे खोज निकाला। अच्छा भाई, खोज निकाला और उससे केवल अपना कल्याण करके रह जाता, स्वयं मुक्त हो गया, चित्त निर्मल हो गया।
और किसी की सेवा नहीं करता तो उसी के साथ ही जागी हुई विद्या खत्म हो जाती। लेकिन जब ये विद्या जागी, मुक्त हुआ तो कितनी करुणा जागी, कितनी करुणा जागी। अरे इस संसार के सारे लोग दुखियारे हैं। ये विद्या मुझे प्राप्त हुई, खोई हुई विद्या मुझे प्राप्त हुई, बांटू लोगों को। बांट तो बांटता गया बांटता गया। और जिन जिन लोगों को तैयार किया, उनको भी कहता बांटो। चरथ भिक्खवे चारिकं, बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय, लोकानुकंपाय। लोगों पर अनुकंपा करके, उनके भले के लिए, उनके सुख के लिए, अपने लिए नहीं। ये पहला नियम होता है बांटने वाले का, अपने लिए कुछ चाहना नहीं, लोक कल्याण कैसे हो? अधिक से अधिक लोगों का भला कैसे हो जाए? अधिक से अधिक दुखियारे लोग अपने दुखों के बाहर कैसे निकल आए? इस अनुकंपा के साथ, इस करुणा के साथ बांटो बांटो और लगे बांटने लोग। नहीं ऐसा करता तो हमें कैसे प्राप्त होती भाई? प्राप्त हुई ना। बातें तो बुद्ध के पूर्व भी वही थी, बुद्ध के समय भी वही थी, बुद्ध के बाद भी वही है। अपने चित्त को निर्मल करो, विकारों से मुक्त करो, वीतराग बनो, वीतद्वेष बनो, वीत मोह बनो, स्थित प्रज्ञ बनो, अनासक्त बनो, जीवन मुक्त बनो। ये बातें नहीं समाप्त होती, ये कायम रहती है, समाप्त विद्या हो जाती है, विद्या समाप्त हो जाती है। अपने अनुभव की बात करूं, बहुत कट्टर हिंदू सनातनी घर में जन्मा, तो ये सारी सैद्धांतिक बातें तो बचपन से पढ़ता आया। गीता पढ़ी, बड़ी गहराई से पढ़ी, अपनी जान जितनी बुद्धि थी, जितनी समझ थी, उपनिषद पढ़े, और ये सारी बातें धर्म की, धर्म ही धर्म की बातें, कैसे अनासक्त हो जाओ, कैसे प्रज्ञा में स्थित हो जाओ, कैसे जीवन मुक्त हो जाओ, वीतराग बन जाओ, वीतद्वेष बन जाओ, यही स्थित प्रज्ञता है। पाठ करते थे रोज, स्थित प्रज्ञ का भाषा और उसका क्या सारे गुण होते हैं उसका पाठ करते थे, खूब समझते भी थे बुद्धि से। कैसे हो जाए ये बताने वाला नहीं, कौन बताए? क्योंकि कैसे हो जाए ये विद्या ही लुप्त हो गई देश से। बुद्धि के स्तर पर चिंतन करके कोई व्यक्ति स्थित प्रज्ञ बन जाए, बुद्धि के स्तर पर चिंतन करके कोई व्यक्ति वीतराग हो जाए, असंभव बात है। मानस का ऊपरी ऊपरी हिस्सा भले प्रज्ञा में आ जाएगा, ऊपरी ऊपरी हिस्सा निर्मल भी हो जाएगा, ऊपरी ऊपरी हिस्सा वीतराग भी हो जाएगा, पर इतना बड़ा बाकी मानस वैसे राग रंजित है, वैसे द्वेष दूषित है, वैसे मोह विमूढ़ित है, तो जीवन तो विकारों से भरा पड़ा है, छुटकारा होता नहीं।
तो इस बात की तड़प थी कि ये सारी सैद्धांतिक बातें धर्म की बड़ी अच्छी हैं, पर मुझमें तो नहीं आ रही, मुझमें तो नहीं आ रही। पहले ही शिविर में अपने गुरुदेव के पास गया तो गया जरा हिचक के साथ, ये बौद्धों का है, ये बौद्धों का है, बौद्धों का है, बौद्धों का है, क्योंकि मैंने अपने सांप्रदायिक रंग के चश्मे लगा रखे हैं। स्वयं संप्रदायवादी हूं तो सब संप्रदायवादी लगते हैं मुझे। वो खूब समझाते हैं कि संप्रदाय से लेन देन नहीं, मैं शुद्ध धर्म सिखाता हूं, लेकिन मेरी आंखों पर तो संप्रदाय का चश्मा लगा है ना, मुझको लगता है ये भी संप्रदाय है, ये इनका संप्रदाय है। लेकिन दो दिन बीते, चार दिन बीते, पांच दिन बीते, एक एक दिन जो बीतता जा रहा है, मन इस कदर गदगद हो गया। अरे कहीं नहीं मिली ये विद्या की जो करना सिखाए। उपदेश तो सारी जगह थे, उपदेश तो सारे मैंने न जाने कितने सुने और स्वयं न जाने कितने उपदेश लोगों को देता था उन दिनों। ये गीता का पाठ, ये ये उपनिषद की व्याख्या, ये उसकी व्याख्या, न जाने कितना बुद्धि विलास, कितना वाणी विलास चलता था। जीवन में नहीं आया। तो संताप भी था कि जीवन में क्यों नहीं आ रहा। अरे ये व्यक्ति, इसने जीवन में उतारने की विद्या दे दी, तो कृतज्ञता के मारे मन इतना विभोर हो गया। जीवन में उतारने की विद्या दे दी ना। कोई बड़ी अच्छी अच्छी मिठाइयों का वर्णन बार बार सुनाए हमें और मुंह में पानी आए, ऐसी मिठाई तो खानी चाहिए। बार बार उसकी व्याख्या सुनिए, ऐसी मिठाई, ऐसी मिठाई, और कोई हमें सचमुच खिला दे मिठाई, तो दोनों में से किसका उपकार माने भाई? सारे जीवन भर तो मिठाई का वर्णन ही सुनते रह गए ना, धर्म का वर्णन ही सुनते रह गए ना, मुक्त अवस्था का वर्णन ही सुनते रह गए ना, मिठाई का वर्णन था। जिस व्यक्ति ने मिठाई जबान पर रख दी, देख चख के देख, है ना, होने वाली बात नहीं। इसलिए भाई कम से कम दस दिनों के लिए तो शील का कड़ाई से पालन करो। शील ठीक से नहीं पालन किया गया तो समाधि सम्यक समाधि नहीं होगी। सम्यक समाधि वो जो हमको प्रज्ञा की ओर ले जाए, होगी नहीं वो। और चित्त किसी तरह से एकाग्र हो जाएगा, किसी विकार को लेकर एकाग्र हो जाएगा। और सम्यक समाधि नहीं होगी तो प्रज्ञा नहीं जागेगी, और प्रज्ञा नहीं जागेगी तो विकार विमुक्त नहीं होंगे, निर्वाण नहीं प्राप्त होगा। तो शील बहुत आवश्यक है। शील के बिना समाधि नहीं होती, लेकिन समाधि के बिना शील भी नहीं होता। मन ही वश में नहीं है तो शील का पालन कैसे करेंगे? तो घोड़े को आगे रखें, गाड़ी को आगे रखें, कठिनाई खड़ी हो गई। इस कठिनाई को दूर करने के लिए रास्ता निकाला गया, कम से कम दस दिनों के लिए घर बार छोड़ करके भिक्षु का सा जीवन जीने के लिए एक जगह एकत्र हो जाओ।
वहाँ वातावरण ऐसा होगा कि उस वातावरण में कहाँ शील भंग करने जाओगे? कौन सा शील भंग करोगे? और इतना दिन भर इतना काम, सुबह चार, साढ़े चार बजे से रात को नौ, साढ़े नौ बजे तक अवसर ही नहीं कि किसी तरह का शील भंग करें। तो भले परिस्थितियों के कारण, भले वातावरण के कारण, भले व्यस्त कार्यक्रम के कारण हमने शील पालन तो किया ना। तो शील पालन किया तो मन एकाग्र सही दिशा में होने लगा। अब सही दिशा में मन एकाग्र हुआ तो प्रज्ञा जागने का काम शुरू हुआ। अब देखें, जैसे जैसे प्रज्ञा जाग रही है, वैसे वैसे समाधि पुष्ट हो रही है, जैसे जैसे समाधि पुष्ट हो रही है, वैसे वैसे शील पुष्ट हो रही है। तीनों एक दूसरे की मदद करने लगे। शील समाधि की मदद करता है, समाधि शील की मदद करता है, शील प्रज्ञा की मदद करता है, प्रज्ञा शील की मदद करती है, समाधि प्रज्ञा की मदद करता है, समाधि प्रज्ञा समाधि की मदद करती है। जैसे तीन टांग की तिपाई है, तीनों मज़बूत, एक कमज़ोर हो जाए तो तिपाई गिर जाएगी। तीनों को मज़बूत करने के लिए इस तरह का कार्यक्रम पुराने समय से चला आया। एक जगह एकत्र हो जाए, किसी तपोभूमि में एकत्र हो जाए, कड़ाई से शील का पालन करते हुए इस विद्या को सीखें। तो ये पाँच शील लिए कोई कर्म कांड पूरा करने के लिए नहीं, ये धर्म के इस साधना के अभिन्न अंग हैं, आधारशिलाएँ हैं, बुनियाद हैं, इनके बिना बात बनती नहीं, इसलिए इनका पालन किया। फिर आगे चले, अपने आप को दस दिनों के लिए आत्मसमर्पित किया। तो उस समय भी समझाया, फिर भी समझना चाहिए कि समर्पण किसको? इस विद्या को समर्पण है। ये भारत की क्या विश्व की बहुत पुरातन विद्या, बहुत पुरातन विद्या न जाने कितनी बार जागी, दो चार सौ पाँच सौ वर्ष चली, फिर ऐसे बावले आदमी के हाथ में चली गई जिन्होंने कुछ जोड़ना तोड़ना शुरू कर दिया, उसमें अपनी कोई संप्रदाय की बात डाल दी, ये कर दिया वो कर दिया। यूँ होते होते उसकी शुद्धता खत्म हुई, शुद्धता खत्म हुई तो उसका जो लाभ मिलना था लाभ मिलना बंद हो गया, लाभ मिलना बंद हो गया तो लोगों ने अभ्यास करना बंद कर दिया, समाप्त हो गई, भूल गए लोग। फिर कोई ऐसा महापुरुष जागा, उसने खोज निकाली और फिर चली कुछ दिनों तक, कुछ सदियों तक, फिर समाप्त हो गई। तो ये भारत की बहुत पुरातन विद्या है, बहुत पुरातन विद्या है, लेकिन क्योंकि पिछले 2000 वर्षों से भारत से लुप्त हो गई तो आज बड़ी नई सी लगती है। तो इसको अगर समर्पित होकर काम नहीं करेंगे तो थोड़ा सा अपना जोड़ेंगे, ये हमारी परंपरा में तो ये बात है, ये भी तो अच्छी है, ये कर रहे हैं, चलो थोड़ा सा वो भी कर लें, चलो थोड़ा सा वो भी कर लें, तो एक तो अपनी हानि कर लेंगे, बहुत बड़े खतरे की बात है। और दूसरी बात यह कि इसको आजमा के कैसे देखोगे भाई? दस दिनों तक जैसे बताया जाए, जितना बताया जाए, ठीक वैसे ही करें, उतना ही करें, उसमें कुछ अपनी ओर से जोड़े नहीं, कुछ तोड़े नहीं, तब तो ये कहेंगे कि हमने आजमा के देख लिया। तो ये जो आत्मसमर्पण, दस ही दिन का आत्मसमर्पण है ना, दस दिन पूरे हुए तो देखें अपने आप को कि भाई क्या सचमुच ये रास्ता ठीक है कि नहीं, युक्ति संगत है कि नहीं, कल्याणकारी है कि नहीं, इस रास्ते पर चलने पर मेरा और अन्य लोगों का कल्याण होने वाला है कि नहीं। खूब विश्वास हो जाए, समझ में आ जाए बात तो चले, तो दस दिन के लिए समर्पण करना बहुत ज़रूरी कि जितने नियम है, उपनियम है, अनुशासन है, इस समय से। अरे इन रूपों में मिला क्या, इन आकृतियों में मिला क्या, तुम्हारा विकार निकल जाए, तब तो ठीक है दर्शन तुम्हारे काम आया। विकार तो निकला नहीं ना, तो क्या काम आया ये दर्शन? ईश्वर का हुआ कि आत्मा का हुआ कि किसी देवी का हुआ कि देवता का हुआ, उलझ कहाँ गए? एक ही साधे सब सदे सब साधे सब खोए, एक ही लक्ष्य हो कि धर्म का रास्ता विकारों से विमुक्ति का रास्ता है। मेरे विकार निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे हैं, जितने जितने निकल रहे हैं और गहराइयों से निकल रहे हैं, जड़ों से निकल रहे हैं, मैं उतना उतना धर्म के रास्ते आगे बढ़ रहा हूँ। बाकी सारी बातों को गौण कर दे, आसपास की, इधर की उधर की, बस एक ही रास्ता, एक ही बात, विकार निकालने हैं। देख राग कहाँ जागा, सुखद संवेदना हुई तो राग जागा, दुखद संवेदना हुई तो द्वेष जागा। अब ये राग का जागना, ये द्वेष का जागना कम हो रहा है कि नहीं हो रहा, जड़ों से कम हो रहा है, हम बिल्कुल ठीक रास्ते जा रहे हैं, बड़े अच्छे रास्ते जा रहे हैं। पुराने विकार हमारे फूट फूट के निकलते हैं, फूट फूट के निकलते हैं, अपने आप अनुभव होने लगेगा। बहुत क्रोधी स्वभाव का व्यक्ति ये काम करते करते देखिएगा कैसे क्रोध कम होने लगा, कम होने लगा, अब क्रोध सिर पर सवार नहीं होता। बहुत वासना में व्याकुल रहने वाला व्यक्ति देखेगा वासना कम होने लगी, कम होने लगी। बहुत भय में भयभीत रहने वाला व्यक्ति भय कम, अरे हमारे विकार कम होने चाहिए ना, और जीवन में प्रकट होना चाहिए कि अब ये विकार हमारे कम होकर के हमारा जीवन ऐसे बदला और बदलते जा रहा है, सुधार होते जा रहा है, तो समझो धर्म का रास्ता। और बाकी ये मान्यता वो मान्यता, अरे हो गया भाई, हमारे भीतर कोई एक आत्मा है, होगी, हमको बनाने वाला कोई परमात्मा है, होगा, फिर भी तो राग निकालना पड़ेगा ना, द्वेष निकालना पड़ेगा ना, मुक्त मुक्त होने के लिए तो राग द्वेष निकालना ही पड़ेगा ना। रही आत्मा या न रही आत्मा। मैं अपनी बात कहूँ, ऐसे देश में जन्मा और ऐसे देश में पला, अपने जीवन के बहुत से वर्ष बिताए, जहाँ सौ में से अस्सी लोग इस बात को नहीं मानते कि हमारे भीतर कोई अलग थलग आत्मा है, नहीं मानते, क्योंकि बचपन से यही सुनते आए, कोई आत्मा नहीं, कोई आत्मा नहीं। सौ में से अस्सी आदमी इस बात को नहीं मानते कि इस संसार को बनाने वाला कोई ईश्वर है, नहीं मानते, क्योंकि बचपन से यही सुनते आए। उन लोगों के बीच में रहा हूँ, इसलिए उन लोगों को खूब समझा है, और अब इतने वर्षों से इस देश में आया हूँ। इस देश में सौ में से अस्सी के अस्सी से ज्यादा लोग इस बात को मानने वाले हैं कि हमारे भीतर कोई एक अलग थलग आत्मा है। इस बात को मानने वाले हैं कि इस संसार को बनाने वाला कोई परमात्मा है। इन लोगों को भी खूब देखता हूँ और बड़े निष्पक्ष भाव से देखता हूँ, रंगीन चश्मों से नहीं। भाई मुझे तो कोई फर्क नहीं नजर आया। जो लोग ये मानते हैं कि आत्मा नहीं है और ईश्वर नहीं है, वो भी वैसे ही अहंकार जगाए जा रहे हैं, वैसे ही राग पैदा करते हैं, द्वेष पैदा करते हैं, उतने ही व्याकुल होते हैं। और ये लोग जो आत्मा मानते हैं, परमात्मा मानते हैं, अहंकार जगाए जा रहे हैं, राग पैदा करते हैं, द्वेष पैदा करते हैं, वैसे ही व्याकुल होते हैं। दोनों की व्याकुलता में कहीं फर्क नहीं।
आत्मा को मान लेने मात्र से अगर हमारा विकार सारे निकल जाएँ, परमात्मा के अस्तित्व को मान लेने मात्र से अगर हमारे विकार सारे निकल जाएँ, तब तो सारा प्रयत्न यही करना चाहिए कि कैसे सारे लोग आत्मा को मानने लगे, परमात्मा को मानने लगे। देखो विकार सारा निकल गया ना। अथवा आत्मा को नहीं मानने मात्र से विकार सारे निकल गए, परमात्मा को नहीं मानने मात्र से विकार सारे निकल गए, तो प्रयत्न यही करना चाहिए कि लोगों को सिखाएँ आत्मा को मत मानो, परमात्मा को मत मानो। अरे ये दार्शनिक मान्यताएँ कहाँ उलझ गए, क्या मिलने वाला है? विकार तो विकार है, जागेगा ही। आत्मा को मानते हो तो भी जाग रहा है, आत्मा को नहीं मानते हो तो भी जाग रहा है, परमात्मा को मानते हो तो भी जाग रहा है, नहीं जाग रहा है। आत्मा परमात्मा दो अलग अलग है, द्वैतवाद है तो भी जाग रहा है, आत्मा परमात्मा प्रकृति तीन है, त्रैतवाद है तो भी जाग रहा है, आत्मा परमात्मा एक ही है, अद्वैतवाद है तो भी जाग रहा है। क्या पड़ा इन वाद विवादों में, कहाँ उलझ गए? 2000 वर्ष से भारत का बहुत बड़ा बुरा हाल हुआ। ये सारी की सारी दार्शनिक मान्यताओं ने धर्म को चौपट कर दिया। धर्म का सही स्वरूप हम कैसे वीतरागता के रास्ते पर चल करके अपने चित्त को निर्मल करने, जीवन सार्थक हो जाए तो तो काम की बात हुई, और वो नहीं हो तो धोखे की बात हुई। जितनी जल्दी इस धोखे के बाहर निकल जाता है जो आदमी, उतनी जल्दी अपने लक्ष्य को साध लेता है। लक्ष्य ये है कि चित्त को कैसे वीतराग बनाए, वीत द्वेष बनाए, वीत मोह बनाए। नहीं तो हमारे साथ दुख लगे ही रहेंगे, जन्म जन्मांतरों तक दुख लगे ही रहेंगे, ये जीवन भी दुख में जाएगा और आगे भी दुख ही के जीवन आने वाले हैं। मनुष्य का जीवन मिला है और मनुष्य के जीवन में इतनी बड़ी शक्ति कुदरत ने दी है, या क्यों कहूं परमात्मा ने दी है, कि वो आत्ममुखी होकर के, स्वयंमुखी होकर के, सत्यमुखी होकर के अपने भीतर की सच्चाई को देखते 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 विकारों से मुक्त हो सकता है। और ये इतनी बड़ी शक्ति जो हमारे पास है, उसको जगाएँ नहीं, उसका उपयोग करें नहीं, और न जाने इस दार्शनिक मान्यता में, उस दार्शनिक मान्यता में, इस व्रत उपवास में, इस पर्व त्योहार में, इस कर्मकांड में, उस कर्मकांड में सारा जीवन खो दें अपना। दुर्भाग्य की बात हुई। बहुत बड़ा भाग्य होता है किसी का, बहुत बड़ा पुण्य होता है तो धर्म का शुद्ध स्वरूप सामने आता है और वो उसको ग्रहण करता है और उस रास्ते पर चलने लगता है। मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूं, बहुत भाग्यशाली मानता हूं कि मेरे पुरखे तीन पीढ़ी पहले बर्मा में जाके बसे, ऐसे धर्म देश में जाके बसे जहाँ भारत से गया हुआ शुद्ध धर्म अपने शुद्ध रूप में कायम वाले थोड़े से लोगों में, बहुत थोड़े से लोगों में, गुरु शिष्य परंपरा, गुरु शिष्य परंपरा, हर आचार्य इस बात की ज़िम्मेदारी समझता था कि मेरे मरने के पहले पहले दो चार पाँच लोग कम से कम इस विद्या में ज़रूर पक जाएँ ताकि ये विद्या आगे चले। दो चार पाँच आदमी ज़रूर सीख जाएँ। यूँ गुरु शिष्य परंपरा पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी उन्होंने संभाल करके रखा। ऐसे देश में जन्मा, भाग्य की बात हुई।
और और एक बड़े भाग्य की बात हुई कि किसी बनिए के घर में जन्मा। जात पात से कुछ मिलता मिलाता नहीं, धोखा होता है बल्कि, लेकिन फिर भी बनिए घर में जन्ने का एक लाभ हुआ कि जब कोई आदमी और विशेष करके बनिया अपना देश छोड़ करके प्रदेश में जाता है तो एक ही लक्ष्य धन कमाओ धन कमाओ, रात दिन एक ही लालसा, धन कमाए धन कमाए, इस तरह कमाए, उस तरह कमाए, ऐसे घर में जन्मा, ऐसे परिवार में जन्मा तो धन धन कमाना ही प्रमुख हो गया। पढ़ाई लिखाई ज़रूरी नहीं, धन कमाना ज़रूरी है तो ऊँची पढ़ाई भी नहीं हुई, विश्वविद्यालय की पढ़ाई हुई ही नहीं तो धन कमाने। पंद्रह सोलह वर्ष की उम्र में धन कमाओ धन कमाओ, लग गया। कोई मध्य बीसी तक आया पच्चीस एक वर्ष तो बहुत उन दिनों के वहाँ के स्टैंडर्ड के मुताबिक बहुत धन कमाया। तो अच्छा ये हुआ उससे, अगर उस अवस्था में से नहीं गुजरता तो मन में ये बात रह जाती कि जो लोग धनी हैं, मैंने तो धन कमाया नहीं, धन का सुख भोगा नहीं तो जो धनी है वो ज़रूर सुखी है। ये दुखी यही है जिनके पास धन नहीं है। अब उसमें से गुजर गया ना तो जान गया बड़े दुखियारे होते हैं। धन आ जाए घर में और धर्म नहीं आए, इससे बड़ा संताप नहीं होता, बड़ा दुखियारा हो जाता है। धर्म आए तो फिर धन हो तो न हो तो दोनों अवस्था में सुखी रहेगा। तो ऐसी अवस्था में से गुजरा, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात हुई। और जब आदमी के पास बहुत धन आता है और बड़ा दान देता है, यहाँ दिया, वहाँ दिया, बड़ी प्रसिद्धि होती है। समाज में जो सामाजिक संस्थाएँ हैं, स्कूल है, कॉलेज है, अस्पताल है, अमुक है अमुक है, उसमें कहीं प्रेसिडेंट बनाते हैं, कहीं ट्रस्टी बनाते हैं, कहीं सेक्रेटरी बनाते हैं, तो बीसों संस्थाओं के प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, अमुक अमुक, बड़ा अहंकार होता है इसका। गुजरा हूँ उसमें से, जानता हूँ, बड़ा नशा होता है। मैं प्रेसिडेंट, मैं सेक्रेटरी, मेरे हाथ में ये पावर, मेरे हाथ में ये सत्ता, मुझको ऐसे सम्मान, उसको ऐसा सम्मान। गुजरा इसमें से, कितना तनाव इकट्ठा कर लिया, कितना तनाव। बड़े सौभाग्य की बात हुई कि एक बहुत बड़े रोग का शिकार हो गया, ऐसा रोग कि जिसका आक्रमण हर पंद्रहवें दिन आ जाए, और इतना भयंकर आक्रमण आए कि डॉक्टरों के पास कोई इलाज नहीं, कोई इलाज नहीं। तो क्या करें, बेचारे मोर्फिया का इंजेक्शन देवें। उस मोर्फिया की इंजेक्शन से नशे में पड़े रहो तो 24 घंटे तक उस मोर्फिया का फिर आफ्टर इफेक्ट्स, उल्टियाँ हो, बुरा हाल हो, हर पंद्रहवें दिन ये हालत। दो चार पाँच बरस चला इस तरह से। फिर जो परिवार के डॉक्टर थे, बड़े भले परिवार के अंग जैसे ही थे, उन्होंने कहा देख भाई, ये जो हम बार बार मोर्फिया तुम्हें दे रहे हैं, कुछ वर्षों के बाद ऐसा होगा कि मोर्फिया एडिक्ट हो जाओगे, मोर्फिया का एक ऐसा नशा चढ़ जाएगा कि रोज मोर्फिया लेनी पड़ेगी, तेरे ये रोग का आक्रमण होवे या न होवे तुझको रोज मोर्फिया लेनी पड़ेगी। अरे तो कैसे जीवन होगा, रोज मोर्फिया लेनी पड़ेगी। तो देख तू बार बार अपने काम धंधे के लिए विदेशों में भागता फिरता है, एक बार काम धंधे को जरा भूल और अपने इलाज के लिए जा। हम जानते हैं कि तेरा ये जो रोग है इसका कोई इलाज नहीं, पश्चिम में भी नहीं, हमारे पास भी नहीं, लेकिन ये जो मोर्फिया है इससे जरूर निकल जाओगे, उनके पास कोई और पेन किलर मिल जाएगा तुम्हें और तुम इससे मुक्त हो जाओगे तो तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। उसकी बात सुन करके घबराया, ठीक ही बात है, तो गया। गया कई महीनों तक स्विट्जरलैंड में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, अमेरिका में, जापान में, जो ऊँचे से ऊँचे डॉक्टर थे, खूब धन फूंका, खूब समय बर्बाद किया। लौट के आया तो ये देखा कि रोग बढ़ता ही गया ज्यों ज्यों दवा की, और बढ़ता गया। आक्रमण आते ही जा रहे हैं। अरे मोर्फिया से छुटकारा, रोग से छुटकारा दूर रहा, मोर्फिया से छुटकारा कोई नहीं दे सका। बहुत प्रयत्न किए किसी ने बड़े बड़े डॉक्टरों ने प्रयत्न किया। मैं समझता हूँ मेरे लिए बड़े भाग्य की बात हुई, कोई बहुत बड़ा पुण्य था। अगर कोई डॉक्टर उस रोग को निकाल देता, ये इतना बड़ा अनमोल रत्न मुझे कहाँ मिलता। तो जब सब जगह से कोई इलाज नहीं हुआ तो एक मित्र, उस मित्र को याद करते हैं तो मन बहुत कृतज्ञता के भाव से भर जाता है। उसने कहा कि इस व्यक्ति के पास जाओ, दस दिन इसके पास साधना करके देखो, कौन जाने तुम्हारा रोग चला जाए। आखिर रोग क्या है? साइकोसोमेटिक है, मन से संबंध रखता है, और ये साधना मन के विकारों को दूर कर देगी तो हो सकता है तुम्हारा रोग चला जाए। अब मरता क्या नहीं करता, कहीं नहीं ठीक हुआ, चलो इनके पास चलो। गया हमारे गुरुदेव के पास या जी उबाखिन के पास। ऐसे ही संत पुरुष, ऐसे संत पुरुष। थोड़ी देर बात करने में बड़ी शांति मालूम होती है, सारे वातावरण में बड़ी शांति। तो कहा उनसे कि मैं आपकी एक दस दिन के शिविर में आना चाहता हूँ। तो जानते थे कि ये भारतीयों का एक लीडर है और हिंदुओं का एक लीडर है और आया है तो अच्छी बात। तो कहते हैं तो सबके लिए भाई, हिंदू हो चाहे कोई हो, ये मार्ग तो सबके लिए कल्याणकारी है और हम तुमको कोई कन्वर्ट नहीं करेंगे, तुम अपना आओ और काम करो, सबके लिए खुला है, धर्म की गंगा सबके लिए है। फिर उठते उठते हमने कह दिया कि महाराज हमको अमुक व्यक्ति ने भेजा है जो आपका भी परिचित है और हमारा मित्र है, आगे जाकर के वर्मा की सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस हो गया, उस व्यक्ति ने भेजा है, क्योंकि हमको ये एक स्पेशल टाइप की माइग्रेन होती है और पंद्रहवें दिन उसका मोर्फिया लेना पड़ता है, अटैक आने पर कोई इलाज कहीं नहीं हुआ। तो कहा मत आना हमारे पास, भूल के मत आना, हम नहीं लेंगे तुमको। अरे क्या हो गया, हमने इनको नाराज कर दिया, बात क्या हुई? तो संत है ना बड़े प्यार से समझाते हैं, तू धर्म का अवमूल्यन कर रहा है ना, इतना ऊँचा धर्म जो तेरे जन्म जन्म के भव रोगों को दूर कर देगा, जन्म जन्म के दुखों को दूर कर देगा, उसको ये सिर का दर्द निकालने के लिए इस्तेमाल करना चाहता है उसका, तुझे होश नहीं है ना? अगर जिस दिन तेरे ये बात समझ में आ जाए कि मैं अपने चित्त के विकारों को जड़ों से निकालने के लिए ये विद्या सीखने आ रहा हूँ, तो उस दिन चले आना। अरे ये सिर दर्द निकलना तो बाई प्रोडक्ट है। फिर समझाया बड़े प्यार से कि तू चीनी की इंडस्ट्री बढ़ाना चाहता है तो किस लिए बढ़ाना चाहता है? चीनी प्राप्त करने के लिए ना, शुगर प्राप्त करने के लिए ना, मोलासिस के लिए थोड़ी बढ़ाता है। मोलासिस तो बाई प्रोडक्ट है, वो तो आएगा ही, राब तो आएगी ही। ऐसे ये तो बाई प्रोडक्ट है, तो इसमें जितना जितना बढ़ेगा ये सारे शरीर के रोग, मन के रोग जो मन से संबंधित है अपने आप दूर हो जाएँगे। वो लक्ष्य लेकर के नहीं आना कभी। बात उनकी समझ में आई। अध्यात्म तो इतना महान होता है, शुद्ध धर्म इतना महान होता है, हम ये शरीर के रोग के लिए उसके पास जाएँ ना ना, हमको तो ये मन के रोग को निकालने के लिए जाना है। चला गया।
गया तो पर हिचक रही कुछ दिनों तक। हिचक क्या रही? वही पुराने लेप है ना। हम भारतीयों के लेप बहुत कठिनाई पैदा करते हैं हमारे। बार बार बचपन से पढ़ता आया, स्वधर्मे निधनं श्रेय परधर्मो भयावह भयावह। अपने धर्म में अमर भले जाओ, पराये धर्म में नहीं जाना। ये तो पराया धर्म। अरे बाप रे, बौद्धों का धर्म। और कैसे बौद्ध आत्मा को नहीं माने, परमात्मा को नहीं माने, ऐसे नास्तिक, कहीं मैं भी नास्तिक बन गया तो क्या हो जाएगा? इतना घबराऊं। फिर मन में आया कि चलो करके देखते हैं, और मन को दृढ़ किया कि साधना इनकी करूँगा, धर्म नहीं छोड़ने वाला अपना, कट्टर हिंदू ही रहूँगा, आत्मा को भी मानूँगा, परमात्मा को भी मानूँगा, और इनका एक काम करके देखता हूँ। चला तो गया किसी तरह से भी, और गुजरा उसमें से तो अरे निहाल हो गया। गुजरा उसमें से तो पता लगा क्या स्वधर्म होता है, क्या परधर्म होता है। हम मनुष्य है ना, मनुष्य के पास प्रकृति ने एक ऐसा धर्म दिया है, एक ऐसी शक्ति दी है कि वह अंतर्मुखी होकर सच्चाई को देखते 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 परम सत्य का दर्शन कर जाए। ये काम पशु नहीं कर सकता, ये काम पक्षी नहीं कर सकता, ये काम सरीसृप नहीं कर सकते, कीट पतंग नहीं कर सकते, प्रेत प्राणी नहीं कर सकते, मनुष्य कर सकता है। और ये जो काम मनुष्य कर सकता है उसको हम करें नहीं, और बाकी काम जो सब कर सकते हैं वैसा ही जीवन हम बिता दें तो पशुओं का सा जीवन बिताया ना, पर धर्म में जीवन बिता दिया ना, स्वधर्म को जगाया ही नहीं ना, बात समझ में आई। बड़े कल्याण की बात हुई, बड़े कल्याण की बात हुई, जैसे नया जीवन मिल गया। चौदह वर्ष तक उनके चरणों में बैठ करके ये विद्या सीखता रहा। चौदह वर्ष के बाद माता पिता पहले आ गए थे वहां से, बर्मा से। सूचना आई कि माता बहुत बीमार है, उसको कोई मानसिक नर्वसनेस हो गया, यहां आने की इलाज कराए, नहीं ठीक हुई। तो जानता था कि ये विद्या प्राप्त कर लेगी तो इस रोग से मुक्त हो जाएगी। तो बर्मी सरकार से पासपोर्ट का आवेदन किया। उन दिनों वो अपने नागरिकों को पासपोर्ट बाहर जाने के लिए नहीं देते थे। उनका बड़ा उपकार मानता हूं कि उनके सारे नियमों को तोड़ करके उन्होंने मुझे पासपोर्ट दिया। भारत सरकार का उपकार मानता हूं कि उन्होंने वीसा दिया इस देश में आने का, और चला आया। इसके पहले बार बार मन में एक भाव जागता था कि इस व्यक्ति से इतनी बड़ी विद्या भारत की मिली जो भारत से लुप्त हो गई, ये भारत के लोगों को मिलनी चाहिए। भारत के लोग, उनके मन में भी बार बार ये भाव था कि बर्मा पर भारत का बहुत बड़ा ऋण है, ये चुकना चाहिए। आज भारत कंगाल हो गया, विद्या नहीं है उसके पास, ये विद्या कैसे पहुंचे भारत? बार बार प्रयत्न किया उन्होंने, नहीं आ पाए। तो जब मैं आने लगा तो कहते हैं ये मत समझना तू जा रहा है, मैं जा रहा हूं, धर्म जा रहा है, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी लेके जा रहे हो, उस देश में जाकर के बर्मा का ऋण चुकाना है। और अब समय आ गया, अब विपश्यना का डंका बज गया, एक मान्यता उस देश में चली आ रही।
अनेक सदियों से चली आ रही कि भगवान बुद्ध के 2500 वर्ष के बाद ये विद्या फिर एक बार जागेगी, ब्रह्मदेश से भारत आएगी और भारत में प्रस्थापित होकर के फिर सारे विश्व में फैलेगी। ऐसी एक मान्यता चली आ रही। तो उन दिनों तो ये मान्यता बार बार सुनते थे तो लगता था कोई सांप्रदायिक मान्यता है। अरे बाबा, इतनी दिनों तक नहीं गई तो अब कैसे जाएगी? और जाएगी तो सारे भारत में फैलेगी और विश्व में फैलेगी तो विश्वल थिंकिंग है, होगा, चलो ठीक है। लेकिन यहाँ आए तो बड़ा आश्चर्य हुआ, बड़ा आश्चर्य हुआ। पहला शिविर जिसमें माता पिता बैठे और दस बारह लोग और बैठे, शिविर समाप्त हुआ तो लोगों को लाभ हुआ। माता पिता के ऋण से मुक्त हुआ। भगवान बुद्ध ने कहा, कोई व्यक्ति अपने माता पिता के ऋण से मुक्त नहीं हो सकता, बहुत कठिन है, बहुत कठिन है। सारे जीवन और कुछ नहीं करे, केवल माता पिता की सेवा ही करता जाए तो भी ऋण से मुक्त नहीं होगा। तो कैसे ऋण से मुक्त होगा? माता पिता यदि शील में स्थापित नहीं है तो उनको शील में स्थापित करने में सहायक बन जाएगा। वो शील में स्थापित है लेकिन समाधि नहीं है उनके पास, समाधि पुष्ट करने में सहायक बन जाएगा। समाधि भी है पर प्रज्ञा नहीं जागती, प्रज्ञा जगाने में सहायक हो जाएगा। प्रज्ञा जागी पर निर्वाण का साक्षात्कार नहीं हुआ, सहायक हो जाएगा, ऋण से मुक्त हुआ। मैं भी अपने माता पिता के ऋण से मुक्त हुआ। और फिर जो बाकी लोग बैठे थे शिविर में, एक स्वभाव है धर्म का, यही पस्सी को, यही पस्सी को, आओ देखो, आओ देखो। तो जो लोग और बैठे थे उन्होंने कहा कि हमारी माता बैठेगी, पिता बैठेगा, भाई बैठेगा, बहन बैठेगी, अमुक बैठेगा, अमुक बैठेगा, एक शिविर और लगाइए, एक शिविर और लगाइए। मैं बर्मी सरकार से छुट्टी लेकर आया केवल तीन महीने यहाँ रहने के लिए, लेकिन ये धर्म गंगा बहनी शुरू हुई, शिविर पर शिविर, शिविर पर शिविर, हजारों की संख्या में लोग आने लगे। बड़ा आश्चर्य हुआ। ये बात अब सही मालूम होने लगी, जिन लोगों को मैं जानता नहीं, कभी देखा नहीं, जो लोग मुझे नहीं जानते, ब्रह्मदेश से यहाँ आने पर एक लिस्ट बनाई कि भारत के कितने लोग मुझे जानते हैं, तो अपने परिवार के लोगों को छोड़ करके और लोगों की लिस्ट बनी तो संख्या सौ पर नहीं पहुँची। सौ से कम लोग मुझे जाने या मैं उनको जानूं। करोड़ों की आबादी वाला देश, और कैसे लोग खींचे आ रहे हैं, हर संप्रदाय के लोग आ रहे हैं, हर मान्यता के लोग आ रहे हैं, उनके लीडर आ रहे हैं, और फिर यहीं के नहीं, भिन्न भिन्न देशों से चले आ रहे हैं। तो भाई सचमुच विपश्यना का डंका बजा। अब समय आया है, खूब जोरों से धर्म जागने वाला है। भारत आने के कोई बर, कोई डेढ़ बरस के बाद बोधगया में शिविर चल रहा था, और उस समय यकायक एक सूचना आई कि गुरुदेव ने अपना शरीर त्याग दिया। जरा धक्का सा तो लगा, लेकिन फिर होश आया, धर्म सिखाया है ना उन्होंने। तो एक चिंतन चला मन में, माता पिता के ऋण से तो मुक्त हुआ, इस व्यक्ति के गुण ऋण से कैसे मुक्त होऊं?
माता पिता ने जन्म दिया, वो तो सांसारिक जन्म दिया, इस व्यक्ति ने जन्म दिया, वो सही जन्म दिया। ये जो दूसरा जन्म मिलता है मनुष्य को, वो सही जन्म होता है। जैसे पक्षी के दो जन्म होते हैं, एक बार अंडे के रूप में जन्मेगा और फिर उसके बाद अंडे की खोल तोड़ करके तब जन्मेगा, वो सही जन्म होगा। ऐसे ही दूसरा जन्म, माता पिता जन्म देते हैं, अविद्या की खोल में जन्म देते हैं, अविद्या की खोल तोड़ करके नया जन्म जो होता है, भीतर की सच्चाई को दिखाने वाला, वो सही जन्म, इस व्यक्ति ने सही जन्म दिया, अविद्या की खोल तोड़ करके। और चौदह वर्षों तक इतने प्यार से, इतने वात्सल्य से पकाया धर्म में, अरे इसके ऋण से कैसे मुक्त हो सकूँ? तो एक संकल्प किया कि अपना शेष जीवन, उनकी बड़ी इच्छा थी कि विपश्यना संसार में फैले, लोक कल्याण हो, अपनी प्रसिद्धि के लिए नहीं, लोक कल्याण हो, तो उनका, उनकी ये मंशा पूर्ण हो, तो अपना सारा जीवन इस काम में लगाऊँ, अधिक से अधिक लोग इस रास्ते पढ़कर अपना कल्याण साध लें, अपना कल्याण साध लें। तो देखता हूँ कि किस प्रकार लोग खिंचे हुए चले आ रहे हैं, क्योंकि उनका भी अपना पुण्य है जो उनको खींच के ला रहा है। अनेक लोग इस प्रकार के आ रहे हैं जिन्होंने किसी न किसी जीवन में कोई ऐसा सत्कर्म किया, उन्होंने विपश्यना नहीं की, लेकिन कोई सत्कर्म किया, उस सत्कर्म से और लोगों को विपश्यना मिली। ऐसा बीज जो लेकर आए, उसका फल इस समय उनको खींच के ला रहा है धर्म की ओर, ताकि उनको धर्म का बीज मिल जाए, विपश्यना का बीज मिल जाए। लेकिन एक ऐसे व्यक्ति भी देखता हूँ, ऐसे वर्ग के भी, कि जिनको पहले धर्म का बीज मिला हुआ है और अब वो इसलिए आ रहे हैं कि इसमें खूब पकें, खूब पकें और अपना भी कल्याण साध लें, अनेक लोगों के कल्याण के में सहायक हो जाएँ। तो चाहे इस तबके में हो कि जो धर्म का बीज लेने आया है, या उस तबके में हो कि जिनको धर्म का बीज तो पहले से है और अब पकने आया है, भाई ये जो विद्या मिली है, बहुत अनमोल रत्न मिला है, बहुत अनमोल रत्न मिला है, बड़े भाग्य से मिलता है, इसमें खूब पके, खूब पके, मनुष्य जीवन को सार्थक कर लें, अपना मंगल कर लें, अपना कल्याण साध लें, अपनी स्वस्थ मुक्ति साध लें, और न जाने कितनों के मंगल में, कल्याण में, स्वस्थ मुक्ति में सहायक हो जाएँ। धर्म बड़ा कल्याणकारी, बड़ा मंगलकारी, खूब जागे, खूब फैले, खूब मंगल हो, खूब कल्याण हो, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व मंगलं भवतु सर्व भला हो भला हो भला हो। विश्राम करें विश्राम करें। इतने गंभीर शब्दों के साथ कहता है, तुम्हें ही के चंगा तप काम तुम्हें करना पड़ेगा, तपना तुम्हें पड़ेगा। कोई तथागत होगा तो केवल रास्ता बताएगा। उसके बारे में ऐसा भाव बना लें कि मैं बुद्ध की शरण जा रहा हूँ क्योंकि बुद्ध मुझे तार देगा। तो बात नहीं समझ में आई ना। बोधि की शरण जा रहा हूँ। एक से अधिक बार उस व्यक्ति ने कहा, समझाया, अत्तदीप अत्तदीपा बिहरथ अत्त शरण नान्य शरण धम्म शरण नान्य शरण। कितने स्पष्ट शब्दों में कहता है, अत्तदीपा बिहरत। अपने आप को द्वीप बना करके रहो। अपनी शरण, नान्य शरण, किसी अन्य की शरण नहीं, अपनी शरण। अपनी शरण माने अपने भीतर जो धर्म जगाओ उसकी शरण। धम्मदीप, धम्म का द्वीप बनाओ, अपने भीतर धर्म का द्वीप बनाओ, उसकी शरण ग्रहण करो, न अन्य शरण, किसी अन्य की शरण नहीं, माने किसी व्यक्ति की शरण नहीं। इतने स्पष्ट शब्दों में जो व्यक्ति कहता है, अपना द्वीप बनाओ, अपने भीतर धर्म का द्वीप बनाओ। क्या द्वीप होता है? किसी महासागर में कोई यात्रा कर रहा है और बड़ा तूफान आ गया, बड़ी बड़ी लहरें, बहुत बड़ा तूफान। अब ये जहाज न जाने कब डूब जाएगा, ये नौका न जाने कब डूब जाएगी। तो उस समय लोग देखते हैं कहीं कोई आसपास द्वीप दिख जाए, कोई कोई आइलैंड दिख जाए, तो वहाँ पहुँच जाए तो कितना ही तूफान हो, हमको शरण मिल गई। ऐसे ही धर्म हमारे लिए द्वीप है और वो द्वीप हमारे भीतर। हम धर्म धारण करने लगे तो हमारे लिए द्वीप बन गया। अब चाहे जैसे तूफान जीवन में आते रहें, चाहे जैसे संकट जीवन में आते रहें, हमको शरण मिल गई।
अपने भीतर धर्म का द्वीप बनाया तो बन गए, मिल गई। स्वयं तो धर्म धारण नहीं करें और ये आशा करें कि अमुक व्यक्ति के शरण चले गए, अमुक व्यक्ति के शरण चले गए, इस देवी के, इस देवता के, इस ईश्वर के, इस ब्रह्म के, इस महापुरुष के, इस संत के, इस बुद्ध के, इस अनंत के, इसके शरण चले गए, बस वो आप ही तार देगा, वो आप ही रक्षा करेगा। तो भाई धर्म समझ में नहीं आया, बिल्कुल नहीं समझ में आया। बुद्ध में जो रतन है, शरण तीन रत्नों की है। बुद्ध में जो रतन है, धर्म में जो रतन है, संघ में जो रतन है, और कितने स्पष्ट शब्दों में समझाया, बार बार समझाया। इदम बुद्धे रतनं पणीतं, इदम धम्मे रतनं पणीतं, इदं संघे रतनं पणीतं। बुद्ध में ये रतन है, धर्म में ये ये रतन है, संघ में ये ये रतन है। गुण ही गुण बताए, ये गुण है तो बुद्ध है, ये गुण नहीं है तो ये व्यक्ति बुद्ध नहीं है, ये गुण है तो धर्म है, ये गुण नहीं है तो धर्म नहीं है, ये गुण है तो संघ है, ये गुण नहीं है तो संघ नहीं है। तो उनमें जो रतन है, शरण रतन के लिए रहे हैं ना, गुणों के लिए रहे हैं। और गुण कोई व्यक्ति तो होता नहीं कि हम कहें हे गुण हम तुम्हारी शरण आ गए तुम तार देना, क्या तारेगा? वो गुण धारण करें अपने आप तर गए। वो गुण हमारे भीतर आए, चित्त में निर्मलता आए, सद्गुण से भर जाए, अपने आप तर गए। तो धर्म धारण करना ही शरण ग्रहण करना है। और ये जो शब्द इस्तेमाल किया, गच्छामि, बुद्धं शरणं धम्मं शरणं संघं शरणं गच्छामि, गच्छामि चलता हूं, प्रतिपादन करता हूं, कदम कदम चलता हूं। बुद्ध के गुणों की ओर, धर्म के गुणों की ओर, संघ के गुणों की ओर कदम कदम चलता हूं। माने धर्म धारण करने के मार्ग पर कदम कदम चलता हूं। इस माने में तीन रत्नों की शरण है। एक संप्रदाय से किसी दूसरे संप्रदाय में दीक्षित होकर क्या मिल जाएगा? ये तो भारत का ही नहीं, सारे विश्व का बहुत बड़ा दुर्भाग्य हुआ कि धर्म के शुद्ध स्वरूप को खो बैठे। भारत का तो बहुत बड़ा दुर्भाग्य हुआ पिछले 2000 वर्षों में। <clears throat> धर्म और संप्रदाय पर्यायवाची शब्द हो गए।
जो स्पष्ट रूप से संप्रदाय है, उसके लिए धर्म शब्द इस्तेमाल होने लगा। जैसे ही धर्म की कोई बात करे, <clears throat> इतने वर्ष हुए ब्रह्मदेश से आए, जहाँ धर्म शब्द का प्रयोग करता हूँ, सुनने वाले के कान खड़े होते हैं, ये व्यक्ति कौन से धर्म की बात करेगा? बौद्ध धर्म की, कि जैन धर्म की, कि हिंदू धर्म की, कि ईसाई धर्म की, कि मुस्लिम धर्म की, कि सिख धर्म की, कौन से धर्म की बात करेगा? ये विशेषण साथ नहीं लगे तो जैसे धर्म ही नहीं होता। धर्म के साथ कोई विशेषण लगना चाहिए, कोई पुछल्ला लगना चाहिए, हिंदू का लगे, बौद्ध का लगे, जैन का लगे, ईसाई का लगे, मुस्लिम का लगे, तो धर्म है। अरे धर्म का अपना अस्तित्व है भाई, और बड़ा महान अस्तित्व है जो अनंत है। ऐसा कुदरत का कानून जिसकी हुकूमत सब पर चलती है, जिस कानून को अणु अणु धारण करता है, जो अणु अणु को धारण करता है, सजीव निर्जीव सब पर जिसकी हुकूमत चलती है, वो रित, वो विश्व का विधान, भारत में उसे धर्म कहा जाता था। वो हिंदू कैसे होगा, वो बौद्ध कैसे होगा, ईसाई कैसे होगा, जैन कैसे होगा? ये समूह है, कुछ एक लोगों के, ऐसे लोगों का समूह, ऐसे लोगों का समाज, ऐसे लोगों का संप्रदाय, जो एक किसी प्रकार की रीति नीति पालने वाले, पर्व त्योहार मनाने वाले, एक किसी प्रकार का व्रत उपवास करने वाले, एक किसी प्रकार का कोई कर्म कांड करने वाले, एक किसी प्रकार की कोई दार्शनिक मान्यता मानने वाले, तो एक समाज ऐसा, एक समाज ऐसा, एक समाज ऐसा। धर्म से लेन देन नहीं, दूर परे का भी संबंध नहीं। धर्म तो कुदरत का कानून है। जैसे कहें आग का धर्म है जलना और जलाना, तो ये कानून है, ये नियम है, ये उसका स्वभाव है। धर्म का अर्थ ही भारत में स्वभाव होता था, लक्षण होता था। गुण, धर्म, स्वभाव, लक्षण पर्यायवाची शब्द होते थे भारत में। अग्नि का स्वभाव है जलना और जलाना। अगर उसका स्वभाव जलना और जलाना नहीं हो तो वो अग्नि नहीं, उसे अग्नि कैसे कहेंगे? ऐसे ही बर्फ का स्वभाव है शीतल होना, शीतल करना, तो उसका धर्म है शीतल होना, शीतल करना। वो शीतल ही नहीं होती, शीतल करती नहीं तो बर्फ नहीं, और कुछ होगा। ठीक इसी प्रकार ये कुदरत के बंधे बंधाए नियम जो सब पर लागू होते हैं, विकारों का धर्म है व्याकुल होना, व्याकुल करना। स्वयं व्याकुल होगा, औरों को व्याकुल करेगा। जैसे ही विकार जागा, जिस व्यक्ति में जागा वो व्याकुल हो जाएगा, आसपास के सारे वातावरण को व्याकुल कर देगा।
और विकार निकल जाए, निर्विकार हो जाए तो निर्विकार चित्त का धर्म है, स्वभाव है। बहुत सुख शांति, बहुत सुख शांति अनुभव करेगा, औरों के लिए भी सुख शांति का निर्माण करेगा। ये उसका धर्म है, ये उसका स्वभाव है। इतनी सीधी सी बात धर्म की हुआ करती थी, कैसे उलझा दिया। मूल बात धर्म की छुट गई और धर्म को इन संप्रदायों के साथ जोड़ दिया तो एक तरह से धर्म लुप्त ही हो गया। फिर नए सिरे से जागे ही। हिंदू कहने वाला अपने को हिंदू कहता रहे, कोई दोष की बात नहीं उसमें। अपने पर्व त्योहार वैसे ही मनाता रहे, अपने व्रत उपवास है वैसे ही करता रहे, अपना खान पान रहन सहन वैसे ही रखे, कोई दोष की बात नहीं उसमें। पर धर्मवान तो बने। जैन अपने को जैन कहता रहे, ईसाई अपने को ईसाई कहता रहे, मुसलमान अपने को मुसलमान कहता रहे, बौद्ध अपने को बौद्ध कहता रहे, धर्मवान तो बने। बिना धर्मवान हुए हुए भी एक आदमी अपने को कहता है कि मैं कट्टर हिंदू हूँ, कट्टर बौद्ध हूँ, कट्टर जैन हूँ, कट्टर ईसाई हूँ, कट्टर मुसलमान हूँ, कट्टर सिख हूँ। रोज देखते हैं ना, धर्म का नामो निशान नहीं उस व्यक्ति में, जरा सा शील सदाचार नहीं उसमें, मन उसके वश में नहीं, मन उसका निर्मल नहीं। धर्म के तीन ही बात हैं, शरीर और वाणी से दुष्कर्म नहीं करे, सदाचार का जीवन जिए, धर्म का पहला कदम। अपने मन को वश में करे, अपने मन का मालिक बने, धर्म का दूसरा कदम। अपने मन को निर्मल करे, धर्म का तीसरा कदम। इन तीनों में से कुछ नहीं है, फिर भी अपने आप को बड़ा धर्मवान मानता है। क्यों मानता है? कि वैसे वैसे पर्व त्योहार मना रहा हूं ना, अपने संप्रदाय के जो भी हैं, वैसे वैसे कर्मकांड कर रहा हूं ना, अपने संप्रदाय के जो भी हैं, वैसी वैसी दार्शनिक मान्यता मान रहा हूं ना, एक बड़ी बीमारी, ये दार्शनिक मान्यता मानता हूं तो बड़ा धर्मवान हूं। एक नशा सारे जीवन भर चढ़ा रहता है, बेचारा धोखे में है। ये 2000 वर्ष का अंधेरा है, भूल ही गए धर्म किसको कहते हैं। तो एक एक करके, एक एक करके शिविर के दसों दिन पूरे हुए। शिविर समापन का समय आया। इस महान धर्म यज्ञ की पूर्णाहुति का समय आया। जब काम शुरू किया था तो सबने आत्मसमर्पण किया था। यह बहुत जरूरी था।
बिना आत्मसमर्पण किए इस विद्या को अच्छी तरह आजमा के नहीं देख पाते, इसके साथ पूरा पूरा न्याय नहीं कर पाते, इसलिए आत्मसमर्पण आवश्यक था। सबने खूब समर्पित भाव से काम किया। दस दिन तक भारत की इस पुरानी विद्या को स्वयं आजमा के देख लिया। दस दिन पूरे हुए। आत्मसमर्पण दस ही दिन का था। अब हर व्यक्ति आज़ाद है, स्वतंत्र है, स्वाधीन है। धर्म जब शुद्ध होता है तो वो हमें स्वाधीन बनाता है, पराधीन नहीं। वो हमें स्वतंत्र बनाता है, परतंत्र नहीं। अत्ता ही अत्तनो नाथो, हम स्वयं अपने मालिक बने। इसे धारण करने में मेरा कल्याण भी है, औरों का कल्याण भी है, तब तो समझदार आदमी धारण करेगा ही, स्वीकार करेगा ही, खूब स्वीकार करेगा। और सचमुच समझदार होगा तो केवल बुद्धि के स्तर पर स्वीकार करके नहीं रह जाएगा, केवल श्रद्धा के स्तर पर स्वीकार करके नहीं रह जाएगा, वास्तविकता के स्तर पर स्वीकार करेगा। वास्तविकता के स्तर पर स्वीकार करे तो ही धर्म धर्म होता है। तो ही कह सकते हैं कि धर्म धारण किया और तो ही उसका कल्याणकारी लाभ होता है। केवल सैद्धांतिक स्तर पर स्वीकार कर लें और उसे धारण नहीं करें तो लाभ नहीं मिलेगा। धर्म का ये जो व्यवहारिक पक्ष है, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है, यही मंगलदायी है, लाभ इसी से होता है। यहां दस दिन रह करके यही सीखा, केवल धर्म का सैद्धांतिक पक्ष ही सीखना होता तो दस दिनों तक इस धर्म के कारावास में आकर के बंदी बनने की जरूरत नहीं थी। कहीं भी बाहर प्रवचन हो सकते थे, सुन लेते, बात समझ लेते बुद्धि के स्तर पर।
कोई पुस्तक पढ़ लेते, कोई शास्त्र पढ़ लेते और समझ लेते बात को। यहाँ किस लिए आए? दस दिनों तक धर्म के व्यवहारिक पक्ष को सीखने के लिए आए, इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को कैसे प्रैक्टिस किया जाए, कैसे शील का पालन किया जाए। सचमुच शील का पालन करना है, कोई उपदेश की बात नहीं। दस दिन किया ना। सचमुच मन को वश में करना है, कोई उपदेश की बात नहीं। उपदेश तो बहुत सुनते थे, अपने मन के मालिक बनो, मन के गुलाम मत बनो। मन के गुलाम रहोगे तो बहुत दुखी रहोगे, मालिक बन जाओगे तो दुख से छुटकारा हो जाएगा। ये तो उपदेशों की बात थी, अच्छी बात थी, पर कैसे मालिक बने ये तो कभी सीखा भी नहीं। तो एक मौका मिला कि कैसे अपने मन के मालिक बने। दस ही दिन में मालिक बनने लगे ना। या तो वो हमें नचाया करता था, अब हम उसे नचाते हैं। यहां जा तो यहां जा, अब सिर पे जा, अब कंधे पे जा, अब हाथ पे जा, अब पांव पे जा, जहां जहां उसे कहीं वहां वहां उसे जाना पड़े तो हमारा गुलाम होने लगा ना, होने लगा, जरा जरा सा होने लगा। पर बात पलटी, या तो हम गुलाम थे, वो गुलाम होने लगा। तो ये प्रैक्टिस की तब हुआ ना। और भी उपदेश तो बहुत सुनते थे, मन को निर्मल करो, मन को निर्मल रखो, वीतराग बनो, वीत द्वेष बनो, वीत मोह बनो, अनासक्त बनो। उपदेश तो सुनते ही थे, कैसे बने ये तो किसी ने सिखाया नहीं। कैसे बने इसका हमने स्वयं भी कभी अभ्यास किया नहीं। बात बड़ी अच्छी लगती है कि राग होगा, द्वेष होगा तो दुखियारे ही रहेंगे, गांठें ही बांधेंगे, तनाव ही पैदा करेंगे, सुख कहां से आएगा, शांति कहां से आएगी। आसक्त रहेंगे तो तनाव ही रहेगा, गांठें ही बांधेंगे, शांति कहां से आएगी, सुख कहां से आएगा। बात तो बड़ी ठीक है, धर्म की बात तो यही होती है, लेकिन कैसे बने अनासक्त, कैसे राग का बंधन तोड़ें, राग का स्वभाव तोड़ें, कैसे द्वेष का स्वभाव तोड़ें, और वो भी केवल ऊपरी ऊपरी मानस तक नहीं, अंतर मन की गहराइयों तक, जहां उसका स्वभाव हो गया है। प्रतिक्षण या तो राग पैदा करता है या द्वेष पैदा करता है, ऐसा उसका स्वभाव हो गया है। उस स्वभाव को छोड़ना, इसमें छोड़ेंगे तो लाभ से वंचित रह जाएंगे। लेकिन जो सैद्धांतिक पक्ष है उसमें कोई बात छोड़ दी छोड़ दी, आगे जाके स्वीकार कर लेंगे।
वैसे कहने वाले ने तो बड़े प्यार से सिद्धांतिक पक्ष की बात भी बड़े प्यार से कही कि अरे इसे समझ लेगा तो बड़ा कल्याण हो जाएगा, बड़ा मंगल हो जाएगा। ये जो व्यवहारिक पक्ष है, इसमें आगे बढ़ने में बहुत बड़ा उत्साह जागेगा, प्रेरणा जागेगी। इसी भाव से कहा, लेकिन कोई बात नहीं ठीक लगे तो क्या करे, निकाल बाहर करे। जैसे कोई माँ बड़े प्यार से अपने बच्चे के लिए खीर बनाए और उसे खीर परोसे, बहुत बढ़िया ओटाया हुआ दूध, बहुत बढ़िया बासमती चावल, मीठा मेवा, और उससे बढ़कर के उसका प्यार, बहुत बढ़िया खीर बना के परोसी बच्चे को। बच्चा सिरी लाता है, मैं नहीं लूंगा। अरे क्यों भाई, बहुत स्वादिष्ट है, लेना। मैं नहीं लेता। क्या हो गया? मेरे पात्र में नहीं है ना। उसको अपना पात्र ज्यादा प्यारा है, खीर नहीं, मेरे पात्र में होनी चाहिए। क्या पात्र होता है? ये भिन्न भिन्न संप्रदायों के अपनी अपनी जो शब्दावली होती है, बड़ी आसक्ति हो जाती है उससे। हर महापुरुष जब आता है संसार में तो देखता है चारों लोग, चारों ओर लोग कितने दुखियारे हैं, कितने दुखियारे हैं। तो बड़े प्यार से इन दुखियारे लोगों को, इन रोगी लोगों को धर्म की औषधि बांटता है, धर्म का आहार देता है, ताकि ये दुखों के बाहर निकल जाएं। तो जब धर्म की बात समझाता है तो भाषा का ही प्रयोग करना पड़े ना, तो उस समाज की, उस समय की जो जनता की भाषा होगी उसी में समझाएगा, ताकि लोग उसे समझें। धीरे धीरे समय बीतता जाता है, जो समझाया गया उसको धारण करना तो छोड़ दिया, लेकिन शब्द बड़े प्यारे लगे, बस शब्दों से चिपका हो गया। जिस किसी महापुरुष की परंपरा के लोग, वो उस महापुरुष की वाणी को यही सत्य है, यही ठीक है, ऐसा चिपकाव पैदा कर लेते हैं। बात चाहे वही हो, अगर कोई कहे कि मैं तुम्हें पंचशील पालन करना सिखाऊँगा तो जो जो लोग बौद्ध परंपरा के हैं, उनका मन बड़ा खुश होगा। अरे हमारा धर्म सिखाया जा रहा है। और यूँ कह दे कि मैं तुम्हें अणुव्रत सिखाऊँगा तो जो जो जैन संप्रदाय के हैं, बड़े खुश होंगे। अरे क्या कहना, हमारा जैन धर्म सिखाया जा रहा है। और ये कह दे कि यम नियम सिखाए जा रहे हैं तो जो हिंदू संप्रदाय के होंगे, बड़े खुश होंगे, हमारा ही धर्म सिखाया जा रहा है। कोई कह दे टेन कमांडमेंट सिखा रहे हैं तो जो क्रिश्चियन परंपरा के होंगे, उस संप्रदाय के होंगे, कहें कि हमारा ही धर्म सिखाया जा रहा है। पालन कोई नहीं करता। न कोई पंचशील वाला पंचशील का पालन करता है, न अनुव्रत वाला अनुव्रत का पालन करता है, न यम नियम वाला यम नियम का पालन करता है, न टेन कमांडमेंट्स वाला टेन कमांडमेंट का पालन करता है। फिर भी इन शब्दों के साथ कितना गहरा चिपकाव, कितना गहरा चिपकाव। तो ये पात्र मेरे पात्र में खीर हो तो खाऊं। बेचारी माँ क्या करे, उसे तो बच्चे को खीर खिलानी है ना, क्या करे। अच्छा तेरे पात्र में खा ले, तेरी शब्दावली इस्तेमाल करता हूँ, तो खा तो सही इस धर्म की खीर को। तेरे पात्र में दे दिया, फिर बच्चा सिर हिलाता है, नहीं मैं नहीं खाता। अरे अब तो तेरा पात्र, तेरी शब्दावली, अब तो खा। नहीं, क्या हो गया? इसमें काला काला कंकर पड़ा है। माँ कहती है काला कंकर नहीं है रे, ये इलायची दाना है, इसका अपना स्वाद है, तो खा तो सही। मैं नहीं खाता, ये तो काला कंकर है, ये तो काला कंकर है। बेचारी माँ क्या करे, यही तो कहेगी ना, अच्छा जिसे काला कंकर समझता उसे निकाल बाहर कर, बाकी तो खा। जिस दिन समझ में आ जाएगा कि इसका भी अपना स्वाद है, उस दिन खा लेना उसे। अब उसे निकाल, बाकी तो खा। बावला बच्चा हो, सारी खीर फेंक दे, इसमें काला कंकर था, इसमें काला कंकर था, अपनी ही हानि करे ना। ऐसे ही धर्म के क्षेत्र में आए हो, शुद्ध धर्म के क्षेत्र में आए हो, जहाँ सिद्धांतों की बात सुनी, वहाँ कोई बात काले कंकर जैसी लगे तो उसे निकालो, बाकी तो खाओ। ये बात सैद्धांतिक पक्ष की, व्यवहारिक पक्ष में तो निकालने को कुछ है ही नहीं। शील है, समाधि है, प्रज्ञा है, शील है, समाधि है, प्रज्ञा है। धर्म बड़ा परिपूर्ण होता है। व्यवहारिक पक्ष वाला धर्म बड़ा परिपूर्ण होता है, उसमें और कुछ जोड़ने की जरूरत नहीं होती। बड़ा परिशुद्ध होता है, उसमें से कुछ निकालने की जरूरत नहीं होती। तो ये व्यवहारिक पक्ष है और वही हमारे लिए प्रमुख है।
पश्चिम देशों में एक कहानी चलती है। कोई एक युवा प्रोफेसर, बहुत पढ़ा लिखा, अपने नाम के पीछे वर्णमाला के बहुत से अक्षर लगाए हुए एक जहाज़ में यात्रा कर रहा। जीवन का अनुभव नहीं है अभी, पढ़ा लिखा बहुत। उसी जहाज़ में अनेक नाविक लोग, उनमें से एक नाविक, एक खलासी, बूढ़ा खलासी, बिल्कुल अनपढ़। वो कभी-कभी प्रोफेसर साहब के केबिन में चला जाए और उनकी बातें सुने। अरे इतना विद्वान, इतना पंडित, अवाक रह के सुनता रह जाए। एक दिन बहुत सी बातें सुन के जाने लगा तो प्रोफेसर ने पूछ लिया, अरे बूढ़े, तूने जियोलॉजी पढ़ी है? वो क्या होती है महाराज, हमने तो नाम ही नहीं सुना। अरे इस धरती का एक शास्त्र होता है, तूने पढ़ा है वो? महाराज मेरे लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर, न कोई स्कूल गया, न कोई कॉलेज गया, न लिखना आए न पढ़ना आए, मैं क्या पढ़ता। अरे बूढ़े, तूने अपनी एक चौथाई जिंदगी बर्बाद कर दी। बूढ़ा बड़ा दुखी, बड़ा उदास, इतना बड़ा विद्वान कहता है तो सचमुच मैंने अपनी एक चौथाई जिंदगी बर्बाद कर दी। दूसरे दिन फिर बहुत से पांडित्यपूर्ण बातें होने के बाद फिर प्रोफेसर साहब ने पूछ लिया, अरे बूढ़े, तूने ओशनोलॉजी पढ़ी है? वो क्या होती है महाराज? अरे इस समुद्र का भी एक शास्त्र होता है, पढ़ा तूने? कहा ना महाराज, कुछ नहीं पढ़ा। अरे मूर्ख कहीं के, तूने अपनी आधी जिंदगी चौपट कर दी। बड़ा उदास, आधी जिंदगी चौपट कर दी हमने। तीसरे दिन फिर पूछ लिया, अरे बूढ़े, तूने मटीरियोलॉजी पढ़ी है? वो क्या होती है महाराज? ये तो बड़ा अजीब सा नाम है। अरे इस ऋतु का, हवा का, पानी का, मौसम का, इसका भी एक शास्त्र होता है, पढ़ा? कहा ना महाराज, कुछ नहीं पढ़ा। अरे बूढ़े, तूने अपनी तीन चौथाई जिंदगी बर्बाद कर दी। जिस धरती पर रहता है उसका शास्त्र नहीं पढ़ा, जिस समुद्र में रोज यात्रा करता है उसका शास्त्र नहीं पढ़ा, जिस हवा, पानी, मौसम, ऋतु से रोज तेरा वास्ता पड़ता है उसका भी शास्त्र नहीं पढ़ा। बड़ा निकम्मा आदमी, तीन चौथाई जिंदगी बर्बाद कर दी। बूढ़ा बड़ा उदास, तीन चौथाई जिंदगी हमने बर्बाद कर दी। दूसरे दिन बूढ़े की बारी आई, भागा भागा आया, प्रोफेसर साहब, प्रोफेसर साहब, आपने स्विमोलॉजी पढ़ी? वो क्या होता है? आपने तैरना सीखा कि नहीं? नहीं भाई, मैंने तो तैरना नहीं सीखा।
तो प्रोफेसर साहब, आपने अपनी सारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। इस जहाज़ को टक्कर लग गई है और ये डूबने ही वाला है। वो सामने तट दिखाई देता है, किनारा दिखाई देता है। जिनको जिनको तैरना आता है वो तो पहुँच जाएँगे, जिनको नहीं तैरना आता वो तो डूब के मरेंगे ही। महाराज, आपने तो अपनी सारी ज़िंदगी खराब कर दी। अरे दुनिया भर की लोजी पढ़ लेंगे और स्विमोलॉजी नहीं पढ़ेंगे तो ये सारी लोजियाँ क्या काम आई रे? तरना है ना भव सागर को पार करके तैरना है ना, दुख सागर को पार करके तैरना है ना, और तैरना जाने नहीं, तैरने का भी शास्त्र ही पढ़ें, पाँव नहीं रखें पानी में। अरे कैसा पागलपन छाया हुआ। धर्म धारण करना नहीं सीखेंगे, धर्म की बातें खूब करेंगे, सिद्धांतों की बातें खूब करेंगे, तर्क खूब करेंगे, शास्त्र खूब पढ़ेंगे, कैसे धारण करें ये नहीं सीखेंगे तो क्या मिलने वाला है? धर्म तो धारण करने के लिए होता है। बहुत ठंड लगती हो और खूंटी पर कोट टंगा हो और बढ़ बढ़ के बातें करे, ठंड के मारे तो धूज रहा है, कांप रहा है, मेरे पास इतना बढ़िया कोट है, ऐसे वुस्टेड वूल का बना हुआ, इतना गर्म, इतना बढ़िया, क्या काम आया रे? पहनता नहीं ना उसको, उसको खूंटी पर टांग रखा है ना। ऐसे ही धर्म पुस्तकों में है ना, तो धारण तो नहीं करता ना, तेरे क्या काम आया रे? जब तक धारण न करें तब तक धर्म जरा सा भी कल्याण नहीं करता हमारा। हमारा कल्याण उसी दिन शुरू होता है जिस दिन धर्म धारण करने का कदम उठाना शुरू करते हैं। यहाँ दस दिन रहकर यही किया, बुद्धि विलास के लिए नहीं आए, वाणी विलास के लिए नहीं आए, किसी सिद्धांत को ऊँचा सिद्ध करने के लिए नहीं आए, किसी सिद्धांत को नीचा सिद्ध करने के लिए नहीं आए, धारण करने आए। दस दिन में कितना काम करते, बहुत थोड़ा समय होता है। एक नन्ना सा कदम उठा, जो कुछ किया दस दिन में उसका अवमूल्यन नहीं कर रहा, डिवैल्यूएशन नहीं कर रहा, बहुत कीमती है ये भी, पर साथ साथ ये भी समझना चाहिए कि बहुत लंबा मार्ग है, अभी तो पहला कदम उठाया है, बहुत लंबा मार्ग है। पर भाई ये पहला कदम ही कितना कीमती है रे। जिस व्यक्ति ने सही दिशा में सही मार्ग पर पहला कदम उठा लिया, उससे ये आशा की जा सकती है कि वो दूसरा भी उठाएगा, तीसरा भी उठाएगा, यूँ कदम कदम चलते चलते अंतिम लक्ष्य तक पहुँच जाएगा। जिस बेचारे ने जीवन भर पहला कदम ही नहीं उठाया, मुक्ति के मार्ग पर चलने का पहला कदम ही नहीं उठाया, उससे कैसे आशा की जाए कि वो मुक्त हो जाएगा? तो इस माने में बहुत मूल्यवान, लेकिन साथ साथ ये भी कि पहला ही कदम है, काम बहुत करना है, अभी बहुत लंबी यात्रा है। इन दस दिनों में तो बस ये हुआ कि जैसे बहुत उपजाऊ धरती में कोई बहुत बढ़िया बीज बो दिया गया और वो बीज अंकुरित होकर के फूटा, एक नन्हे से पौधे के रूप में फूटा, बस इतना ही काम। अब उस पौधे की बहुत देखभाल करनी होगी। जो कुशल माली होता है वो बड़े बड़े पेड़ों की सेवा नहीं करता। जो नन्ही नन्ही पौध है, नन्हे नन्हे पौधे हैं, उनकी बहुत देखभाल करता है। चारों ओर बाड़ लगा देता है, कोई गाय बकरी आके न चल जाए। समय पर पानी, समय पर धूप, समय पर छां, बहुत सेवा करता है। यूँ सेवा करते करते वो नन्ना सा बिरुआ बढ़ते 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 विशाल वृक्ष का रूप धारण कर लेता है। बहुत गहरी जड़ों वाला, बहुत मोटे तनु वा, तने वाला, तब वो सेवा नहीं चाहता। क्या सेवा की ज़रूरत है उसे? कोई बाड़ बाड़ लगाने की ज़रूरत नहीं। कौन गाय बकरी आके उसे चढ़ जाएगी? अब उसको पानी देने की, धूप देने की, छां देने की ज़रूरत नहीं। वो अपनी ज़रूरतें प्रकृति से खुद ही ले लेता है। हमारी जरा भी सेवा नहीं लेता। अब तो बदले में हमारी सेवा करने लगता है, खूब सेवा करता है। जो कुछ उपजाता है हमारे लिए ही उपजाता है, उपजाता है और हमें देता है, उपजाता है और हमें देता है, हमारी सेवा करने लगा। ठीक ऐसे ही ये धर्म का बिरुआ है। अभी नन्ना सा है, बहुत सेवा चाहेगा, बड़ी सेवा करनी पड़ेगी, चारों ओर बाड़ लगा के रखनी पड़ेगी, कोई गाय बकरी आके ना चल जाए। समय पर धूप, समय पर छां, समय पर पानी, खूब सेवा। और ये बढ़ते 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 जब विशाल वृक्ष का रूप धारण कर लेगा, बहुत गहरी जड़ों वाला, बहुत मोटे तने वाला, इसको सेवा की ज़रूरत नहीं। फिर ये हमारी सेवा करने लगेगा, खूब सेवा करेगा, देगा ही देगा हमें। अरे ऐसी शीतल छां देगा, धर्म का वृक्ष है ना, ऐसी शीतल छां देगा जैसी कभी देखी नहीं, ऐसे सुंदर फूल देगा कभी देखे नहीं, ऐसे मीठे फल देगा कभी चखे नहीं, देगा ही देगा। इस वक्त तो इसकी सेवा करनी पड़ेगी, बाड़ लगाए रखनी पड़ेगी, नहीं तो कोई न कोई गाय बकरियाँ चढ़ ही जाएगी। क्या बाड़ लगाएँगे? कौन गाय बकरियाँ इसे चढ़ जाएगी?
जैसे कहा, भिन्न भिन्न मत मतांतरों के लोग धर्म की गंगा के पास आते हैं, शिविर में शामिल होते हैं, अपनी अपनी मान्यताएँ लेकर आते हैं, काम करते हैं, बात समझ में आने लगती है, बड़ी श्रद्धा से काम करते हैं, लाभ होता है। लेकिन जब घर लौट के जाते हैं तो घर वाले प्रश्न करेंगे, परिवार के लोग प्रश्न करेंगे, रिश्तेदार प्रश्न करेंगे, मित्र के मित्र प्रश्न प्रश्न करेंगे और समाज के लोग प्रश्न करेंगे, कहाँ गया था, अरे क्या सीखा वहाँ पर? तो धर्म में गोपनीय तो कुछ है नहीं, जो सीखा वो बता दोगे। और कोई ऐसा उलझा हुआ व्यक्ति होगा वो, ये क्या करने गया तो, ये तो अपना धर्म नहीं है, ये तो पराया धर्म है, और पराया धर्म तो बड़ा भयावह, बड़ा खतरनाक, तू कहाँ चला गया? बेचारा कच्चा पक्का साधक होता है, घबरा जाता है, अरे पराया धर्म सचमुच मैं कहाँ चला गया, मैंने क्या कर दिया? सुबह शाम की साधना बंद, बस गाय बकरियाँ चढ़ ही गई, और बाढ़ लगाए रखेगा तो कोई गाय बकरियाँ नहीं चलेगी। क्या बाढ़ लगाएगा? जब कहीं ऐसे प्रश्न उठेंगे, प्रश्न तो उठने ही वाले हैं, जैसे ही अपने समाज के लोगों के पास जाओगे वो प्रश्न उठाएँगे ही। तो उनको उत्तर देने के लिए, समझाने के लिए ये बाढ़ है कि भाई वहाँ जाकर के मैंने जो कुछ सीखा वो वही सीखा जो इस बाढ़ के भीतर है। ये जो बिरुआ है ना, बाढ़ के भीतर क्या बिरुआ है, क्या सीखा वहाँ मैंने शील कैसे पालन करूँ, सदाचार का जीवन कैसे जीऊं, ये सीखा। बताओ इसमें क्या खोट है, इसमें क्या बुराई है, क्या जवाब देगा, क्या खोट बताएगा? और इस बाढ़ के भीतर जो बिरुआ है उसकी, उसका दूसरा पक्ष, दूसरा कदम कि मन को वश में करने सीखा, और वो भी सांस के सहारे, किसी संप्रदाय में बंद करने। बताओ क्या दोष है, क्या दोष बताएगा? और तीसरी बात कि यहाँ अपनी प्रज्ञा जगानी सीखी, और प्रज्ञा जगा करके केवल ऊपर ऊपर के विकार नहीं, अंतर मन की गहराइयों के विकार निकालने सीखे, और सो भी शरीर की संवेदनाओं के आधार पर, जो सबकी एक जैसी होती है, जैसे सांस सबका होता है वैसे शरीर की संवेदना सबकी होती है, उसके सहारे मैंने विकार निकालना सीखा। क्या दोष है, क्या दोष बताएगा? इस तीनों को छोड़ करके चौथी बात नहीं। ये जो दार्शनिक मान्यताओं की बात है, झगड़ों की बात है, ये सारी इस बाढ़ के बाहर। अंदर तो शील समाधि प्रज्ञा, शील समाधि प्रज्ञा, और कुछ नहीं। बाहर का झगड़ा बाहर का झगड़ा, उससे हमको लेन देन नहीं।
क्या विरोध करेगा? कोई विरोध नहीं करेगा तो बस बच गया अपना बिरुआ। कोई गाय बकरियाँ नहीं खाएगी, काम में लगे रहेंगे। और फिर रोज इसको पानी देना पड़ेगा, रोज सींचना पड़ेगा। कैसे सींचोगे? रोज सुबह शाम सुबह शाम एक एक घंटे, एक एक घंटे साधना करनी ही होगी। ये छूट जाएगा तो सींचना बंद हो जाएगा, तो ये बिरवा मुरझा जाएगा, सूख जाएगा, बढ़ेगा नहीं, फल कैसे देगा? सुबह शाम सुबह शाम एक एक घंटे अनिवार्य बात है। कोई कोई साधक कहता है, अरे बाबा ये क्या नमाज गले में पड़ गई, रोज के दो घंटे कहाँ से लाए हम? इतने काम वाला व्यक्ति सुबह एक घंटा शाम एक घंटा कहाँ से, चौबीस घंटे में से दो घंटे दे दें इसको, हमसे नहीं होगा। एक बार मन को दृढ़ कर ले, जैसे यहाँ पर अधिष्ठान शुरू किया, मन को दृढ़ किया, एक घंटे बिना पाँव खोले, बिना हाथ खोले, बिना आँख खोले बैठूँगा ही, और कितनी पीड़ा हुई, बैठना मुश्किल हो गया, फिर भी हिम्मत करके बैठे रहा, तो दो चार पाँच दिन होते होते आसान हो गया बैठना। ऐसे ही अधिष्ठान करे कि मेरी चाहे जितनी हानि हो, मैं सुबह शाम एक एक घंटे बैठूँगा ही और एक साल तक बैठूँगा। एक साल का अधिष्ठान करे। जो जो लोग साधना छोड़ देते हैं, खूब समझते हैं लाभ है इससे, बड़ा अच्छा है, छोड़ देते हैं। जो जो छोड़ देते हैं वो सारे के सारे पहले साल भर में छोड़ देते हैं। जिस व्यक्ति ने साल भर निभा लिया वो जीवन भर निभाएगा, फिर नहीं छूटती। और साल भर जो निभा रहा है उसी में ये बात समझ में आने लगेगी कि जो मैं सुबह शाम सुबह शाम एक एक घंटा दे रहा हूँ, अपना समय बर्बाद नहीं कर रहा, अपने समय का सदुपयोग कर रहा हूँ। जो व्यक्ति जिस किसी ज़िम्मेदारी में है, जिस तरह काम में, धंधे में, जो ज़िम्मेदारी उस व्यक्ति की है, देखिएगा ये साधना बड़ी काम आने लगी। दो घंटा खराब कहाँ हो रहे हैं? एक बात तो बड़ी जल्दी यही समझ में आने लगेगी कि रोज आठ घंटे सोने वाला व्यक्ति सुबह शाम घंटे घंटे विपश्यना करे तो अब सात घंटे में उसकी नींद पूरी हो जाएगी। आठ घंटे सोने की ज़रूरत नहीं। जो रोज सात घंटे सोने वाला छह घंटे में नींद पूरी हो जाएगी। छह घंटे सोने वाला पाँच घंटे में नींद पूरी हो जाएगी। घंटा भर तो नींद से ही निकल आएगा, आसानी से निकल आएगा। और जागने पर वे कहाँ जागते हैं? यहाँ आलस में पड़े रहे, वहाँ आलस में कितना समय खोते हैं। विपश्ची साधक एक एक क्षण की कीमत जान गया, समय खोएगा नहीं। जागा तो लग गया काम में, अपना समय नहीं बर्बाद करेगा, कितना समय बचेगा। और फिर काम करने की ताकत इतनी बढ़ जाएगी।
जो व्यक्ति जो ज़िम्मेदारी का काम कर रहा है, देखिएगा पहले जिस काम को आठ घंटे में पूरा करता था और थक कर चूर चूर हो जाता था, अब देखिएगा उतना ही काम सात घंटे में पूरा हो गया, छह घंटे में पूरा हो गया और बड़ी ताजगी बनी हुई है, कहीं थकान नहीं है। ये सुबह शाम की बैठक का फल क्यों ऐसा होता है? रोज सुबह शाम विपश्यना करते हैं तो कोई कर्मकांड नहीं पूरा कर रहे, अपने मन को निर्मल करने का काम कर रहे हैं। मन जब निर्मल नहीं होता है तो उलझा रहता है, भीतर जाले रहते हैं। जैसी कोई समस्या आई सामने तो निर्णय नहीं ले पाता, ये करूँ कि वो करूँ, ये ठीक रहेगा कि वो ठीक रहेगा। और इस तरह से हिचक, हिचकता हुआ निर्णय करता है तो अक्सर गलत निर्णय करता है। अब विपश्यना से मन अधिक निर्मल होता चला जाएगा, प्रांजल होता चला जाएगा, तो जैसी कोई समस्या आएगी तुरंत उसकी गहराई में जाएगा, उसके कारण को समझेगा, तुरंत समाधान होगा, तुरंत निर्णय लेगा और सही निर्णय लेगा, तो समय बचा। काम करने की ताकत बढ़ जाती है, बहुत बढ़ जाती है। एक बहुत उज्जवल उदाहरण हमारे गुरुदेव सियाजी उबा खिन का, बहुत गरीब घर में जन्मे, माता पिता के पास इतना पैसा नहीं था कि ऊँची पढ़ाई कर सके, मैट्रिक तक की पढ़ाई की, सरकार ने वजीफा दिया, स्कॉलरशिप दिया, लेकिन फिर भी कॉलेज की पढ़ाई नहीं कर सके। जीवन यापन के लिए इधर उधर नौकरी ढूंढते ढूंढते करेगा, उसके मन में बेचैनी हो गया, साधना नहीं किया, साधना नहीं की, फिर तो स्वभाव हो जाएगा, जीवन का एक अंग हो जाएगा, जीवनचर्या का एक भाग हो जाएगा, कुछ नहीं करना पड़ेगा। ये साल भर तो मन को मजबूत करके काम करना ही होगा। सुबह शाम, सुबह शाम, एक एक घंटे, एक एक घंटे। और इसके अतिरिक्त जब रात को सोने के लिए बिस्तर पर लेटेंगे तो आँख बंद करके लेटे लेटे जहाँ कहीं शरीर में कोई संवेदना मिल रही है, अनित्य है, अनित्य, विधिवत सिर से पाँव तक, पाँव से सिर तक जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि सोना सोने के लिए लेटे हैं, नींद आ रही है, आनी चाहिए। बस पाँच मिनट देख लिया, अनिच्चा अनिच्चा अनिच्चा, नींद आ गई, सो गए, बड़ी अच्छी बात। सुबह जाग हुई, जाग होते ही पहला काम, पहला काम शरीर में संवेदना कहाँ है, संवेदना को जानते जानते सोएँगे, संवेदना को जानते जानते जागेंगे। अरे बड़ा मंगल होता है, बहुत लाभ होता है। ये जो हमने संवेदना को जानने का काम शुरू कर दिया सोने के पहले, तो सो कौन गया? चेतन चित्त सो गया। और चेतन को तो लगा दिया इस काम में, अब इसी काम में लगा है अनिच्चा अनिच्चा अनिच्चा, रिएक्ट मत कर, प्रतिक्रिया मत कर, बस देखे जा प्रतिक्रिया। अरे बहुत बड़ा काम हो जाता है। तो ये सोने के पहले का पाँच मिनट और जागते ही पाँच मिनट, ये भी अनिवार्य।
और एक, वो अनिवार्य नहीं, जहाँ जहाँ संभव हो, जिस नगर में, जिस गाँव में, जिस मोहल्ले में, जिस गली में एक से ज़्यादा विपश्यी साधक रहते हों तो वो मिल करके हफ़्ते में एक बार कोई ऐसा स्थान निश्चित कर लें, कोई समय निश्चित कर लें, उसमें साथ बैठ करके एक घंटा विपश्यना करें। ये सामूहिक साधना बहुत लाभ पहुंचाती है। संभव हो वहीं करें, है ही नहीं कोई साथी नहीं है तो क्या करें? अगर हो तो इसका लाभ लेना चाहिए। सप्ताह भर में कोई ऐसा तूफ़ान आया, जिस तूफ़ान की वजह से मन ने समता खो दी, संतुलन खो दिया, अब विपश्यना के आनापानी नहीं होती, मन टिकता ही नहीं जरा सा। दस पंद्रह भाई बहनों के साथ, गुरु भाई, गुरु बहनों के साथ बैठ करके एक घंटा ध्यान किया। न जाने उनमें से किसकी साधना बहुत तेज हो रही है, बहुत अच्छी हो रही है। और साधना अच्छी होती है तो अपने भीतर ही तरंगे नहीं जागती, बाहर फैलती है। तो सारे वातावरण में धर्म की तरंगे, बस उसका लाभ मिला, अपनी बैटरी भी चार्ज हो गई। फिर सप्ताह भर खूब अच्छा काम होने लगा। कमज़ोरी आई, सबके साथ बैठे, फिर अपनी बैटरी चार्ज हो गई। ये सामूहिक साधना बहुत कल्याणकारी होती है, लेकिन जहाँ जहाँ संभव हो, जहाँ पर लोग हों और अब सामूहिक साधना वहाँ नहीं हो रही है, वहाँ प्रयत्न करके सामूहिक साधना का कोई आयोजन करें। और इसके बाद फिर अनिवार्य, साल में एक बार, कम से कम एक बार साल में दस दिन दस दिन अपने भीतर धर्म की गंगा में डुबकी लगानी ही है। जिसको सचमुच धर्म में पकना है, जिसको सचमुच इस रास्ते आगे बढ़ना है, ये अनिवार्य है। जैसे आदमी साल में दस पंद्रह दिन छुट्टियाँ मनाने चला जाता है, पहाड़ों पर चला जाता है, समुद्र तट पर चला जाता है। अरे अब अपना पहाड़ भीतर ही है, समुद्र तट भीतर ही है। दस दिन बस डुबकी लगाओ भीतर और बाहर निकलोगे तो इतने फ्रेश होके निकलोगे। इतनी ताजगी के साथ सारे साल भर चाहे सो मुसीबत आए उसको सामना करने की ताकत आ जाएगी। ये बहुत आवश्यक है। ऐसे किसी शिविर में आए, किसी साधना स्थल पर आए, अच्छी बात, उसके वातावरण का, उसके वायुमंडल का, उसके धर्म की तरंगों का लाभ मिलेगा। नहीं आ सके, चिंता की बात नहीं। धर्म हमको स्वाधीन बनना सिखाता है। अपना स्वयं शिविर लगाएँ, खुद ही अपना शिविर लगाएँ। कोई एक स्थान, एक कमरा कहीं एकांत मिल जाए, अपने आप को बाहर की दुनिया से काट लिया और उस कमरे में है, बस इतनी सुविधा हो कि कोई व्यक्ति सुबह और दोपहर का भोजन ला के दे दे, बाकी दुनिया से बिल्कुल काट लिया। और सारी बात तो जानी हुई है, ठीक इसी प्रकार काम करना है। तीन रत्नों की शरण लेंगे, आठ शील लेंगे, धर्म को समर्पित हो जाएँगे और काम शुरू कर देंगे। तीन, साढ़े तीन दिन आना पाना, उसके बाद विपश्यना। बस सारी की सारी विधि तो यही है, यही नियम है, यही अनुशासन है, यही समय सारणी है। अपना स्वयं शिविर लगाएँगे। स्वयं शिविर लगाने के पहले अगर याद रहे तो अपने मार्गदर्शक को सूचना भेज दें कि अमुक दिन अमुक जगह मैं अपना स्वयं शिविर लगा रहा हूँ या लगा रही हूँ। अच्छा है, मार्गदर्शक क्या करेगा? मार्गदर्शक अपने मंगल मैत्री देगा, काम तो खुद को ही करना पड़ेगा। लेकिन कभी किसी कारण से सूचना नहीं दे सके तो मन में कमजोरी नहीं आए। हमने अपने मार्गदर्शक को सूचना ही नहीं दी, हमारा शिविर कैसे सफल होगा? घबराए नहीं, जरूर सफल होगा। मंगल मैत्री फिर भी मिलेगी, कोई चमत्कार की बात नहीं है। सारा का सारा धर्म, कुदरत का कानून, विश्व का विधान, नियमों के अनुसार सारी बात चलती है। होता क्या है समझें, जिस समय कोई व्यक्ति अपने भीतर कोई विकार जगाता है, क्रोध जगाए, वासना जगाए, भय जगाए, जो विकार जगाता है, हर विकार की अपनी तरंग होती है, हर शब्द की अपनी तरंग होती है। विकार जगाए एक तरह की तरंग, क्रोध जगाया क्रोध की एक प्रकार की तरंग। अब सारे विश्व में जहाँ जहाँ इस प्रकार की तरंग है उसके साथ ये समरस हो जाएगा, ट्यून अप हो जाएगा। तो बाहर इस प्रकार की जितनी तरंग है उसके साथ ट्यून अप होकर के अपने तरंग को और तेज कर लेगा। जो क्रोध जगा है वो बाहर की तरंगों से मिल करके और तेज हो गया। ठीक इसी प्रकार साधना करने बैठोगे तो भले थोड़ा थोड़े क्षण ही ऐसे मिलते हों, वीतरागता के क्षण, वीत द्वेषता के, वीत मोह के। वीत राग का जो तरंग है, जब उसको हमने पैदा किया, वो तरंग जागी तो सारे विश्व में आज के पहले भी जो संत हुए, आज भी जो संत हैं, उनकी वीतरागता की तरंगों के साथ अपने आप समरस होने लगा, तो बल मिलने लगा, मंगल मैत्री मिलने लगी ना। और क्या मंगल मैत्री होती है? एक घटना पैगंबर मोहम्मद साहब के जीवन की, जैसे सभी संतों के जीवन में होता है, जीवन काल में बहुत से लोग विरोधी हो जाते हैं। इनके जीवन में भी ऐसा हुआ, कुछ लोग बड़े विरोधी हो गए। एक इनका ही अपना शिष्य जो प्रमुख शिष्य था कभी, इनसे लड़के अलग चला गया और बड़ी निंदा करे इनकी, इनकी निंदा करे, इनकी शिक्षा की निंदा करे। किसी दूसरे शिष्य ने सुनी ये बात तो आया पैगंबर साहब के पास कि वो आपका वो पुराना शिष्य था ना, आजकल बड़ी बेतुकी बातें करता है, आपके खिलाफ बोलता है, धर्म के खिलाफ बोलता है, बेचारा समझा नहीं, उलझा हुआ है, इसलिए इतना अकुशल काम कर रहा है। आप मेरे साथ चलिए, उसे समझा दीजिए तो ये गलती करना बंद कर देगा। संत आदमी थे, कहा चलो भाई समझा देंगे, हमारा क्या बिगड़ता है। गए, दोनों के दोनों पहुँचे उसके पास। अब इसके पहले कि पैगंबर साहब कुछ बोले, ये जो साथी आया था ये वकील बन गया, ये समझाने लगा। और समझाते समझाते आपस में तू तू मैं मैं हो गई, लड़ाई हो गई, गाली गलौज हो गई, हाथापाई होने लगी, तो पैगंबर साहब खिसक गए। इसने देखा हमारे गुरु बड़े अजीब, जब बात बड़ी हाथापाई हुई तो तो निकल गए, तो भागा उनके पीछे पीछे। आपने ये क्या किया महाराज, उस वक्त तो आपकी जरूरत थी और आप चले आए। अरे तू नहीं जानता, मैं जानता हूँ। जैसे ही तूने गाली गलौज शुरू किया, क्रोध जगाया, वैसे ही सारे फरिश्ते चले गए। तो मैं क्या करता, मैं भी चला गया। अरे जहाँ झगड़े फसाद होते हैं वहाँ कोई सम्यक देव कैसे रहेगा, कोई फरिश्ता कैसे रहेगा? उसको तो अपनी तरंगे मिलेगी वहीं रहेगा ना। ऐसी तरंगों में, लड़ाई झगड़ों की तरंगों में तो कोई शैतान ही रहेगा, कोई दुर्देव ही रहेगा, सम्यक देव कैसे रहेगा? तरंगें जैसी हम पैदा कर रहे हैं ठीक वैसी ही तरंगों के साथ हम समरस होंगे। हमारे रेडियो की सुई को जिस मीटर बैंड पर हमने लगाया, उस मीटर बैंड की क्या तरंग है, अब हजारों मील दूर कोई ब्रॉडकास्ट हो रहा है उसके साथ समरस हो जाएगा। प्रकृति का नियम है, कुदरत का नियम है, तो घबराना नहीं। सूचना नहीं दी तो भी मंगल मैत्री मिलेगी, धर्म का बल मिलेगा और स्वाधीन होना सीखोगे। ऐसे दस दिन का स्वयं शिविर लगाओ। ये जो रोज सुबह शाम सुबह शाम एक एक घंटे, रात को सोते वक्त पाँच मिनट, जागते ही पाँच मिनट, और हो सके तो सप्ताह में एक बार सामूहिक साधना की एक घंटा, और फिर अनिवार्य साल में दस दिन का शिविर, ये अनिवार्य है। ये कम से कम है। किसी के पास इससे ज्यादा समय हो तो कोई रोक नहीं, इससे ज्यादा समय। जब अपना काम कर रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी पर लगे हैं, जो आदमी जिस जिम्मेदारी पर हो, उस समय वही अपना ध्यान है, वही अपनी विपश्यना है, सारा ध्यान उस काम में लगाएँगे। लेकिन जैसे ही काम से निवृत्त हुए, भले दस मिनट का ही अवकाश मिला, काम करते करते दस मिनट कोई काम नहीं है, तो आँखें खुली है, मन भीतर है, अनिच्छा अनिच्छा अनिच्छा। गए कहीं किसी ऑफिस में और वेट करना पड़ा बाहर, वेट कर रहे हैं, आँखें खुली है, मन भीतर है, अनिच्छा अनिच्छा अनिच्छा, कल्याण हो गया ना। ये नहीं जाने तो क्या करे कि देख मुझको बाहर बैठा दिया, घंटे भर तक हमारा समय खराब कर दिया, बड़ा अहंकारी है, उसके उसके प्रति क्रोध ही क्रोध, द्वेष ही द्वेष। अरे तू क्रोध के बीज बोता है, अब अंधकार पैदा करता है, आगे के लिए अंधकार पैदा करता है, अब दुख पैदा करता है, आगे के लिए दुख पैदा करता है। विपश्चित साधक ठीक विपश्चित साधक हुआ कभी नहीं करेगा। एक घंटा वेट करना तो करना ही पड़ेगा भाई, इतने समय का उपयोग करें ना, तेरा मंगल हो, तेरा कल्याण हो, तेरा भला हो। तो जो बीज बोता है वो प्रकाश का बीज है, अपने सुख शांति का बीज है। अब भी प्रकाश, आगे भी प्रकाश, अब भी सुख शांति, आगे भी सुख शांति। इस तरह से इस समय का उपयोग करना है। मनुष्य का जीवन बड़ा कीमती जीवन। जिस वक्त काम कर रहे हैं उस वक्त संवेदना देखने की जरूरत नहीं, सारा ध्यान काम में हो ताकि वो काम खूब सफल हो। काम से निवृत्त होते ही जितना समय है, आँख खोले खोले भी, आँख बंद करके ध्यान नहीं, आँख बंद करके ध्यान तो अपने घर पर या जहाँ गुरु भाई गुरु बहन बैठे हैं उनके साथ बैठे हो तो, और लोग अजनबी लोग अपरिचित लोगों के बीच में आँख बंद करके बैठोगे, ध्यान का दिखावा हो जाएगा। धर्म का जहाँ दिखावा हुआ धर्म डूब जाता है। लोगों को पता न लगे कि ये ध्यान कर रहा है। अरे आँख खोले खोले जानते रहे, संवेदना जाननी है, अनित्य ही समझना है, समता में रहना है, लोगों क्या दिखाएँगे। जब जब कोई व्यक्ति कोई ऐसा चिन्ह धारण करता है जिससे ये पता लगे लोगों को ये बड़ा धार्मिक है, समझ लेना चाहिए बेचारे में कुछ कमी है, इसलिए दिखाना चाहता है मैं बड़ा धार्मिक हूँ। अरे जो सचमुच धार्मिक है क्या दिखावा करेगा रे, उसका जीवन बोलेगा धार्मिक है, उसका सारा व्यवहार बोलेगा धार्मिक है। तो बड़ी समझदारी के साथ कहीं दिखावा न हो जाए, जीवन में उतरे धर्म, बस यही ख्याल रहे, जीवन में उतरे धर्म। समय का खूब सदुपयोग हो। मान लो कि दस दिन का शिविर लगा दिया और फिर तीन दिन की छुट्टी आ गई, मिल गई, वीकेंड की दो दिन की छुट्टी मिल गई, एक ही दिन की छुट्टी मिल गई, एक दिन का स्वयं शिविर लगा दिया। ये जो छोटे स्वयं शिविर होंगे तो उनमें एक तिहाई आनापान, दो तिहाई विपश्यना। लेकिन जो सुबह शाम घर में ध्यान करेंगे उसमें जरूरी नहीं कि एक तिहाई आनापान और दो तिहाई विपश्यना। एक ही घंटे का समय है विपश्यना में लगाना है। लेकिन कभी ऐसा हो कि मन बड़ा चंचल है, बड़ा सुस्त है, बड़ा प्रमादी है, काम नहीं करना चाहता, तो आनापान का प्रयोग करेंगे। पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, कभी ऐसी अवस्था हुई घंटे भर आनापान ही करना पड़ा तो घंटे भर आनापान किया, कुछ खोया नहीं। मन को स्थिर करने के लिए आनापान का जहाँ जहाँ आवश्यकता हो वहाँ वहाँ उसका उपयोग करेंगे। जितनी जितनी देर आवश्यकता हो उतनी उतनी देर उपयोग करेंगे, बाकी तो विपश्यना ही विपश्यना। और विपश्यना करते हुए फिर ख्याल रखेंगे, ये बार बार कहता हूँ, एक बार फिर कहूँ कि कहीं संवेदनाओं का खेल न खेलने लगना। धारा प्रवाह आई और खुशियों से नाचने लगे, धारा प्रवाह खत्म हुई और स्थूल संवेदना आई कि उदासी में डूब गए, तो भाई और कुछ कर रहे हो, विपश्यना बिल्कुल नहीं कर रहे। जो लाभ विपश्यना से मिलने वाला है वो जरा भी नहीं मिलेगा। जो आया उसी के प्रति समता भाव अनित्य है, जो आया अनित्य है। अरे दुखद आया है तो इसका उपयोग करेंगे कि दुखद संवेदना आती है तो ही हमारे जो द्वेष के संस्कार अनुशय में पड़े हैं, दबे हुए पड़े हैं, वो तभी उखड़ेंगे और कोई समय नहीं उखड़ते।
उसका लाभ उठा रहे हैं ना? हमारे दबे हुए संस्कारों को, देश के संस्कारों को निकालने में इसका उपयोग कर रहे हैं ना इस दुखद संवेदना का? सुखद संवेदना आई तो उसका उपयोग करेंगे कि वो अनुशय जो राग का है और बड़ी गहराई में दबा हुआ है, अनुशय है, उसको बाहर निकलने का मौका मिलेगा। जब जब सुखद संवेदना आएगी बाहर आएगा, निकलेगा, उदीर्णा होगी, निर्जरा होगी, कल्याण हो गया ना। तो ये आए कि वो आए, अपना क्या बिगड़ा? अपना कल्याण करने के लिए आया। अपना कल्याण इसी बात में है कि समता में रहे। ये विपश्यना का गुर, ये इसका राज, ये इसका रहस्य। एक और तो शरीर की संवेदना को जाने। संवेदना ही नहीं जाने और कहें मैं बड़ी समता में हूँ तो क्या समता में है? तो ऊपर ऊपर की क्षमता, दिखावे की क्षमता, संवेदना होनी ज़रूरी। संवेदना है और हम नहीं प्रतिक्रिया कर रहे, बस ये दो बात संवेदना को जानना भी है और प्रतिक्रिया भी नहीं करनी है। और फिर दूसरी बड़ी बात कि जो सुबह शाम सुबह शाम की बैठक है, मैकेनिकल ना हो जाए, यंत्रवत ना हो जाए। ये सजगता बनी रहे। संवेदना को क्यों जान रहा हूँ? संवेदना को जान रहा हूँ तो अनित्य बोध जग रहा है कि नहीं? अनित्य बोध के सहारे क्षमता जग रही है कि नहीं? मैकेनिकल हो जाएगा, फिर कर्म कांड बन जाएगा। जब जब देखो मैकेनिकल होने लगा, यंत्रवत होने लगा तो सिर से पाँव तक, पाँव से सिर तक चलते थे, बदल दो, जरा यूँ चलना शुरू कर दो, यूँ चलना यूँ चलना, किसी तरह से जरा परिवर्तन ले आओ, सजगता आ जाएगी। धीमे चलते थे, तेज चलने लगो, तेज चलते थे, धीमे चलने लगो, कुछ नहीं हो तो थोड़ी देर आनापान करना शुरू कर दो, यंत्रवत नहीं बन जाए, नहीं तो लाभ नहीं होगा। खूब सजग और खूब समझदारी के साथ विपश्यना करेंगे, लाभ आएगा ही। फिर अपने को जांचते रहेंगे कि ये जो सुबह शाम साधना कर रहा हूँ, उससे मेरे जीवन में क्या लाभ आया। वैसी ही परिस्थितियाँ पहले आती थी, अब आई, क्या फ़र्क पड़ा? खुद जांचेंगे अपने आप को, दूसरा क्या जांचेगा? कई बार तो ऐसे होता है कि कोई भाई की अपनी, अपना स्वप्न है, वो चाहता है कि हम उसके लिए ये कर दें, ये कर दें, जो कि अनुचित है, लेकिन उसका अपना स्वप्न है। और हम हम शिविर से गए और फिर उसका जैसा वो चाहता है वैसा काम करते नहीं, तो उसको बड़ा बुरा लगेगा। क्या सीख के आए शिविर में जाकर के? क्या सीख लिया तुमने शिविर में जाकर के? क्या फ़र्क पड़ गया तुमने? वैसा का वो तो अपने चश्मे से देखता है ना, तो उससे घबराएँगे नहीं। अपने को जांचेंगे, सचमुच फ़र्क पड़ा कि नहीं। पहले जितना व्याकुल हो जाया करता था उसमें कुछ कमी आई कि नहीं, पहले जितना संतुलन खो देता था उसमें कुछ कमी आई कि नहीं, खुद जांचेंगे, खूब मालूम होने लगेगा। खुद जांचने पर फ़र्क आ रहा है, सुधार हो रहा है, तो हम साधना ठीक कर रहे हैं। हम साधना कर रहे हैं, सुधार कुछ नहीं हो रहा, तो कुछ गड़बड़ है भाई, हम ठीक से नहीं कर रहे। तो अपने मार्गदर्शक से मिलें, उसे पत्र से पूछें और सुधार करें। फ़र्क आना ही चाहिए। जीवन में फ़र्क नहीं आ रहा है तो और किसी तरह का भले कर्मकांड होगा, विपश्यना नहीं। विपश्यना से ऐसा हो नहीं सकता कि विपश्यना करे भी, जैसे करनी चाहिए वैसे करे और जीवन में सुधार नहीं हो। सुधार होगा ही, प्रत्यक्ष होगा, आँखों के सामने होगा।
ये जो इतना बड़ा रतन मिला है, इसे खूब संभाल के रखना है। संभाल के ही नहीं रखना है, इसका संवर्धन करना है, संवर्धन करना है। एक कहानी चलती है अपने यहाँ। इन दस दिनों में बहुत कहानियाँ सुनाई ना, जैसे सुनाने वाले को भी कहानी सुनाने का व्यसन लग गया और सुनने वालों को भी थोड़ा थोड़ा व्यसन लग गया। तो जाते जाते एक कहानी और कह दी। एक कहानी चलती है अपने यहाँ। एक बूढ़ा, बहुत धनवान व्यक्ति, बुढ़ापे में विधुर हो गया। विधुर हो गया माने घरवाली स्वर्ग सिधार गई और अपने यहाँ तो घरवाली वही गृह लक्ष्मी, घर में जो अन्न धन भंडार उसकी चाबियाँ तो उसके पास रहे, अब वो तो चली गई। ये चाबियों का गुच्छा किसको दे? संयुक्त परिवार है, चार पुत्र हैं तो चार बहुएँ हैं, चारों को तो दे नहीं सकता। तो चारों को बुला के कहता ये चाबी का गुच्छा उसको मिलेगा, मैं परीक्षा लूँगा, उसको मिलेगा जो परीक्षा में सबसे अव्वल नंबर, ऊँचे नंबर लेकर आएगा। क्या परीक्षा लूँगा? तो ये पाँच दाने, ये पाँच दाने अनाज के, ये पाँच दाने अनाज के, चारों को पाँच पाँच दाने दे दिए और कहा चार बरस के बाद आऊँगा, जो इन पाँच दानों को संभाल के रखेगी उसको चाबी का गुच्छा। अरे जो पाँच दाने अनाज के नहीं संभाल सकती वो इतना बड़ा अन्न धन भंडार कैसे संभालेगी? बस यही परीक्षा हमारी। बूढ़ा चला गया। बड़ी बहू ने सोचा ये बूढ़ा सठिया गया, कोई बात हुई ये पाँच दाने, अरे चार बरस तक भेजा खराब हो जाएगा याद करते करते, फेंकना। वो आएगा तो अपने भंडार घर से दूसरे पाँच दाने लेके दे दूँगी, ले तेरे पाँच दाने, बात खत्म हो जाएगी। फेंक दिए उसने। दूसरे ने सोचा कि बात तो ठीक है, चार बरस तक इनकी चिंता करना समझदारी की बात नहीं, लेकिन बूढ़ा बड़ा अनुभवी है, बड़ा घाघ है, उसको जीवन भर का अनुभव है, कौन जाने इन्हीं पाँच दानों में कोई करामात हो, कोई चमत्कार हो। चार बरस के बाद आएगा तब कहेगा खा ले, और खाते ही तो पुत्रवती भव, सौभाग्यवती भव, और न जाने क्या क्या भव हो जाएगा, तो अभी क्यों ना खा लो, वो आएगा तब दूसरे पाँच दाने दे दूँगी। खा गई। तीसरी को तो चाबी का गुच्छा दिखे, चाबी का गुच्छा चाहिए, तो अपने पूजा के कमरे में एक चांदी के डब्बे में पाँचों दाने रख करके रोज सुबह शाम जैसे अपने देवताओं को जाके संभाल ले, वैसे चाबी इनके पाँच दानों को भी संभाल ले। चार बरस तक खूब पहरेदारी की। चौथे ने पाँचों दाने लिए, घर के पिछवाड़े की जमीन साफ की, पाँचों दाने बो दिए। समय पाकर पाँच पौधे निकल आए, एक एक पौधे में सौ सौ दाने आ गए। अगली मौसम पाँच सौ के पाँच सौ बो दिए, अगली मौसम जितनी आए वो बो दिए। अरे चार बरस में तो मणो अनाज हो गया, टनों अनाज हो गया, गोदाम भर गए। बूढ़ा आया, सबने अपने अपने राम कहानी कह सुनाई। चौथे ने कहा महाराज आपके पाँच दाने इतने बढ़ गए, गोदाम भर गए, मजदूर लाइए और उठाइए वहाँ से। बूढ़ा कहा ये बेटी काम की, इसने संभाल के इन्हें रखा, इसने संवर्धन किया।
तो इस बूढ़े ने भी पाँच दाने धर्म के दिए हैं। संभाल के ही नहीं रखना, खूब संवर्धन करना, खूब संवर्धन करना। और हम तो ये चाबियों का गुच्छा भी अपने पास नहीं ले जाते, हर एक के पास छोड़ के जाते हैं, सबके पास अपना अपना चाबी का गुच्छा। धर्म में खूब पको, खूब पको और खोलो दरवाजा, स्वर्गीय सुख का दरवाजा भीतर खोलो। खूब पको, खूब पको, ब्राह्मी आनंद का दरवाजा भीतर खोलो। खूब पको, खूब पको, निर्वाणिक परम सुख का दरवाजा भीतर खोलो। चाबी अपने ही हाथ में है। खूब पको धर्म में, खूब पको धर्म में। बड़ा मंगल है, बड़ा कल्याण है, बड़े भाग्य से, बड़े पुण्य से प्राप्त होता है धन। शिविर समाप्त करने के पहले एक बात और कहनी है, और वो बात ऐसी है कि उसे कहा बिना, कहे बिना चूकता नहीं। उसमें मेरा अपना स्वार्थ समाया हुआ। आखिर बनिए के घर में जन्माना, थोड़ी तो स्वार्थ की बू रही जाती है। क्या स्वार्थ है मेरा, क्या है? एक परंपरा है अपने यहाँ, एक मान्यता है अपने यहाँ कि किसी गुरु के पास कोई विद्या सीखो, कोई विद्या सीखो, लौकिक हो, पारलौकिक हो, लोकोत्तर हो, कैसी विद्या सीखो, और उस गुरु को यथोचित गुरु दक्षिणा नहीं दो तो विद्या फलवती नहीं होगी, बलवती नहीं होगी। ये परंपरा मुझे बड़ी अच्छी लगती है। दक्षिणा चाहिए ना। शिविर में आने वाला हर व्यक्ति कोरा नहीं जाता, कुछ न कुछ दान दे के जाता है, अपने पुण्य पारमी बढ़ाने के लिए दे के जाता है, पर वो दान तो आगे आने वाले जो साधक हैं उनके लिए, उनके भोजन के लिए, उनके निवास के लिए, उनकी सुविधाओं के लिए। गुरु को क्या मिला? मोटे गुरु को भी दक्षिणा चाहिए और मोटी दक्षिणा चाहिए। इस परंपरा में क्या मोटी दक्षिणा होती है? ये जो सुबह शाम सुबह शाम घंटे घंटे विपश्यना करोगे और उसके बाद पाँच दस मिनट अपना पुण्य बांटोगे, वितरण करोगे, मंगल मैत्री करोगे, तो हो सकता है याद कर लो, मैं भी याद करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब कहोगे मेरे पुण्य में सब भागीदार हों, सबका मंगल हो, सारे प्राणी सुखी हों, अरे सारे प्राणियों में ये भी एक प्राणी है, तो मंगल मैत्री दौड़ी हुई आएगी हमारी ओर। ये दक्षिणा देनी भूल जाओगे, सुबह शाम सुबह शाम ये दक्षिणा नहीं दोगे तो भाई ये विद्या बलवती नहीं होगी, और बलवती नहीं होगी तो फलवती नहीं होगी। सुबह शाम सुबह शाम खूब मन लगाकर काम करें और फिर जीवन में उतारें। बड़ा मंगलकारी धर्म है, बड़ा कल्याणकारी धर्म है। अपने मंगल के लिए किसी पर एहसान नहीं कर रहे।
रतन मिला है, संभाल के रखेंगे, संवर्धन करेंगे अपने भले के लिए, अपने कल्याण के लिए, अपनी स्वस्थ मुक्ति के लिए, अरे अनेकों के भले के लिए, अनेकों के कल्याण के लिए। जैसे जैसे धर्म में पकते जाओगे, देखोगे कि औरों के कल्याण में सहायक बन गए, औरों के कल्याण में सहायक बन गए, ऐसा होने ही लगता है। खूब पको, खूब पको, धर्म जागे, खूब फैले, खूब लोक मंगल हो, खूब लोक मंगल हो। शिविर समाप्त करने के पहले थोड़ी देर मंगल मैत्री का अभ्यास करें। Before we close our 10 days Dhamma seminar, better practice Metta Bhavana for a few minutes. इन 10 दिनों में जो पुण्य अर्जित किया है और असीम पुण्य अर्जित किया है इन 10 दिनों में, उसका वितरण करें। सारे प्राणी मेरे इस पुण्य में भागीदार हों, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। Better share the merits that you acquired during these 10 days with all beings. <clears throat> You have acquired enormous merits. Better share with all beings. May all beings share my merits. May all beings be happy, be peaceful, be liberated. मेरे अर्जित पुण्य में भाग सभी का इस मंगलमय धर्म का लाभ सभी को।
सर्वेषु चक्रवालेषु यक्ख देवाच ब्रह्मणो। यं एकतं पुण्यं सर्वसम्पत्तिसाधकं सब्बेदं अनुमोदित्वा समङ्ग साजने रत पमाद रहित हर काज विशेषद पुण्य भाग्यमिदं जन्यं समङ्ग दामकारिदं अनुमदन्द तंसमे।
मेदिनी छद सके मेदिनी छद सगे मैं करता सबको क्षमा। करें मुझे सबको ये। मेरे तो सब मित्र हैं। बैरी दिखे न कोई। I pardon. I pardon. I pardon all those who might have hurt or harmed me, knowingly or unknowingly, intentionally or unintentionally, by their deeds of body, speech, or mind. <clears throat> I seek pardon, seek pardon, seek pardon from all those whom I might have hurt or harmed, knowingly or unknowingly, intentionally or unintentionally, By my deeds of body, speech, or mind. All are my friends. None is my enemy. All are my friends. None is my enemy. May all share my merits, share my peace, my harmony, share my Dhamma, Dhamma, Dhamma. May all be happy, be peaceful, be liberated, liberated, liberated. भला हो, मंगल हो, कल्याण हो, स्वस्थ मुक्ति हो। भवतु सर्व मङ्गलं भवतु सर्व मङ्गलं भवतु सर्व मङ्गलम्। नमन करें सब धर्म को, धर्म करे कल्याण। धर्म सदा रक्षा करे। धर्म बड़ा बलवान। नमन करें हम धर्म को। धर्म करे कल्याण। धर्म सदा मंगल करे। धर्म बड़ा बलवान। धर्म बड़ा बलवान। नमन करें सब धर्म को। धर्म करे कल्याण। धर्म सदा रक्षा करे। धर्म बड़ा बलवान। धर्म नमन करें सब धर्म को। धर्म करे कल्याण। धर्म सदा मंगल करे।